गुना से जोतिरा दिन सिंध्या ने भी दाखिल किया ना मंकन सल्मान खान के घर फाइरिंग करने वाले दोनों आरुपियों की खिला कोर्ट में पेशी बुंबई पुलिस ने मांगी चौधा दिन की रिमान नमस्कार और बाच्पागत आप सभी का वे हूं सौरब शर्मा आपके साथ योज ये टाइम होता है कहानी कुर्सी का लेकिन कहानी कुर्सी की तो हम करेंगे ही उसके साथ-साथ आज वक्त है आपको फाइनल उपीनियन पोल दिखाने का भी जिए हैं और पहले दौर में 102 सीटों पर वोटिंग होनी है पोलिंग से पहले आज आखरी मौका है जब आपको देश का मूड बता सकते हैं चुनाम को लेकर सबसे ज़्यादा उच्पता पस एक सवाल को लेकर आब बाकी रह गई है कि मौडी को 400 सीटें आ रही है या नहीं आ रही है मौडी की जीत पर अब इस वक तक किसी को कोई शक नहीं दिख रहा है 200 बहत्तर का जो जादुमी आंकड़ा है magic figure है उससे मौडी आगे निकल चुके हैं कि तमाम विशलेशक भी मानते हैं सवाल 400 का रहे गया क्योंकि नरेंदर मौडी ने ये टार्गेट दिया अब इसी सवाल का जबाब आज हम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे कि कहां कहां मौडी की सीटें बढ़ रही है कहां कहां एंडिय की सीटें घट रही है किनकेन राजियों में मौडी 100 प्रतिशत स्ट्राइक रेट के साथ बैटिंग कर रहे है और कहां कहां इंडिय अलाइन्स 400 की राह में स्पीड ब्रेकर लगा पा रहा है और शुरवात आज की उपीनियन पोल के हम उस राजे से करने जा रहे हैं जिसको लेकर इस पक्त देश में सबसे जादा उत्सुकता है, क्यूरियोसिटी है 49 सीटों वाला तमिलाडू इसके लावा दक्षन के और राजबीज सीटों वाला केरल 17 सीटों वाला तिलंगाना है, 25 सीटों वाला अंध्रपदेश है और 28 सीटों वाला करना तक है क्योंकि नरेंदर मोदी और NDA के लिए 400 सीटें तभी पॉसिबल है जब दक्षन के दुर्ग में भी मोदी जीते है क्या 2024 में मोदी दक्षन जीत रहे हैं या राहूल गांदी वहाँ लीड लेंगे उत्तर और दक्षिन की लड़ाई, NDA और इंडी की लड़ाई, सनातन और सनातन विरुधियों की लड़ाई सबसे जादा जिस जगह पर है वहीं से आज की ओपिनियन पोल की हम शुरुबात करने जा रहे है हमारे साथ हमारे महमान रोज की तरह मौजूद है स्वागत करना चाहता हूँ और श्वदन तिरपाठी जी, राहूल माजन जी आपका भावेज जा सीनेक्स हमारे साथ हैं जिन्होंने ये सर्वे किया है सीनेक्स के डिरेक्टर है और हमारे साथ समीर चौगाउंकर साथ है प्रफेसर संगीत रागी हमारे साथ थोड़ी देर में जोडने जा रहे है और आपकी स्क्रीन पर आप अब नंबर्स देख रहे होंगे अभी सब में 00 भरा हुआ है अलग-अलग राजियों की अलग-अलग आपको कॉलम्स दिखाई देंगे उसमें आपको अलग-अलग स्टेट्स के नंबर दिखाई देंगे और ओपर आपको एक ओवर आल टैली जो है वो दिखाई देती रहेगी और आपकी स्क्रीन पर नीचे इस वक्त की जितनी तमाम ताज़ा खबरे हैं हो रहा है खास तोर पर तमिलनाडू में और पूरे दक्षिन भारत के अंदर भी हम सब जानते देखिए करनाटक एक ऐसा प्रदेश है जहां भारती जंता पार्टी पहले से के लिए आंदर प्रदेश लेकिन तमिलनाड और केरल उसमें पिछले आपने जो पिनियन पोल देखे थे और उसकी तुलना भी आपके सामने हम रखेंगे कि कैसे इन राज्यों के अंदर बीजेपी का ग्राफ बढ़ा है या घटा है तो तमिलनाड और केरल को लेकर बहुत दिल्चस्पी है और जारातर पोल पंडित से मानते हैं कि इस बार बोर्ट प्रतिशन डेफिनेटली बहुत भाजपागा पढ़ेगा सीटों को लेकर के अलग-अलग अनुमान हो सकते हैं हमारे सर्वे की में मैं शुरुबात करो उससे पहले एक एक कॉमेंट में चारा पार्टी अच्छा करेंगी उन्होंने 2018 का एक वाक्या याद दिलाया का नरेंद्र मुधी को आप छेडेंगे तो नरेंद्र मुधी आपके घर में आए निस में गो बैक मुधी ट्रेंड कराया गया था तमिल्लाड से विरूधियों ने करा दिया उनका मानना यह कि वह मोमे खयादी श्री जिनपिंग को तमिल्लाड में बोलाना खुद भी व Route परिधान पेंड उनको भी पहनाना और जगे-जगे जाकर यह तन्मिल्लाड की संस्कृति विरासत वहां के इतिहासकारों की रचनाकारों की सब बातें करना शुरूब कि और यह एसी बाते हैंगी तो आपकी कल्चर के बारे में कोई बात करता है, आपकी भाषा के बारे में अगर कोई ऐसी इतना जगे दुनिया भर में उसको फैला रहा हो, तो जाहिरे कहीं न कहीं तो वो घर करता ही है, वक्त शायद लगा उस बात से आदम 24 में ख़ड़े है, छे 5-6 साल हो गए, लेकिन किला भेत पारे में काम्याब हो है, कुछ हग तक है, तो इसलिए हम थोड़ी जादा चर्चा करते हैं, हमें लगता है कि तमिलाडू और केरल पर प्रधान मंतरी बहुत जादा फोकस कर रहे हैं, और इसको हम दो तरह से देख सकते हैं, एक तो एक कि प्रधान मंतरी नरेंद प्रधान मंतरी बहुत पर प्रधान मंतरी बहुत जादा फोकस कर रहे हैं, कि तमिलाडू और केरल जहां सांस्कृतिक तोर पर जिसको हम कहते हैं, कि दोनों जगहों पर देखें, तो सबसे बड़े मंदिर, सबसे अच्छे मंदिर, और उत्तर भारत में तो मुगलिया, जो आक्रमर्था, आक्रांता आये, सब तोड़तार के चले गए, सब जगहा उशेस रह गया, लेकिन दक्षन भारत में हमारी सम्रिध सांस्कृतिक धार्मिक विरासत नजर आती है, तो ये भी एक पीडा का विशह है, कल जब साक्षातकार में उन्होंने एक कहें कि वाग के बो और जिस तरह से ये जमीन और वो जमीन की बात की जाती रही, आरियन और दवडियन थीरी की बात की जाती रही, हिंदी एंटी हिंदी की बात की जाती रही, तमिल संस्कृत की बात की जाती रही, यानि विभाजन के तरीके खोजे जाते रहे, और नरेंद्र मोधी जब जात संस्कृति के लोग दुनिया के दूसरे हिस्सों में रहते हैं वो भी शुरू में उस मुहिम का साथ दिया करते हैं बाद में धीरे-धीरे वह आउट होते गए और यह हर कोई जानता है कि तमिलनाडू और करनाठक यह दोनों ऐसी जगह से हैं जहां से निकले हुए जिनको हम बार-बार कहते हैं कि एक समय बाद उनको लगा कि कहां जाना चाहिए तो ठीक है बढ़ता चला गया 60-70% हो गया तो वह जो क्रीम था वह बाहर चला गया वह पावर्फिल कम्यूनिटी होते हैं उनको दिख रहा है कि संस्कृति और विरासत के साथ खड़ा है नंबर एक अरेंद्र मोदी ने वह वाला धाचा तयार कर लिया जिसको प्योर तमिलियन धाचा कहते हैं अब वो जब बात करते हैं तो उसी तरह की बात करते हैं और इसलिए जब जोड़ते हुए कहते हैं कि भाया कम रामायर तो 800 साल पहले लिखी गई और उससे जोड़ते हुए जब को बढ़िया मिल गया है जो उनकी इस आकांख्षा को समझ रहा है तो पर तमिलनाड का नंबर आपके सामने रखूं से पहले चुकि हैं प्रधानमंत्री की बात कर रहे थे तो वह तमिलनाड के बारे में क्या सोचते हैं एक बार ज़रा देखते हैं उनी का बयान कि तमिलनाड के जनसंग के जमाने से और भारती जनतापार्टी मैं कहता हूं पाँच पाँच पीडी हमारी इस विचार के लिए भाँ खब चुकी हैं स्वाभाविक तमिल प्रजाग कंपरिजन करने लेगी कि जो हवा खड़ा किया गया था यह तो अच्छा काम कर रहे हैं त कारण दीम्क के परती जवर्दस गुस्सा पैदा हुआ है मैं कल्पना नहीं करता हूँ इतना बड़ा गुस्सा पैदा हुआ है ओ गुस्सा पैदा डायवर्ट हो रहा है बीजेवी की तरफ पोजिटिव ए में और अन्नामला यह बहुत एच्छ अच्छ है यंग है बहुत कि अपनी कि IPS केडर में बहुत बड़ी प्रतिष्ठीत नोकरी छोड़कर करके आए हैं हमारा को परिवार वादीव तो पार्टी है नहीं परिवार से चलित पार्टी नहीं है जिन पार्टीों में आप देफैमिली बाइदे वेमिली एंद फॉर देफैमिली होता है और इसल अपकी सामने अपनी पॉल का में नंबर रख रहे हैं ओफाइनल ओपी निएंप के बाद वोटिंग हो रहे हैं उसके बाद आपको कोई ओपीणियन पॉल दिखाया नहीं जा सकता अब 49 सीटों वाले ओपीनियन पॉल में नंबर कुछ इस तरीके से है आपकी स्क्रीन पर आ प्रश्च का किला है चार सीटें भारती जनता पार्टी इस बार जिती हुई हमारे स्पाइनल उपीनियन पूल में दिखाई दे रही है और इस पे पीछे भी हमने कम से कम पिछले दो उपीनियन पूल से लगातार हम बात कर रहे हैं कि ये चार पांच सीटों के आसपास ऐसी तादाद है जो भारती जनता पार्टी वहाँ पर निकाल सकती है उस वो नंबर अभी भी कायम है मतलब नरेंदर मोधी का जो भी प्रयास तमिलनाड को लेकर रहा वो जाहिर दोर पर इस बग काम्याब होता हुआ दिखाई दे रहा है बीजेपी चार सीटें जीत सकती हैं इस पहले बड़े के लिए में बीजेपी ने कम से कम अपना ग्राउंड कुछ तो तयार कर लिया है चार सीटें भारती जनता पार्टी यहां पर जीत भी दिखाई दे रहे हैं इसको अगर आप अलायंस की तरद नजर से देखना चाहते हैं एंडिये और इंडिया देखाई देरे राओ जी अगर आप दक्षिन की बात करेंगे और मैं पहले तमिलनाडू की बात करता हूं फिर ओवर और लॉल दक्षिन की बात करता हूं तमिलनाडू में ऐसा नहीं कि बीजेपी को कोई फायदा नहीं होगा लेकिन बहुत जादा कोई अचंबे वाली के साथ गडबंदन था तो बीजेपी के वोटों का फायदा एए एडियमके को हुआ था जिसके कारण वो बहुत सारी विधासभा सीटे जीत पाई थी इस कोई बात आती है कि क्या ओवरॉल तमिलनाडू में कोई बहुत बड़ा बीजेपी का फायदा हो जाएगा मुझे ल छोनों पार्टियां है बीमके एएडियमके इन्होंने हमेशा से ही तमिल पॉलिटिक्स की है तमिल इलम के समर्थक रहे हैं वहीं से इनकी पॉलिटिक्स जो है आगे बड़ी वह क्या पूरा का पूरा जो सेंटिमेंट है क्या वो तरुन दूसरी बात ये कि पहली बार ये ही हो रहा है कि रीजनलिजम वर्सिस बीजेपी का नैशनलिजम यह वहां पर दिखाई देगा लोगों को बीच में चुनना होगा कि क्या वो नैशनलिजम की तरफ जानना चाहते हैं या फिर अभी भी उनको तमिल लैंग्वेज और तमिल जो आप बात करते हैं कि प्राइड और ये सारी चीज़ों जो हैं इन में जादा विश्वास है प्रतीक जो है प्रधानमंति नेंद मोदी वो विकास के प्रतीक है जो डियम के और एई डियम के जैसी पार्टियां है ये उस बात का प्रतीक है कि किस तहां से रीजनलिजम या फिर जो जो दक्षिन है या तमिल जो सनातन को लेकर बहुत सारी जो बयान आये हैं तमिलाडू में डियम के की तरफ से क्या उन बयानों का कोई असर तमिलाडू में दिखे देगा ये भी इन चुनाओं में फैक्टर जो है वो रहेगा तो ये सारे मुझे लगता कि इस तहां से ये पिछले अगर आप अपने पुराने उपिनियन पोल से अगर आज तक की ट्रजेक्टिरी ये दिखाम बताना चाहें तो ग्राफ कमबिश वहीं है जहां पहले से था पहले से एक सीटे बीजेपी अपने हम एड कर रही है वो सीट है निलगरी वैसे मैं बताना नहीं चाहता था पर निलगरी से जी एम के बहुत बड़े नेता चुनाव लग रहे हैं लेकिन वो पीछे चले और बड़े अनतर से पीछे चले वहाँ पर जो एल मुर्गन जो ब मिनिस्टर भी हैं जिसका तमिल नाडू के आर्थी क्रिस्थिती वे बहुत बड़ा योगदान है तो उनको बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है हलाकि सुरवाती दौर में बहुत ज्यादा ओं चल नहीं रहा था तो बीजेपी वहां पर पीछे थी देखिए पूरे तम अब भी रिजल्ट है तो आप देखेंगे कि बंगाल में बीजेपी लगब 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 टीमसी के आसपास पास पहुंच गई थी और उडिसा में बीजेपी एक बड़ी पार्टी बनको बुरी थी बीजेडी से थोड़ी पीछे थी इस बार प्राइम इनिस्टर का जो हिंदुत के पॉलिटिक्स करती थी जिसमें और कोई बहुत बड़ा आइकन फीगर नहीं था बीजेपी के पास जिसके वैसे बीजेपी पीछे रह जाती इस पार आप देखेंगे बीजेपी के कैंपेंड में बहुत बड़ा असर यह हुआ कि बीजेपी उन कम्यूटी को ट प्राइम मिनिस्टर ने जहां फोकस किया वहां उनको परणाम देखने को मिला बंगाल में और इसा में 18 सीट है बंगाल में 10 सीटे और इसा में लेकिन वैसा नतीज़ तो नहीं दिखाई देरा इस बार देखेंगे तो वहां बीजेपी बहुत अच्छा परफॉम नहीं की थी बहुत वोटों के वोट सेर के मामले में भी बहुत पीछे थी तो इसमें यदी बीजेपी लगभग 18-19% के आसफ़ा वोट लेके आ रहे हो चे सीटे जो हम लोग पांच चार पीजेपी का अपना दो पहले एडियम के कैसाथ अलाइंसेज में चुनाव बीजेपी लड़ती इस पार वो फैक्टर नहीं है क्या वो फैक्टर बीजेपी के फेवर में आ रहा है अगेंस जा रहा है क्योंकि अन्ना मलाई एडियम के के अलाइज पुलूचरी की सीट भी दिखा दीजे एक इस पार पूरी पूरी संभाबना है कि जो पूरे डर्बिजेपी पॉलिटिक्स के उसका वोट से रहा है अब आपकी बात पर आते है रहूल जी कि एडियम के से बीजेपी को फाइदा हुआ या हो सकता या नहीं हो सकता है 2014 में आप देखेंगे बीजेपी अपने दम पे चुनाब लए रही थी छोटी छोटी पाटियों से था जिसमें पी एम के और एक और पाटी थी उसके साथ गड़ बंदन था तो बीजेपी को नुकसान हुआ था बीजेपी कहीं भी फाइट में नहीं थी पांच हीट सैंटरãyश्म प्रेट बीजेपि के साथ जी होheldे ऐसे बीजेपी कर दायरा संक्चित हो रहा है और वो डीयंच वाना है जैसे जैसे जै ललीता के बाद आज लेकिन है वह भी डालान परी विधान सभा में एडिम्क के कारण बीजब चार सीटे जीत गई तो इसलिए ये फेक्टर बहुत इंपॉर्टन्ट है कि क्या हो रहा हुआ लेकिन लेकिन जिक्र करना चाहता हुआ जब चिनाव प्रणाम आया था तो रहुल गांधी वायनाड गय थे अपनी सीट जीतने के बाद तो रहुल गांधी निवहां बयान दिया था जब उनसे पुछा गया था कि दक्षिन में भारतियंता पार्टी ने अच्छा पदर्शन क्या है तो इसका क्या करण रहा तो रहुल गांधी ने वायडान में कहा था कि 85 सीटों पर भारतियंता पार्टी का डब्बा गोल हो गया पिचासी सीटों में उनका तात्परता केरल से आंत्रपदेश से और तमिलनाड़ू से और पुंडिचिरी से इनको मिला कि 55 से आती है रहुल गांधी ने कहा था कि भारतियंता पार्टी धर्म के राजिती करती है और इसलिए उत्तर भारत के लोग भारतियंता पार्टी के भाकाओं में आ गए हैं दक्षिंड के लोग समझदार है वो सो समझ के मद्दान करते हैं इसलिए भारतियंता पार्टी को दक्षिंड के अंदर यहां की जंता घृस्ति नहीं दे रही है जै नहीं वाधि नियुक्ता को धटीन की घ्रिय। जबाब आपको लग रहा है राहूल गांदी को इस बार बीजेपी दे देगी दोजार चौविस में जिचित रूप से दे रहेगी और यही कांड रहा हु फिर उसके बारतियंता पार्टी को मार प्रदेश अध्यक्ष बनाया और अन्ना मले ने जिस आसे जमीन इस्तर पमाग काम लगे बातियंता पार्टी के लिए जमीन इस्तर पर जमीन तयार की उसके बाद पदानमंत्री-मोदी की रह लिए पदानमंत्री-मोदी का काम अब वह सब काम आ रहा है तुकिए सर ब्सक्रान बीस सीटों बाला राज यह देखे और कुछ लोग तो तमिलनाट से भी ज् की तरह केरल में भी भारतिय जनता पाटी तीन सीटें जीती हुई हमको दिखाई दे रही है और इंडिया गठ बंदन जो है वो 17 सीटों पर है यानि इसमें यूडियेफ ग्यारा है और लडियेफ च्छे है यूडियेफ पतलब जिसमें कॉंग्रेस है लडियेफ जिसमें भग घुम चुका हूँ सब कॉंस्टिट्विंसी में जा चुका हूँ और केरल विरोधी मान सकता है कॉंग्रेस पाटी की इस बार उसको सीटें जीतने को नहीं मिलेंगी 6 सीटें कॉंग्रेस पाटी वाले गठ बंदन को एलडियेफ को 6 सीटें मिल रही है भाजपा को 3 तो 3 एंडिये और 17 इंडिया गठ बंदन को जाती हूँ सीटें दिखाई दे रही है केरल के अंदर जी प्रफेश साब कि जहां भी गए हैं दस प्रतिसत का दस से पंदर प्रतिसत का उन्होंने मार्जिन क्रियेट किया है हर एक्रोस दो कांस्टिच्वेंसे बंगाल के चुनाओं में जब हम लोग पिछली बार बात कर रहे तो बड़ा ऐसे ही कंजरवेटिव आंक्रे आ रहे थे और बाद में जब आंक्रे आया है तो उसके दुगने से भी ज्यादा आंक्रे आये बंगाल में कोई 8 सीटे दे रहा था कोई 7 दे रहा था कोई 9 दे रहा था डबल डिजिस देने वाले सायद एक लौते दो सर्वेक्षन होंगे भाविस दावा कर रहे हैं भाविस कह रहे हैं कि उन्होंने ऐसा किया था लेकिन किसी नहीं यह नहीं सोचा था कि वह 18 या 21 के नजदीक चला जाए वह ऐसी इस्तिति में दे कि यहां एदी आप का है नरेंद्र मोदी का नाम और डिवलप्मेंट एजेंडा यह दो बहुत इंपोर्टेंट यह चीज़ें हैं दूसरी बार जो तमिल नाडू की पॉलिटिक्स है वह बेसिकली कास्ट पॉलिटिक्स है यह हमको हमेसा ध्यान में रखना चाहिए पूरी द्रवीडियन पॉल अब उसके बाद जो अन्ना मलाई का कैम्पेन रहा है उन्होंने बार बार कहा है कि यह जो कास्ट पार्टी है द्रवीडियन पाले में यह भारत की मूल धारा के साथ जुड़ने नहीं दे रहे हैं तमिल नाडू को और तमिल नाडू जो है जिस प्रकार का विकास करना चाह जो प्रकार से तमिल नाडू विकास नहीं कर पा रहा है दूसरी बात महत्पुरों ने का कि यह जो परिवार पार्टी है वो पूरा करप्शन करप्शन वहां पर उन्होंने एजंडा बनाया है खास करके भारती जनता पार्टी के अध्यक्ष ने करप्शन को की जो है वो सपोर्ट वहां भी मिलता है जैसे अन्य राज्यों में मिलता है लेकिन उनकी संक्या बहुत कम है अपर का सवन जो है हिंदू जो है वो 87-88% के आसपास जन संक्या है यह एक बड़ा फर्टाइल ग्राउंड है मैं फिर कह रहा हूं यह बहुत फर्टाइल मारे कुंगा उनको दूसरे प्रकार का च्यहरा मिला है जो पडा ओर्राय बहुत द्रवीड और तमिदि म सल्गी बात करता यह बात करता थिए भारत की अईदिन्टिटिन के साथ उसे खड़ा करता है यह आप ही देखिए ओपिजन रोल की शुरवात आज हमने Spa Tuesday दुछे के दिनzens गोले कि उमिलूपी सेुज़ GORDON सी फ एनना को यहां से किये ए तुमिलाद से पॉडूचेरी की पॉडै गर यहां से और इंडीय को आती दिखाए दे रही है और किर फbayरशपा को बिदा के ुर्णार की। के बाट रहाँ का श्रॉक्त के अंदर बीजेपी का खाता इस बार खुलेगा ये लगातार उपीनियन पोल बता रहे थे और ये फाइनल उपीनियन पोल भी यही बता रहा है आप देखते रहे हैंगा हमारा ये जबरदस्त उपीनियन पोल लोटने एक छोटे से ब्रेक के बार क्या आप देखते बार झाल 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 अपरेल से इस पूरे मामले की सुनवाई जो है वो सुप्रीम कोट के अंदर शुरू होगी ये बड़ी खबर है सुप्रीम कोट ने इडी को ये कहा है कि आप 24 अपरेल से पहले जो है वो कोट के अंदर जवाब दाखिल करें जिस तरीके से इडी जो सिंग्वी है उन्होंने कहा कि अरविंद केजरिवाल की गरफतारी गलत तरीके से इडी ने की है इसके कोई ग्राउंड नहीं है अब तक अरविंद केजरिवाल का नाम किसी के बयान या किसी रिकवरी में अरविंद केजरिवाल के यहां से कोई रिकवरी नहीं हुई है इस मामले को जल्द सुना जाए जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि केजरिवाल की याचिका पर नोटिस जारी किया है और 24 अपरेल को E.D. को ये कहा है कि वो अपना जवाब जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर दाखिल करें मसलब दो हफते के लिए सुप्रीम कोट ने मामला टाल दिया सीरी सी बात अब है यह हुई तो अर्वित केजरीवाल को कोई रिलीफ नहीं मिला उनका जो ग्राउंड था कि चुनाव चल रहा है चुनाव के बीच में चीफ मिनिस्टर को उठा करके जेर में बंद कर दिया है त पहले गए थे वो सुप्रीम कोट ने कहा आप मेल करिये मेल के बाद कहा आप लिस्टिंग जैसे होगी आम आदमी और मुख्यमंत्री अलग अलग नहीं हो सकता उसके बाद यह जब छुटियां पढ़ी तो उन छुटियों के बाद यह लिया और उसके बाद भी एडी के होगा तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अर्विंड केजरिवाल के लिए तो यह बूरी ख़ब है देखे जब यह जो है मेल गया था तो सुप्रीम कोट ने यह कहा था कि हम इसका संग्यान ले रहे हैं और उन्होंने यह शुरू में ही किया था हम संग्यान देने उसके बाद इसको लिस्किया गया था आज के लिए अब यह बात है कि यह जरूरी होता है कि जिस ग्राउंड पर आपने मांगाया कि यह अरेस्ट मेरा इलीगल तो पूछा जाएगा इडी से किया आपने किस ग्राउंड पर इस नॉट राइट ने लिए वह सुनेगा अब पता नहीं अब देखे दो अब क्या दो हथे के जिरी वाल इंतिजार करेंगे बिशेपनु सिंग लिए इसके भी मुझे नहीं कानूनी तौर पर वह बेल प्रेटिशन लगा सकते हैं बेल से इसका लेना देना नहीं है अब अगर देखने वाली बात ही होगी अब अगर अर्विंद केजरिवाल को उनकी लीगल टीम को ये लगेगा कि भाई अब बात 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 बेल की तरफ नहीं जाए वो सुप्रीम कोट के अंदर शुरू होगी ये बड़ी खबर है सुप्रीम कोट ने इडी को ये कहा है कि आप 24 अपरेल से पहले जो है वो कोट के अंदर जवाब दाखिल करें जिस तरीके से इडी जो सिंगवी है उन्होंने कहा कि अर्विंद केजरिवाल की गरफतारी गल जारी किया है और 24 अपरेल को एडी को ये कहा है कि वो अपना जवाब जो है सुप्रीम कोट के अंदर दाखिल करें और उसके बाद 39 अपरेल से इस पूरे मामले की सुनवाई जो है वो सुप्रीम कोट पुडूचेरी की सीट बीजेपी को जा रही है केरल की 20 सीटों में से तीन सीटें भरती जंता पार्टी को जाती भी दिखाई दे रही हैं इंडिया गट बन्दन 17 सीटों पर खड़ा हुआ है और अब आये बात कर लेते दें तेरंगाना सीटें जहां भारतिय जंता पार्टी पिछले एलेक्शन में 2019 में चार सीटें जीती थी और इस बार जो वहां कॉंग्रेस पार्टी की सत्ता आ चुकी है बीरेस बिलकुल हाशिये पर जा चुकी है तो क्या वहां बीजेपी का ग्राफ कुछ और बड़ा है नंबर आपके सामन भी बन रही है तेलंगाना में इस बार हमारे सर्वे के साब से और AIM को मेरे खाल से उबैसी साब की सीटी होगी है कोई और सीट है जो एक सीट दिखाई दे रही है वह सदुद्दीन उबैसी जीत वे दिखाई दे रहे है बीजेपी का ग्राफ लेकिन पिछली बार से भारती जनता पार्टी के लिए थोड़ी चिंता की हो रही है लेकिन एक बात मैं बार-बार कह रहा हूं और भाजपा के बड़े नेताओं को जरह समझना चाहिए अगर शेत्री पार्टी कम्जोर हो रही है और किसी भी राज्य में उसकी जगा कॉंग्रेस पार्टी ले रह वह भारती जनता पार्टी के पक्ष में था लेकिन सदेश च्ला गया कि ingredients और भार्ती जनता पार्टी के बीच में कुछ किछ पर चुना हो रहा है, सीधे नरेंद्र मुदी की प्रतिष्ठा दाओं पर है, उसमें भी कॉंग्रेस पार्टी तेलंगाना में ज्यादा सीटें जीतने में कामियाब होगी, मेरा भी यह मानना है कि 6-8 सीटे लोगसभा की तेलंगाना में भाजपा जीत रहे हैं, लेकिन अगर भाजपा ज्यादा कम जीतती है कॉंग्रेस से, तो उसके लिए चिंता की बज़ा है, PRS का कम होना और कॉंग्रेस का बढ़ना भाजपा के लिए चिंता की तो यूथ में एक तरह का सेंटीमेंट था कि हम लोगसभा चुनाब में जो बदलाब के लिए उस तेम वोट करें थ साथ जाएंगे, उसका असर बीजेपी को दिख रहा है कि आपको कुछ दो नए चित जो आपको दिख रहा है, जिसमें एक नगर कुनूर और एक महभूब नगर दोनों जगह पे बीजेपी की बढ़त है, अब जैसे हरस्बर्दन जी करें तो बीजेपी बढ़ी बढ़त हो कैंडिडेट दिया है, जो अबेसी साब की सीट है, बाकी जब उन्होंने फिर कॉंग्रेस के लिए एक प्लेग्राउंड शोज़ा है, कि कॉंग्रेस वहां पे बढ़त मुसलिम वोटों का ले सकती है, कहने का मतलब यह हुआ कि बीजेपी बढ़त है, जो पूरे पैंत ते क्योंकि एलेक्शन नरेंदर बोदी के नाम पर है, तो उसमें आपको लगता है कि यह नंबर शायद को जाधा हो सकते थे बीजेपी के लिए? सकती थी, लेकिन कॉंग्रेस के आगे आने का सबसे बढ़ा नेतिजा वही था कि बीजेपी उस पोजीशन ने पहुंच नहीं पाई, जहां पर बीजेपी बहुत अच्छा परफॉम कर सकती थी, साथ इसलिए बीजेपी वहां भी पीछे रगी और अभी भी आप देखेंग सब्सक्राइब का कारबाग छोड़के किसी और का अध्यक्ष मना जाए तो तो रेवन त्रेटी ने राहूल गांदी से कहा कि बीरेस को साफ करना है तेलंगाना के अंदर भारती जन्ता पार्टी को रोगना है तो कॉंग्रेस को लोकसभा सीटे में दो अंक तक लेके जाना मुझे लग रहा बीरेस को लगबग उन्होंने उससे खत्म करी दिया और जो उन्होंने वादा किया था कि वह 10 सीटों तक कॉंग्रेस को लेकर आएंगे मुझे लग रहा है देखिए बीरेस जैसा अभी जो अधिया अगर ये नंबर्स आरे तो आप इसके लिए सिरफ कर दिया और बीरेस का जो मुझे वोड़ बेंक ता जो विदान सबाव चिनौं में कॉंग्रेस के पास शिफ्ट हो गया था वही मुझे लग रहा है बारते जन्ता पार्टी स्टी जो वोटर्स को टार्गेट लेकर चल रही थी उसमें बहुत ज्यादा सेंद लगानी पाई जिसाब से विदान सबाव में मद्दान हुआ था वही लोग सबाव चिनौं में मद्दान हो रहा है पिछले बार चार सीटे थी इस बार जहसे मुझे लगड़ तो उसमें बीजेबी की संबहवना हैं वही तो यहां पर बढ़ सकती थी लेकिन बिजेप की प्रॉब्लम ये थी कि बहुत जादा नीता जो है, कैंडिडेट्स जो है, बीजेपी को मिल नहीं रहे थे वहाँ पर, और बीजेपी ने लगबर 17 में से 9 सीटों पर बीयारस से आए हुए लोगों को खड़ा किया, मुझे लगता है अगर ये जो सर्वे में आ रहा है, इसका क सकता है, जिसके कारण बीजेपी को उतनी सीटे नहीं दी, मुझे लगता था, आठ सीटे तक निकाल सकती थी बीजेपी या, इसको अगर इस नजरिये से देखें, प्रवेसर साब, ये हमने जितने सीट, राज्यों की बात अभी कर ली, तमिलाट, पुड़ुचरी, केरल, तेलंगाना, इन राज्यों के अंदर भारतिये जनता पार्टी 14 सीटे असवक जित्ती हुए, हमको देखाई दे रही है, तो पिछले एलेक्शन में 4 थी, वालब 10 सीटे इन 4 प्रदेशों में से, पुड़ुचरी, चलो ना भी आप मानें, तो 3 प्रदेशों में से, 10 सीटे वो एड़ कर रही है अपने टाली के अंदर, इसको कैसी परफॉर्मेंस कहीं लिए है, देखे मैं इसको moderate performance मानूँगा, मैं इसलिए moderate कर रहा हूं कि देखे संभावनाएं बहुत बड़ी थी, और जैसा कि बहुत सारे अभी पैनलिस्त हमारे यहां बोल भी रहते, across the country, जित गलत कदम था, जिस प्रकार से अन्ना मलाई बहुत aggressive politics किये हैं तामिलनाडू में, उसी प्रकार से वो घर-घर यात्रा करके के और एक aggressive politics जो है, BRS के खिलाप हो कर रहे थे, BRS का वोट श्रिंग के दिया आप देखेंगे, को तो 10% हुआ है, कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं नहीं भी regional party से जित नहीं पाई है, यह अपवाद है, मैं पूरे देश का परिजिश आप कहीं भी गूम जाईए, जहां भी congress party regional party से लड़ती है, regional party congress को पड़क देती है, यह पहला वाक्या है, जहां पर regional party जो है, उससे congress party चिन रही है, अर्सवाद अंजी जिसकी तरफ इसा जारा किया है, वो आप pattern देखेंगे, तो पूरे देश में लागू होता है, यह regional party ही congress party से धरातल चिनती रही है, और congress party फिर कभी उनसे दुबारा नहीं जीत पाई है, वहाँ भारती जनता party के एंट्री हो जा रही थी, इसलिए यह संभावना थी, कि इस बार बहुत अध्यक्ष को, अग्रेसिव अध्यक्ष को किनी कारणों से, चमतकार करने वाला कारण हो, रहस्यमय कारणों से भारती जनता party ने हटाया, यदि हमें पता है वो बात, तो आप क्या लगते हैं कि तैलंगाना के लोगों को नहीं पता होगा, बिल्कुल, जब हमें आपको, अ मुझे लगता है कि उसका दुस्परिणाम आपको तैलंगाना में देखने को मिल रहा है, नहीं तो ऐसा माना जा रहा था कि भारतिये जनता party double digit cross करेगी, इस बार के लोकसभाद चुनाओं में खास करके तैलंगाना है, आप दर अगले ऐसे राज्य की बात कर लो, यह भी ब इसका अभी भी जो बिधायक और कॉंग्रेस की बिधायक बहुत जादा अंतर है, नहीं आठ दस बिधायक एदि उधा चोड़के गए, तो कॉंग्रेस से सरकार जा सकती है, और यही वज़ा है, जब मैं वहाँ पर कुस दिन पहले वहाँ पर था, बहुत दो तीन बड़े अधिकारी से बात करता, उनका यही तक था, यह जी कॉंग्रेस यहाँ पर आठ सीटे से ज़्यादा आठ दस सीटे नहीं जीते है, अच्छा परफॉर्म नहीं करते है, तो उनके लिए सरकार चलाना मुस्किल होगा और आने वाले दिनों इनके सरकार जा सकती है, इंट्रेस अब 25 सीटों में आप देखेंगे, वायसर ती डीपी जीत रही है, यानी यहाँ पे NDA का जो एलास पार्रेंर है, वो वायसर का उग्रेस से उपर है, दस वायसर सीटों अनी जगन बहून डेडी की पार्टी को और टी डीपी को 12 सीटे, चंद्राभून आइडू की पार्ट यहां पर नहीं आ रही तो बीजेपी के लिए दोरी एची ख़बर है कि एक तो उसका अलाइंस नंबर वन हो गया 15 सीटों के साथ अलाइंस नंबर वन हो गया और दूसरा भारती जंता पार्टी का अपना खाता भी यहां पर खुलतावा दिखाई दे रहा है यह सीटें कौन स था उनका इसने लाइंस को ता उस टाइम टीडीपी प्लस और वाइसीपी से को वोट से में बहुत कम अंतर था वही जब एलाइंस 2019 में नहीं थी तो आठ ऐसी सीटे थी लोकसभागी जहां पे टीडीपी उसलिए हरी को कि जनसेना पार्टी ने उतनी वोट उनका काटा था जिसके वैसे वाइसे वहां पे जीती ता आठ ऐसी सीटी थी इस बार देखें जा इस बार क्योंकि तीन पार्टियों का गड़बंदन है जो जनसेना पार्टियों उसका अपना थोड़ा बहुत आधार है जो खासके विशाका पत्न में विजयवारा में तिरुपती में अन पर देखें जो बिज़ेपी के बड़ी नेता कॉंगेसे आई हूं लेकिन वहां पर अच्छी तरह से चुनाब ला रही है एक और सीट जहांपे बीज़ेपी 2014 में जीती थी नारसपूरम सीट है इसके अलाबा बीज़ेपी एक और सीट है जहां पर बीज़ेपी अच्छा मों कर सकते हैं और कोने वहां पर सी रमेस वाली सीट है इनक पहलिऑ साइट सीक है वो वह सीटों परी बीज़ेप अच्छा glow और जैन 걱정 कि एक सीट है मसली पटना उन दोनों सीट पे भी टीडी पी अच्छा पॉफम करें लेकिन बहुत ही थी माजिन से पीछे भी चल लिए जी अर्या देखिस नाकडों को देखने का एक नजरिया यह भी है कि दक्षिन भारत के हर राज़े के अंदर मैंने करनाटक दिखाए लेक अच्छी खासी प्रेजन्स दिखाई दे रही है तमिनलाड में चार सीटें पुडुचेरी की सीट मिल रही है केरल में तीन सीटें तेलंगाना में छे सीटें आंदर प्रदेश के अंदर भी बीजेपी अपने दम पर तीन सीटें यहां एलाइंस भी नंबर वन है अब इस बार बीजेपी 21 सीटें जीतती भी दिखाई दे रही है यानि कुछ ग्राफ नीचे हुआ एक कुछ सीटों पर नुकसान हो रहा है कांग्रेस को 5 सीटें बिलती भी दिखाई दे रही है जे डियस को दो तो एंडिये इस लिहाज से 23 हो गया है और कॉंग्रेस पार्टी पांच सीटें जीत वी हमको दिखाई दे रहे तो ये एक और अच्छा प्रदेश भारती जनता पाटी के लिए इन चुनावों में सावित हो सकता है अगर अगर इसको अगर आप देखेंगे तो ये पूरे दक्षिन भारत से भी बीजेपी को और अच्छी ख़बरों की उम्मीद करनी चाहिए राउ जी जहां तो कांधरा की बात है बीजेपी बहुत कमजोर है वहां पर टीडीपी के साथ अलाइंस है उससे उसको फाइदा हो सकता है देखें वहां पर आंधरा में अगर आप वोट परसंटेज को देखेंगे तो 40 सिफी सदी से जादा टीडीपी लेती ह बहुत कम वोट परसंटेज बढ़ जाता है और बीजेपी का वोट परसंटेज अगर पिछले समय में देखेंगे काफी कम रहा है वहां पर ऐसे में हमें यह कहना कि बीजेपी अचानक तीन सीटे जी जाएगी यह थोड़ा मुश्किल लगता है हो सकता है कि जो टीडीपी क के सामने आ रहा है वह धा रहा है वह धाय McNutから को काफी नुकसान पहुंचा सकते हैं वह बीजेपी को कही ना कहीं साधना पड़ेगा अरवाई सब्सक्राख अलग कर सब्सक्राइगा कंद no अब भी जो टोटल नंबर बताया है उसमें उडिशा आपको दिखाने वाला एक की सीटे वो मैंने आपको गलती से जोड़ कर बताया इस वक्त 130 सीटों का सर्वे आपको दिखाया सारे दक्षिन भारत का 54 पर एंडिया और इंडिया गट बंदन आप कह सकते हैं कि बराबरी की इस्तिती पर इसबत खड़े हुए दिखाई दे रहे ओडिशा की बात करने से पहले ओवराल साउथ इंडिया को लेकर के कॉमेंट जी अप्लीज करनाटक पर जो एक-दो सर्वे आया था इदर एक-दो दिन मैंने वहां के एक व्यक्ति से जो बड़े इंचाद है उन्हें क कि दिन में बारतिय जन्ता पार्टी से और हम वहां 27 सीट से कम सीटे नहीं जीतने जा रहा हैं खास करके करनाटक की बात मैं कर रहा हूं मैं आंध्रा मैंने टिपनी करा दा लेकिन करनाटक में बीजेपी बहुत अच्छा कर रही है बहुत बहुत ऑप्तमिस्टिक है वो बो लेकिन यहां वो कॉंग्रेस और विपक्षी अलायंस का जो सबसे मजबूत किला है उस किले में गुज़ने जिसको कहते देख बईया यह तो हमारी जमीन है यहां तो आते नहीं है जिसके लिए राहुली ने यहां तक दाओं पर लगा दिया था कि अमेटी वालों को क्या क् वहां पर अगर भारती जनता पार्टी 54 और 69 पर खड़ी है तो यकीन मानिये पूरे देश का आकड़ा भारती जनता पार्टी का अकेले 370 प्लस दिखता है आंधर प्रदेश में 3 सीटे आना भावेश जी का सर्वे है यह नोंने जाकर किया है लेकिन मुझे अभी वड़ा पास्चर जनक लग रहा है क्योंकि बहुत देर से समझोता हुआ नाना प्रकार के विरोधा भास भरे हुए थे भारती जनता पार्टी की स्टेट यूनिट जो जगन मुहन रेड़ी के खिलाफ लड़ना चाहती थी क्रिश्चियन का मसला है उसको उठाना चाहती थी उस तर बारी काकड़ों के उम्मीद कर सकते हैं बिल्कुल इसमें कोई कर ले हमने दक्षिन भारत की बात किया आपके सामें दक्षिन भारत में बीजेपी और इंडिये को अच्छे गेंस दिखाई दे रहे हैं लगबग बराबरी पर खड़ा है एंडिये और इंडिया गटबंदन दक्षिन के पांच राज्यों में एक ओडिचा की और बात कर ले थे हैं यहाँ पर भी भारती जनता पार्टी पिछली बार भी बहुत अच्छा किया था इस बार देखना होगा कि उस परफॉर्मेंस को बहतर कर पाईए के ने कर पाईए 21 सीटों वाला उडिचा नमबर आपके सामने आ रहे हैं ओपीनियन पॉल यह कह रहा है बीजेपी को 10 सीटें मिल तीवी दिखाई दे रही है और बीजेडी को 11 सीटें कॉंग्रेस शून्य और पिछली बार भी जानकारी 10 सीटों पर ही भारती जनता पार्टी थी तो बीजे बीजेडी इस बार भी बरकरार रहेगी बाबेश पूरी उडिशा में जिस तरह आप यदि ग्राउंड पर जाएंगे तो देखेंगे एक तरह का सेंटीमेंट है कि बीजेपी यहां बड़े अंतर से काफी आगे चल लही है और ग्राउंड पर यदि देखेंगे एक एक सेंटीमेंट यहां बीजेडी बीजेडी का एक इंटरन एलाइंस है जिसके वैसे साइध वहां पर बीजेपी पीछे चल लिए लेकिन बीजेपी वहां पर ओडिशा में अपना ग्राउंडी नहीं होल करें बहुत अच्छे ढंक से चुनाव लह रही है संभव है कि बीजेपी वहां पर आगे भी निकल लिए पर्सपेक्टिव के साथ जोड़िए कि 14 में सिर्फ एक सीट और 19 में आठ सीट अब आप जितनी जगह यह कहते हैं कि भाजपा यहां इतनी कैसे हासिल कर सकती है तो उसका जवाब यहां चिपागा है तो बारतियांता पार्टी लगाता है पास साल इस बार यह तैयारी कर रही थी कि यह पाच परसंट का जो गैप रहा है वोट परसंट इसका यह 2024 में हमें फिलप करना है और मुझे लग रहा है जो संगठा नची सबसे वहाँ पर जमिनिस्तर पर काम क्या है उसका असर दिग रहा है कि बारतियांता पार्टी अब वहाँ पर एक तकड़ी चुनोती देरी और दस सिट जितने की स्तिति में आ गई है बिल्कुल ची एक स्वेट का सर्वे आपके सामने 64 पर खड़ावा दिखाई दे रहा है इस वक्त हमको एंडिये इंडिय गठबंदन 69 पर और अन्य 28 सीटें जीट सकते हैं फाइनल उपीनियन पोल है मैं फिर आपको एक बार बता दू इसके बाद वोट पढ़ना शुरू हो जाएगा और कोई उपीनियन पोल आप नहीं देख पाएंगे और आगे हम बात करेंगे उस राज्य की जहां पर मूदी का स्ट्राइक रेट अल्मुस्ट हंड्रेट परसंट रहता है यह राज्य है मद्रप्रदेश, छत्तिसगर, राजस्तान, गुजराद क्या वो हंड्रेट परसंट स्ट्राइक रेट इस पार भी कायम रह पा रहा है क्या पाया ओपिनियन पोल ने आपको दिखाएंगे एक प्रेस प्रेक रा झाल झाल तिस अपरेल से इस पूरे मामले की सुनवाई जो है वो सुप्रीम कोट के अंदर शुरू होगी ये बड़ी खबर है तिस अपरेल से इस पूरे मामले की सुनवाई जो है वो सुप्रीम कोट के अंदर शुरू होगी ये बड़ी खबर है सुप्रीम कोट ने एडी को ये कहा है कि आप 24 अपरेल से पहले जो है कि तमिलाडू और केरल जहां सांस्कृतिक तोर पर जिसको हम कहते हैं कि दोनों जगहों पर अगर देखें तो सबसे बड़े मंदीर, सबसे अच्छे मंदीर और उत्तर भारत में तो मुगलिया जो आक्रमर था, आक्रांता आये, सब तोड़तार के चले गए, सब जगा ओशेस रह गया लेकिन दक्षन भारत में हमारी सम्रिध सांस्कृतिक धार्मिक विरासत नजर आती है तो ये भी एक पीड़ा का विश है कल जब साक्षातकार में उन्होंने एक कहें कि वाग के बोला तो उन्होंने कहा कि हमारी चार पांच पीड़ियां खप गई यानि आजादी के बाद से लेकर आज तक तमिलनाडू और केरल में राष्ट्री स्वयम सेवक संग हो भारती जनसंग के कारिकरता जिस तरह से लड़ते रहे और जिस तरह से ये जमीन और वो जमीन की बात की जाती रही आरियन और दवडियन थीरी की बात की जाती रही हिंदी, एंटी, हिंदी की बात की जाती रही, तमिल संस्कृत की बात की जाती रही, यानि विभाजन के तरीके खोजे जाते रहे, और नरेंदर बोधी जब जाते हैं, वो जब तमिल नाडु में जाते हैं, तब उनके खिलाफ ये एक ट्रेंड चलाने की कोशिश होती है, एक उल्टा मामला हुआ, तमिल नाडु के लोग, जो तमिल संस्कृती के लोग, दुनिया के दूसरे हिस्सों में रहते हैं, वो भी शुरू में उस मुहिम का साथ दिया करते हैं, बाद में धीरे-धीरे वो आउट होते गए, और ये हर कोई जानता है कि तमिल नाडु और करनाठक, ये दोनों ऐसी जगह से हैं, जहां से निकले हुए, जिनको हम बार-बार कहते हैं कि एक समझ बाद उनको लगा कि कहां जाना चाहिए, तो अच्छा ठीक है बाई, रिजेरे विशन बढ़ता चला गया, 60-70% रिजेरे विशन हो गया, तो वो जो क्रीम था वो बाहर चला गया, वो पावर्फिल कम्यूनिटी होते हैं, उनको दिख रहा है कि संस्कृति और विरासत के साथ खड़ा है नमबर एक, दूसरा, जिस जाती संरचना में द्रवडियन राजनीती करती थी है, वो उससे उत्दम उतर है, अब वहाँ अन्ना मलाई सामने खड़े हैं, जो ब्रामर नहीं है, जो किसी समण कम्यूनिटी से नहीं आते हैं, वो पिछड़ी जाती से आते हैं, तो अब नरेंदर मोधी न कहते हैं, तो लोगों को वहाँ से कनेक्ट होता है, और मैं इस आधार पर कहता हूँ, कि लंबे समय के बार जो मैं बार बार दोहराता हूँ, फिर बोलना जरूरी समझता हूँ, दक्षड भारत दिल्ली की तरफ मुग करके खड़ा है, नेता एक उनको बढ़िया मिल गया है जो उनकी इस आकांख्षा को समझ रहा है। कि जो हवाँ खड़ा किया गया था, ये तो अच्छा काम कर रहे हैं, तो सोचने का तरीका बदले लगा, और उसके कारण दीमके के बती जवर्दस गुस्सा पदा हुआ हूआ है, मैं कलपना नहीं करता हूँ, इतना बड़ा गुस्सा पदा हुआ हूआ है, ओ गुस्सा कि बहुत ही अपनी IPS केडर में बहुत बड़ी प्रतिष्ठित नोकरी छोड़ करके आए हैं, हमारा कोई परिवारबादी तो पार्टी है नहीं, परिवार से चलित पार्टी नहीं है, जिन पार्टीों में, आप दे फैमिली, बाइदे फैमिली और फैमिली होता है, और इसल पार्टी नहीं होई है, अब 49 सीटों वाले उपीनियन पोल में नंबर कुछ इस तरीके से हैं, आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं नंबर अब, बीजे पी चार, कॉंग्रेस आठ और अन्यच्छ, यानि अब भी नंबर एक पार्टी जो है, वो डीएम के बनी हुई है, 17 सीटों के साथ, लेकिन भारती जनता पार्टी एक किसम से आप कह सकते हैं कि किले में कुछ सेन लगाने में कामियाब हुई है, जो विपक्ष का किला है, जो चार सीटें भारती जनता पार्टी इस बार जिटती हुई हमारे स्पाइनल उपीनियन पोल में दिखाई दे रही है, और पे पीछे भी हमने कम से कम पिछले दो पीनियन पोल से लगातार हम बात कर रहे हैं कि ये चार-पांच सीटों के आसपास ऐसी तादाद है, जो भारती जनता पार्टी वहां पर निकाल सकती है, उस वो नंबर अभी भी कायम है, मतलब नरेंदर मोधी का जो भी प्रयास तमि पीजेपी ने कम से कम अपना ग्राउंड कुछ तो तयार कर लिया है, चार सीटे भारती जनता पार्टी यहां पर जीटी वह दिखाई दिया है, इसको अगर आप अलाइंस की तरह नजर से देखना चाहते हैं, एंडिये और इंडिया गठबंधन के तौर पर, तो एंडिये चे सीटों पर यहां पर दिखाई दे रहा है, क्यांकि आईडिये के साथ कोई गठबंधन नहीं है, छोटी पार्टी ओंगे साथ गठबंधन है, इंडिया गठबंधन 39 सीटों पर है और अन 4 सीटों पर खड़े वह दिखाई देरे हैं, रावजी. देखे अगर आप दक्षिन की बात करेंगे और मैं पहले तमिलनाडू की बात करता हूँ फिर ओवराल दक्षिन की बात करता हूँ तमिल नाडू में ऐसा नहीं कि BJP को कोई फायदा नहीं होगा लेकिन बहुत जादा कोई अचंबे वाली सीटे मिलेंगे ऐसा भी नहीं होगा हम अगर कोईमबटूर की ही बात कर लें के अन्नामलाई की ही बात कर लें तो कोईमबटूर ऐसा नहीं कभी बीजेपी ने जीता नहीं है, 1999 में जीता है, ऐसा नहीं, और पिछली विधान सभा में जब AI ADMK के साथ गडबंदन था, तो बीजेपी के वोटों का फायदा AI ADMK के को हुआ था, जिसके कारण वो बहुत सारी विधान सभा सीटे जीत पाई थ लेकिन वो बहुत सारी सीटों में तबदीर होगा, ऐसा नहीं होने जा रहा है, देखे, पॉलिटिक्स की भी अगर हम बात करें, तो तमिल नाडू में जो दोनों पार्टियां है, DMK, AI ADMK, इन्होंने हमेशा सही तमिल पॉलिटिक्स की है, तमिल इलम के समर्थक रहे हैं, व वो क्या पूरा का पूरा जो सेंटिमेंट है, क्या वो तमिल नाडू में खतम हो गया, ऐसा लगता नहीं है, दूसरी बात ये, कि पहली बार ये भी हो रहा है, कि रीजनलिजम वर्सिस बीजेपी का नैशनलिजम, ये वहाँ पर दिखाई देगा, लोगों को बीच में चु अधा विश्वास है, प्रतीक जो है, प्रधानमंति नहींद मोदी वो विकास के प्रतीक है, जो DMK और AIDM के जैसी पार्टियां है, ये उस बात का प्रतीक है, कि किस तहां से रीजनलिजम या फिर जो दक्षिन है, या तमिल नाडू है, उसे बाकी भारत से अलग करके देखने वाली बाते उन्होंने हमेशा से की है, एक और फेक्टर जो वहां पर दिखाई देगा, वो होगा हिंदू को जो धर्म को लेकर वहां पर बहुत सारे जो सनातन को लेकर बहुत सारी जो बयान आये हैं तमिल आडू में DMK की तरफ से, क्या उन बयानों का कोई असर त अगर आप अपने पुराने उपिने उस पोल से अगर आज तक की ट्रजेक्टिरी देखाम बताना चाहें तो ग्राफ कमबिश वहीं है जहां पहले से था नहीं पहले से एक सीटे बीजेपी अपने अड़ कर लिया, वो सीट है निलगरी, वैसे मैं बताना नहीं चाहता था वो 4 जून को कुलेंगे तब पता चलेगा हमें कि यह ओपिने पोल की अतना सठीक था, लेकिन एक ट्रेंड लगातार बना हुआ है और यह ओपिने पोल उस ट्रेंड का एक हिस्सा है जो बता रहा है कि जो मूद था वो कमोबेश बरकरार है, और वो मूद क्या बता रहा है क कि दक्षिन भारत में बीजेपी अच्छे गेंज हासिल कर सकती है। दक्षिन के हर राजे के अंदर बीजेपी की इंडिविजिवल सीटें आ रही है। और जहां तक सवाल है गटबंदनों का, तो दक्षिन के पांच राजेओं में भारती जनता पाटी और अंडिये और इंडिया गटबंदन बिल्कुल टक्कर पर खड़े हुए। और इंडिया कटबंदन के लिए बड़ी सोचने वाली बात होगी क्योंकि यही तो वो रीजन था चेतर था जहां बीजेपी के लिए शायद दरवाजा उसने बंद कर रखा था। लेकर वो दरवाजा भारती जनता पाटी ने अपने लिए खोल लिया है। मैं आगे अगले राजियों की बात करूँ आपसे MP 36 गार राजिस्तान गुजरात उससे पहले एक सीट जो छूट गर बड़े इंट्रेस उस पर बहुत इंपोर्टन डिसकर्शन करना राहूल गांदी की वाइडनाट सीट केरल की ओवराल नंबर्स आप देख रहे थे जहा को इंडिया गट बंदन के अंदर है पतलाव लेफ्ट पाटी एक तरफ कॉंग्रेस पाटी दूसरी तरफ और लेफ्ट ने पूरा जोर लगा रखा है राहूल गांदी को हराने में लेफ्ट के राजा के जो नेता हैं डी राजा उनकी पत्मी आनी राजा वो भी सीनर लीड गांदी कुछ फस भी सकते हैं सवाल सिदा साय बाविश नहीं मानता और इस तरह की प्रेडिक्शन में कर भी नहीं सकता जब तक कि मुझे कोई ऐसा आधार नहीं देखे देखे ओफिसली जब हम लोग वोटर लिसको अनलाइसिस करके देखेंगे ओफिसली वहां पे लगव बड़ी फेस हैं एक पार्टी की है हां उसी सर्क में राहुल गांधी वहां पे हारेंगे जब लेप्ट वहां पे कोसिस करें कि राहुल गांधी को हराना जो होता हुआ नहीं दिखे है अमूमन आप देखते हैं जब भी पूरे केला के पॉलिटिस को 2014 में भी 2019 में भी एनला लगा हुआ राहुल गांधी को औराने में महां पे मैं नहीं मानता कि वहां पे राहुल गांधी के लिए बहुत ज्यादा मुस्किल होगी क्योंकि वहां पे जो सीट का जो सोसल इक्वेशन है वो राहुल गांधी के फेबर में है बीजेपी के फेबर में नहीं है सीपी आई जरूर यदि वोट का डिवाइड करे तब समाभ है लेकिन वहां पर जो एक इन ब्लॉक जो हिंदू वोटर्स भी बीजेपी को करे तब भी बहुत मुस्किल है क्योंकि उसका बड़ा हिंसा लेट के हिस्से में भी जाज है तो बहुत मुस्किल है आपके हैसाब से को दिक्कत नहीं होने से किसी को लगता हो कि इंदी च्राहूल के लिए चुनाव उतना सरल नहीं है मेरे हिसाब से यह आप बोलना चाहेंगे तो सरल इतना असान नहीं होगा यह चुनाव देखिए मेरे पास जो सोचल एक्वेशन के अंकड़ें वो किस डिफरेंट है वायन चेंजेज हो रहे हैं वो यह भी है कि एक तो बीजेपी ने अपने अध्यक्ष जो है पूरद है उनको वहां पर खड़ा किया हुआ है जो है के सुरेंदरन को वहां वो जो हिंदू वोट है उनको भी खीचेंगे और खास्ता उसे दलिट वोट जो के ट्रडिशनली ऐसा क्रिश्चन वोट जिस तहां से ट्रडिशनली जो है वो कॉंग्रेस की तरफ आता था वो कहीं ना कहीं बीजेपी की तरफ बटेगा थोड़ा तो इस कारण से भी वाइनाड की सीट में मुश्किले आई तो ऐसा नहीं है और मैं आपको एक आंक्रा देता हूं आङी सवाल गांदी क्या खार सकते हैं उसके ले ले को बीराजा ने जिस तहां के बयारा कि बयांdon Taput नहीं को लड़ना ही क्यों चाहिए वहां से वह क्यों घटबंधन तोड़राए हैं उन्होंने अपनी पत्नी की फेवर में इसता के बायान दिये हैं। उसे लेफ्ट की जो मानसिक्ता वह भी समझ आती है। कि कोई दूपर नहीं कर रहे है राहूल गांधी को वहाँ को रहा हूँ दूस्ता यह रही है। अब आप अपनी पत्नियों को यह और से लड़ाओं मैं कि लेफ्ट कोई बहुत जादा फेवर में वहाँ पे कोई आशा नहीं दिखाई देरा कि राहूल गांधी के फेवर नहीं जाने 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 लिए वान्टो पिक अपप फाइट तो वो चाह रहे हैं कि यहां कुछ देखें प्रधान मंत्री जी ने जब यह कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी का जो ड्राफ्ट है वो मुस्लिम लिग का ड्राफ्ट है तो ऐसे ही नहीं कहा है यह भी एक संकेति कि सारा है कि कॉंग्रेस पार्टी आज अपने राजनेतिक बैतरनी पार करने के लिए मुस्लिम ली हमको ignore नहीं करना चाहिए इसलिए Congress party के युवर आज को वहाँ पर हनाना मुश्किल है एक ही सर्थ में आप उनको हरा सकते हैं वहाँ पे Hindu vote पूरी तरीके से consolidate करें और Muslim vote जो है वो divide करें इसकी संभावना कम दिखती है क्योंकि Muslim लीग आध की Congress party जो है वो Muslim लीग की राजनिती को आगे बढ़ा रही है आई यो मेल की वदे से आप करें पूरा Muslim vote जाएगा Congress को बिल्कुल नहीं होगा मैं उसमें सिर्फ इतना जोड़ देना चाहता हूं कि Muslim लीग Congress party के साथ भी रहती थी और CPI के साथ भी खड़ी रहती है आध के दिन में वो Congress party के साथ खड़ी है बस इतना जोड़ना चाहता हूं हर एसेमली के टाइम में IUML और एक दौर चोटी पार्टी है वो LDF UDF ने स्विच करती रहती है परसेप्शन बैटल के तौर पर कहेंगे हेडलाइन मेनेजमेंट के तौर पर कहेंगे तो कह सकते हैं लेकिन राहूल गांदी के खिलाफ मुसल्मान चला जाएगा मैं यह नहीं मान सकता हूं मुसलिम लीग को अपनी भी जब बचा नहीं तो राहूल के पीछे खड़ा हूं मैं ज़रा दूसरी तरह से चुनाओ देख रहा हूं और मैं बार-बार कह रहा हूं देखे राहूल गांदी देश में अकेले ऐसे नेता है जिन्होंने मुसल्मानों के मन में यह विश्यास प वो यह मानते हैं और मैं बार-बार कह रहा हूं कि इस बात को देखे अभी समीर जी ने पूरा तेलंगाना का श्रे दे दिया रेवंत रेट्डी को रेवंत रेट्डी बड़े शांदार नेता है बहुत बढ़िया नेता है लेकिन भाया यह जो वोट मिला है उसमें जो राह पूर गानी हारने जा रहे हैं लडाई कड़ी हो सकती है लडाई बड़ी हो सकती है अंतर कम हो सकता है लेकिन 45 से 65 प्रतिशत मत कॉंग्रेस को मिल गया था 14 से 19 में तो 19 से 24 में वहुत होगा फिर 45 आ जाएगा इससे कम थोड़ी नहोगा लेकिन यह है कि वो इस तरह की आई वहावरा नहीं बोल रहुं हुआ है नहीं लॉड के भानाट के गहरी हुआ और वहां आके कहेंगे कि देखिया हमारा गहर अभी तक को कहरे है तेक वाहनात्मा जासा जाए अजिज दिन वैनाड़े के टीके लिए नामांगर यह पक्रिया शुरू हूरी है तो वोटिं पूरी बात यह कि उनको पता है कि अभी उधरी की बात कर रही है अभी मुस्लिम लीग मुसल्मान वोट सब कर रहे हैं कि दादी हमारी शिव भग तो यहां फाइट मिल रही है कि अगे बढ़ते है वायनाड में हिंदू और मुस्लिम वोट दोनों बटने जा रहे हैं और यह क हिसला में है यहां नहीं है लेकिन लोग मिल असर्पर रखे रहु न देखता कर रहे है। एफर्ट करना यह उनको उम्मीद दे रहें कि नहीं जोर लगा राउल जी हार सकते हैं अब जरा आईए बात करें दक्षिन के बाद थोड़ा उत्तर की बात कर लें मद्रप्रदेश क्या यह बात करते हैं पहले सेंटर मद्रप्रदेश समीर जी आप से शुरुआत करूंगा चर्चा की 29 सीटों वाला मद्रप्रदेश 28 सीटें यहाँ पर उसने जीती 14-14 में भी 19 में एक चिंदवाड़ा की सीट कमलनात की सीट वो नहीं निकाल पाये दो बार से अब इस बार जो नतीजा रहने वाला है वो दिख लिए मैं आपको दिखाता हूं मद्रप्रदेश में इस बार का स्कोर है बीजेपी 28 और कॉंग्रेस एक बतला एंडिया 28 और इंडिया गटबंदन एक स्कोर वही है जो पिछले दो एलेक्शन से आप देखते आये थे लेकिन बस समानता यहीं खतम हो जाती है क्योंकि जो एक सीट आप देख रहे हैं कॉंग्रेस को जाती भी है वो सीट नहीं है जो बीजेपी पिछले दो एलेक्शन में हारी जिया यह चिंदवाडा नहीं है चिंदवाडा भाजपा जीत रही है आपको जानकर हैरानी होगी जो सर्वे किया भावेश ने उसमें बीजेपी जो सीट हारी है वो सीट भगगन सिंग खुलस्ते की मंडला स है मतलब मतलब आपने वहाँ कि सबसे टफ सीट निकाल ली बीजेपी ने कमलनाथ के चिंदवाडा सीट और अपनी जीटीवी सीट बीजेपी हार रही है क्यों इसकी सबसे बड़ी वज़ग फगन सिंग को लशते है पिछला जो एसम्ली चुनावात उस ताम भी वह सिफ इ जीत लेका यहीं तो उनके खिलाब बहुत ही ज्यादा एंटीन कर्बेंसी है उनके बारे में जो काज करता है जिस गाउं से वह आतुस गाउं के लोगों की बात में यही है कि वह किसी से मिलते हैं कोई काम नहीं करते तो एक इंडिविजुली कैंडिडेट का जो अपना नहीं करते हैं इसा है कि बोलना बहुत मुष्ना में भी वहाँ बढ़े अंतर से जीता है तो यह बहुत मुष्धीली की मैं अधिगी culturally ब्युदा निवाश से चनाओ हार गए विदान सबाब चुनाओ उसने पार्ठी से लेकिकितल आए पहरार निवार चलिक्लेन कारण है था कि एक तो अदिवासी रिजर्फ सीटे एस्टी रिजर्फ सीटे मंजला वहाँ पर फगंजिंग ख़या नंबे समय से जीए रहा गज़ते रहा बार्थियन्था पार्टी के शबसे बढ़े चेहरा है भार्तिय अंदा पार्टी ने महा कही नामों पर विचार किया पर दिश्चरुस पर इसके सीटे वहां पर वैसे भी आदिवाशी वर्ग में कॉंग्रेस का बड़ा वोट बेंग रहा है। तो चिंदवाडा की बात जो लग रही तो आज तो चिंदवाडा में अमिशा जी का रोडशोड कर रहा है। चिंदवाडा तो यह ता है कि मतलब प पक सक्षिना जो सबसे करीबी के अंदर आगे बारा पाशन चिंदवाडा के बार जयंता पासफे पर वह तो ब्ल्कुल ब्मुझव लग रहा कि प्लिश्य vyek अथि तो यह थे अपक्ल जिन्यु खासित अट हो किसा से वुड़ा तक यह थे ठाः आई कंसा बनर्या की का इस पर जाद़ उप यह कॉणियोंकि को क्पड़ा को कॉंग्रेस पार्टी मध्ध प्रदेश में निराशा के उस सागर में डूप चुकी है जहां से उसको बाहर निकालने के लिए बहुत जबर्दस्त गोता कोर चाहिए कि उपर खीच के लाए ऑक्सिडन सिलेंडर तयार रखे जिस जीतू पटवारी से उमीद की जा रही थी वह जीतू पटवारी उन्हें उमीदों पर खरे नहीं उत्रे बढ़िया बोलते हैं तीखा बोलते हैं लडाकू हैं लेकिन जो संगठन के लिहाद से चाहिए वह करते हुए नहीं दिए मोहन यादर के आने का कुछ असर निश्चित तोर पर मोहन यादर का अपना एक जिसको कहते हैं कि आप एक अलग तरह की फ्रेश एनरजी लेकर आए लेकिन मैं उसको इस तरह से नहीं देखता हूँ कि उसकी वजएसे कोई परणाम बनेगा को परणाम भारती जनता पाड़ मुझे लगता है कि यह चुनाओ एक तरफाही रहेगा भारती जनता पार्टी को कहीं से कोई वगन सिनकुलस्ते को यबारे में भी मुझे नहीं समझ में आ रहा है को क्यों हारेंगे भारती जनता पार्टी की मसिनरी जो है वहां बहुत ताकतवर है और यह जो शुरुवात के जो सर्वे वह रहे हैं यदि छिंदवारा जीत रही है तो यकिन मानिए एक क्लीन स्विप होने जा रही है जनता को करने जनता यदी बहुत ज्यादा नाराज हो किसी पर्टिकुलर के अधिरेंगे अभी प्रधान मंतरी की यात्रा हुई नहीं है बहुत सारे मद्द प्रदेश का एलेक्शन को हम कह सकते हैं कि अभी वो पिक पे आया नहीं है तो इसलिए जब वो पहुँचेगी वो तो आप दिखेंगे परिणाम बहुत बहुत डिफर चिंदवारा की सीट वो सीट जीती भी बीजेपी दिखाई दे लिए तो 28 वाजपा एक कॉंग्रेस के यह स्कोर है अब आगे रह जाएंगे राजेश चतिसगर राजस्तान और गुजरात जिनकी हम अगली आदे घंटे में आपसे चर्चा करेंगे तीनों वो राजेश हैं क्या यहां होगी क्लीन स्वीप MP की तरह इसकी बात होगे आपके सामने आप देख रहें अपकी बार किसकी सरकार बहुत जल लौट रहें एक छोटा सा ब्रेंग अब सवाल यह है कि क्या जब लोकसभा का चुना हो रहा है सीरे नरेंद्र मुदी की प्रतिष्ठा दाओं पर जीत रही है लेकिन अगर भाजपा ज्यादा कम जीतती है कॉंग्रेस से तो उसके लिए चिंता की बुजा है PRS का कम होना और कॉंग्रेस का बढ़ना भाजपा के लिए चिंता की बाबेश कैसे देख रहे है नम्र्स को देखें पूरे तेलंगा नाम आप देखें जब हम लोग स्वाचुनाब में जो बदलाब के लिए उस ताम वोट करें थे कॉंग्रेस को तो उनका ये तरह था कि हम लोग स्वाचुनाब में प्राइम निस्टर मोधी के साथ जाएंगे उसका असर बीजेपी को दिख रहा ह और एक महभूब नगर दोनों जगह पे बीजेपी की बढ़त है अब जैसे हर्सबर्दन जी करें तो बीजेपी बढ़ी बढ़त हो सकती थी वो नहीं ले पा रही उसका दो बज़ा है एक तो एलेक्ट्रोल जो अभी जो नई गॉर्मेंट हाई है वो बी आरेस को पूरी त हो जाए कि कॉंग्रेस वहां पर बढ़त मुस्लिम वोटों का ले सकती है कहने का मतलब यह हुआ कि बी आरेस का जो वोट्स जो पूरे पैंत ते लागाना में है उसमें बड़ा देंट कॉंग्रेस लगाई है चोटा सा देंट बीजेपी लगाई है वहां पर जहां पर बी पिल्कुल हो सकते हैं तो एक बीजेपी के लिए एक बढ़ी मुस्किल वहां पर ही है कि बाहर से आये जो नेताय थे जही जैसे इट celebrating सब्सक्राइब करते हैं, उस पॉलिटिक्स को यदि आगे बढ़ाते हैं, साइध बीजेपी आज की डेट में वहाँ पे एक बड़ी और कॉंग्रेस तो साइध इसलिए नमबर पे उस टाइम हो सकती थी, लेकिन कॉंग्रेस के आगे आने का सबसे बढ़ा नेतिज़ा वही थ सकती थी, साइध इसलिए बीजेपी वहाँ भी पीछे रही और अभी भी आप देखेंगे बीजेपी सिफ छे सीटे जीत रही नहीं तो खास कर उन सीटों पर जहां पर अभी भी मुस्लिम वोट का तादा बहुत का मैं वहाँ पे बीजेपी बहुत अच्छा परफॉम कर सक तो रेवन 13 ने राहूल गांदी से कहा कि बी आरेस को साफ करना है तेलंगाना के अंदर भारती जनता पार्टी को रोगना है तो कॉंग्रेस को लोकसभा सीटे में दो अंक तक लेके जाना है मतलब 10 से जाला सीटे दिलवाना है अगर यह सब करना है कम समय के अंदर 2024 के ने दीजिए मैं ग्यारंटी देता हूँ कि मैं 10 से जाला सीटे लेकर आऊंगा और बी आरेस को तेलंगाना में खत्म करूंगा मुझे लग रहा बी आरेस को लगबग उन्हों उससे खत्म करी दिया और जो उन्होंने वादा किया था कि वह 10 सीटों तक कॉंग्रेस को लेकर साथ से कहा था कुछ योजना उन्होंने प्रदेश के अंदर लागू कर दिया और ब्यारेस का जो मुझे वोड़ बेंग ता जी विदान सभाव चिनौं में कॉंग्रेस के पाशिफ्ट हो गया था वही मुझे वोड़ बेंग लोग सभाव चिनौं में भी बार्तियंता पा खिल बड़ सकती थी बिजे प लेकिन बीजे पी की प्रब्लम ये थी कि बाहत जाधा नीता जो है गडिड़ेस घनौ है क्वाल है मिल नहीं रहे थे वहाँ पर और बीजेपी ने लगबग 17 में से 9 सीटों पर बीयारस से आए हुए लोगों को खड़ा किया है मुझे लगता है अगर ये जो सर्वे में आ रहा है इसका कारण ये भी होगा कि जो बीयारस से हुए लोग है उनके खिलाफ जो महल वहां पर है क्योंकि बीयारस के कि खिलाफ वहां महल है लोगों के भीतर और गुस्ता है जिसके कारण पिछले विधानसाबाद चुनाऊं में बीजेपी को उतनी सीटे नहीं तो यह लगता था भारतीय जनता पार्टी 14 सीटें जित्ती हुए हमको देखाई दे रही है तो पिछले एलेक्शन में चार थी वारब 10 सीटें इन चार प्रदेशों में से पुड़िचरी चलो ना भी आप माने तो तीन प्रदेशों में से 10 सीटें वो एड कर रही है अपने अपने टैले के अं कमेंटेटर से किष्ण रेडी को जैसे ही उन्होंने लाया और संजे कुमांदी संजे कुमार को जैसे ही हटाया सब ने इस बात को शिकारा कि यह बहुत गलत कदम था जिस प्रकार से अन्ना मलाई बहुत एग्रेसिव पॉलिटिक्स किये हैं तामिलनाडू में उसी प्रकार से वह घर-घर यात्रा करके और एक एग्रेसिव पॉलिटिक्स जो है बीरेस के खिलाप हो कर रहे थे बीरेस का वोट श्रिंक के दिया आप देखेंगे को तो दसी परसंट हुआ है कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है जान रखेगा विधान सभाज चुनाओं में बीरेस का परिदिश आप कहीं भी घूम जाईए जहां भी कॉंग्रेस पार्टी रिजिनल पार्टी से लड़ती है रिजिनल पार्टी कॉंग्रेस को पड़क देती है यह पहला वाक्या है जहां पर रिजिनल पार्टी जो है उससे कॉंग्रेस पार्टी चिन रही है और सुदन जिसक जनतापाटी की एंट्री हो जा रही ती इसलिए ये संभावना थी कि इस बार बहुत अच्छे तरीके से भारतिय जनतापाटी लड़ रही लेकिन जैसे ही आप अपने अध्यक्ष को अग्रेसिव अध्यक्ष को किनी कारणों से चमतकार करने वाला कारण हो रहस्यमय कारणों से भारतिय जनतापाटी ने हटाया यदि हमें पता है वो बात तो आप क्या लगता है कि तेलंगाना के लोगों को नहीं पता होगा जब हमें आपको अख़बारों को सब को यहां यह बात चर्चा में आ जाती है बीजेपी के प्रवक्ता अनौपचारिक बातों में कह देते हैं यह चीजें कोई बज़े रही होगी को इसी बज़े जो हम नहीं जानते हैं तो मुझे लगता है कि उसका दुस्परिनाम जो है वह आपको तेलंगाना में देखने को मिल रहा है नहीं तो ऐसा माना जा रहा था कि भारतिये जनताप पार्टी डबल डिजिट क्रोस करेग इस बार के लोकसभाद चुनाओं में खास करके तेलंगाना में अगले ऐसे राज्जी की बात कर लो यह भी बैरन लैंड है आंदर प्रदेश आप कुछ कहना चारें देभी इसमें अलाकि कॉंग्रेस के लिए यहां पर अच्छा परफॉर्म नहीं करती है तो आप यह मान क कुछ दिन पहले वहां पर था बहुत दो तीन बड़े अधिकारी से बात करता उनका यही तक तक यह जी कॉंग्रेस यहां पर आठ शीटे से ज्यादा या आठ दस सीटे नहीं जीते है अच्छा परफॉर्म नहीं करते है तो उनके लिए सरकार चलाना मुस्किल होगा और आ सिरा पाटी के साथ समझ आठ वुआ है वाइसर कॉंग्रेस अलग लड़ रही है यहां पर 25 सीटों में आप देखेंगे वाइसर कॉंग्रेस को मिल रहे हैं दस सीटे और टीडीपी जीत रही है बारा सीटे यानि यहाँ पे एंडिए का जो एलाइन्स पार्टनर है वो इन सीटें जीतने में काम्याभी हासिल होगी ये सर्वे बता रहा है जनसेना को कोई सीट जीत्ती हुए हमें नजर नहीं आरही Qंग्रेस पाटीडी manifest ऑपना खाता यहां मेन आ दिखाई दे रहा है यह सीटें और आप यह मता सके क्या अपाईदा GB को यहां हुआ टीडेपए क जन सेना चुकि चुनाब नहीं लेकिन एक सपोर्ट था उनका इस एलाइंस को ता उस टाइम टीडीपी प्लस और वाइसे पी से को वोट से में बहुत कम अंतर था वही जब एलाइंस 2019 में नहीं थी तो आठ ऐसी सीटे थी लोकसभागी जहां पे टीडीप उसलिए हारी को कि जन सेना पाटी ने उतनी वोट उनका काटा था जिसके वैसे यसेपी वहां पे जीती तो आठ ऐसी सीटी थी इस बार देखें जा इस बार क्योंकि तीन पार्टियों का गड़बंदन है जो जन सेना पाटी उसका अपना आधार है बीजेपी का अपना थोड़ा बहुत आध जहां पर एक तीरूपती वाली सीट है आपको यादा प्रदान में दिखुद वहां पर विजिट केते हैं कुछ दिन पहले एक राजमुद्री सीट है जहां पर डी पुरान देस हुई जो बीजेपी के बड़ी नेता कोंगर्स है आई हुए लेकिन वह पहले भी बहुत एक पर देसे नाकड़ों को देखने का एक नजरिया यह भी है यह दक्षिन भारत के हर राजजी के अंदर मैंने करनाटक दिखाये लेकिन करनाटक में नंबर आएंगे इसमें तो कोई शक नहीं है हर प्रदेश के अंदर भारती जनता पार्टी को सीट है मिल रही है और यह पह पहली बार होगा बीजेपी के तहास में कि दक्षिन के हर राजजे के अंदर उसकी प्रेजेंस है बलकि अच्छी खासी प्रेजेंस दिखाई दे रही है तमिनलाड में चार सीटें पुडुचेरी की सीट मिल रही है केरल में तीन सीटें तेलंगाना में छे सीटें आंदर प्रदेश के अंदर भी बीजेपी अपने दम पर तीन सीटें यहां एलाइंस भी नंबर वन है। और अतार नन स्टॉप आज इंडिया टीवी पर दिखेंगे शाम साथ बजे तक अभी तक की चर्शा को एक रीकाप करते हुए। उडिशा के हमने बात की थी, उडिशा में नंबर वन पार्टी बनने से एक सीट से चुग गई, दस पर बीजेपी खड़ी भी दिखाई दे रही है। से बढ़कर पिछले बार के चुनाओं में आठ थी, बीजेडी रंबर वन पार्टी ग्यारा सीटों के साथ। वो सीट फसी हुई दिखाई दे रही भाजपा के लिए सर्वे में वो सीट हाथ से जाती हुई भाजपा के दिखाई दे रही है। स्कोर MP का 29 में से 28 अब आई जरा 36 गड़ रारिस्तान गुजरात की बात करें पहले 36 गड़ की 11 सीटे नाले जरा स्क्रीन पर ग्राफिक्स जालिएगा जरा और इसमें तो पिछले पोल में एक सीट जाती भी दिखाई दे रही थी कॉंग्रेस को जहां से भूपेश बगेल पूर मुख्यमंत्री चुनाव लड़ रहे हैं। बावेश आपका बता दें राजनंद गाओं की सीट रवन सिंग भी वहीं से आते हैं। वह सीट पिछले ऑपीनन पोल तक लग रहा था कि शायद कॉंग्रेस निकाल लेगी वुपेश बगेल जीत जाएंगे। लेकिन इस बार फिर बाजी पल्टी भी दिखाई दे रही है बड़े फेस को बीजेपी ने नुकसान करें रमान सिंग को सीएम ना बना के पर दीरे दे लग रहा है कि सीएम जो अभी हैं बीजेपी के उनसे लोग कनेक्ट करें और चुक्कि वह एक खास कम्यूटी से आते हैं जो कम्यूटी बीजेपी को बहुत ज्यादा वोट नहीं क बहुत कम मायवजीन से कॉंगर्स वह दोनों सीटे जीते थी और बस तर में 26 जार वोटों से जीते थी उन दोनों सीटों पर भी बहुत अच्छे ढंग से चुनाब लरी और बीजेपी वहां पर जीत रही है राजनेंदन का जहां बात करी बीजेपी का घढ रहा है रहा है बहुत बढ़ा चैलेंज लिया था कि वहां से हम चुनाब लग रहा था को कि बीजेपी ने जो कैंडिट डिया था उन्होंने रीपीट किया था अपनी कैंडिडेट को तो थोड़े बहुत लग रहा था डगमगा रहे हैं लेकि धीरे थे जिस तरह बीजेपी के के साथ लिया ओवराल टैली पर एक नजर 191 सीटों का सर्वे आपको दिखा चुके हैं जिसमें पूरा दक्षिन भारत चामिल है मर्द्रप्रदेश 36 गड़ ओडिशा और इसके साथ आप देखेंगे इन 191 सीटों में से 103 सेंचुरी क्रॉस एंडिय की 60 पर इंडिया गटबंदन काया जहां भारती जनता पार्टी प्रिडॉमिनेंट पार्टी नहीं है बलकि लगभग 95-95 स्ट्राइक रिट से जीती हुई राज्य हैं अब वो राज्य बाकी रह गए हैं इससे आपको अंदाजा मिलेगा कि यहां बीजेपी का ग्राफ आगे कितनी तेजी से दौर सकता ह है और कितनी परिशानी कॉंग्रेस पार्टी को होगी और फिर आगे जो राज जाएंगे यह अभी भी जो राज है सीधे बीजेपी कॉंग्रेस की डारेक्ट वाले राज हैं जहां कॉंग्रेस पार्टी बहुत बुरी तरीकी से पिछलती है मालब 200 में से 190 सीटे ऐसे भाज हो वाई 2023 का उसमें कॉंग्रेस को एक लाख वोटो की लीड है विधान सभाव चुनाओ के अंदर आठ में से पाथ सीटे कॉंग्रेस के पास से विधान सभाव की तो कांकर सीट मुझे लग रही है कि जहां पर थोड़ी फाइट मिल सकते हैं लेकिन अगर आब 2004 जब से चु सब्सक्राइब रही है इस बार वह दो सिटे भी कांग्रेस आपने के सिती में हैं यह चलिए आएजर आप राजिस्थान की तरफ बढ़ जाते हैं कि राजिस्थान पर हम धोड़ी जादा बात करेंगे राजिस्थान की 25 सीट है 2014 स्वीप 25 की 25 2019 सीट 25 की 24 भाजपा की थी ए इंडिये का स्वीप था इस बार इन 25 सीटों में कहीं कुछ खेल हो रहा है कि हम लोग हमारे बीच में कई बार चर्चा हुई है कि कुछ एक सीटों में वड़ी टफ पाइट है कोई सीट फस ना जाए कोई एक नेता बड़े अच्छी जो है चुनौती दे रहे हैं इंडिज सीटों पर कमल खिल सकता है यानी राजिस्थान पूरी तरीके से 100% स्वीप दिखाई दे रहा है हमें इस वक्त भारतिय जनता पार्टी के लिए इसमें किसी को कोई संदे को इश्चा को कोई सवाल रतौरश बड़ cierto बात है लेकिन कुछ सीटों पर उसके सामने चुनौती क बार्थियों को सला दीजेगा कि कठिन वाला पहले करो तब तो उसी मूल्या रहेगा लेकिन वो कठिन वाले पर ही जाते हैं शुरू और बाड़नेर में उनकी जो रैली है वो दिखाती है कि जिन सीटों पर भारती जनता पार्टी के कैडर उसके समर्थक के मन में जरा सा भी स संदेह पैदा हो रहा है वहां वो सबसे पहले जाते हैं और एक और बयान आपको याद दिला दूँ तो समझ में आएगा कि राजस्तान में क्या इससे थी है जिन हनुमान बेनिवाल की बात कर रहा है अभी उन्होंने एक बयान दिया उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन ले गए साथ में और वो चुकि हनुमान बेनिवाल का वही सभाव है वो बोल भी ऐसे ही देते अब वसंद्रा जी से उनका जगड़ा था उस चक्कर में भाजपा से गय थे फिर आर एलपी बनाई फिर लॉट के आ गया सब को लग रहा था कि पार्टी इधार आ जाएंगे फिर उनको बीच में जाग गया किसान अंदोलन के समय तो सोचे कि नहीं हम किसान निता बन जाएंगे अब ज्यादा तर सीटों पर भारती जनता पार्टी की जीत सुनिश्चित दिख रही है नीन चार सीटों पर कड़ा मुकाबला है लेकिन वहां भी एज बीजेपी के पक में बीच के बात कि जाती है जुन्जुद ऱा शुनीर की जातने फिरिया है उसके बारे में कहा जारा है जुन्जुनू बाड़मेर सीकर शीचन चिताष कोर भी वह poquito भी वहां पर एसा माना जा रहा हिकि जो राजपूतों की कि याप्ते की लो वह वह भी एक ऐसा कहा जा रहा है कि थोड़ा सा tough fight वहां हो रहा है लेकिन भारती जनता की एज है और मुझे लगता है भारती जनता पार्टी ये पूरा clean sweep वाला मामला है यह हो जाएगा एक और भी बार-बार एक चलाया जा रहा है कि देखिए बसंद्रा राजे सिंधिया अभी तक बाहर चुनाओ मैदान में नहीं आई है वो अपने वेटे की है कौन सीटे आपसे दिया आपसे पूछने लगा यह सीटे टफ है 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 प्रधानमंत्र के हो जा रहे हैं जैसे व्यार के अंजर एक ही वरकाबाद चाहर चाहर बड़े नेताओं की रहलियां उस सारे के सारे काया पलट हो जाती है वजंजुनू भी आथ ने इसमें जोड़ दिया चुरू के साथ जैपूर ग्रामीन जैपूर जैपूर में तो कहीं कोई दिक्कत हो नहीं जिल्किंगे अलवर भरतपूर कोई समस्या निकार अरभ से जितेंगे अलवर करोली धौलपूर दौसा टॉंक सवाई माधूपूर दौसा के लिए कहा जा रहा है चुकि वो राजेस पाइलट का एरिया है और सचीन पाइलट के बड़े तेज तरहर को अंगरिस के लिए चुनाव लडने से भागे लड़ लेते तो छोड़ दीजिये चुनाव के लिए उनको कहा गया था उन्होंने मना कर दिया कि हम नहीं अजमेर, नागोर, पाली, जोदपूर, बाडमेर की बात आप लोग ने की थी जी रविंदर भाटी नहीं आने देना चाहता है, लेकिन अब अब अलग अलग बाते कहते हैं कोई गजन सिख शेखावत का नाम लेता है, कोई दूसरी बात करता है, जारातर लोग ही कहते हैं क्योंकि वो बड़े नेता के तोर पर निकल कर आ जाएंगे, लेकिन प्रभाव है, निर्दली विधा मैंने पूछा, और रविंद भाटी नेता बहुत बढ़ियां है, मजबूत हैं, लेकिन मुझे एक बड़ी रोचक बात लोगों ने बताई, और चुकि हम लोग खुद छातराजनीत के जरिये पत्रकारिता में आये तो ध्यान में है, छातर नेता या छातसंग अध्यक जब चुनाओ लड़ता है, तो आस पास के सारे लोग सब कुछ भुला कर उसके पीछे कड़ हुई जाते हैं, यहां क्या जो बाडमेर, जैसलमेर जो कॉंस्ट्वेंसी है, उस कॉंस्ट्वेंसी के लोग उस भीड में हैं, वो बाहर जाते हैं, बैंगलूरू में, चेन्नई में, हमदाबाद में, सूरत में कहते हैं कि महारवारी समाज है, उसका सम्मिलन कर रहे हैं, जो प्रवासी सम्मिलन, क्या उसका इतना प्रभाव होने वाला है, या जिसको हम कहते हैं कि जो एक पैकेजिंग है, जो ब्रैंडिंग है, वो ज्यादा बड़ी हो रही है, यह बड़ा स मुझे लगता है कि उस तरह का प्रयास नहीं हुआ और दो वजहों से नहीं हुआ एक तो एक इस्थानी इस्तर पर तो किसी को करना नहीं था राश्ट्री इस्तर पर चुकी विधान सभा का चुनाव जीतने के बाद जगत प्रकाश नडड़ा से आकर मिले थे रविन सिंग ब फिर टिकट नहीं मिला और वो लड़ने चले गए तो पार्टी के शीर्स नित्रत ने उनसे कोई संपर्ट नहीं कि अगर जितना भी मजबूत चुनाव लड़ने तो जीतने वाला चुनाव लड़ेंगे तो अलग बात है वरना तो मदद भाजपागी करेंगे नहीं बिश्य लुप से लेकिन मुझे लग रहा है कि बहुत अच्छा से रविंद भाटी वहां चुनाव लड़ें भारती जन्ता पार्टी का बड़ा वर्ग उनको वहां सपर्ट कर रहा है क्योंकि वहां जो बाड़मेर की स्थानिय राजिती है वहां पर एक वर्ग ऐसा है जो वह आपीस भारजन्ता पार्टी में लटकर आया तो यह एक भारजन्ता पार्टी की फेबरे में जाएगा इसके लगवा एक एक और सीट जहां पर चुनाव लड़ें पिछली बार 2019 में वह वह जवत चुनाव लड़े तो वह जोधपूर से चुनाव लड़े और जालो शिरो इसे जो सांसत थे उनका विदान सभाव चुना ओहार गए थे देव जी पटेल उनका टिकेट काट दिया लूंबारां को टिकेट दिया वहाँ पर और वहां का जो कास समीकरन है वह वेभाव गौलत को काफी सबूट कर रहा है तो वहां उस सीट पर एक बहुत चि क्योंकि बीजेपी ने किसी और कैंडिएट को करना सोना राम को टिकट दे दिया था उससे तो जस्वन सिंग बागी होकि इन्रेपनेंट चुनाब रहे थे तो वहां पर एक कोनिया फाइट हो गया तो यहां पर दिली में बैटके सभी लोगोंने माल लिया था कि जस्वन सि कांडिएट जब लोगसभा चुना में अपफासकर जरिदी ऐसा होता है तो वो ऐक्चली एंटी मोधी वोट को डीबाइड करता है वहां पर आपक्चली एंटी मोधी वोट को डीबाइड कर रहे है इसमें कोई दोवराई नहीं है कि थोड़ा बहुत बीजेपी को भी नु और भारत जो आदिवासी पार्टी है वो उसने धीरे धीरे राजस्थान में कुछ जगाओं पर अपना जो है परभुत जवाया है तो वो एक सीट ऐसी हो सकती है जहां पर थोड़ी मुश्क्ने आए अब जाए गुजरात की हम लोग बात करने में समय चला जाएगा गुजरा पार्टी लगातार तीसरे एलेक्शन में जहां उसका काम है चुनौती देने है भाजपा को उसमें पूरी तरीके से विफल साबित होती दिखाई देनी है अब तो अर्विन जी भी साथ में है आप सिर्फ कंग्रेस से कंधे पर इतना बोज क्यों डाल ला है अर्विन जी भ 26 सीटें बीजेपी तीसरा एलेक्शन लगातार जीती हुई दिखाई दे रही है 26 की 26 नरेंदर मोधी की जोली में गुजरात की जनता डालती हुई दिखाई दे रही है इसमें शायद सबसे कम आश्चर रहे हो किसी को भी आला कि कॉंग्रेस तो उम्मीद कर रही होगी कि व पीजेपी के लोगों के बयानों की वज़े से कुछ नाराजगी हो गई है उसके हम लोगों भी बात करेंगे लेकिन ओवराल कोई असर दिखाई नहीं दे रहा है विखे गुज्रात का एरिया जाज़कोट में वो चीजें जो है वो सुल्जा ली गई है और जो नाराजगी थी जिन जिन लोगों में उसको एड्रस कर दिया गया है तो मुझे लगता है तीन बार तो आकर के रुपाला जी ने स्वें माफी मांग ली है और उनका कि इसको गलत तरीके से बताया गया है तो गुजरात तो एक तो नरेंद्र मोदी की अपनी जमीन है दूसरा बड़े जो नेता है साथ-साथ यह हमें नहीं भूना चाहिए कि सियार पार्टिल जैसा उनके पास एक प्रदेश्ट है इस्ट्रटिजिस्ट है जो एक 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 कांस्टिव संग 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 के प्रशारकों में देखेंगे आप कि वह आपको टेलीफोन का नंबर भी मुझवानी हमारे तरह उनका कोई कॉंटक्ट तरह कोई कॉंटक्ट को ले कि अमिच शा भी गुजरात में चनाव लड़ रहे गांदीनेगर पचार अभियान करने गए थे उसके बा सायोगी और गुजरात के हमारी वेस्ट इंडिया की एडिटर भी है गुजरात में कहां क्या नाराज़गी बीजेपी के लिए दिखाई दे रही थी और क्या उसको अब सुलजा लिया गया है पुरुशत्म रुपाला के बयान को लेकर के काफी हमने देखा रियाक्शन आया कई जएके सभाई में की गई थी लेकिन उसका इंपैक्ट आपको लगता है नहीं पढ़ने जा रहा है एलेक्शन पर देखें सौरब इंपैक्ट नहीं पढ़ेगा ऐसा तो हम नहीं कह सकते क्योंकि जिस प्रकार से नाराज़गी दिख रही है समाज के इस इतने बड़े वर्ग में लेकिन वो इंपैक्ट किसी प्रकार से सीटों को हिला देगा वो दिख नहीं रहा है लेकिन हाँ जो कुछ भी हो रहा है गुजरात में इस वक्त वो लोकसभा के गणित को तो नहीं बिगाड़ता हो नजर आ रहा है जहां तक मैं अभी देख पा रहा हूं लेकिन आगे के लिए जरूर पार्टी को इसके बारे में सोचना पड़ेगा क्योंकि मैं आपको बता दूँ जिस प्रकार से जो घटना करम बदला है पिसले बीस बाइस दिनों में कई ऐसे सीटे हैं सिर्फ राजकोर्ट नहीं रुपाला का बयान जो है वो एक तरह से गैल्वनाइजिंग फोर्स बन गया बाकी लोगों के लिए जिसकी वज़े से शत्रियों की आड में पार्टी के अंदर भी अगर कहीं कोई नाराजगी थी कारेकरताओं में या कहीं तो वो भी उबर के बाहर आने लगी और हाला कि उससे तो पार्टी काफी ह तक निपट चुकी है लेकिन जो शत्रियों का अंदोलन है वो आउट अफ कंट्रोल हो गया है फेसलेस अंदोलन है किस से बात की जाए किस से परामर्श किया जाए किसको समझाया जाए यह अभी पता नहीं चल पार है अगर 2017 में आपने देखा था जैसे पार्टीदार मुमेंट को और उस टाम हमने देखा था पाटीदार नेता जिस तरह से लाचार नजर आ रहे थे बीजेपी के इस बार हम देख रहे हैं कि जितना भी शत्रियों नित्रत है पार्टी का वो लाचार नजर आ रहा है और इस वए से कोई आपने कहा कि ऐसा नहीं है कि इसका असर नहीं है नाराजगी भी है उसको लेकर मुबिलाइजेशन भी जएगे-जएगे हो रही है लेकिन उसको शांत करने के भी प्रयास किये गाए और पाला साब नहीं माफी मांग लिए और इलेक्शन पर शायद ऐसा असर ना पड़े कि ये हार जीत का अंतर बन जा है श्बहुत शुकरिया आपका नेरने का पूर तो आप देख रहे हैं उपीनियन पोल्ट और हम आपको बता दें दोसो ब्याले सीटों का हाल एक सो चाउवन इंडिये साथ इंडिया गठ बंदन ये ओवरॉल टैली में आपको दिखा रहा ये को उससे अब बहुत जादा दूर नहीं है एक दो बड़े प्रदेश खुलेंगे और वहां तक मामला पहुंचता बहुत देखाई देगा एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बात बात होगी दिल्ली, पंजाब, हर्याना, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, लद्दाक, असम और सवाल ये है कि क्या जब लोगसभा कर चुना हो रहा है, सीधे नरेंद्र मुदी की प्रतिष्ठादाओं पर है, उसमें भी कॉंग्रेस पार्टी तेलंगाना में ज्यादा सीटें जीतने में काम्याब होगी, मेरा भी ये मानना है कि 6-8 सीटे लोगसभा की तेलंगाना में जब हम लोग सभाचुनाब में जो बदलाब के लिए उस ताम वोट करें तो उनका ये तरग था कि हम लोग सभाचुनाब में प्राइम निस्टर मोधी के साथ जाएंगे उसका असर बीजेपी को दिख रहा है कि आपको कुछ दो नए चित जो आपको दिख रहा है जिसमें न करते थी वो नहीं ले पा रही उसका दो बज़ा है एक तो एलेक्ट्रोल जो अभी जो नहीं गवर्मेंट हाई है वो बी आरेस को पूरी तरह तोड़ने में काम्याब हो रही है दूसी तरह आप देखेंगे जिस तरह माइम के साथ जो ओवैसी साहब के साथ जिस तरह सेयर क पी है कहने का मतलब यह हुआ कि बी आरेस का जो वोट्स यह पूरे पैंट लागाना में है उसमें एक बड़ा डेंट कॉंग्रेस लगाई है चोटा से बीजेपी लगाई है वहां पे जहां पे बी आरेस थोड़ा अभी भी मजबूत है तो ट्राइंगलर कॉंटेस्ट में बीजेपी को दोज़ा उनीस के बाज हो देकर वही दोज़ाइन सीटी लेकिन आपको यह जब क्योंकि एलेक्शन नरेंद्रमोदी के नाम पर है तो उसमें आपको लगता है कि यह नंबर शायद को जादा हो सकते थे बीजेपी के लिए बिलकुल हो सकते थी यदि बीजेप बीजेपी के लिए बड़ी मुस्किल वहां पर वही रहे कि बाहर से आये जो नेताय थे जैसी टालायरा जनल उनके प्रेसर मांके बीजेपी न अपने पार प्रे जो कुलहारी मारा जो बंदी संजे कुमार को जिस तर उन्होंने हाटाया और जो उनके पॉलिटिक्स थी जो और अभी भी आप देखेंगे बीजेपी सिर्फ छे सीटे जीत रहे नहीं तो खासकर उन सीटों पर जहां पर अभी भी मुस्लिम वोट का तादा बहुत का मैं वहां पर बीजेपी बहुत अच्छा परफॉम कर सकती थे समीर जी गए को देखें मैं किस्सा बताता हूं आपको जब मुख्यमंत्री रेवंत रेट्डी का चुना हुआ शपत गरण हुआ उसके बाद कुछ तिलंगाना के निता चाहते थे कि मुख्यमंत्री अध्यष्पत तरी कानबाद चोड़के कि इसी और का अध्यष्श मना तो रेवन्त रेटी ने राहूल गांदी से कहा कि BRS को साफ करना है तेलंगाना के अंदर भारती जनता पार्टी को रोगना है और कॉंग्रेस को लोकसभा सीटे में दो अंक तक लेके जाना है कर आएंगे मुझे लग रहा उसमें वह सफल हो रहें देखे बियारेस जैसा अभी जो अधिया अगर यह नंबर्स आरे तो आप इसके लिए सिरफ रेवन्त रेटी को जिम्हेदार बनते हैं बिल्कुल निश्चे दुटे देखिए वह प्रदेश अद्श है चुना उनके चे बार्देश के बाद शिफ्ट हो रहा है अगया था उन्होंने मना कर दिया कि हम नहीं चुनाओ लड़ेंगे हम लोग से वाका चुनाओ नहीं लड़ेंगे कहीं न कहीं उनको दिमाग में ये बात है कि हमको नहीं लाणा है इस चुनाओ अजमेर नागो और पाली जोधपू बार्द मेर की बात आप लोग ने की थी जी रविंदर भाटी नहीं बार्द मेर को लेकर बार बार ये बात कहीं जा रही है अब चुकि वहां त्रिकोडी मुकाबला है और चुकि प्रत्याशी तीन के तीनों चाहे उमेदा राम हो चाहे कैलाश चौधरी हो चाहे रवीन सि प्रभाव है निर्दली विधाय को अभी जीच चुके हैं, अब सवाल बस इतना ही है, कि क्या इस बात को लोग पसंद करेंगे, कि रवींद्र भाटी ये भी तुरंट तुरंट विधायक हो गया है, विधायक के तौर पर उसको काम करना चाहिए था, उसकी वजाए वो दूस कि रवींद्र भाटी नेता बहुत बढ़ियां है, मजबूत हैं, लेकि मुझे एक बड़ी रोच्यक बात लोगों ने बताई है, और चुकि हम लोग खुद छात्राजनीत के जरिये पत्रकारिता में आये तो ध्यान में है, छात्रनेता या छात्संग अध्यक जब चुनाव जीतने के बाद जगत प्रकाश नडड़ा से आकर मिले थे, रविन सिंग बाते हैं, और उसका इतना प्रभाव होने वाला है, या जिसको हम कहते हैं कि जो एक पैकेजिंग है, जो ब्रैंडिंग है, वो ज्यादा बड़ी हो रही है, ये बड़ी हो रही है, ये हो सकता है हो गया था कि भाजपा के इसाफ से चलेंगे, लेकिन जब फिर तिकट नहीं मिला और वो लड़ने चले गया, तो पार्टी के शीर्स नित्रत ने उनसे कोई संपर्ट नहीं कि अगर जितने वाला चुनाव लड़ेंगे तो अलग बात है, वरना तो मदद भाजप पार्टी को सपोर्ट कर रहा, विदासभा चुनाव जीतने में भी उस्व रखने रविंद भाटी का सपोर्ट किया था, वहां कि स्थानीय पॉलिटिक्स इस तरह की बन गई है, हलाएं कि अभी बाडवे से जस्वा जिंग के बेटे भारजनता पार्टी में लोटकर आ गय पिछली बार 2019 में वेभाव गौलत चुनाव लड़े तो वह जोधपूर से चुनाव लड़े और जोधपूर से बुरी तरह की सारे थे, इस बार बहुत सो समझ का रश्व गौलत ने उन्हें जालो सीरो सीरो से उठाया, विदासभा चुनाव अहार गय थे, देवजी पट बिल्कुल देखिये, मैं बहुत दीनों से इस चीज पर नजर रखा हूँ, मेरे खाल से सभी लोग को नजर होनी भी चाहिए, मैं आपको याद इलाना चाहता हूँ, 2014 में भी ऐसा ही हुआ था, जब जस्वन सिंग, चुकि बीजेपी ने किसी और कैंडिडेट को करना सोना तो जस्वन सिंग बागी होके इनेपनेंट चुनाब लग रहे थे, तो वहाँ पर एक कोनिया फाइट हो गया था, यहाँ पर दिली में बैठके सभी लोग उनने माल लिया था, कि जस्वन सिंग चुनाब जीते रहे और बीजेपी वहाँ पर हार रिया, दरसल वहाँ पर ज चुकि वह बीजेपी से ही लेकिनों मददी कर रहे हैं चुनाब लग के बागी है, बागी है बागी है, बाज़फवाड़ा की एक सीट है, जिसमें जो कॉंग्रेस है, वो बीएपी के कैंडिडेट को जो है सपोर्ट कर रही है, और भारत जो आदिवासी पार्टी है, वो उसने धीरे-धीरे राज़स्तान में कुछ जगाओं पर अपना जो है परभुद जवाया, तो वो एक सीट ऐसी हो सकती, जहां पर थोड़ी मुश्क्में आए सर जरा आईए गुजरात की हम लोग बात करने में समय चला जाएगा गुजरात की चंपे सीटे यह सारे वो राजजे जो मैंने आपको बता है कॉजरात की चंपे साथ में सिर्फ कंधे पर बोज क्यों डाले हैं अर्वीन जी वहा है दो सीटें कंगरेस ने उनको भी दिया तो कंगरेस और केजरिवाल दोनों मिल कर लए तो दोनों लेकिन ना दोनों नहीं zero में अड़ किया गुज़ात की 26 सीटें क्या कह रहा है सर्वे election से पहले का आखरी सर्वेत गुँजरात की 26 सीतें और 26 की 26 सीते बीजेपी तीसरा election लगातार जीती हुई दिखाई दे रही है 26 की 26, नरेंद्र मोधी की जोली में गुजरात की जンタा ढलती हुई दिखाई दे रही है, इसमें सबसे कम आश्चर रहे हैं किसी को भी आला कि Congress तो उमीद कर रही होगी कि वहाँ पर शायद मिछले दो चुनाओं का ट्रेंड कुछ चूटे एक दो चार सीट कुछ तो आती Congress Party को लेकिन गुजरात तो नहीं तूट रहा है और नहीं हाथ छोड़ रहा है वो नरेंद्र मोधी का जबकि वहाँ पर भी एकाज सीटों पर बताया जा रहा है कि मामला बन गया अविपक्ष का या बीजेपी के लोगों के बयानों की वरे से कुछ नाराजगी हो गई है उसके हम लोगों भी बात करेंगे लेकिन कोई असर दिखाई नहीं दे रहा है वो चीजें जो है वो सुल्धा ली गई है और जो नाराजगी थी जिन जिन लोगों में उसको एड्रस कर दिया गया तो मुझे लगता है तीन बार तो आकर के रुपाला जी ने स्वें माफी मांग ली है और रहा है आप देख रहे हैं 24 किचनाव का फाइनल ओपिनियन पोल 2,42 सीटों का ओपिनियन पोल आप अभी तक देख चुके हैं जिसमें मोधी का एलाइन्स 154 सीट जीता हुआ नजर आ रहा है राहुम राधि का एलाइन्स अभी तक 60 सीटे जीता हुआ देख रहा है अब सवाल यह ह पहुंचाने में मदद करेंगे या इंडिया एलाइंस को कुछ होप देते हुए नजर आएंगे आप हमारी टॉप टेली लगातार देख रही है जिसमें 242 सीटों के आकड़े हम आपके सामने रख चुके हैं 154 सीटे अभी तक जा रही है एंडिया के खाते में और 60 सीटों प आगे बहुत सारे राज्ये हैं दिल्ली में क्या होगा ये सबसे बड़ा सवाल है क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी और दिल्ली से जो narrative सेट किया जा रहा है जिस तरह से दिल्ली के मुख्यमेंत्री केजरिबाल जेल के भीतर है पूरा इंडिया लाइन्स जो है दिल्ली अगे में भी देखना होगा कि केजरिबाल का एफेक्ट क्या असर लेकर आएगा केजरिबाल का जेल जाना क्या सिंप्यती वोटों में कनवर्ट हो पाएगा और क्या माँबनी पार्टी को पंजाब में पाइदा होगा इसके साथ ही आगे आप देखेंगे हरीयाना का भी opinion पोल हर्याना में मुख्यमंत्री बदलने के बाद बीजेपी मजबूत हुई है या हो गई है कमजोर और हिमाचल की बात करें तो मंडी सीच पर कंगना को उतारा तो है लेकिन कंगना जीतेंगी या विक्रमा दित्यसिंग जीतेंगी जम्मो कश्मीर में क्या कुछ होगा पुर दिल्ली की ही कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली जो इस वक्त सबसे ज्यादा सियासी पारा चड़ा हुआ आपको महसूस होगा मुद्दा है और विंज केजरिवाल और एक यही नेरेटिव है जो विपक्ष लगातार सेट करने की कोशिश कर रहा है दिल्ली के मुख् विवानियन पोल आपके सामने है केज़िवाल का कोई इंपक्ट होता हुआ नजर नहीं आरहा है सातों की सातों सीटे बीजेपी के खाते में जाती हुई नजर आ रही है और आप शूने पर नजर ZARP नहीं कोल रही है तुआ आप और कॉंग्रेस का जो गडबंधन है व इमानदार मुख्यमंत्री जेल में हैं। इसका कोई असर नहीं हो रहा है भावेश्जी। क्या कोई कांटे का मुकाबला भी नहीं आ हो रहा है? तो 32% पीजेपी को मीला ता 27-37 को आमादी पाटी को मीला था उसके बाद पूटिंग का पैटरन बन लया उसमें देखिया आप लग बगलोगसवां चुनाब में 55% के आसपार बीजेपी को वोट मिलता है और वही विदान सभा का चुनाब आता है तो वही आमादी पाटी को इसका मतलब बीजेपी का अपना एक कॉंगरेस के साथ मिलके वोट नहीं करेगा तो इसका मतलब यह जब यह एलाइंस वात उसी टाइम यह फिक्स हो गया था कि आमाधी पार्टी को यहाँ पर नुकसान होने जा रहा है दोनों को मिला के भी आप 2019 में देखेंगे तो 40% के आसपास वोट होते है, बीजेपी का वोट अपने आप लगवा 55% के आसपास है, यदि इस दोनों के ऐलाइंस का लगवे 70-80% यदि वोट ट्रांसफर हो भी जाता है, जिसकी संभावना बहुत कम है, क्योंकि आमार्दी पा जेल में हैं, जेल का जवाब वोट से दिया जाएगा, ये सरकार के इंद्रे एजनसियों को अपने कबजे में कर रही है, समविधान को खत्म करने की कोशिश की जा रही है, ये सारे नरेटिव क्या ग्राउंड पर वर्क नहीं कर रहे हैं? बिलकुल नहीं कर रहे हैं, आप देखेंगे, यदि इस तरह के लोगों इस तरह की जो आपसंस है, इसको यदि बाई करते हैं, तो साइधा बीजेपी यहां एक ही सिट नहीं जीत सकी थी, और उनके फिर एलाइंस की ज़रत मी नहीं थी, आमार्दी पार्टी और कॉंगेस क ज़रत मी नहीं थी, कहने के लिए जरूर है कि संभीदान खत्रे में हैं लोगतंत रही है, लेकिन आम लोगों को जिस तरह का दिली का एक वोटिंग पैटरन रहा है, उसमें इन सब तरह के मुद्धि यह कॉस्मोपॉलिटन सीटी, यहां पे वोटर्स किसी पार्टी के कौन उप्युकता है, या सीम के लिए कौन उप्युकता है, उसमुद्धे को देखके वोट करती है, यदि उनको लगेगा कि गलत किसी और गलत वजह से यदि उनको जेल में डाला गया, तो बीजेपी एक भी सीट नहीं जीतेगी, वहां पे साथों के साथ उसी तरह के दिल करते हैं, यहां पर भावेश ने तो नई दिल्ली की सीट, यानि केजरवाल की सीट है, वहां पर भी सीधे सीधे बासुरी स्वराज, जो अपना पहला मेडन चुनाव लड़ने जा रही है, उनको जिता दिया है, सुमनत भारती को हरा दिया है, तो लगता नहीं है कि करते हैं, वहां पर भावेश ने जाएं, जो नहीं है, तो नहीं होगी तो दोनों का वोट अगर हम लेते हैं, क्रॉस वोट नहीं होगी, तो दोनों का वोट बेस लगबाग 40 वी सदी हो जागा, तो ऐसे में क्या प्रभाव पड़ेगा, अब जिस ताहां से बीजपी ने कै कि हम लोग 100% शोर नहीं है, क्योंकि अदरवाइस वोट बदलने की जुरूत नहीं आती, और मैं कई तरह से देखता हूं, जैसे अगर आप नौर्थी सीट को देखते हैं, तो वहां परवांचलियों और मुसल्मान, ये मुसलिम वोट जो है, वो उसके बहुतायत है, और ऐ ऐसे में हम ये मानने को सीट पर कोई मुकाबला नहीं होगा, ऐसा नहीं होता, इसी ताह से पर चांदनी चौक की भी बात करूंगा, तो कॉंग्रेस ने पुराने जो अपना नेता है, उनको चांदनी चौक में किया है, और इस बार जिस नेता पर बीज़पी ने दाव लग यानि अब मुझाईश देख रहे हैं कि जो हम 7-0 का स्कोर दिखा रहे हैं, उसमें कुछ 6-1, 6-5-2 हो सकता है, इसलिए मुश्किल होगा, जो आपस में, जो आप और कॉंग्रेस लड़ते भे, वो कहीं न कहीं गा है, बावेश से कुईक रेक्शन, बावेश कोई चांसे य जी इता है, इसलिए, यहां पर दिल्ली से घनमे मे सीट हे होगा, और की जानमनी मिमटिक जीनस चांसे हराने के लिए उनके वोट है, इसलिए यह मालेना कि candidate specific होगी ऐसा नहीं होने जब वीजैपी ने candidate जरूर बदलें लेकिन दिल्ली में वीजैपी candidate बदलें बिधान सभा चुनाप को ध्यान में रखते वह तका भाइबार कहते हुं बिधान सभा चुनाप में बीजैPी इस लिए पीछे हो जाते हैं क्योंकि कि लोकल लीडर से बीजेपी खरी नहीं कर पाती है इसलिए बीजेपी आप देखेंगे बीजेपी यहां पर जो जो कैंडिडेटी है वो उनके ओर्गनाइजीशन से जुरे हुए लोग है मनोस्तिवारी को रीटेन इसलिए रखा क्योंकि वो बीजेपी दिल्ली यूनिट के तरफ से आते हैं बीजेपी दिल्ली यूनिट को वो लीड कर चुके है अब रही बात कि जो कैंडिडेट स्पेस्पिक की बात करें देखें कनहिया कुमार किया बात कि यहां पहले लगा 20% म पॉलिटिक्स तो किये नहीं आज कि मुझे नहीं याद है कि उनके भासन में कभी भी इस तरह की बात है कि मैं पुर्बांचल का नेता हूं वो यदि किसी खास कम्यूटी के लिए बात करेंगे तब देखा जाएगा लेकिन चुकि आपको याद होगा 2020 में सीए आंदोलन के बात जितने जादे राइट सुए ते उसमें सबसे जादे उसी सीटों पर प्रभाप पर रहा था सीलमपूर में जो राइट सुआ था 20-21 परसेंट के आसपा सिस छेत्र में मुस्लीम आते है एक पोल्राइजिशन होगा जिसका फाइदा वीजेवी को मिल सकता है यहां तो फाइदा मिल रहा है लेकिन शांतनू जी एक पूरा नरेटिव विपाक्ष गड़ रहा है दिल्ली से एक मुद्दा बनाने की कोशिश की जा रहे है जितनी भी नेताओं की रैली होती है खासकर जो विपाक्षी नेता है आपको दो लाइने बड़ी अच्छे सुन लेकिन सड़कों पे कुछ नहीं दिखा चार-पास दिन बाद आमादनी पाटी ने कुछ करा सड़कों लेकिन वो भी एक दो दिन में फिजल आउट हो गया आप दिल्ली की सड़कों पे जाएं किसी को इस बात की भनक भी नहीं है कि मक्यजरिवाल अंदर हैं बार हैं और हा इसा भावेश कहरे थे भाजपाक अगरा पिछला वोट देखें तो वो 50% 60% रहा है सीटों पर तो दोनों कमाइन होने के बाद भी नहीं चलेगा दस साल पहले मुझे याद आता है इसी रामनीला मैदान में केजरिवाल कहते थे मैं शीला दिख्षित को जेल में संहिता गधरिवाल दिखित को जेल से निकाल तो लोगो को छो एक किरति जो अर्वीक को को दिल्ली पिवेजक्र आपको लगता है कुछ मुपांटप मिलेगा या फिर एक ब्लंडर हो गया मुझे नहीं लगता है कि कनहया कनहया दिखे जब बिहार में चुनाव लड़ाया था तब भी वो कोई बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नुवान पर नहीं कर पाया था और जबकि उसकी वो अपनी जमीन थी और जो है वो खासकर से बिगू सराय के अंदर लेकिन वहां से बहुत अच्छा नहीं कर पाया था यहां भी आने के बाद मुझे नहीं लगता है कि कनहया कुमार कोई मनोज दिवारी को बहुत अच्छा कोई कांटेस्ट दे पाएंगे इसकी कोई दूर दूर तक संभावना नहीं कि हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि जब हम दिल्ली की बात करते हैं तो दिल्ली एक राजदानी है यहां आप देखेंगे कि मेंडेट प्रधान मंत्री चुनने के लिए ही होता है कि आप देखेंगे उस समय भी आपको प्रता रहा कि कॉंग्रेस पार्टी के लिए एक पॉजिटिव वेप था 2014 और खास करके 2019 में जो किंद्र की सरकार के दोरा तो वैसी स्थिती में मुझे नहीं लगता है कि दिल्ली की जनता भारती जनता पार्टी के खिलाब वो कर दे एक दूसरी बात और आम आदमी पार्टी का जो उचा कद था जो राजनिती में आने के पश्चा था आज चाहे अरबिंद के जरिवाल और उनके नेता जमीन पर आकर के चाहे जो कुछ क्या है टेलिविजन मीडिया पर आकर के रोज वो बोलते रहते हैं कि लोकतंत्र खत्म हो गया भरष्टाचार भरष्टाचारी है भारती जनता पार्टी सरकार लेकिन लोग यह सवाल आम आदमी पूछ रहा है कि अरे भाई जब आप इतने ही इमांदार थे तो आपको लालू को साथ ख़ड़ा लेने की जरूरत क्या थी जितने भरष्टाचारी है जिनके खिलाप अभियान चला रहे थे वह आज के साथ के वह आप उनके खिलाप क्यों नहीं बोल रहे हैं तो जो अर्बिंद केजरिवाल का जो वैलू था कैपिटल था वो आज के दिन में खत्म हो गया है तो बाइस प्रतिसत का वोट भी मुझे लगता है कि मिलेगा या नहीं मिलेगा अर्बिंद केजरिवाल को मुझे इसमें भी संसर दिल्ली में तो नुकसान हो रहा है दिल्ली में कोई फाइदा होता हुआ नसर नहीं आ रहा उन मुद्धों का जिस मुद्धे को विपक कि लोता है जलिए पांच परसेंट फिर भी विए इंपक्त मैंने आपको पहले ही का जब दो पार्टियों का गड़बंधन होता है बेस्ट के बेस्ट सिनेरियो में 80% के आज-पास वोट ट्रांसफर होता है उसमें भी जैसा मैंने का कि आमाली पार्टी के पास जो वोट है आज के डेट में वह एंटी कॉंग्रेस जादा है अब मानने रहें कि वह कांग्रेस के वोटर से लेकिन एंटी कॉंग्रेस आज के डेट में फोच चुके है तो उन वोटों का एक तो 100% ट्रांसफर बहुत मुश्किलिए बेस्ट केसमें जदी 70-80% ट्रांसफर हो जाता है भावेस इसका सीधा एक्जामपल जो है उत्तर प्रदेस है बिलको सही कह रहे है बिलको सही कह रहे है लेकिन आप यदि पश्मी उत्तर प्रदेस को छोड़ दें जहां पर भारती जन्ता पार्टी को डैमेज और भी बीस्प के तरप से तो वैसी हिस्तिति में तो एक जंग में तो अलग-अलग लड़ रहे है पिनाज और पंजाब की बात कर लेते हैं कि कॉंग्रेस और आप अलग-अलग लड़ रहे हैं तो किसको फाइदा हो रहा है किसको नुकसान हो रहा है 13 सीटे पंजाब की और यही उसका ओपिनियन पोल आपके सामने रख देते हैं उसका जो बता रहा है वो यह कि तीन सीटे एंडिये के खाते में जाएंगी जबकि आम आदनी पार्टी आठ सीटे यहां पर जीती हुई नसर आ रही है। सर्फ परिवारता किसी मट जाएगा। जिनके पीछे लग रहा था कि एक बड़े नेता कॉंग्रेस के लिए हो सकते है जैसे रवनीज सिंग विट्ट वो खुद बीजेपी में आचुके तो कॉंग्रेस के लिए बहुत ही खराब इसकी तो फिर भी मुझे याद है कि एक-दो सर्वे अजेंसी ने का कि कॉंग्रेस वहां पर बड़ी पार्टी बनेगी तो वहां पर उनके लिए एक अच्छा केक वाक हो सकता है बीजेपी ने जिनको टिकट दिया वो कॉंग्रेस से ही आमादी पार्टी में गए तो बहुत ज्यादा अच्छी सिती में है निखास के डेट में तो बीजेपी बहुत ज्याद जो सीट पर देनी पाएगी लेकिन जो बीजेपी के लिए जो उनका जो ट्रडिशनल जो दो सीट रहे उस पर वो अच्छी खासी बड़त में उसका रीजन ही है कि जो गविदास्पुर वाली सीट है वहां पर हिंदू का अच्छा खासा बीजेपी के पक्छ में होता है और एक अमनित सर वाली सीट आपको पता है कि बीजेपी ने जो कैंडिएट दिया है बहुत ही अच्छी फैमिली से आते है सिख जो जो अच्छा खासा योगदान माना जाता है तो बीजेपी के लिए वो सीट और एक जो अरबनीत सिंग पूरा नाम बंधी तो उस सीट पे अच्छा खासा प्रभाब ले किया और कॉंग्रेस के भी एक बहुत कदाबर नेता रहे दो बासे वहां से सांसद है एक पिछले उसे पहले भी सांसद है तो बीजेपी उस वोट बैंक में सेंद लगा रहे दूसरा है कि जो लुद्याना का जो सीट है वहां पे अच्छा ख पीचे शीटू की बात कर रहे हैं भावेश तो आईये सीट एक बार अपने दर्शकों को दिखा देते हैं तो आसानी होगी बातचीत करने में कि पंज़ाब में किस सीट पर कौन सी पार्टी बढ़त बनाती हुई नसर आ रही है तो एकए कर कि सीटे आपके सामने रख रहे कॉंग्रेस ने ये सीट कॉंग्रेस जीत सकती है वही खाडूर साहिब आबाद्मी पार्टी के खाते में जा रहा है लोधियाना बीजेपी जीत सकती है अननपुर साहिब आबाद्मी पार्टी फिरोजपूर आप भटिंडा शिरुमली अकारिदर और गुर्दासपूर बीज पार्टी के खाते में जाती हुई नसर आ रही है यहां फायदा आम आदमी पार्टी को होता हुआ नसर आ रहा है राहु जी जहां तक मेरा अंदाजा है अगर बीजेप तीन सीटें यहां पर जीती है तो वह अपना एक सबसे बेहतरीन प्रदर्शन पंजाब में जो है दोर आईगी इससे जादा कभी उन्होंने सीटें जीती नहीं है और जहां तक जालंधर की सीट है यह मैं मान सकता हूँ कि जालंधर की सीट में शायद जो रवनीच सिंग बिट्टू है उसके आने से कुछ फायदा हो लेकिन पंजाब में जो किसानों के का पूरा माहल बना हुआ है जो वहां पर बीजेपी के खिलाफ माहल है और आपको यह अकाली दल का अलाइंस ही इस कारण नहीं हो पाया है कि अकाली दल को लग रहा था कि किसानों का मुद्दा जो है उसको नुकसान पहुंचा देगा तो ऐसे में यह एक्सपेक्ट करना कि जो बीजेपी है वो बहुत अच्छा किसी और कॉंसिट्वेंसी में कर जाएगी ऐसा सीटें लड़ना चाहती थी उसका अपना एक तर्क था कॉंग्रेस से बड़े बड़े नेता आज आ चुके हैं कॉंग्रेस पार्टी की वो हैसियत नहीं रह गई है और इसलिए उनको इक्चा उनका यह डिमांड था कि जितनी सीटें हमको पहले देती थी हमारा स्ट्राइक बहुत अच्छा आज के दिन में नहीं रह गया है इसलिए प्रकार का डॉमिनेंट पोजिशन आप चाहते थे पंजाब की राजनेती में आप रह नहीं गया है इसलिए सीटों का बातवारा पहले से बहुतर होना चाहिए भारतिय जनता पार्टी साथ से नौ सीटों पर के नहीं होता आज के दिन में जुम्ध contributions के साथ जो समझोता है वह मुझे लग रहा है कि और पर्पार्विंस चैता कुछ राज्यों में उसमें से केरला सथरा तमिलनाडू थीसरा था इन तीनों राज्यों को मिलाकर कि इसके पास 31 किंट थी आज ऐसी इस्थिति में कॉंग्रेस पार्टी के लिए चिंता का विश्य होना चाहिए और सोचना चाहिए कि क्या उनको दिल्ली में भी गटवन्दन जारी रखना या चाहिए नहीं कम से कम पंजाब के पंजाब नहीं है उसका असर फिर भी दिख रहा है मैं वही का रहा हूं कि सब अलग अलग लड़ रहे हैं पंजाब के यूनिट जो है वो चेंद्रिय नेत्रित को आज गरिया रहा होगा कि तुम्हारे पापो का फूगतान जो हम यहां पंजाब बे कर रहे हैं देखे मैं एक बात जाता हूं यह सिरफ कारण नहीं था कि कोई सीटों के बटवारे यहां पर आपको दिली जैसी स्थिति लगती है कि जो वोट परसेंटेज का जो मार्जन वो दस से पंद्रा फिस दी या पिर कहीं कुछ ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसी स्वेंग सीट भी हो सकती हैं नहीं देखे वहां पर चार पार्टी चारू अलग लग चुनाब लग लग क्योंकि पहली बार है सार बिल्कु तो उस तरह की सिच्वेशन तरह नहीं हो सकती कि कोई पंदर परसेंट का लीड ले यदि पंदर परसेंट का लीड लेगी तब तो वो पार्टी पूरी तरह क्लीन सुट कर जाए तो वह स्थी तो नहीं होगी लेकिन हां आपको याद पर्टिकुलरी जो सिच कमिनीटी है उसमें अच्छा कासा आधा दोज्या 13-14 से ही बनने लगा था इसका आसर आप देखेंगे कि जब दोज्या 22 में असेमनी चुनाववा तक बहुत बढ़ी क्लीन सुट करके आमादी पार्टी वो अभी बढ़ करार है उसका उसकी सबसे बढ़ी बज़े यह है कि वहां पे जिस तरह सरकार अकाली और कॉंगेस मिलके पहले देती आई थी तो लोग उप चुके थे और एक और एक और तरफ जा रहते हैं जिसके वज़े से आमादी पार्टी बड़ी फोस बनके पंजामें उभुरी है और सामने में जो भी अच्छा काम करें वहां पे जिसका भी फाइदा आमादी पार्टी को मिल रहा है तो वह तो एक नरेटिव लेकर जा रहे है अपने पंजाब में भी खेलेगी शर्थ पंजाब में उसका फाइदा भी हो जाए अगर भावेश के नंबर ठीक हैं और भाजपा को तीन सीट आ हैं तो मैं भाजपा की दो पर एक की बढ़त किने देखूंगा क्यों बाजपा मेरे खाल से अगर मैं गलत नहीं तो पहली बार चुनाव अकेले लड़ रही है तो एक तरह से तीन उसकी अपनी सीट है पहली बार और भाजपा पंजाब में बढ़ने के लिए उनके बाद त कुछ समय पहले तक अमेरिका में भारत के राजपा थे तो अब एक तरह से तीसरे आए-फैस ऑफिसलर बाजपा एक कामिनेट में बहूंगा अगर अगर अमरिसर की सीट निकाल लेते हैं तो लगता है वो मोधी कामिनेट में होंगे पका अब हर्याना की बाद कर लेते हैं पंजाब के बाद और हर्याना में क्या कुछ सिती है क्या कुछ नंबर हर्याना के आ रहे हैं जरा टैली हर्याना की हम अपनी स्क्रीन पर अपने दरशुकों को दिखाएंगे कि हर्याना की नंबर क्या कुछ कह रहे है प्राची बिल्गुल आईे हरियाना की बात कर लेते हैं, तो हरियाना में एक उल्दस सीटे हैं, और अभी आफ़ सीटे BJP जीत रही है, यहाँ पर यानि दो सीटे ऐसी हैं, जिसका नुकसान BJP को हो रहा है, दो सीटे कॉंग्रेस यहाँ पर जीत रही है, करए है तो है कि चिन्ट क обязने की बिल्बु आखी तख धिक भी किया है तो आपकी लगभवा क्लीवाहिश कि proudly चैनल किया है खासकर आप देखेंगे सिर्सा में सिर्सा में जो बीजेपी की कैनिदी असोक कबर वो उनका जो पिछले चार-पांच साल का जो एक पॉलिटिकल एक्टिवीटी रहे पहले कॉंग्रेस में थे फिर वो जेजेपी में चले गए ते फिर वो आमादी पार्टी में चले कुछ दिन टी-एमसी में रहता है उसे बीजेपी में आगे तो जिस तरह का उनका एक पॉलिटिकल इंकलाइनेशन रहे इधर से उदर इसके बएसे लोग उनको बहुत ज्यादा मानते निया दोचानौ में एक बार वहां से वहां से बहुत कम मार्जिन से चुनाब जीते त जाइए और क्योंकि बीजेपी ने वहां पर एक अच्छे जो वीजेपी के सांसर दी सुनिता दुगल reflecting के लिए नीजेपी के लिए बिए जिर्जीन नॉ को वह candidate जरूर बदलना चाहिए क्योंकि वह भी जो candidate Congress से आये हुए नेता है तो वीजेपी के लिए मुस्किल यही है दो candidate specific के वए से बीजेपी यह दोनों seatे हाल सकती है तो candidate की वजए से यहां पर राहूलवाजण जी अगर बात करें हर्याना की सरकार आपने पूरी के पूरी अपना मंत्री मंडल, बुखे मंत्री चेहरा सब बदल दिया, तो क्या उसका कुछ फायदा है, इसलिए ये नतीजे हैं, ये नतीजे और खराब हो सकते थे, कि सही है, पांच ऐसी सीटे हैं, रोहतक, सोनीपल, सिर्सा, हिसार और करनाल, जो कंडिडेट हैं, सिर्सा में, यहां तक बात उभर के आगई, कि उनकी गाड़ी के उपर बीजे पी के अपने कारकरताओं ने पत्थर तो आगर इस ताहक की हालात है, और वो ये भी बात है, कि अगर आप बाहर से कंडिडेट जैसे नवीन जिंदल को आप बाहर से लेके हैं, आप इसमें कुछ प्लस माइनस और देख रहे हैं, कोई और सीटे पसी भी देख रहे हैं, मुझे लगता है कि भावेस्ट जिस आंकड़े पर हैं, वो एक सही आंकड़ा है, कुछ नो कुछ रिवर्से इस बार अरियाना के अंदर जो है वो भारत्री जनता पार्टी को होगा, उसके कारण भी अपने-पने हैं, कुछ तो कैंडिडेट को लेकर के हैं, लेकिन नवीन जिंदल वाले सीट मुझे लगता है कि वो सेफ सीट है, जिस प्रकार से जो बाद में जो कार्ट करता हूं को मनाने की बाद चलिये, संगठन उस मिहारे से इस भी कुदा है, त अभी एलेक्शन पिक पे आया नहीं है, खास करके हरियाना के अंदर, और किसान आंदोलन का थोड़ा असर जो है, वो जितना ऐसा लगता था सुरुआत के दिनों में कि हरियाना के अंदर भारत्य जिंता पार्टी को बहुत जादा डेमेज होगा, लेकिन अब वो दिखता ह जो किसानों वाला इशू है, ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ पंजाब तक उसका असर सीमित है, कुछ हिलाकों में हर्याना में दी उसका असर है, और ऐसे में ये दोनों इशू आपको हर्याना में देखने को नहीं है, अच्छा ये तो भावेश बहतर बता पाएंगे, फिर अग खबर सुनेंगे कि जाट नाराज है, चाहे हो पस्मी उत्तर पुदेश को लेके या हर्याना को लेके, उसके पीछे कारण ये है, दोजार पंदर के आसपा जाटों का एक आंदोलन हुआ था, बहुत उग्र आंदोलन होता, उसके बाद लोगों ने मान लिया कि पस्मी उत् करता आया है, और एक तबका बीजेपी को वोड करता आया है, तो उसमें बहुत जादा डिवीजन है, जिस किसान की आबात का है, वो किसान अंदोलन में जरूर थे, लेकिन वो शुरूस से ही एंटी बीजेपी रहे, इसलिए बीजेपी को उसका कोई नुकसान निया, पहाड़ों का रुख कर लेते हैं, और हिमाचल से क्या कुछ खबर आ रही है, जरा ये देख लेते हैं, हिमाचल की चार सीटों में, बीजेपी के खाते में जाती हुई नजर आ रही है, यानि क्याना रनौत जो है, वो भी मंडी सीट से आपर जीती हुए नजर आ रही है, जब आपने सर्वे किया होगा तो कॉंग्रेस के उमीदबार गोशित हो चुके थे क्लियर कट आपको लगता है के इतने कदावर नेता के सामने भी कंगना का जादू चलेगा छर्वे पूरी हरिाना में जिस तरह की कंग्रेस की सरकार चलिए पिछले एक Kafka की सरकार चलिए वहां पर कोंग्रेस चेसे पिछले बाधमा वोट सेर बचा ले तो वही बहुत बजी बात हो गी आपने देखा हो lleva किसले दो मہίνें पहले किस तरह भुलके लाही सरकत् Eating अगई थि अल्टिमेटली वोट कि उसको करना, वोट जनता को करना जनता निए वहां पे लोकसरगा चुनाब में हमेशा बीजेपी का साथ आफ देखें तो बीजेपी कम से कम तीन सीटे वहां पे हमेशा जीती आई है तो बीजेपी के लिए बहुत जादा मुसलियन पहारो कई अलगी देश भक्ति वाला मूल होता है तो वहां पे बहुत ज्यादा चैलेंजिंग है नहीं हाँ मंडी वाली सीट पे जरूर कॉंगर्स ने अच्छा कैंडिडेट दिया तो देखेंगे आगे किस तो क्योंकि रिसेंटली उन्होंने अपना कैंपेंज रूह नहीं किया देखते हैं दूह दूह नहीं है जरूर कि विक्रमा देता है यहां से मैदान में वीरबद सिंग जी की इरात्त हैं इसमें से आप मंडी शिमला आप बात कर लिजे उसके बाद हमीरपूर और कांगडा यह चार सीटे हमीरपूर कांगडा बीज़पी आसानी से जीतने कोई संशे नहीं ह अब आप बात करते हैं मंडी की, मेरे हिसाब से मंडी में कंगना रनौत हारने जारी है, उसका कारण है, बीजेपी का काडर उनके खिलाफ है, बीजेपी के बहुत सारे नेता उनके खिलाफ है, महेश्वर सिंग जैसे नेता, जो कि कुल्लू के महराजा है, साथ में उनको उनका बहुत जारा पहुत है, राजनेतिक तोर पर भी और रिलिज्यस वे में, वो अभी चुप हैं, लेकिन अंदर से ही, अंदर से वो कोई कंगना रनौत के साथ ने, लेकिन अभी चुनाब में ब अब बात करते हैं, हम विक्रमादित्य सिंग, विक्रमादित्य सिंग, जो के वीरभाद सिंग के बेटे हैं, मंडी की लगबग तीन विधान सभाएं ऐसी हैं, बड़ी-बड़ी, जो के पूरी तरह से कॉंग्रेस को वोट करती आई है, कभी भी ऐसा नहीं हुआ, उन्होंन कर रहा हूं कि कंग्रा ननौद उस चुनाव को हारने जा रही है, शिमला की चुनाव करेंगे, कैसे मोमेंटम बढ़ेगा, रेलियां चलेंगी, बायान आएंगे, क्या कुछ होता है, लेकिन अब बात कर लेती हैं, जम्मू कश्मी लद्दाख रीजन की 6 सीटों में, क्या क कुछ हमारा ओपीनियन पूल कह रहा है, यह हम बता दें, तो यानि हमेशा जसे हम देखते हैं, तीन सीटें बीजेपी खाते में, और तीन नैशनल कॉंफरेंस, पीडिपी, यह अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ते हुए, शुन्ने पर आकर सिमट गई है, कॉंग्रस भी शुन्ने पर है, और DPAP, यानि कि उगलाम नभी आजाद भी कुछ खास यहां पर नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या लड़ता की सीट भी भावेश, तमाम एजिटेशन, तमाम सवालों के बीच, बीजेपी के खाते में जा रही है, देखे, फिलाल जब तक हम लोग यह सर्वे कर लेते हैं, तब तक यह डिसाइड नहीं था, क्या ओपोजीशन के तरफ से चुनाव कौन लड़ेगा, कॉंग्रेस यदि वहां चुनाव लड़के, तो आप यह मान के चलिए, कि बीजेपी वहां पर चुनाव जीतेगी, क्यो जो गटबंदन हुए थी, उसमें लड़के सीट कॉंगर्स को दिया गया है, तो बीजेपी के लिए साइड थोरी बहुत मुस्किल जरूर है, इसमें कोई दोराई नहीं है कि जिस तरह का एजिटेशन वहां पर चलिए, तो इसके लिए बीजेपी के लिए मुस्किल जरूर साइड जरूर इसलिए, दोजा 14-20 उसी वज़े से बीजेपी जीती थी, दोनों बार बीजेपी ने कैंडिडेट दिया था, अभी भी बीजेपी ने साइड कैंडिडेट वहां पर डिकलियर किया नहीं है, संभब है कि बीजेपी खुद भी इस बार अपना कैंडिडेट च बीजेपी जा सकती है, लेकिन आगे बढ़ लेते हैं, असम की बात कर लेते हैं, जहां 14 सीटे हैं लोग सभा की, और इन 14 सीटों में हमारा ओपीनिन पोल ये कह रहा है कि बीजेपी 11 सीटे असम में जीट सकती है, यूपी पीज एक सीट, कॉंग्रेस एक सीट, AI-UDF एक सीट करूंगर्स जो एक सीट दिखा रहा है वह कहां की कौन सी वर्लाइक मैं बता रहो कौंगर्स की जो सीट है मैं थोड़ा टाइम पर भीक दिछे मैं सरी हैं वह गोर्टी वह एक वह वज़रे वाला भॉक्त स्काइब एए एकि जाए मगला देश सिमा से जाए हूँ भॉटिंग भी किया सही हो था किया वह हु उद्चाव है पहले साथ सीट फेर नौ सीट और अब ग्यारा सीट आती है तो दो सीट का अजाफा होगा वहां पे वोटिंग पसनेटेज देखें तो लोक सभा में कम सिकम कॉंग्रेस और बीजेपी काफी निक रहते हैं मुझे आदर पिछली बार वोटिंग परसंटेज चाहएथ बाच्पा के बाद चाहएथ सेयश्ट परसंट वोटता और ऑग्यारा आती है तो एक तरह एक सता तोर एक हमंद भिष्वा का अभी ग्राफ दिखाता है ना की आसाम के वल जो पूरा नौर्थ-East का ब्लॉक है शा बाखे तो सब एक ही इंजन पर काम कर देशन भाई गराद स्पारिसिमन का फायदा यहां पर बाधिस्ट का फायदा यहां पर ब्गॉचप को वहां पर रिंपटिकुलरी थी जहां पर जो रिंप जो तो पर हए रिंप उसका तीन इसमिन को साम है पहले हुआ करता है जिसमें मुस्लिम डॉमिनेटेट हुआ करता है तो वो सीटे अलग-अलग लोगसभा में बांट दिया गया तो परिसीमन के बाद वो इनके लिए बहुत ही मुश्किल है इसलिए वो दूसरे नाय गाओ था वो कॉंस्वेंसी मांगे तो उनको दिया ने गय का इलाका है भावेश्ची लोर ब्रह्मपुद्दा वो काफी बंगलादेशी पॉकेट्स भी है तो उनका वोटिंग कोई आया है क्या कि किस प्रकार का वोटिंग वहाँ आप रहेंगे लेकिन फिलाल वक्त की कमी है और हम एक छोटे से ब्रेक के लिए हाँ पर रुकना है और ब्रेक के बाद नौर्टीज के दूसरे तमाम राज्यों की क्या कुछ नतीजे आ रहे हैं खास्तोर से महनिपूर के ये भी आपको दिखाएंगे अग आता उन्होंने मना कर दिया कि हम नहीं चुनाओ लड़ेंगे हम लोग सवाका चुनाओ नहीं लड़ेंगे रहे हैं अनुमान वेनिवाल से समझदार है और चुकि प्रत्याशी तीन के तीनों चाहे उमेदा राम हो चाहे कैलाश चौधरी हो चाहे रवीन सिंग भाटी हो तीनों बहुत मजबूत है रवीन सिंग भाटी के साथ ये है कि वो चातसंग चुनाओ एवीवीपी से चाहते थे उनको टिकट नहीं मिला निर्दली लड़े जीत गए शिव विधान सभा का टिकट चाहते थे उनको नहीं मिला फिरो लड़े जीत गए तो लोग कह रहे हैं कि एक वर्ग भाजपा में एक बड़ा नेता है जो उनको राजनीती में नहीं आने देना चाहता है कौन कौन सर यही तो बताना है अब दरसल वो अलग अलग बाते कहते हैं कोई गजन सिख शेखावात का नाम लेता है कोई दूसरी बात करता है जारातर लोग के कहते हैं चुकि वो बड़े नेता के तोर पर निकल कर आ जाएंगे लेकिन प्रभाव है निर्दली विधाय को अभी जीच चुके हैं अब सवाल बस इतना ही है कि क्या इस बात को लोग पसंद करेंगे कि रवींद्र भाटी ये भी तुरंट तुरंट विधायक हो गया है विधायक के तौर पर उसको काम करना चाहिए था उसकी वजाए वो दूसरी तरफ चला गया कि हमें तुरंट लो क्या कूंझा लोग सब कुछ भुला कर उसके पिछे पढ़ेह जाते हां यहाँ क्या जो बाड मेर जैसल मेर चौंश्यंसी है उस बाहर जाते हैं बैंगलूरू में चिन्नेई में हमदाबाद में सूरत में कहते है इसी तांसे में चान्दनी चौक की भी बात करूबा तो कॉ आप चांदनी चौक को समझे, चांदनी चौक में अजर वेपारी बहुत जादा है, तो मुस्लिम वोट भी बहुत जादा है, तो क्या हम मानें कि मुस्लिम वोट जो है, वो बिल्कुल कॉंग्रेस की तरफ नहीं जाएगा, यानि आप मुझाइश देख रहे हैं कि जो हम 7-0 क स्कोर दिखा रहे हैं, उसमें 6-1, 6-5-2 हो सकता है, जो आपस में जो आप और कॉंग्रेस लड़ते थे, वो कहीं न कहीं गाए, चली, भाविश से क्विक रेक्शन, भाविश कोई चांसे यहां पर 6-1, 5-2-K या कोई 1-3-% वोट स्विंग जो कहते हैं हम, खासकर फर्टी सीट बीनलीं ओल्स सकती क्या सब्सक्वार आइस अपर दिल्ली जो जो से ह। तो द्रीली आजसे लेकिन दिल्ली में बिजेपी ने कैंडिडेट बढ़ लें विधान सभा चुनाप को ध्यान में रखते हुए मैं बार बार कहता हूं बिजेपी इसलिए पीछे हो जाते क्योंकि लोकल लीडर से भी खरी नहीं कर पाती इसलिए बीजेपी आप देखेंगे बीजेपी यहां प करें देखें कनहिया कुमार कि आप यहां पर लब कर बीस परसंड मुसलमान वोट अप कनहिया कुमार रहेंगे तो वहां पर एक पॉलराइजेशन भी होगा वो पुर्वांचली वोट कर कनहिया कमार कभी बिहार यूपी की पॉलिटिक्स तो किये नहीं आज कि मुझे नही किसी खास कम्यूटी के लिए बात करेंगे तब देखा जाएगा लेकिन चुकि आपको याद होगा 2020 में सीए आंदोलन के बाद जितने जादे राइच्स होए तो उसमें सबसे जादे उसी सीटों पर प्रभाप पर रहा था सीलमपूर में जो राइच्स हो था 20-21 परसंड क कि रैली होती है खास कर जो विपक्षी नेता है आपको दो लाइने बड़ी अच्छे सुनाई देती हूंगे एक तो समविधान बदल जाएगा अगर मोधी फिर से रिपीट हो जाते हैं उनको मैजॉर्टी मिल जाती और दूसरा ये कि लोक्तंत्र खत्रे में है अब वो दिन केजिरिवाल को अरेस्ट करा था तो हम लोगों को भी लगा कि शायद इस अरेस्ट से थोड़ी सांतोना आएगी सेंपेथी आएगी लेकिन सड़कों पर कुछ नहीं दिखा चार पर दिन बाद आमादनी पार्टी ने कुछ करा सड़कों लेकिन वह एक दो दिन में फि गुरेज नहीं है कि इडी ने उनको सही मामले में पकला है और जैसा भावेश कह रहे थे भाजपा करा पिछला वोट देखें तो वह पचास परसंट साच परण रहा है सीटों पर तो दोनों कमाइन होने के बाद भी नहीं चलेगा दस साल पहले मुझे याद आता है इसी र नाटक दिख रहा है लोगों को नाटक दिख रहा है अमेरिका तो दिल्ली को के जवाल एक वन आप दो पॉलिटीशन अजर आने लगे हैं तो इसलिए उस तरह की सिंपेर्शी उस तरह के मुमेंटम नहीं है एक बार कनहिया और मनुष तिवारी उनकी पाइट की बात संधी आप से कर लेते हैं कनहिया को दिल्ली पिहार से दिल्ली भेज कर आपको लगता है कुछ मुमेंटम मिलेगा या फिर एक ब्लंडर हो गया मुझे नहीं लगता है कि कनहिया कनहिया दिखे जब बिहार में चुनाव लड़ा था तब भी वो कोई बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नुहान पर नहीं कर पाया था और जबकि उसकी वो अपनी जमीन थी और जो है वो खासकर से बिगू सराय के अंदर लेकिन वहां से बह हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि जब हम दिल्ली की बात करते हैं तो दिल्ली एक राजदानी है यहां आप देखेंगे कि मेंडेट प्रधानमंत्री चुनने के लिए ही होता है 2009 में दी आप देखेंगे उस समय भी आपको परता रहा कि कॉंग्रेस पार्टी के लिए एक पॉजिटिव वेप था 2014 और खास करके 2019 में जो किंद्र की सरकार के द्वारा तो वैसी इस्तिती में मुझे नहीं लगता है कि दिल्ली की जनता भारती जनता पार्टी के खिलाब बोट कर दे एक दूसरी बात और आम आदमी पार्टी का जो उचा कद था जो राजनिती में आने के पश्चात था आज चाहे अरबिंद के जिवाल और उनके नेता जमीन पर आकर के चाहे जो कुछ क्या है टेलिविजन मीडिया पर आकर के रोज वो बोलते रहते हैं कि लोकतंत्र खत्म हो गया भ्रष्टाचार भ्रष्टाचारी है भारती जनता पार्टी सरकार लेकिन लोगे सवाल आम आदमी पूछ रहा है कि अरे भाई जब आप इतने ही इमांदार थे तो आपको लालू को साथ खड़ा लेने की जरूरत क्या थी जितने भ्रष्टाचारी है जिनके भी मुझे लगता है कि मिलेगा या नहीं मिलेगा अरबिंद केजरिवाल को मुझे इसमें भी संसरे एक्सटरी डाली उट कर लिया है यह बेल्कुल एकि दुल्ली में तो नुकसान हो रहा है दिली में कोई फाइदा होता हुआ नसर नहीं आरा उन मुद्दों का जिस मुद इंपक्त मैंने आपको पहले ही का जब दो पाटियों का गढ़बंधन होता है बेस्ट के बेस्ट सिनेरियो में 80% के आज पास वोट ट्रांसफर होता है उसमें भी जैसा मैंने का कि आमाली पाटी के पास जो वोट है आज के डेट में वो एंटी कॉंग्रेस जादा है अब म इसका सीधा एक्जामपल जो है उत्तर प्रदेश है बिलको सही कह रहा है समादवादी पार्टी और बेस्टाइब दोनों साथ आए तो सबका वो लगता था कि बचने वाली नहीं है बिलको सही कह रहा है लेकिन आप यदि पश्मी उत्तर प्रदेश को छोड़ दें जहां प्रभारती जनता पार्टी को डैमिज वारा वो भी BSP के तरफ से तो वैसी इस्टिती में तो एक जंक सब्ण हो रहा है जैसा आप बता रहे हैं पंजाब में तो अलग-अलग लड़ रहे हैं पिनाव पंजाब की बात कर लेते हैं कि कॉंग्रेस और आप अलग-अलग लड जा सकती है और अगर आप अकाली दल की बात करेंगे तो एक सीट अकाली दल के खाते में भी जाती हुई नसर आ रही है यानि कि कॉंग्रेस को पंजाब में कोई फाइदा नहीं हो रहा है उल्टा नुकसान ही होता हुआ नसर आ रहा है बिल्कुल और भावेश ये कौन सी सीट जो बीजेपी की बढ़ रही है यहां पर और अकाली दल का क्या होगा मतलब वो तो अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं और लगता है कि वो अस्तित्व सिर्फ परिवारता कि सिमट जाएगा देखेंगे देखेंगे खासकर जब से अमरिंदर सिंग को वहां से ह आज के दौर में नव जो सिंग सिंदु आई पेल में कमेंटरी करें मेरे ख्याल से और उनके जो बड़े बड़े जो जिनके पीछे लग रहा था कि एक बड़े नेता कॉंगर्स के लिए हो सकते है जैसे रवनी सिंग विर्ट वो खुद बीजेपी में आचुके तो कॉंग पर उनके लिए एक अच्छा केक वाक हो सकता है बीजेपी ने जिनको टिकट दिया वो कॉंग्रेस से ही आमादी पार्टी में गयते है फिर आमादी पार्टी से बीजेपी गयते है और खुद वो बहुत ज्यादा अच्छी स्थिती में है नहीं खास के डेट में तो बीजे से अच्छा को प्ता है कि वो बीजेपी के लिए दिया है बैलिजे है नहीं बन तो उस सीट पे बीजेपी के लिए एक अच्छा कासा योगदान माना जाता है टो चैग यह ज़िएट ऑलन भी आधि को उसीट प्यर्य प summitt की वेखती जिए बीजे और अच्छा क सब प्रभाब ले किया और कॉंग्रेस के भी एक बहुत कदाबर नेता रहे दो बाद से वहां से सांसर्थ है एक पिछले उससे पहले भी सांसर्थ है तो बीजेपी उस वोट बैंक में सेंद लगा रहे दूसरा है कि जो लुद्याना का जो सीट है वहां पे अच्छा खासा कम पिछ तो आईए सीट एक बार अपने दर्शकों को दिखा देते हैं तो आसानी होगी बातचीत करने में कि पंजाब में किस सीट पर कौनसी पार्टी बढ़त बनाती हुई नसर आ रही है कौनसी सीट पर कौनसी पार्टी जीती हुई नसर आ रही है तो एक एक करके सीटे आ वही खाडूर साहिब आमाद्मी पार्टी के खाते में जा रहा है। वही खाते में जाती हुई नसर आ रही है। जो वहाँ पर बीजेपी के खिलाफ माहल है। आपको यह जानना चाहिए कि बीजेपी और अकाली दल का अलाइंस ही इस कारण नहीं हो पाया है। किसानों का मुद्दा जो है उसको नुकसान पहुंचा देगा। तो ऐसे में यह एक्सपेक्ट करना के जो बीजेपी है वो बहुत अच्छा किसी और कॉंसिट्वेंसी में कर जाएगी। अच्छा किसी और अकाली दल के बीच में समझोता ना हो पाने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण है सीटों की संक्या को लेकर के वीबात था दोनों पार्टियों में भारतिय जनता पार्टी ज्यादा सीटें लड़ना चाहती थी उसका अपना एक तर्ख था कॉंग्रेस से बड़े बड़े नेता आज आ चुके हैं कॉंग्रिस पार्टी की वह हैसियत नहीं रह गई है और इसलिए उनको इक्षा उनका यह डिमांड था कि जितनी सीटें हमको पहले देती थी हमारा स्ट्राइक रेट बेहतर हो जाता था लेकि नेदी हमको सीटें ही आप कम देंगे आप रह नहीं गया है इसलिए सीटों का बाटवारा पहले से बहतर होना चाहिए बारती जन्ता पार्टी साथ से नौ सीटों पर लढ़ना चाहती थी वह दी निगोशेशन होता तो मुझे लगता था कि एक अच्छी दिसा में दोनों सीटों का समझोता तालमेल हो गया होता आद के दिन में सबसे दुर्दसा जो मैं देख रहा हूँ वो कॉंग्रेस पार्टी के यहां दोएक रहा हूँ कॉंग्रेस पार्टी का आम आदमी पार्टी के साथ जो समझोता है वो मुझे लग रहा है कि कॉंग्रेस पार्टी के लिए भारी पड़ रहा है पिछली दफा देखेंगे कि कॉंग्रेस पार्टी जो सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया था कुछ राज्यों में उसमें से केरला था दूसरा तमिल नाडू था और तीसरा यह था इन तीनों राज्यों को मिला कर कि इसके पास 31 सीटे थी आज ऐसी स्थिति में कॉंग्रेस पार्टी के लिए चिंता का विश्य होना चाहिए और सोचना चाहिए कि क्या उनको दिल्ली में भी गटबंदन जारी रखना या चाहिए नहीं कम से कम पंजाब के पंजाब नहीं है उसका असर पिर भी दिख रहा है मैं वही का रहा हो कि सब अलग अलग लड़ रहे हैं पंजाब के यूनिट जो है वो खेंद्री नेतरित को आज गरिया रहा होगा कि तुम्हारे पापो का फूकतान जो है वो हम यहां पंजाब में कर रहें हैं देखे मैं एक बात इसमें आ च्छोटा सर एक्षन शांतुन जी आप से भिलूंगी भावेश एक छोटी सीटी पड़ी मुझे बता दीजे कि यहां पर आपको दिली जैसी स्तिती लगती है कि जो वोट परसेंटेज का जो मार्जन है वो 10-15 फिस दी या पिर कहीं कुछ ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसी स्वें परसेंट का लीड ले यादि 15 परसेंट का लीड लेगी तब तो वो पार्टी पूरी तरह क्लीन सुट कर जाए तो वो इस सिती तो नहीं होगी लेकिन हाँ आपने आपको याद होगा दोगजा 14 में जब फुरा लोकसभा कर चुनाव हुआता तो आमादी पार्टी दिली मे बहुत बड़ी क्लीन सुट करके आमादी पार्टी वो अभी बड़ करार है उसका उसकी सबसे बड़ी बज़ा यह है कि वहां पे जिस तरह सरकार अकाली और कॉंगेस मिलके पहले देती आई थी तो लोग एक उप चुके थे और एक ऑल्टरनेटिव की तरफ जा रहते हैं इसके वजह से आमादी पार्टी बड़ी फोर्स बनके पंजामे उभुरी है और सामने में जो भी पार्टे हैं वो अलग अलग चुनावले काउंगेस अलग चुनावले अकाली अलग वीजेपी अलग तो इसका फाइदा अमादी पार्टी को मिला है और खासकर प्रटिकु अरविन केजडिवाल को आतंकवादियू की तरह जेल में रखा जा रहा है तो वह तो एक डरेटिव लेकर जा रहे है अपने सेट पर पार्टी विक्टेम कार्ड डिली में भी खेलेगी पंजाब में भी खेलेगी शर्थ पंजाब में उसका फादा भी हो जाए अगर संदू जैसा कैंडडिड है जो कुछ समय पहले तक अमेरिका में भारत के राजदू थे तो अब एक तरह से तीसरे आएफस ऑफिसर बाच्पाय क्यामिनेट में होंगा अमेरिका से अगर अमरिस्टर की सीट निकाल लेते हैं तो लगता है वो मोधी क्यामिनेट में होंगे अब हर्याना की बात कर लेते हैं पंजाब के बाद और हर्याना में क्या कुछ सिती है क्या कुछ नंबर हर्याना की आ रहे हैं जरा टैली हर्याना की हम अपनी स्क्रीन पर अपतने दरशुकों को दिखाएंगे कि हर्याना की नंबर क्या कुछ कह रहे हैं ब्राची बिल्कुल आई हर्याना की बात कर लेते हैं तो हर्याना में कुल 10 सीटे हैं और अभी 8 सीटे बीजेपी जीत रही है यहाँ पर यानि 2 सीटे ऐसी है जिसका नुकसान बीजेपी को हो रहा है दो सीटे कॉंग्रेस यहाँ पर जीत रही है आप आपनी पार्टी खाता नहीं खोल तो आठ सीटे भारते जंता पार्टी के खाते में जा रही है दो सीटे कॉंग्रेस के खाते में जा रही हो और मैं गलत नहीं हूं तो यह रोतक और सिर्सा वाली सीटे होंगी भावेश जो कॉंग्रेस के खाते में जा रही है बिल्गुल सही कहा रहे हैं अभी तक हमने जितने चार पाथ साल का जो एक पॉलिटिकल एक्विटी रहे पहले कॉंगरस में थे फिर वो जेजेपी में चले अमाधी पाटिय पार्टी में चले गहे पूस दिन टीम सी में रहते हैं विस धी जिस तरह उनका उनका इक अच्छे जो बीजेपी की सांसर थी सुनीता दूगल उनका टिकेट कार्ट के दिया था तो बीजेपी की कैटर में भी बड़ी नाराजगी है वहाँ पर तो साहिध बीजेपी वह सीट जित जाए रहता है बीजेपी के लिए पिछली बार जीती भी थी बीजेपी लेकिं कर्णा से बीजेपी को वह बदलना चाहिए क्योंकि वह बीजेपी के लिए मुस्किल यही है दो कैंडिडेट स्पेस्पिक के वएज से बीजेपी यह दोनों सीटे हाल सकती है यहां पर राहूर वांचन जी अगर बात करें हर्याना की सरकार आपने पूरी के पूरी अपना कुरुक्षेत्र भी या नहीं कुरुक्षेत्र में थोड़ी मुश्किल है क्योंकि और मैं उसका कारण भी बताऊंगा क्या प्रॉब्लम से बीजेपी ने जिस्ताहं के कैंडिडेट दिये है अपना काडर जो है वह बहुत ज्यादा उसको सपोर्ट नहीं कर रहा है सिरसा की बात उभर के आगई कि उनकी गाड़ी के उपर बीजेपी के अपने कारकर्ताओं ने पत्थर तो अगर इस ताहक की हाला था और वो यह भी बात है कि अगर आप बाहर से कैंडिडेट जैसे नवी इंजिंदल को आप बाहर से लेके आएंगे तो बीजेपी का काडर यह नही मुझे लगता है कि भावेस्ट जिस आंकड़े पर है वो एक सही आंकड़ा है कुछ नो कुछ रिवर्स इस बार अरियाना के अंदर जो है वो भारती जन्ता पार्टी को होगा उसकी उसका उसके कारण भी अपने-पने है कुछ तो कैंडिडेट को लेकर के हैं लेकिन नवी 9750 सीट मुझे लगता है कि की यह जिस प्रकार से जो बाद में जो कार्टकरता होो मनाने की बात चली है संगाठन उस मेहरे से meaning कुदा है तो ऐसी मुझे नहीं लगता है कि आपको लगता नहीं तनी टॉफ होने वाली है कि दो तीन सीटे ऐसी है जहां पर जिसो कहते हैं हमें साथ चुनाव में कहा जाता है फंसी हुई सीटे अभी एलेक्शन पिक पे आया नहीं है कास करके हर्याना के अंदर और किसान आंदोलन का थोड़ा असर जो है वो जितना ऐसा लगता था शुरुआत के दिनों में कि हर्याना के अंदर भारत्या जिन्ता पार्टी को बहुत ज्यादा डेमेज होगा लेकिन अब वो दिखता हुआ मुझे नहीं लगता है दो देखने को मिलेंगे इस पार एक अगनिवीर स्कीम को लेकर हर्या में भी उसका असर है और ऐसे में यह दोनों इशु आपको हर्याना में देखने को मैं अच्छे तो भावेश बहतर बता पाएंगे फिर अगले स्टेट पर चलना है चोटे में बता नहीं जो मुद्दे बता रहे है राहुल जी बावेश इन मुद्दों की चर्चा है चाहे किसानों की नाराज़गी का मुद्दा हो या अगनीवीर का मुद्दा हो देखे जब से 2014 में जब से बीजेपी सत्ता में आई है तब से आप हर बार हर दो महीने पर चार महीने पाप एक ख़बर सुनेंगे कि जाट नाराज है चाहे हो पस्ष्मित्रपदेश को लेके या हर लेकिन उसके बाद हर्याना में बिधान सभा कर चुनावा दोजा उनीज का लोग सभा चुनावा पस्ष्मित्रपदेश में बार बार लोगों नहीं देखा है कि जाट का एक तबका जो कॉंगर्स के साथ हमेशा है वो कॉंगर्स को वोट करता आया है और एक तबका बीजे बीजेपी को उसका कोई नुकसान नहीं है अस्थाने कारण से जिस जो प्रोफेशन संगी तरागी करे तो हम लोग बात करते हैं और अभी हमारा ओपीनिन पोल जो बता रहा है वो ये कि बीजेपी 12 सीटे जारखन में जीत सकती है जे में में एक सीट जीत सकती है कॉंग्रस का खाता नहीं कुलेगा शून नहीं हमें नसर आ रहा है कॉंग्रस के सामने और आजसू एक सीट यहां पर जीत सकती है यानि कि कुल मिलाकर अगर आप एंडिये की बात करेंगे तो 13 सीटे एंडिये के खाते में जा सकती है और सीटों की अगर हम बात करें तो कूटी से मारा ओपीनियन पोल बता रहा है भावेश जारकन भी वही स्टेट है जहांके मुख्यमंत्री जेल में गए अलाकि सीफा उन्होंने दे दिया मुद्दा बनाये गया आदिवासियों से भी जोड कर देखा गया लेकिन कोई ग्राउंड पर उसका फायदा होता हुआ नजर न जूर ज्यादा कि फिर उस पार्टी के लिए उबर ना बे बहुत मुस्कल होसा एक लंबी फेहरिस्त है हमारे पास एक्जामपल की इस तरह की सिंपैथी वोट करप्शन के मामले में खासकर नहीं होता है गीता कोरा वहां से जीती थी वहां पर मधू कोरा के अच्छा खासा जनाधार है मधू कोरा भी वैसे एक जमाने में बीजेपी के इनेता हुआ करते थे दो चार में वह इन्यपेंट लड़के फिर गए थे उसके बाद उनका इधर इंकलाइनेशन हो गया ता लेकिन उसके बा सीटे बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल है जीतना तो वही एक सीट है जिसके लिए जेमें पर क्या उनकी खुद की जेमें ने उनके कद को उनकी ताकत को कम कर क्या आखा है या बीजेपी के एडवांटेज मिल रही है लेकिए उनके वजा से ये सीट बीजेपी जीत रह तो सीता सोरेन कोई एडिसन कर रही है वोट में बहुत ज्यादा उसकी संभावना नहीं है लेकिन बीजेपी के लिए एक अच्छा खासा जनाधार है वहाँ पे खास के देखेंगे जो स्टेट गोवर्मेंट है वहाँ पे जेमें की सरकार है उसके खिलाप एक एंटिन कमेंसी को फिर से वापस लेकर आया है उनकी एक अच्छा खासान होने कैडर बना लिया ता ग्राउंड पे जब वो बीजेपी से बाहर गए ते अपनी एक अलग पाटी बना लेते तो बड़ी का अच्छा बरा रोल दिया है वहाँ पे अरजनमुंडा को सेंटर में लिया है लेकिन उनको वहाँ पे पुरे स्टेट चलाने के लिए दे दिया तो वो एक बीजेपी के लिए बहुत अच्छा संभावना बढ़ने इसलिए आप देखेंगे बीजेपी 2019 से भी अच्छा करती हुए दिख रही है जारकन की बाद आईए अब आगे बढ़ लेते हैं पर्शिम बं कि ब्याले सीटों का ओपिनिन पोल आपके सामने खोलते हैं जिससे कितना बदलाव होता है इस टैली में आप खुद देखिएगा कुल ब्याले सीटे हैं और बीजेपी यहाँ एज लेती हुई नजर आ रही है यानि कि ट्रिमूल कॉंग्रेस से बड़ी पार्टी बंती हु जो ही है यानि कि भारते जंता पार्टी को एज बिल गई है पिशली बार से इंप्रूब किया है अपने यहाँ पर सीटों की संख्यात को बीजेपी नर तेज सीटे बीजेपी यह बहुत बड़ा नेरेटिव है कि किस तरह से अगर पश्यमंगाल में दीदी के गड़ में ज सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर यहां पर उबरती है और अगर कॉंग्रस को एक भी सीट नहीं मिल रही है तो इसका मतलब अधीर अंजन चौधरी मतलब तो लगातार जीते आया है सब क्या हो गया पिलगोल सही करें इस बार अधीर अंजन चौधरी के बहुत ज्यादा ममताबने जी की पार्टी का तो वहां उस सीटो पे भी आप देखेंगे कम्प्लीटली पॉलराइजेशन हो रहा है ममताबने जी के फेबर में कैंडिडेट भाले ही थोड़ा वीक ममताबने जी ने दिया यूसुप पठान को दिया लेकिन फिर भी जिस तरह का उनका एक मोमेंटम को बढ़करा रख पाई तो एक बहुत बड़ी सेट बैक हो सकता है ममताबने जी के लिए क्योंकि कुस दिन पहले तक ममताबने जी इंडिया गट बंदन में एक लीडिंग पोजीशन में थी कहा ये भी जा रहा था कि उनको बहुत ज्यादा तबज्जो दिया जा हो भी हा रहे हैं चली सीटो वाइस हम लोग एक बार अपने दर्शकों को बता देते हैं कि क्या कुछ सिती है कौनसी सीट किसके खाते में या पर जाती हुई नजर आ रही है हम आपको बताएं कि यहाँ पर दमदम की सीट जो है वो त्रणमूल कॉंग्रस के खाते में जाती दिख रही है जादवपूर तरणमूल कॉंग्रस के खाते में जाती हुई दिख रही है कोलकता दक्षन भी टीमसी कोलकता उत्तर भी टीमसी हावडा तरणमूल कूछ बिहार यहां पर बीजेपी निशित प्रामनिक जीत रहे हैं और अलिपुर द्वार बीजेपी से हार रही है और राना घाट बीजेपी, बानगाउ बीजेपी, बैरफपूर बीजेपी, बारसाद बीजेपी, बशीरहड तरणमूल कॉंगरेस, अंदीच खाली का मुद्धा क्या यहां पर काम नहीं कर रहा है, मुस्लिम डॉमिनन्स से हाँपर ज्यादा है जयननकर त्रिनमूल कॉंग्रेस, मथ्रापूर त्रिनमूल कॉंग्रेस, डामिन हाबर, अविशेक बेनर्जी त्रिनमूल कॉंग्रेस ही जीत रही है बर्दमान बीजेपी बर्दमान दुर्गापूर बीजेपी आसन सोल यानि श्वत्रुगन सना भी हा रहे हैं बीजेपी बोलपूर तर्णमूल और बीरभूम भी तर्णमूल के खाते में जाती हुए देख रही है राहूल माजन जी श्वत्रुगन सना हार जाएंगे आसन सो देखने वाली बात होगी। उसमें महिलाएं उसको किस तहां से लेती है पश्चे मंगाल में, वो क्या बीज़ेपी के देखें हम जानते हैं कि बीज़ेपी की तरफ महिलाओं का रुज़्हान रहता है। हमने देखा है विजान सबाचुनाओं में भी। तो क्या ऐसा रुज तो ऐसे में बीजेपी के लिए संभावना हैं पश्ची मंगाल में बहुत सारी हैं कितनी तब्दील होंगी वोटों में क्योंकि एक बड़ा पोलराइजड इलेक्शन मुझे दिखाई देता है इस पश्ची मंगाल में जिस तहां की बाते मम्ता बनर जी कर रही है वो पूरी म संदेश खाली का है लेकिन संदेश खाली वाली जो सीट है अगर बशीर हाट के बात करें तो यहां से टीम सी जीत रही है जबकि पीड़ित महिला को बीजपी ने उम्मीदवार बनाया लेकिन मुस्लिम अब हो लेकिन अगर हम बात करें यहां पर सीए एकी तो मतुआ वोट जब सीए का जिक्र कर रही तो लगातार बंगाल में अमिश्या जब भी जाते रहें सीए का जिक्र करते थे और चुनों के पहले सीए लाने का बड़ा मकस्त दिया भी रहा है कि बंगाल के अंदर एक संदेश जा और भारतियनता पार्टी के उसका राजनेतिक लाब मिलने जा रहा है लेकिन बारतियनता पार्टी सिफ सीए के बरोसे नहीं है अगर पिछले 10 साल का आप दिखेंगे बारतियनता पार्टी का 2014 से लेकि 2024 तक का तक तो बारतियनता पार्टी ने 28 परशेंट अपना वोड बेंक कर बढ़ाया है लगाता पदान मंत्री बोधी वहां फो लेकिन संदेशकाली का असर आपने ओवरॉल पश्मंगाल में जो महिला सुरक्षा का मुद्दा है कि एक महिला मुख्यमंत्री उसको काउंटर नहीं कर देखा जाएगा तो महमता बेनर जी की जो श्री लक्ष्मी योजना है वो एक बड़ी योजना महाँ पर कारगर रही जम कि आपके साथ एक बेनीट होगा तो मुझे लग रहा है एक स्क्राइश कमूनिटी आप सब्सक्राइब कर सुश्राइब कर देख सेटें मुद्य जारे है और महमता मंता बेनर जी जिस तरीके पर करफ्शन नारूप अरूप लगा थे गंव्य जो जया एक वी पर वह का कि अंदरे में करफशन करते थे ममताब मेनेजरी वो दिन के उजाले में करफशन करती है यह जंता को भी जाके बताईए अब मुझे लगए अगर बड़ी एग्रेसिव रहती है कि इजिवाल के बाद अगर कोई लड़ता हुआ नेता नजर आता इंडिया गट बंदन में तो वह ममताब अनरजी नजर आती है मिरावल जी आओंगे आपके पर जरा हम स्विंग दिखा देते हैं अपने ओपिनियन पोल में कैसे बदला है यहाँ पशिम बंगाल का जो ओपिनियन पोल है वो हम अपने दर्शकों के सामने रख रहे हैं और देखिए इजापा जो है वो साफ करेंगे TMC की तो TMC यहाँ पर सीटे जो है वो सिर्फ और सिर्फ पशिम बंगाल के अगर आप बात करेंगे तो यहाँ 19 सीटे जो है वो ममताब अनरजी जीती हुई नजर आ रहे हैं यह स्विंग आप साफ तोर पर देख सकते हैं अब भावेशी बदलाव हुआ कैसे वो प इस डेटा को इड़ाव से देखें जब हमने जुलाई में पहला सर्वे किया था उस टाइम बीजेपी दस सीटों पर लीड करें ती उसके बाद बीजेपी के पूरे कैडर में एक उस टाइम जो एसम्ली एलेक्शन के बाद एक बहुत जादा उदा सीनता था क्योंकि जो व माहौल बना संदेश खाली का इस हुआ अमित साथ जी ने जुलाई अगस्त के बाद वहां पर यह कहना सुरू कर दा कि हम सी यह बहुत जल्द लेके आएंगे उसके बाद बीजेपी के लिए एक मोमेंटम बना जब हम बात करें कि संदेश खाली के एफेक्ट को लेके बाद ममता बनेव जी के लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट रहे कि वह महिला वोटर को एट्रैक्ट करती है अपने योजनाओं से फुद एक महिला है और चुकि प्राइम मिनिस्टर मोधी का भी जो चुनाब जीतने का रिकॉर्ड है उसमें महिलाओं का एक अच्छा खासा य लेकिन जब नाशनल टेरिटरी में इसको करते हैं तो आज भी नरेंद्र मोधी का विकल्प उन्हें कोई नजर नहीं आता है जब राष्टवाद की बात हो जब देश की सीमाओं की सुरक्षा की बात हो जब गुस्पैट रोकने की बात हो बंगाल एक बॉर्डर स्टेट है तो शायद लोगों को भरोसा पीम में नजर आने लगा बिलकुल आता है और हमने देखा भी उनकी रैलियों में किस तरह का ज परसेंट से उपर वोट शेयर में चली गए थी कि अगर आप मेहनत करेंगे तो आप एक दशक में किसी राज पर काबिज हो सकते हैं अच्छे काम के दौरा एक चीप में पॉइंट आड कलू क्योंकि सांतु जी कह रहे थे बीजेपी जब 2021 में चुनाव हारी पीती तो बीजेपी वहां पर अपना वोट से जो इसको दो जा उननीस में मिला था उसको बढ़करा रहा है जब तो इसका मतलब बीजेपी के लिए जो एडवांटेज यहां पर इस लुक्स बाचुनाब में यह कि बीजेपी ने जितना पिछले 6-7 महिने में या सीय के जैसाब जी क पूर्वी बर्दमान वाली सीटे थी इन सब सीटों पर इफेक्ट हैं उसका जो बीजेपी संभावना है कि इस पर अच्छा परफॉर्मेंस करेंगी अच्छा एक बार जो यह ओपिनियन पोल को देखकर समझ में आ रही है रहूल जी लेफ्ट कहां पर है क्या लेफ्ट की जो आइडिलोजी है अब उसकी कोई जगा नजर नहीं आ रही है हमें पश्चिम बंगाल में लेफ्ट की कोई मतलब वहां पर असर नहीं है बहुत कम असर है लेकिन क्योंकि ममताब एनरजी बहुत सारा जो लेफ्ट को वोट जाता था वो अपनी तरफ खीन चुकी है बहु और जैसे अब ही आप बात कर रहे थे सीए की आपने बात की आपको हम मत्वा कम्मुनिटी की बात करते हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ मत्वा कम्मुनिटी है राजभंसीज है राजभंसीज जो हैं बहुत बड़ी तादाद में ऐसे हैं जो कि मत्वा की तरह ही है वो भी जो है बंगलादेश से आयों है और उनका बहुत असर है आपको मैं अगर बताओं कुछ बिहार जल्पाई गोडी नौर्थ दिनाजपूर साउथ दिनाजपूर यह सारी ऐसी जगाए है जहां पे इनका असर है और सिये को आप जो का असर जो है आप सिरफ पश्चम मंगाल तक सीमित चले तो पश्चम मंगाल में वोट का पोलराइजेशन सी ए और प्रधान मंतरी मोदी एक बॉडर स्टेट को जो है ज्यादा सुरक्षित महाल दे सकते हैं यह तमाम फैक्टर्स जो है बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं एडवांटेज बीजबी के लिए विकल लेकि पश्चम म बात करेंगे लोगसाथी के लिए लोग सब्सक्राइब के लि~~ तो इंडिया ऐग ठीक आप करूओंगा झाने आता.. उनको चान्दी चौक में वो किया है और इस बार जिस नेता पर बीजपी ने दाव लगाया बिल्कुल सही बात है कि वो जो है वेपारियों का नेता है और वो वेपारियों में पैठ खता है लेकिन आप चान्दी चौक को समझे चान्दी चौक में अगर वेपारी बहुत तो क्या हम मानें कि Muslim vote जो है वो बिल्कुल Congress की तरफ नहीं जाएगा यानि आप बुंजाइश देख रहे हैं कि जो हम 7-0 का score दिखा रहे हैं उसमें कुछ 6-1, 6-5-2 हो सकता है इसलिए मुश्किल होगा कि जो आपस में जो आप और Congress लड़ते थे वो कहीं न कहीं गाए चली भाविश से क्विक रेक्शन भाविश कोई चांसे यहां पर 6-1, 5-2-K या कोई 1-3 परसंट वोट स्विंग जो कहते हैं खासकर नौर्थी तो चामनी चौक का ज़र जिक्र कर रहे हैं मैं सीटों पर बाद में आऊँगा पहले इस का हिस्टोरिकल चीजे देखे जब बीजेपी चुनाव हार गई तब ही आप छे सीटे जीती जब पूरे एक सो अर्थी सीट पर ही कॉंचरे इसमें सरकार बना लिया था तो यहां पर दिल्ली में कॉंच चाहिद जीटी थी दोजया नौ में कॉंच साथ की साथ भी जीट इन जीटी थी पधानमंति जिनको हराने उनके लिए वोट करते हैं इसलिए यह मालेना की कैंडिडेट स्पेसिपिक होगी ऐसा नहीं होने जब बीजेपी ने कैंडिडेट जरूर बदलें लेकिन दिल्ली में बीजेपी ने कैंडिडेट बदलें विधानसभा चुनाप को ध्यान में रखते है क्योंकि वह बीजेपी दिल्ली यूनिट की तरफ से आते, बीजेपी दिल्ली यूनिट की वह लीड कर चुके हैं अब रही बात कि जो candidate specific की बात करें देखे कनहिया कुमार की आब बात के यहां पहले हमका 20% मुसल्मान वोट अप कनहिया कुमार रहेंगे तो वहां पे एक polarization भी होगा, वो polarization होगा, क्योंकि कनहिया कुमार जिस तो आप पुर्बांचली वोट करके कनहिया कुमार कभी बिहार- इसमें सबसे ज्यादे उसी सीटों पर प्रभाब पढ़ रहा था, सीलंपूर में जो राइच हो था, 20-21% के आसपा सिस छेत्र में मुसलीम आते हैं, एक polarization होगा जिसका फाइदा वीजेवी को मिल सकता है, ठीक है, यहां तो फाइदा मिल रहा है, लेकिन शांतनु जी एक प मुद्दा निकल रहा है, वहां कोई प्रभाब नहीं पढ़ रहा है, इस मुद्दे का. चौक में अजर वैपारी बहुत जादा है, तो मुसलिम वोट भी बहुत जादा है, तो क्या हम मानें कि मुसलिम वोट जो है, वह बिल्कुल कॉंग्रेस की तरफ नहीं जाएगा? यानि अब बुंजाइश देख रहे हैं कि जो हम 7-0 का स्कोर दिखा रहे हैं, उसमें कुछ 6-1, 6-5-2 हो सकता है. इसलिए मुश्किल होगा कि आपस में जो आप और कॉंग्रेस लड़ते भे, वो कहीं न कहीं गाए. भावेश से क्विक रेक्शन, भावेश कोई चांसे यहां पर 6-1, 5-2-K या कोई 1-3-% वोट स्विंग जो कहते हैं, खासकर नौर्टीस तो चांणी चौक का ज़िक्र कर रहे हैं. मैं सीटों पर बाद में आऊँगा, पहले इसका हिस्ता हिस्टोरिकल चीजे देखे. 2004 में जब बीजेपी चुनाव हार गए ती तब भी कॉंगर्स यहां पर 6 सीटे जीती जब पूरे 100 अर्च. स्टेट है, जहांके मुख्यमंत्री जेल में गए, अलाकि स्टीफा उन्होंने दे दिया, मुद्दा बनाये गया, आदिवासियों से भी जोड़कर देखा गया, लेकिन कोई ग्राउंड पर उसका फायदा होता हुआ नजर नहीं आ रहा? पिछले कुछ दिनों से जरूर मावल बनाने की कोसिस है कि यदि जेल गए तो उनके खिलाप उनके लिए एक सिंपेथी वोट होगा लेकिन अमूमन ऐसा होता नहीं है, मैं हम ऐसा यही मानता हूँ कि करप्शन के मामले में यदि कोई जेल जाता है तो उसके खिलाप वो एक सिंपेथी जेल जाएंगे तो जवरू उनके लिए एक वोटो का उपाजन होगा, खास का जहारखन में देखें कि बीजेपी लोकस्वाच उनाम में हमेशा ही मजबूत रही है, 2014 में भी, 2014 में, 2019 में भी आप देखें, 12 सीटे बीजेपी और NDA मिला के जीती ती, यहां पे सि जाएंगे से एक जमाने में बीजेपी के इनेता हुआ करते थे, दो जचार में वो इनेपेनेंट लेर के फिर गए थे, फिर उसके बाद उनका इधर इंकलाइनेशन हो गया था, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे जो अभी रिसेंट्ली उन्होंने बीजेपी जोईन किया त तो वही एक सीट है जिसके लिए जमाने में पर क्या उनकी खुद की जमाने उनके कद को उनकी ताकत को कम करके आपा या बीजेपी के एडवांटेज मिल रही है? लेकिन फरवरी में जनवरी में जब भी हमने सर्वे किया था, तब भी वो सीट बीजेपी की जीते थी, तो सीटा सोरेन कोई एडिसन कर रही है, वोट में बहुत जादा उसकी संभावना नहीं है, लेकिन बीजेपी के लिए अच्छा खासा जनाधार है वहांपे, खास के जो स्टेट गोवर्मेंट है वहां पर, जेमें की सरकार है, उसके खिलाप एक एंटिन कमेंसी देखा जा रहे है, वो भी एक बहुत बड़ा उमीद है कि बीजेपी उसके लिए कर रहे है, दूसरी तरह जो पिछले दोहजा उननीस के बाद बीजेपी को जो थोरी बहुत जुनाब में, उसमें आप देखेंगे बीजेपी ने जिस तरह बावुलर मरांडी को फिर से वापस लेका है, उनकी एक अच्छा खासा उन्होंने कैडर बना लिया ता ग्राउंड पे, जब वो बीजेपी से बाहर गए ते अपनी एक अलग पार्टी बना ले ते तो एक ब पुरे स्टेट चलाने के लिए दे दिया, तो वो एक बीजेपी के लिए बहुत अच्छा संभावना बने, इसलिए आप देखेंगे बीजेपी 2019 से भी अच्छा कर्टी हुए दिख रही है, जार्खन की बाद आईए, अब आगे बढ़ लेते हैं, पर्शिम बंगाल की बा बदलाव होता है, इस टैली में आप खुद देखिएगा, कुल 42 सीटे हैं और बीजेपी यहां एज लेती हुई नसर आ रही है, यानि कि त्रिमोल कॉंग्रेस से बड़ी पार्टी बंती हुई नसर आ रही है, बीजेपी 23 सीटे कुल जीच सकती है, जबकि TMC की अगर आप मिल गई है, यानि कि भारते जनता पार्टी को एज मिल गई है, पिछली बार से इंप्रूव किया है, अपने यहां पर सीटों की संख्यात को बीजेपी 23 सीटे, बीजेपी यहां जीच से अगर पश्यमंगाल में दीदी के गड़ में जहां पर बंगाली असमता की बात की ज है, अगर सबसे बड़ी पार्टी के तोर पर यहां पर उभरती है, और अगर कॉंग्रस को एक भी सीट नहीं मिल रही है, तो इसका मतलब अधीर अधीर अजन चौधरी, मतलब तो लगातार जीतते आया है, सब क्या हो गया, पिलबुल सही करें, इस बार अधीर अधीर अध अधीर हो गया, मतलब अधीर की पार्टी का, तो वहां उस सीटों पे भी आप देखेंगे, कम्प्लीटली पोल्राइजेशन हो रहा है, मतलब अधीर के फेबर में, कैंडिरेट भाले ही थोड़ा वीक, मतलब अधीर ने दिया, यूसुप पठान को दिया, लेकिन फिर भी जो जिस तरह को उनका एक लड़ाई रहे मतलब अधीर के साथ इसलिए लगए मतलब अधीर के एक्स्ट्रा एफट लगा को उनको हराने का भी काम कर रहे है, दूसी तरह आप देखेंगे जिस तरह का इसी तरह से पर चान्दी चौक की भी बात करूंगा, तो कॉंग्रेस न पराने जो अपना नेता है, उनको चान्दी चौक में वह किया ःउर इस बार जिस नेता पे बीज़िपी ने दावा लगाया वह इंपर स्चोंगि भी लगारी नी जायेगा, तो क्या मानें कि मुस्लिम वूट वुट नहीं का कोन्ग्रेस की अशिटट है कि इस तरह मुश् आपस में जो आप और Congress लड़ते थे, वो कहीं न कहीं गा है। स्टेट है जहांके मुख्यमंत्री जेल में गए अलाकि स्टीपा उन्होंने दे दिया, मुद्दा बनाये गया, आदिवासियों से भी जोड कर देखा गया, लेकिन कोई ग्राउंड पर उसका फायदा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। मुख्यमंत्री जेल जाएंगे तो जरू उनके लिए वोटो का उपायाजन होगा। मुख्यमंत्री जाएंगे लोकस्वाच उनाम में हमेशा ही मजबूत रही है। इधर इंकलाइनेशन हो गया था, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे जो अभी रिसेंटली इन्होंने बीजेपी जोइन किया तो वहां भी बीजेपी अपने लिए का अच्छा अस्थान देख रही है। बीजेपी के लिए मुस्लिय वह एक अघीबासी ही बहो रहेा और ज्यानाधार है वहां आपर वसीटे बीजेपी के लिए बहुत मुस्किल है जीतना तो वही एक सीट है, जिसके लिए सिता सोरें भी अपनी सीट निकाल रही है तो यहां पर क्या उनकी खुद की जेमें ने उनके कद को उनकी ताकत को कम करके आखा है या बीजेपी के एडवांटेज मिल रही है लेकिए उनके वजाए से यह सीट बीजेपी जीत रही है इसा नहीं हमने इससे पहले भी दो तीन सिता सोरें कोई एडिसन कर रही है वोट में बहुत ज्यादा उसकी सभावना नहीं है लेकिन बीजेपी के लिए अच्छा-खासा जनाधार है वहां पर कास के देखे जो स्टेट गवर्मेंट है वहां पर जेमें की सरकार है उसके खिलाप एक एंटिन कमेंसी देखा जा रह जो पिछले 2019 के बाद बीजेपी को जो थोरी बहुत मुस्किल हुई थी एसेमली चुनाब में उसमें आप देखेंगे बीजेपी ने जिस तर बावुलर मरांडी को फिर से वापस लेका है उनकी एक अच्छा-खासा उन्होंने कैडर बना ले ता ग्राउंड पे जब वो ब लेकिन सीधे उनको बीजेपी का एक अच्छा बड़ा रोल दिया है वहां पे जन्मुंडा को सेंटर में लेकिन उनको वहां पे पूरे स्टेट चलाने के लिए दे दिया तो वह एक बीजेपी के लिए बहुत अच्छा संभावना बने इसलिए आप देखेंगे बीजेपी इंडिया गटबंदन का वह हो चुका है परशिम बंगाल की 42 सीटों का उपिनिन पोल आपके सामने खोलते हैं जिससे कितना बदलाव होता है इस टैली में या आप खुद देखिएगा कुल 42 सीटे हैं और बीजेपी यहां एज लेती हुई नसर आ रही है यानि कि त्रिमू आप कह सकते हैं कि अब मोधी को एज मिल गई है यानि कि भारते जन्ता पार्टी को एज मिल गई है पिछली बार से इंप्रूव किया है अपने यहां पर सीटों की संख्या को बीजेपी नोर तेज सीटे बीजेपी आज यह बहुत बड़ा नेरेटिव है कि किस तरह से अग के गढ़ को उनके केले को बीजेपी जो है हिलाने में कामयाब रहती है अगर सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर यहां पर उबरती है और अगर कॉंग्रस को एक भी सीट नहीं मिल रही है तो इसका मतलब अधीर अंजन चौधरी मतलब तो लगातार जीतते आए हैं सक्या ह हो गया पिलगुल सहे करें इस बार अधीर अंजन चौधरी के बहुत जादा मुस्किलों ने पिछली बार भी जब वो चुनाप जीते तो यही बताया गया था कि उन्होंने बीजेपी को बागी सीटों पर मदद किया था बीजेपी उनकी वहां पर मदद किया था वो बहु यहां जो जिस तरह का एक लड़ाराई यहां मम्तावननेजी के साथ, लिजात इसलिए लग फ्लम हप यहेको मम्तावन बनाजी के लिए, यहां इस मोमेंटम को बड़करार रख पाई, यह तो बहुत बड़ी सेट बैक हो सकता है ममता बनेजी के लिए कि कुछ दिन पहले तक ममता बनेजी इंडिया गट बंदन में एक लीडिंग पोजीशन में थी कहा ये भी जा रहा था कि उनको बहुत ज़्यादा तबज्यो दिया जा रहा है लेकिन आज की डेट में यदि वो अपनी गढ़ में बी से वो भी हा रहे हैं चली सीटो वाइस हम लोग एक बार अपने दर्शकों को बता देते हैं कि क्या कुछ सिती है कौनसी सीट किसके खाते में या पर जाती हुई नजर आ रही है हम आपको बताएं कि यहाँ पर दमदम की सीट जो है वो त्रणमूल कॉंग्रस के खाते में ज जाती हुई दिख रही है जादवपूर तर्णमूल कॉंग्रस के खाते में जाती हुई दिख रही है कोलकता दक्षन भी टीमसी कोलकता उत्तर भी टीमसी हावडा त्रणमूल कूच बिहार यहाँ पर बीजेपी निशित प्रामनिक जीत रहे हैं और अलीपुर दौर दवा बेरक को लिखाते हैं अगर यहां भी BJP को फायदा होता हुआ नसर आ रहा है बीज़पी की जो टेली है उसमें जाफा होता हुआ नसर आ रहा है और इसके साथ ही साथ अगर आप शिवसेना उधव गुट की बात करेंगे तो कम से कम जो गट बंदन है इंडिया का महराश्ट में वहां शिवसेना उ अगर देखा जाए तो जो पार्टी में टूठ हुई जो शिंदे अलग हुए अपने काडर को अपनी पार्टी को अपने पास लाने में काम्याब हो रहे हैं उधव काफी हद तक जा लेकिन उधव ठाकरे के साथ उनके पार्टी काच करता अभी बिए थे कि सिपसेना का जिस तरह का रहा है एक जैसे आरेसेस का रहा है कि वो गाउं गाउं में अपने लिए क्याडर बनाती है उसी तरह उनका शाखा चलती है और वो उसको सिंदे तोर नहीं पाहे थे जिसक को अंदेशा था कि सिफसेना की लीडर्सिप जरूर टूटी है लेकिन वहां पे जो कैडर था सिफसेना का गाउं में जो मजबूत था वहां से उनको तोड़ने पाए थे इसलिए आप देखेंगे कि खासकर उन सीटों पर जहां पर बीजेपी के साथ मुकाबला नहीं है खास जो बहुत करार है ने दूसरी तरह पार्टी जिस तरह टूटी इनकी अजीट पावार की तूटी तो अजीद पबार और सिंदे जब हम लोग बात करें सिंदे और अंतर क्या है देकिए अजीद पबार जब आये तो उन्होंने अपने संग्ठन एक बड़ा हिस्सा लेकर आगए यहां पर उनके साथ सिफ नेता नहीं है इसलिए अजीद पबार जब बारामती जीते रहें वहां समझें यह अजीद पबार का कमाया हुआ सीट है भी जेपी का थोड़ा बहुत जरूर्ब वहां पर सपोर्ट होगा लेकिन अजीद पबार का अपना वहां पर अर्न किया हुआ है इसलिए बारमती में जो सुपरियास उले का जो जनाधार तब बहुत पहले से खिशकता जा से उनको वहाँ पर एक सीट दिया गया और ताके तीन चार शीटों जो इस एरिया में उस पे उनका थोड़ा जनादार इनको फाइदा हो इस वज़े से आप देखेंगे तीसे तरह दूसरी तरह आप देखें जो MBA का सीट बड़वार है उसमें भी आपको दिख जाएगा कि ज होंगेस भी उसे जादे सीटों पर चुनाब लगी है वहाँ पर तो देखेंगे जिस तरीके से सियासी उठापटक रही फिलहाल उसका फाइदा तो बीजुपी को होता हुआ नसर आ रहा है एंडिये गटबंदन को होता हुआ नसर आ रहा है 39 सीटे कुल जीत सकती है और इस उस्तरप्रदेश जी माराश की बात करेंगे एक बार जरा जरा सीटे दिखा लेते हैं और सीटे दिखा कर फिर बात करते हैं महाराश की एक एक करके सीट आपके सामने रखते हैं कि कौन सी सीट किसके खाते में जा रही है देखें नंदु बार सीट की बात करेंगे तो परभणी से आरस पीएस जालना से बीजेपी और अंगाबाद शिवसेना उधव गुट उस्मानाबाद शिवसेना उधव गुट लातूर से बीजेपी बीट से पंकजा मुंडे चुनाफ जीत रही हैं भारते जंता पाटी से मुंबई उत्तर सीट की अगर आप बात करेंगे तो प्यूश कोयल यहां से चुनाफ जीत रहे हैं मुंबई उत्तर पश्चिम सीट की बात करेंगे तो बीजेपी मुंबई उत्तर पूर्व से भी बीजेपी मुंबई उत्तर मद्य से भी बीजेपी और मुंबई दक्षिन पर आँराद से अजीट पवार और मावल से शिफ्तेना शिंदे गोट, रत्नागरी से सिंदू दुर्ग बीजे पी और पूरे से बीजे पी, बारा मती से सुप्रिया सुले हार रही है, NCP यहाँ पर जीत पवार गुट जो है वो जीत रहा इनकी पत्नी जीत रही है शिरूर कि अगर आप बात करेंगे तो NCP शरत पवार गुट एहमद नगर से BJP, शिर्डी से शिवसेना उधव गुट सोलापुर से BJP, माडा से BJP, सांगली से BJP, सतारा से NCP शरत पवार गुट कोलापुर से कॉंग्रेस और हात करंगले से शिवसेना उधव गुट चुनाव जीतता हुआ फिलाल नजर आ रहा है राहुल जी देखे मैं जहां तक समझता हूँ कि जो वेस्टन माहराष्ट्र है मेरे खाल समीर जादा उसको बताएंगे वेस्टन माहराष्ट्र में बहुत जबरदस्त लड़ाई इस वक्त जो है मेरे खाल से होने वाली है दोनों ही चाहे वो आप NDA मान लीजे या फिर आप पॉझेशन गोट मान लीजे और उसमें हतंगल की सीट की और उसको दियुक्त होने हादी उसके समीर बहुत अच्छे से पकर कर दिया तो वेसे भी रैश्टरोडी का पूरा संगधन अजित पवार के आपस सारे निरने पतादिकारी को नुक्सान होना है लेकिन जो सर्वेक बता रहा है आए है अगर शिवसे नहीं सेगर आठ सिटे अगर मिल रही है तो मुझे लग रहा है कि उद्धव ठाकरे के साथ एक बड़ा वर की जूड़ी हो का जो इस भी उद्धव ठाकरे ने कोशिश की ती यहां उद्धव ठाकरे शीर्शिना ने कि मराथी और मुस्लिम बोट मेंगा एक कॉम्मिनेशन अद्धव ठाक लिए पर रहातार क्या मत्री भूधी को है भारत्यंत्र ने को आक्रमक की यह मुसल्मानों को यह लग ऑग रहा है कि महराशमें अगर वारे ने मुत ina जाकता है जिए भारत्यंत्र ने तटी जिख तो और पुरानी सारी अपनी खक्यंध्र के साब दुश्मनी को बूलते हो मुसलमान समाज उद्धव ठाकरी के करने इस बार भार्तियंता पार्टी के खिलाप शीव सेना उद्धव ठाकरी की जो है उद्धव ठाकरी को गोट करने जा रहा है और मराथी प्लस मुस्लिम का जो कॉंबिनेशन उद्धव ठाकरी महाराश्च में लेकर चल रहे थे मुझे कंटिन्यू करता है तो उद्धा ठाकर एक बड़ी ताकत महाराश्ट के अंदर बने रहेंगे सबसे ज़्यादा मजबूत हैं सीट शेरिंग में भी उधव गुट की सबसे ज़्यादा चली थी कॉंग्रेस को कॉंप्रमाईज करना पड़ा था और जो आप ओपिनियन पोल की नतीजे देख रहे हैं उसमें भी कॉंग्रेस उसी हालत में नज़र आ रहे हैं सिर्फ एक ही सीट है जो कॉंग्रेस जीत सकती है महाराश्ट में चली और अब बहराश की बाद क्यूंकि वक्त की कमी है यहां पर प्राची तो गोगए की दो सीटे दोनों की दोनों सीटे जो हैं बीजेपी की खाते में यहां जाते हुए दिख रहे हैं आप और कॉंग्रेस कोई कमाल यहां पर नहीं कर पा रहे हैं तो इतना क्लियर दूसरी बार बीजेपी जीती है इस तरह का दोजा चौदा में वहां पर बीजेपी जीती थी दोजा उनीस में उसको कॉंग्रस उससी जटा के लिए इस बार बीजेपी ने साउथ गुवा में बहुत अच्छा कैंडिडेट दूसरी तरह आप देखेंगे बिधान सभा चुन वहां तरिशनली बीजेपी वहां मजबूत रही है यहां पर महराश्ट और वर्क तरसे बात करें तो अगर बीजेपी जो है तब से बड़े विनर की तो और पर यहां रही है हमेशे चत्रफ के उपर डिपेंडेंट रहती थी बीजेपी अब यहां पर अपना जनाधार वहां पर जो है इमर्ज किया है आप और कॉंग्रेस मेरे हिसाब से मिलके चुनाव ड़ट रहे हैं वहां पर जो भी है और दूसरा भाविश ने बताई दिया कौन से सीट पर क्या संवी करना जहां तक महराश्ट की बात है कि महराश्ट इस पार इंटरस्टिंग होने जा र होना है और इसके कारण बीजेपी देखिए बीजेपी पहले से ही वहां स्टॉंग ती जितने सीटों पर स्टॉंग है वो है वो जब भी शिवसेना के साथ मिलके चुनाव ड़टी थी तब कंसॉलिडेशन होता था जादा सीटें कंबिनेशन में जीत के आते थे अब क्या ह होगा क्या उद्धव ठाकरे को जिस तहां से की पार्टी को जैसे तोड़ा गया है मैं यह मानता हूं क्या जनता उसको पसंद करेगी वहां पर महराष्ट की माराथा फेक्टर कितना और किन तिन सीटों पर काम करेगा माराथा और OBC के बीच में जो तनाव है वो कैसे वहां पर फिगर आउट करेगा चुनाव में यह सारी चीजे जो है तै करेंगी पर मुझे लगता है कि उद्धव ठाकरे जो है एज विनर इस पूरे उसमें जरूर आपको बीजेपी को कुछ गेन होगा इस सब का बीजेपी एड ही करती है अगर हम बात करें कि बीजेपी के साथ जो फैक्शन है शिवसेरा का एकना शिंदे का और दूसरा अजीद पवार का बीजेपी उनको कुछ दे सकती है वो बीजेपी को कुछ नहीं दे सकती है और यह बात बीजेपी बखूबी जानती भी है समीर जी काफी कोशिशे की गई कि जो नुकसान उनके अलाई पार्टन पर लग रही है आप देखिए एकना शिंदे के साथ 12 सांसत आ गए थे लेकिन उनको इतने सीटे देने के लिए बारतियांता पार्टी तैयानी है अजित पावार आट सीटे मांग रहे थे बारतियांता पार्टी के बड़ा राष्ट्य संग का बहुत जमिन स्तर पर काम है और इसे स्तिति में बारतियांता पार्टी लोकसभाव चुनाओं में जब अधान मंतरी मोधी ने का है कि बारतियांता पार्टी 370 और एंडिया 400 के पार जाना है महराश में किसी वित तरीके से रिस्क लेने के स्तिति में नहीं है और यह एकना शिंद्य राजित पावर को कि लोगसभाव चुनाओं अधान मंतरी मोधी के नाम पर लड़ा जा रहा है बारतियांता पार्टी जारा सीतों पर चुनाओं लेगी हां विदान सभाव चुनाओं जो 6 मिने बाद होने वाले अक्तोबर 9 में माराश कंदर उस समय कितनी सीटे आपको देना है उस समय आपक अधान में पांच सीटे हैं और पांचों की पांचों बीजेपी के खाते में जा रही है कोई एंटी इंकंबंस ही नहीं कोई नाराजगे नहीं यहां पर भावेश बिल्कुल कोई क्लोस फाइट या पर अच्छी थंपिंग वेन यहां पर दिखती है नहीं देखे जब उतराखनि से में बूटर फी वहां पर दूर दूर माम ससे बाहर हैं जो बहुत में लीडर बहुत मौत अपर ब्रहा चाहीं पर बािडन है कि OCR में उसके बाद उनको बदलना भी पड़ा तक पर जब से धामी वहां से जब से उनको बनाए गया कि यंग फेस को बनाए गया अच्छा काम किया बीजेपी की पॉलिटिक्स के कॉर्डिंग होने काम किया बिधान सवाच चुनाव के समय से उन्होंने एनौंस किया था कि म उन्होंने लागू भी कर दिया जिसका बीजेपी को इस लोगस्वा चुनाव में भी पड़ा और दूसरी बात है कि कॉंग्रेस वहां पर जैसे मैं कह रहा था पूरी तरह डिक्लाइन हो गया वहां पर तो बीजेपी वहां पर वैसे ही 55-55% का बीजेपी का बढ़ता जाए कम होने की समभावना बहुत ही कम है वहां पर तो बीजेपी के लिए बहुत कोई चुनावती किसी भी सीट पर वहां दिखने ही रही है लोग हैं वह बीजेपी की तरफ चले गए तो उसके कारण भी कॉंग्रेस के संगठन में जो है दिक्कते हैं यह वदा हरीदवार की सीट में ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही मुकाबला नहीं होगा है जहां पर मुकाबला संभव है और हो सकता इंचुलाओं में आपको मुकाबल नहीं भारतियनता पार्टी को पिछले आप दो चुनावगर दखेंगे 2014-2019 तो लगातार भारतियनता पार्टी वाह से जीत रही हरी शावत तो बेटे चुनावार से लड़ रहे तो उन्हों पूरा दयान हरीदवार की सीट पर फोकस कर दिया कि किसे दो इसे मेरे बेटे व भूमी है वहां वैसे भी कॉंग्रेस का जो एजेंडा रहता है तुष्टी करन का वहां बहुत वर्क करेगा करने जटा तो मुझे लग रहा है उत्ता करन में बारतियनता पार्टी सारी सीटे बहुत कंफरडबली जितने जारी इसमें कोई दोराई नहीं है क्यूंकि मैं हरिद्वार का मैं इसलिए जिक्र किया कि वहां विधान स्वा सीटे कॉंगरूस के पास है का विफा नहीं हो एसलिए वह कुछ आंक्डे कुछ कियरें आप कूई कुछ पाइट की उमीद हरुद्वार में लेकि हरीद्वार में इसलिए अराहुल जी करें इसम पिनॉमना रहता है तो वहां पे बहुत जादा मतलब चैलेंज होगा हो सकता है थोड़ी बहुत चैलेंज हो लेकिन बीजेपी अच्छे मार्जीन से वहां पे जीते कि इसमें बहुत कोई मुस्किल नहीं आनी चाहिए टिहरी की एक सीट जिसे मुद्दा बनाने की कोशिश कॉंग्रेस के तरफ से की गई वहां की कैंडिडेट को लेकर कि आप परिवारवाद का आरोप लगाते हैं लेकिन आपने ऐसी उम्मीदवार को ही मैदान में उतारा है जो परिवार दर परिवार यहां पर राजनीती करती परिवार बाद को चोट करते हैं आपने देखा पिछले दो तीन साल से तो उन्होंने जब से गड़ बंदन बनाये गया तब से प्राइम इस्टर ने लगभग हर चुनाभी रैली में परिवार बाद को एक बड़ा मुद्दा बनाया और उन्हों है डिरेक्ली जो अलग अल है मुझे लगता नहीं कि बहुत ज्यादा लोग उसको देखते हैं परिवार बाद बाई एक मुद्दा जरूर है लोग उससे होते हैं लेकि बीजेपी उसको अच्छा खासा करती करती रही है अभी भी कर रही है लेकिन जब अपोजीशन इस बारे में बात करता है तो वह ज़्यादा काम नहीं करता ग्राउंड़ पर उसकी वजह यही है कि आपके पास जो पणिबाधे है वो अलग to करें गयंगे बीज़पी में भी पर्शकार में भी बिजसेंगरे अब देखे अलमोडा की जो सीट है अब राजपूत जब हम बात करते हैं कि राजपूत नाराज है उत्तरपदेश पश्चीम उत्तरपदेश में भी नाराज है क्योंकि 543 में से 423 सीटों के जो है उपीनियन फोल के हिसाब से रुजान हमारे सामने आ चुके हैं लेकिन अभी भी जो अपकी बार 400 पार करना रहा है उसमें काफी दूरी नजर आ रही है एंड ये 284 सीटों पर है तो ये 400 पार क्या बिहार और यूपी करवा पाएंगे क्या यहां से क्या कुछ हमारे उपीनियन फोल के नतीजे कह रहे हैं दिखाएंगे एक चोड़ी जी ब्रेक के बार झाल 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 स्टेट है जहांके मुख्यमंत्री जेल में गए अलाकि स्टीफा उन्होंने दे दिया मुद्दा बनाये गया आदिवासियों से भी जोड कर देखा गया लेकिन कोई ग्राउंड पर उसका फायदा होता हुआ नजर नहीं आ रहा पिछले कुस दिनों से जरूर मावल बनाने की कोसिस है कि यदि जेल गए तो उनके खिलाप उनके लिए एक सिंपेथी वोट होगा लेकिन अमूमन ऐसा होता नहीं है मैं हम ऐसा यही मानता हूँ कि करप्सन के मामले में यदि कोई जेल जाता है तो उसके खिलाप वो एक ऐसा एक उसकी इमेज से ऐसा जूर जाता कि फिर उस पार्टी के लिए उबढ़ना भी बहुत मुस्किल होता है लंबी फहरिस्त है हमारे पास एक्जामपल की इस तरह की सिंपैथी वोट करप्सन के मामले में खासकर नहीं होता है आंदोलन के मामले में आंदोलन के मामले में आंदोलन के मामले में आंदोलन के मामले में जाएंगे तो जरू उनके लिए वोटो का उपाजन होगा खासकर जहारखन में देखें कि लोकसवा चुनाम में हमेसा ही 2019 में भी आप देखें 12 सीटे BJP और NDA मिला के जीती ती यहां पर सिफ एक सीट जो सिंगुम है उसमें एडिशन हो रहा है क्योंकि सिंगुम में जो कॉंगर्स जीती थी वह गीता कोरा वहां से जीती थी वह गीता कोरा कोंगर्स के वज़े से नहीं जीती वहां पर मधु कोरा क जो अभी रिसेंटली उन्होंने BJP जोईन किया तो वहां भी BJP अपने लिए का अच्छा स्थान देख रही है एक राजमहल जो सीट है वहां पर BJP के लिए मुस्लिया वह एक आधिबासी बहुला और जेमें का एक जनाधार है वहां पर वह सीटे BJP के लिए बहुत मुस्कि लेज मिल रही है लेकिन फरवरी में जनवरी में जब ही सर्वे किया था तभी वह सीट बीजेपी की जीते थी 2019 में भी BJP ये सीट जीती थी तो सीटा सोरेन कोई एडिसन करी है वोट में बहुत ज्यादा उसकी सभावना नहीं है लेकिन BJP के लिए अच्छा खासा जनाधार है वहाँ पे खास के देखें जो स्टेट गॉर्मेंट है वहाँ पे जेमें की सरकार है उसके खिलाप एक एंटिन कमेंसी देखा जा रहे है वो भी एक बहुत बड़ा उमीद है कि BJP उसके लिए कर रहे है दूसरी तरफ जो पिछले 2019 के बाद बीजेपी को जो थोरी बहुत मुश्किल हुई थी एसेमली चुनाब में उसमें आप देखेंगे बीजेपी ने जिस तरफ बाबुलर मरांडी को फिर से वापस लेका है उनकी एक अच्छा खासा उन्होंने कैडर बना लिया था ग्राउंड पे जब वो बीजेपी से बाहर गये थे अपनी एक अलग पार में लिए लेकिन उनको वहां पर पूरे स्टेट चलाने के लिए दे दिया तो वह एक बीजेपी के लिए बहुत अच्छा संभावना बढ़ने इसलिए आप देखेंगे बीजेपी 2019 से भी अच्छा करती हुए दिख रही है अब आगे बढ़ लेते हैं पश्चिम मंगाल की चारकन डेड होने के साथ ही 306 हो जाएगा लोग सभा की 423 सीटों पर जनता का उपीनियन फोल हम आपको दिखा चुके हैं और अगली सरकार बनाता हुए दिखाई दे रहा है क्योंकि मैजिक फिगर 272 होता है तो उसके उपर तो अल्लेडी अंडिये जा चुका है 284 पर इं अब दो बड़े राज यूपी और बिहार ये बचे हुए अभी बिहार में 40 सीटे है और यूपी में 80 सीटे है क्या यहां हवा मुदी के पक्ष में दिख रही है प्राची देखले आगे हम आपको बताएंगे क्योंकि देखे ये वो दो राज्ये हैं जहां बीजेपी का परफॉमेंस अच्छा रहता है 284 सीटों तक अभी तक NDA पहुँच चुका है अब क्या 40 सीटे बिहार की और 80 सीटे उत्तर प्रदेश की मिलकर 400 पार का आकड़ा क्रोस करवाएंगी ये देखना अब दिल्चस्प होगा क्योंकि इसके लिए 116 सीटों की जरूरत फिलाल NDA को है 120 सीटों का ओपीनिन पॉल अभी बचा हुआ है यानि 400 सीटे अभी भी हो सकती हैं क्या ये हो पाएगा क्या यूपी और बिहार पूरी तरह मोदी के साथ हैं आखलेश यादव और तेजस्वी यादव राहुल गानी के साथ मिलकर नरेंद्र मोदी को 400 तक पहुँचने से रोक आई हम भी हमें सर्वे 120 सीटों को दिखाना है मतलब 80 यूपी की और 40 बिहार और 400 अगर एंडिये पहुचना है तो इस 120 में से मोदी को चाहिए 116 क्या यह मुम्किन हो पाएगा अब देखें यह चुनौती तो बहुत बड़ी है लेकिन इन दोनों राज्यों में भारती जंदा पार्टी का स्वीप था पिछली बार आप याद कीजे तो 2019 के अंदर उत्तर प्रदेश में एंडिये को मिली थी 64 सीटे लेकिन 73 में मिल चुकी है 2014 में तो बेंच्मार हम 73 को रखें क्योंकि इस बार तो अलाइंस वैसा नहीं है जैसा उनलिस में था तो वह मुम्किन दिखाई देता है और बिहार के अंदर 40 में 49 सीटे में लिवी थी तो बिहार में भी यह हो सकता लेकिन इस बार बिहार में आर जेडी कॉंग्रिस का जो अलाइंस है उसको लेकर के बड़ी चर्चाएं चल रहींगी तेजस्वी आदव ने बड़ी जान लगा रही है तो शुरुआत कौन से राजिस से करनी चाहिए प्राची हमें आखड़े आपके सामने रखने जा रहे हैं उत्तर बिहार की 12 सीटों में हमारा उपिनिन पोल ये बता रहा है कि BJP 5 सीटे जीच सकती है जेडियो 4 सीटे जीच सकती है और LJP R1 सीट जीच सकती है यानि कुल मिलाकर 10 सीटे NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है जबकि RJD भी उत्तर बिहार में अपनी मौजूद की दर्ज करा रही है और दो सीटे RJD के खाते में भी जा सकती है सौरण या बिल्कुल तियो उत्तर बिहार की 12 में से 10 सीटे NDA को जाती हुई दिखाई दे रही है और इसमें सारे अलाइंस पार्टनर्स शामिल है BJP 5, JDU 4, LGP रामिलास को एक सीट और दूसरी होर अगर आप इंडिया कटपंदन की बात करेंगे तो RJD को दो और कॉंग्रेस को उत्तर बिहार में कोई सीट मिलती में नहीं दिखाई दे रही है यह सारे पैनल्स में से दो तो कम से कम बिहार के हैं भावेश और प्रफिर्चर साब उत्तर बिहार सर कॉप अच्छे जानते हैं उत्तर बिहार सर बारा में से 10 एंडिये लिए मुझे लगता है कि यह भारतियानता पाटीये तो मुझे मैं मैं इसे बहुत अच्छा पर्फॉर्मेंस कहूंगा इसलिए मैं अच्छा पर्फॉर्मेंस कहूंगा क्योंकि आर्जेडी जो है अपनी जो उसकी धमक जो है विहार की राजनीची में खास करते हैं उत्तर भारत में उसको बढ़ा है और देखेंगे कि यह आप चुनाओं को आप देखेंगे उसको यह आप पैमाना ले लें तब भी मैं कह सकता हूं कि यह बहुत अच्छा उपिनियन पॉल हमको दिखा रहा है खास करके उत्तर भारत में ऐसे यदी मानते हैं मुझे मैं ऐसा मानता हूं कि जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी अमित्सा और रहे ली तो फिर वो मगत कमिश्णरी में बाकिस सीटों पर नहीं जाते थे लेकिन प्रधान मंत्री को हम देख रहे हैं औरंगाबाद में सभा कर रहे हैं बगल में नवादा में उसके लिए भी सभा कर रहे हैं आज उनों जीतन नाम मागी गया में हैं गया में उसके लिए के भी कर रहे हैं फिर अबी बात चल रही थो जहानवाद भी जाए फिर इसके साथ देखें कि एक तीनों सीटों पर अमिज साह का भी दोरा हो रहा है योगी जी का दोरा भी हो रहा है तो जो मुझे निसकर्स निकल रहा है पूरे से कि जो विद्वान सभा में आर जे डी का ल तो जो मजबूत गड़ आर्जेडी के लिए मैं मानता हूं कहीं से और वह और खास्टर के सीमानचल वाला एरिया यह दो ऐसे एरिया से जहां से जादा उनको आने की तो जैस्पी आदब जो एक काटे की मसली वाला वीडियो उन्होंने डाला था तो वह काटा कहा लगा हुआ बीजेपी की बीजेपी में कहीं काटा लग रहा है या आर्जेडी में काटा लग रहा है यह तो ओपिनियन पॉल तो दिखा रहा है कि तो काटा तो नहीं को लगा है कले का कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता थे बड़े नाराज हो गए मैंने कहा कॉंग्रेस पार्टी के पीने करना देखेंगे कि आप जितने महत्वपूर्ण नेता हैं सारे के दीरे चिटक करके आप और जीरी के तरफ चले गया है जो a वो बीसी है वो आरजीरी के तरफ जाए और जो सवान है वो सारे भारती जंदा पार्टी के तरफ शी टग गए हैं अकेला एक वहां को उनके अध्यक्ष बचे रह गए हैं बाकी कोई एक बड़ा भी नेता जो है वियार की राजनेती में कॉंग्रेस पार्टी के पास बच नह रहे हैं दूसरी तब ब्रामने वोटर का भी यहां पर अच्छा खासा आदार है तो यादव और मुस्लिम तो जरूर उनको वोट करें लेकिन वहां यादव का एक कुछ-कुछ हिस्सा ज़रू बीजेपी को वोट मिला है लेकि खासकर नौत भीहार में आप जाएंगे तो जो एसेंबली चुनाव हुआ था 2020 में वहां भी आप देखेंगे जिस तरह एलाइंस हुआ लेफ्ट के साथ और आजएडी का जो एलाइंस हुआ तो उसको बहुत ज्यादा सफलता नहीं मिली ती दिली की गलियों में बहुत ओवर रेटेड एनलाइस होता है 2020 के चुनाब म आप खुद बताईए और आरजएडी ओवर रेटेड है पोल रहा है एक्जैटली मैं आपको एक्जामपल देता हूँ 2015 में आजएडी 100 सीटों पे चुनाब लरी थी 81 सीट जीत थी 2020 में 1500 सीटों पे चुनाब लरी थी 77 सीट जीत थी तो कैसे जीत गई आप खुद ही बताई सीटों पे अपने लिए संभाबना थोड़ा बहुत निकाल जरूसर जहां पर बीजेपी नहीं है या बीजेपी का सपोर्ट जो एंडिया एलाइंस को नहीं मिला है लेकिन उन सीटों पे जहां पे बीजेपी का अपना दौदबा है जेडियू का अच्छा खासा जनादार ह कहीं भी कौई नहीं नहीं मिल पा रही है वायशाली और सिवां का उसके दो बजनेगं इसके घिडियू का जो कैंडिडेट जो का जो कैंडिडेट जैस के खिलाप Explore City नहीं है कर दो कि दो साभ की तो उनको एक मुसलिम वोट में डिवीजन होगा जिसके वैसे साइध बीजेपी जो जेडी वो सीट निकाल ले लेकिन इस बार वो होता हुआ दिखनी रहे जो एक यादव मुसलिम का जो कम्बिनेशन है वो उनके पक्ष में जा रहा यहां पर उसी सीट एक है वैसाली वैसाल पारस के साथ चले गए थे उसके बाद उनके लिए उनकी पार्टी में भी बहुत ज़्यादा संभावना है ने दूसरी तरफ अब धिरी दिरे जब सर्वे आगे बढ़ेंगे तो मैं कुछ-कुछ बातों का कहूंगा जो ग्राउंड पे चलन लागी क्यों वैसाली जैसी सी अब धिलांचल की नौ सीटों का सर्वे देख लीजे बिधिलांचल की नौ सीटे और आपके सामने डेटा आ रहा है आप बीजेपी चार जेडियू तीन लजेपी रामविलास पांच आर जेडी जीरो कॉंग्रेस जीरो मतलब एंडिये का क्लीन स्वीप मिधिलांचल की और लजेपी रामविलास को दो सीटें जो है वो मिलती भी दिखाई दिरी तो से आप क्लीन स्वीप समझें समीर जी मुझे लगता है बीर के अंदर 2019 के अंदर जो परड़ाम रहा था कि 40-49 सीटे भारतियंता पार्टी और नितिश कुमार ने जीती ती मुझे लग रहा है की होगा अभी तेजस्वियादों की बात रोजी की काटे की मुझे लग रहा है बादा रूड़ा था नितिश कुमार जब लालू परसाद यादो के साथ आर्जडी के साथ बारतियंता पार्टी ने अपनी रहा का रोड़ा रोड़ा लिके अपने पास लिकर आगा और जिस तरीके से तेज़िए दो सीट तो अल्रेडी जीत गई अभी अभी समय है अभी प्रदामंत्री मोधी के रियलिया होने वाली है अभारती जन्ता पार्टी का पूरा फोकस है और आज तो कल प्रदामंत्री मोधी नहीं कहा है कि लालू परसाद यादवा का दो देनें बिहार की कि अभावेश की आर्जेटी ओवर्रेटेड पार्टी है आप आंते हैं नहीं मुझे नहीं लगता आर्जेटी महाँ पर अपने का प्रेजन्स रखते इसमें कोई दोवराई नहीं है सबसे बड़ी पार्टी विदान सभाव में बनके उबरी है और तेज़स भी याद हो ज अपीज जीती उस समय पी उनका बाक्षान बहुत सरहा है गया था तेज़स भी यादव ने आर्जेटी को समाल लिया है यह बास ठीक है कि अभी जो लोगपरिता है लोकसभाव चुनावा पदा मंतरी मोदी के नाम पर लड़ा जा रहा है लेकिन नितिश कुमार के राजित करते हैं वो अपनी समाइब करें सब्सक्राइब मैंने यह ने कहा था कि आज यदी ओवर डेटेट पार्टी है मैंने कहा था आर्जेटी का 2020 में जब परफॉमेंस वह तो उसको ओवर इस्टिमेट किया गया था कि उसको बहुत ज्यादा सफलता मिली था मैं आपको एक्जा आज यह रहे थी 2009 में हा रहे थी 2010 में हा रहे थी 2010 का रिवाइवल उसके साथ उस टाइम तक कम से कम उसे बिहार के सीटों पे चुनाब ले जी ती इसलिए मैंने कहा था कि आज येडी का जो 2020 में रिजल्ट आयता बिहार का उसको ओबर एस्टिमेट किया गया था ती के लेकिन तेजस्पी आदफ फाइट तो कर रहे हैं अपनी अंदाज में मोधी पर भी हमला बोलते हैं भारते जाичноता पार्टी पर भी हमला बोलते हैं ले की बात तो जरूर तेजस्पी आदफ करते हैं देवेंदर पारश्यर हमारे पॉलिटिकल एडिटर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं देवेंदर अभी तक दो रीजिन हमने खोले हैं उत्तर बिहार की बात की है और हमने मितलांचल की बात की है उत्तर बिहार में दो सीथे आप से भी और जो ग्राउंड रियलिटी है ऐसा बिलकुल नहीं लग रहा है कि वहाँ पर इंडिये को कोई परिशानी होगी लगबग वहाँ पर तीन लाख के आसपास मुस्लिम वोटर होंगे इसके अलावा लगबग अस्यार के आसपास सहनी वोटर हैं अगर सारे के सारे सहनी उधर भी मानने तो आर जेडी गडबंधन के कुल सीटे इतनी ही हैं कुल वोट इतने ही है दूसरी तरफ अगर वोड़ की बात करें तो चार लाख के आसपास है कुछवण के बात करने तो लगबग सावा लाख के आसपास है धाईला के आसपास ABC वोटर हैं और वहाँ पर BJP का संगठन भी बहुत मजबूत है दूसरी चीज कि वहाँ पर सिवान में MY equation अगर शाबुदीन से अलग है या शाबुदीन के साथ है इन दोनों ही condition में शाबुदीन के साथ मतलब उनकी family के साथ शाबुदीन तो अगर उनकी family के साथ है या उसे अलग है दोनों ही condition में यह equation सिवान में दरकता रहा है जिसका नतीजा है कि 2004 के बाद RJD वहाँ जीती नहीं और वज़ाई है कि यादव और मुस्लिम में वहाँ पर ग्राउंड लेवल पर बहुत जादा निकटता नहीं है कुछ घटना ऐसी हुई थी जिस जमानों के अंदर समझा जा सकता है कि वह ही नहीं सकता जो कि शाबुदिन के समय हमकी फैमिली को लेकर हुआ करता था यादव भले ही एग्रेसिव हो जाए तो वहाँ पर उस सीट को लेकर निश्री तोर पे इस प्रेडिक्सन से मैं सहमत नहीं हूं वैसाली वाली सीट की ब स्कम दो विधायक ऐसे हैं जो की भीतरगात कर रहा है क्योंकि एल्जेपी के साथ अभी के समय में उनके एक्वेशन अच्छे नहीं है तो वो उनके लिए खत्रा जरूर हो सकता है मिधरांचन में जो आपका आगरा है उससे मैं पूरी तरह से सहमत हूं ठीके अब आगे सीम जानचल की बात करेंगे और यहीं वो इलाका है देखिए जो मुस्लिम बाहुले इलाका कहा जाता है और यहां से कॉंग्रेस दो सीटे जीत रही है पिछली बार किशन गंज की एक सीट थी जो कॉंग्रेस ने जीती थी और अब इस बार उसकी टैली में इजाफा हो रहा है को सीटे हैं जो कॉंग्रेस जीत सकती है भाविष कौन से कॉंग्रेस को दी है कॉंग्रेस जो एक और सीट जीत सकती है किसंगंज जीत सकती है किशन गज थे थे आफे जिता थे। किवहां पर मुस्लिम एतने जाधा हैं ब काशनुट नहीं में किशन दूने ठड़ भी काशनुट आन गिशे थे स developer किम अखें ब टोलम सबस्क्नावुड काशनुट ब Islands किम में बसे mea गजे, कटिहार बीजेपी जिए सकती है यह एंडिया कटमंदन जिए सकती है देखियो आपे टप माते है आप जो हारे में लगता है कि बीजेपी को कोई भी फाइट आएगी वहां पे वह आ रहा गया कटिहार नवादा और सासाराम यह से सीटे हैं जहां पे बीजेपी जो है उसको बीजेपी को टककर मिल सकती है बीजेपी को टककर ठीक ओके यह आप अपनी बात पूरी कर लिए जब आएगे कटिहार को लेकर बात करें प्रोफेसर साब करें कटिहार में बीजेपी जेडियू उसी सर्क पर जीच सकते है यदि वहां पे मुसलिम वोट का एक तबका जेड जेडियू एंडिये का उमीद्वार है वो बहुत कम जो रिष्थिती में पल्टी वारने का नुक्सान हो रहा है मुसल्मानों के मन से नितिश कुमार थोड़े उतरे हैं नहीं आप उनके साथ वो वोट इस अरद चार सो पार के बारे में प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने देश की जनता ने ताई किया है चार सो पार क्याकि देश की जनता 2047 में हिंदुस्तान को विख्षित देना चाहती है कि लेकिन साथ साथ एंडिये को चार सो पार दे करके देश को लूटने वालें को ब्रस्ताचारियों को सम्विधान के साथ खिलवार करने वालों को सजा देने के लिए भी वो हमें चार सो पार देना चाहते है यह चुना एंडिये को जिताने का भी है यह चुना देश में तबाहिक करने की आदत रखने वालों को सजा देने का है और इसलिए हिसाब चार सो के पार जाने वाला है सबसे बड़ी पार्टी है इस वक्त बिहार में अगर आप दिधान सभा के उससे जाएंगे तो ऐसे में क्या बिहार में करप्शन कभी कोई इशू रहा है या होगा नहीं देखें बिहार में करप्शन मुद्दा रहा है जब लालू एक्सेप्टेबल हैं वहां पर सब कुछ जानते हुए तेके गवर्नेंस और यह ग्रस्टाचार बहुत बड़ा मुद्दा रहा है लेकिन यह मुद्दा वोट में भी कनवर्ट करके वैसे ही आ जाए ऐसा नहीं हुआ ऐसा यह भी होता तो हम मानते कि लालू प्रस से सत्ता में नहीं आ जाते और आरजेडी जो है तीन बार लगातार सत्ता में नहीं आती आप देख रहे हैं कि 2004 के बाद यह परिवर्तन हो जाए जब नितीज एक बार आते हैं फिर भारतिय जनता पार्टी की तोनों मिलकर के चुनाव लड़ते हैं तब यह सारा परिवर्त में क्या है दुर्विडियन पॉलिटिक्स में भी जाती आकर के फाइनली डॉमिनेट कर जाती है लेकिन 2014 के बाद यह स्थितियां बद्री है मैं तरी होई क्या रहा हूं कितनी शर्मनाग बात है लेकिन पूरी जनता जान रही है कि मुख्यमंतरी था चोड़ था आप देख रही है कि क्या सचमे ब्रश्टाचार मुद्धा है होना चाहिए ले फिर बोलता हूं पर क्या सचमे ब्रश्टाचार मुद्धा है आप ने बात की बिहार की लाँ यादव जे वो गन Вिक्ने थे उसके बावजूद वो सबसे बड़ी पारटी बन गई सुखराम हिमाच्वर प्रश्टाचार इश्यू है क्या बीजेपी में अब शामिल नहीं हुए जिन पर आरोप है व्रश्टाचार तो फिर इस प्रश्टाचार इश्यू होना चाहिए यह बड़ा सवाद मगई भोशपूर की बात कर लेते हैं यहां 12 सीटें हैं और 12 सीटो को अगर आप देखेंग तो उसका क्या opinion पोल है आगया यह आपको बताएंगे मगद भोशपूर की बिहार के बाकी बचे रीजन्स की भी बात करेंगे और बिहार कितना योग स्टेट है जहांके मुख्यमंत्री जेल में गए अलाकि स्टीफा उन्होंने दे दिया मुद्दा बनाये गया आदिवासियों से भी जोड़ कर देखा गया लेकिन कोई ग्राउंड पर उसका फायदा होता हुआ नजर नहीं आ रहा पिछले कुछ दिनों से ये जरूर मावल बनाने की कोसिस है कि यदि जेल गए तो उनके खिलाप उनके लिए एक सिंपेथी वोट होगा लेकिन अमूमन ऐसा होता नहीं है मैं हमें ऐसा यही मानता हूँ कि करप्शन के मामले में यदि कोई जेल जाता है तो उसके खिलाप वो एक ऐसा एक उसकी इमेज से जूर जाता कि फिर उस पार्टी के लिए उबरना भी बहुत मुस्किल होता है बंबी फहरिष्ट है हमारे पासरण इस तरह की स्म्पैटी होट्स के मामले में खाजकर नहीं होता है आंदोलिं के मामले मेश याद हिजेल जाएंगे तो ज़रू इनके लिए वोटों का उपारेंगे promet fallen कर आदिके हमें हां में जबूत रहे है 2014 में भी, 2019 में भी 12 सीटे BJP और NDA मिला के जीती थी, यहां पर सिफ एक सीट जो सिंग भूम है, उसमें एडिशन हो रहा है, क्योंकि सिंग गूम में जो कॉंगर्स जीती थी, वो गीता कोरा वहां से जीती थी, वो गीता कोरा कॉंगर्स के वज़े से नहीं जीती, वहां पर दूख और भी वैसे एक जमाने में BJP के इनेता हुआ करते थे, दो अज़ा चार में वो इनेपेनेंट लगर के फिर गए थे, उसके बाद उनका इधर इंकलाइनेशन हो गया था, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे जो अभी रिसेंटली उन्होंने BJP जोईन किया तो वहां भी BJP अपने लिए का अच्छा स्थान देख रही है, एक राजमाल जो सीट है, वहां पर BJP के लिए मुस्लिया वो एक आदिबासी बहुला और जमेम का एक जनाधार है, वहां पर वो सीटे BJP के लिए बहुत मुस्किल है जीतना, तो वही एक सीट है जिसके लिए जिसके ल BJP वो सीटे जीत रहते हैं, सीटा सोरन कुछ दिन पहले BJP जोईन के, लेकिन फरवरी में, जनवरी में जब भी हमने इस सर्वे किया था, तब भी वो सीट BJP की जीते थी, तो सीटा सोरन कोई एडिसन कर रही है, वोट में बहुत जादा उसकी संभावना नहीं है, लेकिन BJP के लिएक अच्छा खासा जनाधार है, वहाँ पे, खास के देखें, जो स्टेट गोवर्मेंट है, वहाँ पे, जेमें की सरकार है, उसके खिलाप एक एंटिन कमेंसी देखा जा रहे है, वो भी एक बहुत बड़ा उमीद है कि BJP उसके लिए कर रहे है, दूसरी तरफ जो प परी, कैडर उन्होंने बना लिया था, और बहुत सारी सीटेओं पर प्रभाब डालते थे, उसके बाद जब उनका BJP में मर्ज हुआ है, तो BJP को एडिशनल बेनिफिट मिला बहुत जाद चीपर, इसलिए BJP ने देखें, जब उनको बाहर से राया है, लेकिन सीधे उनको BJ BJP का एक अच्छा बरा रोल दिया है, वहाँ पर जनमुंडा को सेंटर में लिया है, लेकिन उनको वहाँ पर पूरे स्टेफ चलाने के लिए दे दिया, तो वह एक BJP के लिए बहुत अच्छा संभाबना बने है, इसलिए आप देखें को BJP 2019 से भी अच्छा करती हुए 79 इंडिया का, जो स्कोर है इंडिया गटबंदन का वह हो चुका है, परशिम बंगाल की 42 सीटों का उपिनिन पोल आपके सामने खोलते हैं, जिससे कितना बदलाव होता है, इस टैली में या आप खुद देखिएगा, कुल 42 सीटे हैं और BJP यहाँ एज लेती हुई नसर आ यानि कि त्रिमूल कॉंग्रेस से बड़ी पार्टी बंती हुई नजर आ रही है, BJP 23 सीटे कुल जीत सकती है, जबकि TMC के अगर आप बात करेंगे तो 19 सीटे यहाँ पर TMC जीत सकती है, कॉंग्रेस का खाता नहीं खुल रहा है, लेट के लिए भी कोई भी गुंजाइश न किस तरह से अगर पश्यमंगाल में दीदी के गड़ में जहां पर बंगाली अस्मिता की बात की जाती है, और एक बड़ी छत्रप है दीदी और जिस तरह से विधान सबाद चुनावों में तमाम BJP की टाकत के बाद भी अपनी सब्ता बचाने में कामयाब रही, तो क्या वह पर उनके गड़ को, उनके केले को BJP जो हिलाने में कामयाब रहती है, अगर सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर यहां पर उबरती है, और अगर कॉंग्रस को एक भी सीट नहीं मिल रही है, तो इसका मतलब अधीर अंजन चौधरी, मतलब वो तो लगातार जीतते आए हैं, क्या हो गया? जो जिस तरह का उनका एक लड़ाई रहा है मतलब अधीर के साथ, इसलिए लग रहा है, मतलब अधीर के एक्स्टर एफ़र्ट लगा के उनको हराने का भी काम कर रहा है, दुसी तरह आप देखेंगे, जिस तरह का एक पूरे ओवर्रोल पिक्चर की यदि बात के पूरे बे बहुत ज़्यादा तबज्जो दिया जा रहा है, लेकिन आज की डेट में यदि वो अपनी गड़ में बीजेपीस से पीछे चली जाते है, तो इनके लिए आने वाले दिनों में बहुत मुस्किल हो सकते बेंगॉल में बिल्कुल तो यहाँ पर एक और चौकान वाला नाम होगा, आसन सोल से शत्रुगन सिनह भी जो है, वो भी यहाँ पर हारते हुए, अगर हम सही करें भाविश तो घलत नहीं है, कि वहां से वो भी हार रहे हैं, चली सीटो वाइस हम लोग एक बार अपने दर्शकों को बता देते हैं कि क्या कुछ सिती है, कौन सी सीट किसके खाते में यहाँ पर जाती हुई नजर आ रही है, हम आपको बताएं कि यहाँ पर दमदम की सीट जो है वो त्रणमूल कॉंगरस के खाते में जाती हुई दिख रही है, जादवपूर त्रणमूल कॉंगरस के खाते में जा त्रिणमूल बुर्शीदाबाद, त्रिणमूल, क्रिश्ननगर, बीजेपी यानि महूअ मोइत्रा यहां से हार रही हैं। और राना घाट बीजेपी, बान गाउं बीजेपी, बैरकपुर बीजेपी, बारसाथ बीजेपी, बशीरहाट त्रणमूल कॉंग्रेस, अंदीश खाली का मुद्दा क्या यहाँ पर काम नहीं कर रहा है, मुस्लिम डॉमिनेंस यहाँ पर ज्यादा है, जेनगर त्रणमूल संदेश धाली का जो पूरा मामला है वो कितना बढ़ता है कितना कहा तक असर जाता है वो देखने वाली बात होगी उसमें महिलाएं उसको किस ताहां से लेती है पश्चे मंगाल में वो क्या बीजेपी के देखे हम जानते हैं कि बीजेपी में बीजेपी की तरफ महिलाओं का रुजहान रहता है हमने देखा है विजान सबस्द चुनाओं में भी तो क्या ऐसा बीजेपी के लिए वोट करेंगी ये बड़ी बात होगी तो ऐसे में बीजेपी के लिए संभावनाय पश्चे मंगाल में बहुत सारी हैं कितनी तबदील होंगी वोटों में क्योंकि एक बड़ा पोलराइजड इलेक्शन मुझे दिखाई देता है इस वर पश्चे मंगाल में जिस तहां की बाते ममता बनर जी कर रही है वो पूरी मुस्लिम वोट को एक तरफा करने की कोशिश कर रही है और बीजेपी इस मौकी को किस तहां से क्या वो हिंदू कंसॉलिडेशन करवा पाएगी ये देखने वाली बात होगी एक बड़ा मुद्द जो राहूल जी ब बात करें यहां पर सी एकी तो मत्वा वोटों को अपनी तरफ खीच पाने में बीजेपी का में अब रही उसका भी कुछ एक एडवांटेज यहां पर देख रहा है लेकिन निश्चुल्प से भारतियनता पार्टी को उसका मत्वा वोट का बड़ा वोट विदान सभाव च अगर पिछले दस साल का आप देखेंगे प्रशन बारतियनता पार्टी का तो बारतियनता पार्टी ने अथाइस परशेंट अपना वोट बेंक पश्चिम बंगाल के अंदर बड़ाया है लगातार पदान मंत्री मोधी वहां फोकस करते रहा है अभीशा संगरण का फोकस क संदेशकाली का असर आपने ओवरॉल पश्यमंगाल में जो महिला सुरक्षर का मुद्धा है और एक महिला मुख्यमंत्री उसको कांटर नहीं कर देखा जाएगा तो ममता बेनर जी की जो श्री लक्ष्मी योजना है वो एक बड़ी योजना वहां पर कारगर रही जमेनी इ आपके साथ अफ्याचार होगा तो मुझे लग रहा है एक बनाया गया दिवासियों से भी जोड़ कर देखा गया लेकिन कोई ग्राउंड पर उसका फायदा होता हुआ नजर नहीं आ रहा पिछले कुछ दिनों से जरूर मावल बनाने की कोसिस है कि यदि जेल गए तो उनके खिलाप उनके लिए एक सिंपेटी वोट होगा लेकिन अमूमन ऐसा होता नहीं है मैं हमेंसा यही मानता हूँ कि करप्शन के मामले में यदि कोई जेल जाता है तो उसके खिलाप वो एक ऐसा एक उसकी इमेज से ऐसा जूर जाता कि फिर उस पार्टी के लिए उबढ़ना भी बहुत मुस्किल होता है लंबी फेहरिस्त है हमारे पास एक जामपल की इस तरह क जाएंगे तो जवरू उनके लिए वोटो का उकाजन होगा खासका जारखन में बीजेपी लोकसभा चुनाम में हमेशा ही मजबूत रही है दो जार चौदा में भी दो जार उनीस में भी आफ देखिए 12 सीटे बीजेपी और एंडिया मिला के जीती ती यहां पे सिफ एक सि जार से नहीं जीती वहां पे मधूकोरा के अच्छा खासा जनाधार है मधूकोरा भी वैसे एक जमाने में बीजेपी कही नेता हुआ करते थे दो जार चार में वो इनिपेंट लेर के फिर गए थे फिर उसके बाद उनका इधर इंकलाइनेशन हो गया था लेकिन उसके बसकी को अधर गुत बच्छ समय म्धा से रहा दोसके बाद कईरश अ मधार में पर चाहर हुआ हो अश्कतन में में online इसे तइन ब् det 37 गे जवें लेकिन लेकिन परवरी में जनुवरी में जब हमने सर्वे किया था तब भी वह सीड़ो più में भी बीजेपी एसी जीती थी तो सीता सोरेन कोई एडिसन कर रही है वोट में बहुत जादा उसकी संभावना नहीं है लेकिन बीजेपी के लिए अच्छा खासा जनाधार है वहाँ पर कास कर देखें जो स्टेट गॉवर्मेंट है वहाँ पर जेमें की सरकार है उसके खिल अच्छा खासा उन्होंने कैडर बना लिया था ग्राउंड पर जब वो बीजेपी से बाहर गए ते अपनी इक अलग पार्टी बना लिया था और बहुत सारी सीटेओं पर प्रभाब डालते थे उसके बाद जब उनका बीजेपी में मर्ज हुआ है तो बीजेपी को एडिस अच्छा संभावना बने इसलिए आप देखेंगो बीजेपी 2019 से भी अच्छा करती हुए दिख रही है जारखन की बाद आईए अब आगे बढ़ लेते हैं पर्शिम बंगाल की बात कर लेते हैं जिससे कितना बदलाव होता है इस टैली में आप खुद देखिएगा कुल 42 सीटे हैं और बीजेपी यहाँ एज लेती हुई नसर आ रही है यानि कि त्रिमोल कॉंग्रेस से बड़ी पार्टी बनती हुई नसर आ रही है बीजेपी 23 सीटे कुल जीच सकती है जबकि टीमसी क अगर आप बात करेंगे तो 19 सीटे यहाँ पर टीमसी जीच सकती है कॉंग्रेस का खाता नहीं खुल रहा है लेफ्ट के लिए भी कोई भी गुंजाइश नजर नहीं आ रही है यानि ममता वर्सिस मोदी की अगर फाइट है तो यहाँ आप कह सकते हैं कि अब मोदी को एज मि पिशली बार से इंप्रूब किया है अपने यहाँ पर सीटों की संख्यातों बीजेपी नोर टेई सीटे बीजेपी आज यह बहुत बड़ा नेरेटिव है कि किस तरह से अगर पश्यमंगाल में दीदी के गड़ में जहां पर बंगाली अस्मता की बात की जाती है और एक ब रही है तो इसका मतलब अधीर अजन चौधरी मतलब तो लगातार जीतते आया है सब क्या हो गया पिलगुल सहे करें इस बार अधीर अजन चौधरी के बहुत ज्यादा मुस्किल हो ने पिछली बार भी जब वो चुना आप जीते थे तो यही बताया गया था कि उन्होंने तो भीजेपी को बागरी सीटों पे मदद किया था बीजेपी उनकी वहां पे मदद किया था वह PayPal को बहुत उनको हराने का भी काम कर रहा है तुसी तरह आप देखेंगे जिस तरह का एक पुरे ओवर ओल पिक्चर की यदि बात करें पूरे बेंगॉल की बात करें जिस तरह का एक मोमेंटम बन रहा है बीजेपी के लिए यदि पी इस मोमेंटम को बढ़करा रख पाई तो एक बहुत सेट बैक हो सकता है ममता बनेजी के लिए कि कुछ दिन पहले तक ममता बनेजी इंडिया गट बंदन में एक लीडिंग पोजीशन में थी कहा ये भी जा रहा था कि उनको बहुत ज्यादा तबज्जो दिया जा रहा है लेकिन आज की डेट में यदि वो अपनी गड में वीजे को बता देते हैं कि क्या कुछ सिती है कौन सी सीट किसके खाते में या पर जाती हुई नजर आ रही है हम आपको बताएं कि यहाँ पर दमदम की सीट जो है वो त्रणमूल कॉंगरस के खाते में जाती हुई दिख रही है जादवपूर त्रणमूल कॉंगरस के खाते में जा एक कर देखती नहीं है और इस सीट पर भारती जनता पाटी का दबाव था कि आप इस सीटों को थोड़ा सा इसमें परिवरतन कीजे लेकिन साहद गडवंदन के काराण लेकिन अगर एंडिया की टेली 30 के उपर जाती है, अभी मैंने चार रीजन दिखा हैं और चारों रीजन में लीड एंडिया ही कर रहा है, तो वहाग मुम्किन दिखा ही दे रहा है कि 30 के उपर तो जाएगी, ये क्या बिना यादा वोटर के मुम्किन है? देखे, बिना यदि यादो वोटर नहीं होता, तो भारतिय जनता पार्टी को जो उत्तर बिहार में जो सफलता मिल रही है, वो नहीं मिल रही है, दूसरी बात, देखे, कोई किसी कम्मिनिटी का, जब हम कहते हैं कि पूरा वोट सिफ्ट करता है, तो आप मान करके चलिए 60% से के आसपास का वोट हम मान करके चलते हैं, ऐसा नहीं है कि सारे के सारे ब्राह्मन जो है, भारतिय जनता पार्टी को एक मुस्त वोट दे देते हैं, और बाकी पार्टियों को नहीं देते हैं, जिसको हम कहते हैं, एनमास वोटे, वो तरसल 60% से 70% के बीच यो होता है, वही व तो नित्यानंद राय के आने के कारण जो यादो वोट है उसके वो लालु प्रसाथ जादो के वोट बैंक को काट रहा है, पूरी तरीके से काट, एक समय नित्यानंद राय बिहार की राजनीती में मुख्यमंत्री के कैंडिडेट होती थे, और वो दोनों में चिप जाते थ से राय होने के कारण कोई समस्ता था कि यह भूम्यार है और वैसे वो यादो यादो परिवार से आते हैं, दबंग नेत्र तो उनका रहा है वहां पर तो यह कुल मिला जुला असर आपको देखने को मिलेगा, कोई ऐसा नहीं है कि यादो वोट जो है वो पहले जो लालु को बेटी को हरा करके जीत रहे हैं फिर आप देखेंगे, आज के दिन में आप कहेंगे कि झption पप्पू यादो जो है जहां से लड रहे है चुनाओ, तो वहाँ पर कंटेस्ट किसके बीच में हो रहा है, सारन में कंटेस्ट किसके बीच में हो रहा है, अपर इस सीट हैं जुर और बन सी पार्टी जीत सकती है आई आपको बताते हैं देखिए शुरुवात करते वालमी की नगर से तो यहां जेडिू जीत सकती है पश्यम चमपारण में बीज़ेपी शिभर जेडियू सितामरी जेडियू मदू बनी बीज़ेपी झंजारपुर जेडियू सुपौल सिवान की सीट, आरजेडी जीत सकती है, महराजगंज की सीट, बीजेपी, सारन की सीट है, देखे ये समझ याप, सारन की सीट भी बीजेपी जीत रही है, यानि कि लालू पसाद यादव की जो बेती है, वो यहां से हार्ती हुई नजर आ रही है, हाजिपूर की सीट, यानि कि देखेंगे एक जीत रहे हैं तोable से 6 शींजे वहां से लड़ रहे हैं से 75.0 मुझे ओसा लगता है वहां से जीत रहे हैं जीत रहे cute बर्चस तो आप पिपल फ्रेंट वहां पर काम कर रहा था यह सब जो नकसल एरिया जो था ना उसका बड़ा गड़ हुआ करता था एक समय लेकिन आज के समय वह एरिया ऐसे जहां पर भुम्यार भी है राजपूद भी है ब्रामण भी है कुसवाहा भी है कोई कुर्मी यह सार कमनिटी जहें जो कोई भी व्यक्ति को वहां पर दे देता तो भारती जनता पार्टी के लिए ही बोट करेंगे आपको लग रहा है कारा का बिहार का ओवरॉल आपको टैली तो बता दे हम 40 सीटों में बीजेपी 17 जेडियू 12 समझे जरा बीजेपी 17 सीट लड़ी 17 सीट जीत है एलजेपी रामिलास पार्टी तीन सीट जीत रही है हम पार्टी एक यानि एंडिये कुल मिलाकर पहुच रहा है 33 पर 2019 में 49 पर था तो 6 सीटों का नुकसान एंडिये को 2019 की तुरिला में लेकिन तब भी बहुत शानदार प्रदर्शन आरजेडी 4 जो 0 थी पिछली बार कॉंग्रेस को एक सीट दिमाब किजेगा और कोल मिलाकर कि इस बार इंडिया गटबंदन मन रहा है साथ तो एंडिये 33 इंडिया गटबंदन साथ अब इसे आप कहेंगे एक बहुत अच्छा प्रदर्शन एक चोटा सा मैं टिपनी करनों देखे यदी जेडियू नहीं भी तब भी बिहार की राजनिती में भारतिया जनता पार्टी और रामविलास पासवान का जो गटबंदन था वह 2014 में 31 सीटे जीत करके आई थी तब जेडियू दो सीटों पर सिमट गई थी अभी भी बिहार का सर्वे कोई दो महिना पहले में करने गया था बिहार में भूम कर तब भी लोगों का यही मानना था कि भारतिया जनता पार्टी अकेली भी लड़ती है तो 30-32 सीटों के आसवास भारतिया जनता पार्टी और रामविलास पासवान का गटबंदन रिटेन करेगा जेडियू के आने से मुझे लगता है कि यह सीटे बहतर होंगी यहां की इस् सीट करेगा एक आप सीट इदर उदर हो सकता है खिसक सकता है लेकिन बावेश देखिए दिहार में जितनी भी आप साथ सीटों का जो देखने की आप पोजीशन को जा रहे है इंडिया गटबंदन को जा उसके सब सीटों के अपने अलग-अलग फिनॉमेना है सब अस्थान कारणों के वज़े से हारे जैसे वैसाली की बात आप पीजे तो मुन्ना सुकलाइक बहुत ही अच्छे कैंडियेट है अरजे कि उनका अपना जनाधार है वो मियार जाती से आते उधर एलजेपी का जो कैंडिडेट है उनका जो पिछले पांस साल में जो इधर सुधर बहल है कि 2020 में नितिशकुमार की पाटी की कम सीटे आने में चिराग पास्मान का योगदान है उसी तरह ग्राउंड पे देखा जा रहा है कि उस तरह जेडियू का कैडर यो जेडियू का वोट जो है चिराग को ट्रांसफर नहीं हो रहा उनको सपोर्ट नहीं मिले इसके वज़ से एक फैक्टर है जिसके वएसे साइध हार सकती है दूसरी बजह आप देखेंगे जो जेडियू जो जो सीटे हारी चाहा है जहानाबाद हो और एक किसंगज में आप सबको पता है मुस्लिम डॉमिनेटर जहानाबाद में अस्थानिये कारण है जो जेडियू का कैंडिडे उनको सीट में रहा हो सकते हैं आने वाले दिनों में यदि ये कुछ कंबिनेशन चेंज हो या जो जाहिरे जो चुना पड़ा है सामने पूरा इसमें बहुत कुछ फिर बदल हो सकता है अब देखें जरा पांच सर्वे हमने किये हमने और बावेश की कंपनी ने मिलकर के पा सर्वे पांच सर्वे बिहार को देखें बिहार का बिहार की सीटें जो है कैसे उल्टी पल्टी हैं तो पहला सर्वे जुलाई 2023 का उस वक्त एंडिये 14 पर पर था इंडिया गठबंदन 16 पर था चालीस में से अक्तूबर 2023 में एंडिये 24 पर था इंडिया गठबंदन 16 पर थ आते अंडिये बढ़कर 38 पर हो गया हाई जे 38 पर और अडिया गटपंदन दो पर और अब 16 अपरेल 2024 का जो फाइनल अकड़ाया है फाइनल उपीनियन पोल का उसमें इंडिये 33 है और अनडिया गटपंदन साथ है मतलब मैक्सिमम जो NDA गया है वो 38 गया है और मैक्सिमम जो इंडिया गटपंदन गया है वो 16 गया है सभी opinion पोल्स में अगर आप देख रहे हैं तो 16 भी तब गया जब नितीज कुमार उनके साथ थे जनवरी महिना में जब नितीज कुमार NDA में वापस आ गये थे उसके बाद जितनी भी सर्वे हुए तीन सर्वे जो मार्श में हमारा है फिर अपरेल में परस्ट वीक में और अभी का उस समय देखेंगे NDA तीस से उपर सीटे हर जगर लेका है सबसे मिनमम सीटे 33 सीटे आ रही है जी ठीक तो नितीज कुमार के इधर आने के बाद यह साथ सीटे आ रही है इंडिया अलाइंस को और यह सबसे ज़ादा है और एंडिया आ रहा है तैंटिस पर पतला यह ग्राफ साफ दिखाई दे रहा है कि जीडियू क्या आने का असर क्या हुआ वह इसमेर जी बिल्कु निश्यू जब से भारतियन्ता पार्टी भी इस बात को जानती थी कि बिना पार्टी करो एक तो बिहार में सरकार मिस्यदारी मिली और लोग सबा में इंडिया गडबंदन के सीटे बढ़ रही है और भारतियन्ता पार्टी इस बात को जान देती कि अगर नितिश लालू के साथ रहेंगे तो कई सीड़ों चिनोती मिल सकती है लेकिन यहता है कि निति कुमार भारतियन्ता पार्टी के साथ चले गए ऐसे में मुस्किन वोट बैंक दितिश के साथ ता वो पूरा रजडियों कॉंगर्स के पास जा रहा है और उसे एक नितिश कुमार इस बार माद चार से पास सीटे जो आर रहे हैं और जो और रजडियों को बेनिफिट हो रह बारतियन्ता पार्टी के कीमत पर नहीं नहीं तो आपको यह आप तो क्लियर है कि नितिश को साथ लाना मजबूरी थी भाजपा की आप कह रहे थे कि अकेले जादा रड़े तो जादा जीत थी मैं नहीं मैं यह कह रहा था कि आप देखेंगे कि 2014 में ट्रेंगुलर कॉंटे उसको आप एक साइंटिफिक रिसर्च नहीं कर सकते हैं कि देखें भारतिय जनता पार्टी लोग तो वोट मोदी को ही करते हैं लोग सवाद चुनाओ में और 30-32 तो भारतिय जनता पार्टी जीतेगी ही जीतेगी ऐसा आकलन यह जनवरी के पर्थम सब्ता की मैं बात कर रह रहा था अब इसमें कोई दो राय नहीं है कि 12% से 15% का वोट मेंक जो है वो नितीश कुमार के पास है और वो एक ऐसा वोट मेंक है जिसे आप नितीश कुमार को आप जो घोसित करना है घोसित कर दिजिए कुसवाहा समराग चौदरी का भारतिय जनता माटी में आने के पार्तिय जनता पाटी के साथ सिफठ कर जाती है तो नितीश का रहना यह नरहना उनसे कोई फरक नहीं पड़ता है कि लेकिन अवर टा मर्टा पीरियाड ने से हमें कोई बुरा नहीं है नितीश box समीर चीश नहीं रहते हैं तो गठ बंदन है उसको तो ताकतवर हो सकता है तो उनकी ताकत कम करना और अपनी ताकत को मेंटेन करने से उपर ले जाना यही मूल जो है रही है बारतिय जनता पार्टी को बिहार के अंदर अदिसना भी जी मुझे लगता कि यह सर्वे है वो लगभग पास है कि किस तां से बीजेपी और जो जो जीडियू का गडबंधन है वो करने जा रहा है देखिए हम यह सब बानते हैं कि जीडियू को इस वार थोड़ा नुकसान होगा और हम यह भी मानते हैं कि आर्जेडी को से बहतर बनाईगी यह भी हम आपको बात कर लेकिन इसके बाद लोकसभा चुनाव के लिहां से सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश की आई यह बात कर लेते हैं क्योंकि अभी भी 400 का आकड़ा पार करने में काफी फासला है न्डिये के बीच में और 400 के इस जादूई आकड़े के बीच में जो इस बार लक्षे रखा गया है बारते जंता पार्टी की तरफ से प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी की तरफ से तो क्या यह जो 80 सीटे हैं यह 400 के करीब एंडिये को लेकर आएंगी आईए आपको बताते हैं शुरुवात करते हैं उत्तर प्रदेश से में पश्ची में उत्तर प्रदेश की सबसे पहले बात कर लेते हैं जहां 2019 में नुकसान का सामना बीजेपी को करना पड़ा था 8 सीटे हैं और यह 8 सीटे बता रही है कि यहां एंडिये क्लीन स्वीप कर रहा है बीजेपी 7 सीटे जीत रही है और समाजवादी पार्टी की सा में होता हुआ फिलाल दिख रहा है यह वो पश्ची में उत्तर प्रदेश है जहां 2019 में नुकसान हुआ था भारते जनता पार्टी को वजह यह रही थी कि बीजेपी और समाजवादी पार्टी का गटबंदन हुआ था बीजेपी की वज़े से खासा नुकसान जहिलना पड पश्चिम उपी बीजेपी स्वीप कर रही है इस बार यह क्लियरली अवारा सर्वेजवाई दिखा रहा है लेकिन मैं यह जानना चाहरा हूँ अभी आठ सीटे भावेश आपने दी हैं पश्चिम उत्तर प्रदेश में मैं शुरुवात में दिखूँ तो सारानपूर, कैर बिजनौर, नगीना, मुरादाबाद, रामपूर यह आठ हो जाती है लेकिन इसके आगे का इलाका भी तो आप वेस्ट में ही मानेंगे ना रामपूर, संभल, अम्रोह, मेरट, बागपद, गाजियाबाद, गौतम, बुद्नगर, इवन बुलंशेर, बुलंशेर, वेस्ट जो जितनी सीटें अभी आपने बताई हैं, इसमें आरेलडी का सारा इफेक्ट आ गया, बिलकुल, आरेलडी का थोड़ा बहुत रोहिल खंड में भी इफेक्ट है, जो बिजनौर वाली सीट है, तो रामपूर और संभल भी इसी में गिरेंगे, रामपूर आपका इसमें र का आदमी आपको हराने पे तुल जाता है, तो वो मुश्किल करते हैं, तो योगी जी ने सुल्टा दिया ना मामदाजी वाजी बठा दिया था दो, ये सुल्टा नी ना, उसके बाद पिर संगी सोम जो है, उठके खोल बोलने पड़ लग गए ना, उसके बाद उनने गाउ इस पर फूरा कर लो, उसके बाद में को पता है, तेर मिस्टर बाधी जी की आवाज गुजी, आपकी बातों से साही लोग इतिफाक नहीं रखते हैं, बुजफर नगर में जो बात है, कि किस तहां से वहाँ पर जो समाज, जो बिस पी, जिस तहां से अपनी, जो उन्होंने कैंडिडेट दिया है, उस कैंडिडेट के कारण वहाँ पर जो जो वोट हैं, बीजेपी के वोट हैं, खास तोर से, वो कटते हुए दिखाएजें, तो ऐसी और खास तोर से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जिस्तां की कैंडिडेट बीस पी दे रही है, वो कोई जितता हुआ दिखा रहा है, भावेश जी का सर्वे जितता हुआ दिखा रहा है, मुझफर नगर पश्चमी उत्तर प्रदेश की बड़े अंतर से जितने वाली सीट होगी भारती जनता पार्टी, संजीव बालियान, चौधरी, अजीद सिंग के सामने जो लड़ाई जनेतिक लड़ाई है, उसमें आपको लगता है कि अगर राजपूत, वोट और योगी आदितिनाज के कहने के बाद भी बोलने के बाद भी दे रहेंगे, तो मुझे नहीं लगता है कि ये ठीक आकलम है, और जो जाट है, एक गाउं है भैसवाल, उस गाउं में संजीव बा पार्टी के लग कोई और नहीं जीतने वाला है, ये जो चौधरी साब की पार्टी से गड़ जोड हुआ है, जो चौधरी चरण सिंग को भारत रत्न मिला है, ये पश्चिमियोत्तर प्रदेश में जाट लैंड में कमाल करने जा रहा है, देखे हिं दुद्वका मुद्दा करता हुआ नजर आ रहा है, एक सीट आरेलडी के खाते में जा रही है, और साथ सीटे बीजेपी के खाते में जा रही है, जिसमें मुझपर नगर भी है, जहां टसल दिखाई दी थी, ठाकूर वर्सिस जाट की मुझपर नगर है कंसर्म जरूर है बीजेपी के लिया से, सतर्क्ता के लिया से, लेकि पार्टी ये मान कर चल रही है, पार्टी के रहन इतिकार जो कि शुनाव पूरे केंपेन को देख रहे हैं, वो भी ये मान कर चल रहे हैं कि वोटिंग तकि ये कोई फैक्टर रहे गा एक तो संगीर स्वाम की बात कर लें, उनकी अपनी राजयती की सिती इतनी मजबूत नहीं है कि वो किसी बीजेपीए में दूसरे केंडिडेट को जो केंदर में मंत्री है, उनको हरवान में युदान दे सके हैं, दूसरी चीज की प्रधान मंती निरेन मोदी के फैक्टर को बात करें, तो उनकी सिती बहुत कंजोर है, उनके खिलाफ नराजगी बहुत ज़्यादा है, फैक्टर बहुत ज़्यादा है, लेकि उनके लिए प्लस कॉइंट यह है कि पीम मोदी के चेहरा, योगी के चेहरा, जेहन चोधरी का साथ आना, तो ऐसे कंडिशन में उस सीट मे है, अंतता कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत रहेगी, ऐसा नज़र नहीं आगा, पश्यम यूपी में, दो-तीन सीट पे बीजेपी को टफ फाइट नज़र आ रहा है, लेकि अंतता में रिजल्ट आपको ठीक नज़र आगा, कुछ चीज़ें एजंशन पर होती है, जैसे इ कि पहुंसिंगे अपने केंडिडेचर वापस ले लें, तो चाहा है, वेस्टान यूपी का केस देख लें, कारकाट को देख लें, बहुत सारे एजंशन का अधार पे चल लाए है, नतीजे कुछ और बताएंगे, जी ठीक, अबाई तरह रोहेल खंड की तरह बढ़ते है, देवेन जी, हम लोग एजंशन पर सर्वे नहीं करते हैं, ये ग्राउंड की रिपोर्ट होती है, आपको भी पता है उपेंदर कुस्वाह के पिछले पांच साल में क्या पॉलिटिकल मुवमेंट रही है, वो एक बहुत-बहुत बहुत बढ़ा फैक्टर है, ये आपका सर् रोहेलखंड की बात कर लेते हैं, ये वो रोहेलखंड जहां बीजेपी को नुकसान हुआ था 2019 के चुनावों में, 12 सीटे इसमें हम कैलकुलेट करके चल रहे हैं लोग सभा की, और 11 सीटे यहां बीजेपी जीत रही है, और समाजवादी पार्टी को यहां पर जटका लग का एक भी सीट नहीं जीत रही है, जो हम रोहेलखंड की बात करें तो रामपूर, मुरादबाद, अम्रोहा, भावेशन सब सीटों को गिरना होगा इसमें? इस पूरे बेल्ट में आपको लगता है, रिलिजिस पॉलराइजेशन एक फैक्टर होगा? बहुत बड़ा फैक्टर बनेगा लोग स्पा चुनाब के रिजल्ट में. जरा बड़ी सीटें बताएं यहां की, रामपूर? यहां पे जो रोहिल खन की जो सारी सीटें विजनोर हो गया, जोतिवा, फूले नगर हो गया, पिलवीत हो गया, बडायू हो गया, बरेली हो गया, मुरादाबाद हो गया, साज़ापूर, साजनपूर हो गया, रामपूर हो गया, नगीना हो गया, संबल, अम्रोहा, आमला. तो रामपुर और संभल पर हम लोंगो जरूर बात करनी चाहिए जो यह सीटें जो हैं यह समाजवादी पार्टी पिछली बार जीती थे रामपुर में अब आजम खान तो चुनाम लड़ नहीं सकते चिठी लिखकर के उन्होंने यह जारी कर दिया था और रामपुर आपके हिसाब से जा रही है भारती जनता पार्टी जीती थी लेकिन रामपुर पर अर्षबर्धन जी तेके रामपुर में जो इसको कहते हैं न कि घर की लड़ाई समाजवादी पार्टी पर बहुत भारी पढ़ लगी इस सीट पर भारती जनता पार्टी के जीतने के चांसे बहुत कम थे घंशाम लोधी वैसे भी आजम खान के पुराने साथी रहें जो भारती जनता पार्टी के सांसद हैं और रामपुर में जो एक मौलाना को खड़ा कर दिया अखले शादों ने यह आजम खान को कता ही बरदाश नहीं हो रहा है उन्होंने अपने लोगों को बहुत इस पश्च तोर पर कहा है कि दूसरा कोई हमारे यहां कर राजनीत करेगा यही वो नवाबों को भी पसंद नहीं करते थे तो कुल मिलाकर घर की लड़ाई रामपुर में भारती जनता पार्टी को एज दे रही रामपुर अखिलेश यादा को आजम खान हरा रहा रहे है इसमें बिल्कुल निश्यत तो आजम खान के साथ समाजवादी पार्टी ने और अखिलेश यादो ने बहुत अच्छा तो नहीं किया था आपके बड़े नेता हैं आपके लिए लड़ा चाहीता और एक समय में तो अखिलेश यादो ये मानते थे कि ठीक है इसी में कट्टू साही जो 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 जाके अब ही जाके मिलना पड़ा क्योंकि अनको मजबूरी दिख रही तो ठीक है बड़ब अभी एक चीज और भावेश बेटर बताएंगे हम हमें जो थोड़ी बहु क्योंकि रामपूर में जीशान खान को बस्काने टिकट दिया है तो ये भी बारती जनदा पर्टी के पक्श में काम रही जो रहां से जो रेपोर्ट आती हैं वगजाते हैं पहां पर मुसल्मानों के बीच में बहुत बढ़ा टपका है जो नहीं पसंद करता है आजम खान क तेके दीरे दीरे अब ये अब हसन के कारण भी ऐसा हुआ ना कि मुसल्मानों के बीच में जो है वो एक बंग का विभाजन हो गया है उनको ये अच्छा नहीं लगा है कि हसन साफ जो सीट कटवाने में उमान करके चलते हैं कि आजम गान की बड़ी भूम का रही है और आज आ अब दूसरी सीट संभल संभल की सीट में मुसलिम प्रतिशत काफी जादा थी परसंट की उपर है शायर बाहुल नहीं है मुसलिम बाहुल में एक अच्छा प्रपोर्सन थीज़ादा वोट वहां पर मुसल्मानों का आए और वो संभल जो पिछली बार सपा जीत गई ती श मुसलिम बार सपा बसपा के कंबिनेशन के वजए से बीजेपी हार गेते हैं 2014 में बीजेपी यह सीट जीती हुई थी है और तो ऐसा नहीं है कि वो सिफ मुसलिम डॉमिनेटिव सीट है मुसलिम एक अच्छी खासी तादात में लगए 35% मुसलिम वोट जरूर है वहां पर लेकिन जिस तरह का पोलराइजेशन वहां पर हिंदू पोलराइजेशन मुसलिम पोलराइजेशन होता है उसमें वीजेपी के लिए फाइदे मंद है यह सीट जीत सकते है दुसी तरह बस बसपा एक बहुत बड़ा इंपोटेंट रोल प्लेए बसपा बीजेपी को जिताने में में हम रोल अदा कर दी है अमरोहा का तो बता दिये दानेश अली बसपा छोड़ करके कॉंग्रेस पार्टी में चुनाब लड़ रहे हैं अमरोहा से अब उनको कॉंग्रेस में क्यों इतनी उम्मीद दिखाई दी है मेरे लिए आज भी एक पहिली है मेरे ख्याल से जब दानिस अली पहले जेडियेस के नेता हुआ करके थे दोजा उनीस में जस्ट पहले क्योंकि जेडियेस और बीएस पी का करनाटका में एलाइन्स हुआ था तो उसके बाद एक समझावता क दानिस अली बीएस पी जोईन के था उन्होंने अमरवा सीट से चुनाब लगा था और एक जो एलाइन्स हुआता है जिसके विए से दलित मुस्लिम उस सीट पर पाटिकुलरी उनको फाइदा मिल गया था अब इस पार देखिए दानिस अली के खिलाब बहुत ज़्याद है मैं यही कहने जा रहा था बहन जी तो इन चीजों को दिल पे लेती है ना वहां मुझाहिद हुसाइन को लड़ाया है और वो दानिश अली को चुनाव हराने के लिए कुछ भी करने को तयार और भारती और एक चीज यह सच है कि दानिश अली कभी पॉपुलर लीडर नहीं कभी उनका बहुत प्रभाव नहीं रहा एक कई बार होता है ने कि राष्ट्री राजनीत में कई लों के अच्छा भी बन जाती कि लगता कि नहीं नहीं अपने छेत्र में बहुत प्रभाव हैं उनकी वह ऐसे भी सिती बहुत खराब थी माया वती हर हाल में उनका टिकट कि मी तो जीतने माली है उनकोब कोमीच जनताफाथ को मदद करें और खास करके जो पषमी उत नहीं और नहीं रहा हुआ इसा होता हुआ अधिक नहीं रहा है लेकिन रहे किस यञी है बी जभीडेकि एक यजे म वूटरॉ ताहुल जी लेकिन भारतिय जनता पार्टी को उससे घबराने क्या हो सकता नहीं है ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 में बीएस्पी और एस्पी साथ लड़ेते और यह मान करके चलते थे कि जितना OBC, Muslim और Dalit इससे बड़ा कोई Social Coalition हो नहीं सकता था ऐसी इस्थिति में आप देखेंगे कि जाटों का वोट भी उनके साथ था इस इस्थिति में भारतिय जनता पार्टी अपने किले को मजबूती से बचा पाई यह ठीक है चेसाथ सीटों का लॉस हुआ हो जो पश्चमी उत्त जो त्यागी वोट है वो डियो आइड होता है तो किसको लॉस हो जाहिए कि जीत का अंतर कम हो जाएगा उससे कोई परिणाम पर असर होने वाला है ना गाजियाबाद में परिणाम पर असन होने वाला है जो डिफ्रेंस है जो जीत का अरुन जो बहुत बड़ा अरुन जीत रहा है बिर संध जीत रहा है अब प्राची बहां की है बुलंच चेहर की बात तो बताईये जिए अच्छे मार्जिन से जीतें गेंगे बीजेपी के लिए यहां पर कोई बहुत बरी मुस्किल होनी ने चाहिए वैसे से बहुत सटा हुआ नजदीक है अब देखेंगे यहां से लगबग गेटे नोईडा से 70 किलोमेटर के आसपास ही है आपका घर यात आपको पता है जाजियाबाद भारती जन्ता पाटी निकाल रही है असानी से बागपत अरेली निकाल रही है गौतम बुद्नगर जहां हम इ से 10 nीकाल सकती है यह हमारे पोल का इसेस्पेंट है सेंटर यूपी की 13 में से भाजपा 11 सपादो कॉंग्रेस शोन इर यह से कौन अलीगड के आगे से सब अलीगड ऊगया मत्रु आगरा वगया फतेपूर फिरोजबाद मायनपूरी इतावा अनोज कानपूर अक्बरपूर और हाथरस हाथरस。 हाथरस तक? जी ठीक. तो यह 12 सीटे हैं. पुरी में क्या बंदेलखन कई बदा देते हैं. चार सीटें मुंदेलखन की हैं. चारो की चारो भारती जन्ता पार्टी जीत रहे हैं. यहाँ सपा और कॉंग्रेस कुछ नहीं कर पा रहे ही. चारों की चारों सीथें बुंदेल खंड की वो भारती जनता पार्टी के पास जारी है तो सेंटरल यूपी और बुंदेल खंड कमो बेश दोस्टीर छोड़ दीजे तो सारा बाज़पा की उजाता है लेकिल फिरोजबाद पे सफा जीत रही है जीत रही है सफा जो है उसकी पूरी कोशिश थी पिछली बार इसलिए अहार गई थी क्योंकि जो शिपाल यादव है वो अलग होके उन्होंने अलग पार्टी बना के तो अब वो जो समी करने तो पहली घर की सीट यादा परिवार की घर की पहली सीट विरोजबाद जो जा रही है सपा के पास दूसरी गर की में मेंपूरी जब की में सीट यह जा डिमपल यांदब लड़ी है और उननके सामने सब कIN को वेखाल जावीर सिंग उनको उतारा है इस Context में भी सपा जो है लीडिंट ले रही ठीक हो गया है लेकिन अभी दो-तीन बड़े यादो परिवार है जो झिसको हम कहते हैं ने जो मुलाइम सिंग्ज्ञ यादो के साथ थे वह भारती जनता पार्टी के साथ हैं पिछले कुछ समय में इन सीटों पर जिसको हम घर की सीट मानते थे मुलायम सिंग्यादों की वहाँ पर बहुत से नेता वो भारती जनता पार्टी के साथ चले गए हैं तो निश्चित तोर पर परिवार एक साथ है राम गोपाल शुपाल एक साथ दिख रहे हैं जब यूदरिय कुछ की यहां विडस दे ने में बहुत लेट किया अभी तख याडमो का एक तभका बीज के साथ तो नहीं तूट रहा जिसके वोस से इस सर्ọi में हमें यह दिख एभ की मिट tit यहां प्यादी बीजेपी को जीता तो यादव वोटरों को तो राम मुपाल यादव आज पैंपुरी में थे उनसे हमारे स्योंगी शोईब रजा ने बात की है अब देखे ज़रा उनका क्या दावा है प्रफेसर आप क्या देख पा रहे हैं उत्तर प्रदेश में क्या होने जा रहा है उत्तर प्रदेश देश को दिसा देने जा रहा है अपकी बीजेपी को हरा के दिल्ली से बीजेपी की सरकार का खात्मा करने जा रहा है हमें यही दिखाई पड़ रहा है लेकिन बीजेपी कह रही है कि 80 के 80 सीटें हम जीतने जा रहे हैं 80 के 80 सीटें हारने जा रहे हैं प्रधानमंती को अपने छेट पर कंसंट्रेट करना चाहिए बनारस पर वहां से प्रधानमंतीरी क्या राजनीतिक नुकसान में है सतत्तर में इंद्रा गांधी हरी तिरा प्रेली नहीं आ रही थी बही इस्तिती है बैए एक प्रोफेसर वो बोल रहे थे तो हमारे पास भी प्रोफेसर आप ही जवाब दीजे इस बासा का जबाब नहीं है मतलब यह तो राजनेतिक तुकबंदी है जिसमें रामकुपाल जी कर रहे हैं कि देखें सतात्य का मौसम अलग था मिजाज अलग था उस समय इंद्रा गांदी के खिलाफ एक पूरे देश बर में माहौल लगता यहां तो पहली बार ऐसा हो जो सकता पक्ष में लाहर चल रही है उसमें तो आप अपनी नाव बचा लें यह बहुत मुश्किल है और उसमें समाजवादी पाटी का मैं देख रहा हूँ तीन-चार सीटें आज आ रही है यह जो जिसको कहते हैं न इसे इश्वर का प्रशाद मान करके उनको ग्रांड कर लेना चाहिए अब देखें कई बार राजनेतिक विचिप्ता की भी सीमा होती है अब मैं यह तो नहीं कर सकता हूँ कि राजनेतिक तोर पर विचिप्ता है लेकिन यही कहना होगा कि देखें उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी का आप आकलन इससे कर सकते हैं कि आज इससे पांच दिन पहले अखिलेस जादो चुनाओ लड़ने के लिए चुनाओ सभा करने के हैं यह अपने आप में प्रतिकात्मक सिर्फ नहीं है यह इस बात का दियोतक है इस बात की और संकेत करता है कि समाजवादी पार्टी के पास ना सिर्फ लड़वाने वाले लोगों के दुविदा है बल्कि उनको समझ में नहीं आ रहा है कि हम जाकर के मैदान में नेरेटिव कैसे ख़ला करें अकेले शादव अकेले नहीं है कल राहूल गांदी के साथ प्रेस कॉन्फरेंस भी उने जा रही है उनकी यूपी में वरना तो यह बात सच है अलग-अलग तरीके की बात कही जाती थी कि अभी रोजे बगएरा चल रहे है तो क्यों वो जाएंगे कौन आएगा अखलेश जी की भीड़ में तो तब तक वो प्रतिक्षा करते रहे प्रत्याशियों को लेकर जिस तरह की अदला बदली हुई है उत्तर प्रदेश में वो इस बार कमाल की है कि कई सीटों पर दो दो तीन तीन बार प्रत्याशी बदलना पड़ा तो मुझे लगता है समाजवादी पार्टी की जो इस्थिती है वो राम गुपाल जी को मुक्त तो हो इस चीज का इंतजार कर रहे थे अखलेशी जब रोजे से मुक्त हो तभी तो उनके सभावों में आएंगे आप क्या मान करके चलने सिर्फ मुस्लिमी बोट करते हैं समाजवादी पार्टी को नहीं लेकिन एक बड़ी कॉंस्ट्वेंसी यह है यह तो सच है इसको ले यह तो सच है ना कि उत्तर प्रदेश में नरेंद्र मोदी के सामने जो विपक्षी गड़ जोड़ है चाहे वो बहुजन समाज पार्टी हो या फिर कॉंग्रेस और अखलेश यादों का गड़ जोड़ हो उनके लिए सबसे बड़ी चिंता है कि मुसल्मान एक मुझ तो करे कि उत्तर प्रदेश के असल इस्तिती क्या है और यह 400 का आकड़ा बीजेपी पार कर पाती है इसे चूपाती है या नहीं चूपाती है अवद और पूर्वानचिल की बात करेंगे सबसे पहले अवद की 14 सीटे आपके सामने रखते हैं अवद में बीजेपी क्लीन स्वीप क आ रही है यानि कि लखनों से राजना सिंग चुनाफ जीतेंगे राइबरेली की सीट भी कांग्रेस हारेगी अमेथी से स्विती रानी चुनाफ जीत सकती हैं सुल्तानपुर से मेनका गांधी अपनी सीट को बचाएंगी प्रताबगर से संग्णमलाल गुपता चुनाफ ज सीट पर जीतते हुए नजर आ रही है तो अब आपकी 14 की 14 सीटों पर क्लीन स्वीप कर रही है भारतिये जनरता पार्टी शुनने शुनने आपको कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के आगे नजर आएगा इसकी बाबाबा ये जल्दी से पूर्वांचल की भी बात कर रहते हैं ताकि 80 की 80 सीटों का एक्जाक्ट दिगर आपके सामने आ जाए पूर्वांचल में 39 सीटे हैं बीज़पी 25 सीटे जीत सकती है अपना दल गटपंदन में है भारते जनता पार्टी के साथ 2 सीटे वो जीत सकती है और समाजवादी पार्टी भी 2 सीटे यहां से जीत सकती है और यह जो 2 सीटे हैं वो आजमगर और घोसी की हैं जिन पर समाजवादी पार्टी की साइकल चलती हुई नसर आ रही है यारी 29 सीटों का ओपिनियन पोल पूर्वांचल का यह कह रहा है कि NDA 27 सीटे जीते गा और समाजवादी पार्टी दो सीटे जीत सकती है यहां वाराणसी में नरेंदर मोदी एक बहुत बड़े मार्जिन से जीत अर्जित करेंगे यह सर्वे बता रहा है यहां कि चारों सीटे सपाक किया है मैं पर बता दूँ आपको फिरोजाबाद मैनपुर खोसी और आजमगाट इस पर आता हूं सब्सक्राइब गाजिपूर की सीट पानी जा रहे थे लेकिन फिलाल बाजपा को जीते वह दिखाया गया सर्वे में इन चार को छोड़के बा बाजपा कि अपनी जो आई थी आप बढ़ा कर लिया जबकि अलाइस के साथ सीटे की गई तो बीजेपी 72 आप समझे यूपी के सीटों में से चीट से चीट से और चार सीट उसकी संयोग्यों को जाती हुई वह दिखाई दे रही है बावे एक एका समीर जी कॉमेंट मOUँजे लगजे है की डलेंटी है कि मझे लुग पार्यपणों कुछ है की मुझे जुदे मॉचाई जुदी सिट वर्बसुदी को मिलेगी एक मेंपुरी और एक आजमगर्ण जो जाएका समयादी कपक्ष मॉँदी बाकी दून फिर सिटे मुझे लग फिरूनेटी आजमगार में आपने का गुड़ु जमाली बस्पवाली यहां पर आगे तो उसे मजबूत अपने कोई कंडिड़ नहीं दिया है यह दिया होगा लेकिन अपना बड़ा होड़ रहा है वहापर बहुजन समाज पार्टी को कंडिड़ देवी देगी तब ही मुझे लगता है कि समाज पार्टी को दो सीटे मिलेगी और कंग्रिर सा खाता नहीं खुलेगा बार्टी अपने के शीटे का ओपीनियन पोल हमने आपके सामने और इस वाकT इस Óपीनियन पोल से बड़ी Khबर यह है कि 400 के आक्ड़े से कुछ कम में NDA रुख जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में बीजेपी की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यहां करा 343 का होगा 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे बीजेपी रुक रही है 343 सीटे बीजेपी अपने दम पर जीट सकती है जबकि आप ओवराल NDA की बात करेंगे तो 393 सीटे यहां NDA जीट सकता है 543 सीटों का यह पूरा ओपिनिन पोल हमने आपके सामने रख दिया है गभी बताये सेंकना नहीं छूपाया है इन्डिया गठ्बंदन का इतना व्याने कुनमा जोड़ा इतने सारे डलों को लाए कुछ छोड़ गए चुछ रह गए सेंचुरी क्रोस नहीं हो पा रही है सेंचुरी नहीं बना पाया अगर 99 पर स्कोर टिका हुआ इसमें तुह सो लिगूप है इसमें शर त्पवार बहुत इसमें इसमें पर चौक उम्हिर्ट gekommen कितना विली होगा पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से ज़्यादा कॉंग्रेस पार्टी नहीं जीत रही थी एक और बड़े प्रतिस्थान ने कॉंग्रेस के लिए सर्वे कराया था वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है जो आप बार बार कहते हैं कि अपने अथिहासिक नियूर्टम पर पहुंचेगी बिल्कुल तो वो तो होता हुआ इस बक्त दिखाई देराब ये क्यों है यह राहूल गांदी को सूचना है कि आकर ऐसा इसी दुरडशा क्यों कॉंग्रेस पार्टी की हो गई भाई सारे नेता मौझूद हैं पार्टी के पास, पार्टी का तंत्र तो नहीं घुतम हो गया, इसलिए है क्योंकि राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी भारत की नफ्ज को समझने में असफल रहे हैं, उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरके से कटे हुए हैं, उनको पता नह वो नहीं है, जो 1970 और 80 के दसक की राजनीती है, आज के दिन में राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी प्रकार की राजनीती को वो भारत में स्थापित करने की, पुनर स्थापित करने की कोशित कर रहे हैं, कम से कम 4 दसक जो है उनको बिक्सित भारत का स drawn दिका रहे है और इतना कर दिया है और वोड़े दिनों के यह यह आsst की उसने की घारंटी दे रहे हैं कि है हम ऐसा प्रयोग हम करने जा रहे है तो यह दोनों में फर्क है और यही हा रहने अब देखिये ना, नरेंदर मोदी तेली तेखिये कहाँ जाकर के रुक रही है, नरेंदर मोदी ने कहा था। लक्ष दिया था, NDA के लिए 400, और सर्वे बता रहा है कि 21 पर भारतिय जनता पार्टी तमिल नाडू में लड़ रही है। आपके सर्वे में तीन सीटे भारतिय जनता पार्टी को तमिल नाडू में दिया गया है। ज़ने मान लेते हैं कि Kan derivative जो हम लोग बात कर रहे थे कि डबल डिजिट में भारतियय जंता पार्टी वहां पहुन जाती है जब कि यहां सभी लोगों का कहना था कि एक इस्थिति ऐसी आ सकती है हिसे इंकार नहीं किया जा सकता है सर्वे बेसक्तीन सीटे को बात चारीब सपर हो जाएगा यही जिस प्रकार से भारतियय जंता प्रढन मंत्री कोशिस कर रहे हैं 40 मंत्रियों को डिप्यूट किया गया 400 बार केंद्रिय मंत्री वहां पर गए हैं प्रदान मंत्रिय पिछले दो महिनों में इतनी बार जा चुके हैं भारतियन्टा पार्टी को इतना परचेंट भूमत मिल रहा है तो पधा मंतरी मुझे तो दे रहे है ना 40 सीटी मिल रहे है तो इससे भी कम होंगी नहीं 40 सीटी मुझे लगता है आ जाएंगी कॉंग्रेस किसी भी तरह से रोके कुकिए वहां थे अपने छटनी किया रही है अधने च्टनी किया थे मतलब जो आंखै बता है करनाटक के शीते कम हो do behaar में महाराश्त में सिटेbung हो रही is कर इसा वर है इसको ऐसा नहीं है कि इसको कम्प्लिक्टि वोला कि जो पहले था वो उस पिक पर रही रहा है भारतिय जन्ता पाटी नहीं वहां भी सीटे घट रहे हैं तीक राव जी सहमत है सर्वे से लेगे मैं मानता हूं कि बीजेपी अपने दम पर जो है वो तीन सो मतलब दस तक मैक्सम जाए इंडिया कटपंदन सौ के पार और कॉंग्रेस प्रटी पचास के उपर देखे बहुत है मैंने आपको पहले भी बाता है अगर सबसे कम सीटों पर कॉंग्रेस कभी लड़ रही है चुनाव पर इन चुनाव नहीं जा रही है उसको अपने उपर भरोसा नहीं है क्या ह पार्टी को अपने उपर भरोसा हो तो शायद जो है पार्टी में ऐसा लगता कि जो है वो कुछ कमाल गता है कोई सलाह आपको आपकी कॉंग्रेस पार्टी को चुनाव खड़ा है सामने काफी सारे लोग जो है ब्रेकिंग नुग के रहे हैं कि अलग हटना चाहिए गांधी परिवार को थोड़ा अलग हटना चाहिए कॉंग्रेस को परप्दे देना चाहिए तो अगर वैसा होता है तो क्या पता कॉंग्रेस रिवाग को तो जो का इलेक्शन के बाद हुआ अब देखें अब दो हजा चौबिस की कोई बात नहीं अब दबा गोल हो गया जो बात अनवे अनडी और 343 बारती जंता पार्टी जीत सकती है 370 का टार्गेट मोदी ने सेट किया था लेकिन 390 प्जेपी अपने दम पर जीत सकती है यही आंकलन नेकर चला जा रहा है इस वक्ट पार्टी के तरफ से भी टार्गेट लेकर चला जा रहा है आकलन ना कहें तो ज्यादा बहतर है कि पार्टी के जो रहन इतिकार है वो मान रहा है कि कई जगह पे बहुत ज़ादा चैलेंजेज़ हैं और उन चैलेंजेज के पीछे फैक्टर्स अलग-अलग हैं जैसे महराश्च को लेकर बहुत सारे च प्रशकट मान रही है और जाउनपूर की स्थी भी के ट्रेंग्लर फाइट किया है वहां भी बिजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाली स्थी है तो पार्टी कर रहन इतिकार यह मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है उन्ह पाहल बनाते हैं और फिर वोटर अपने पक्ष में लेकर आते हैं बीजेपी एक दूसरी चिंता यह है क्योंकि अपोजिशन से चैलेंग्ज मिलता नजर नहीं आ रहा है अभी तक मिल नहीं रहा है तो बीजेपी एक कारकरता हुट पार्टी के खिलाप तो जाएगा नहीं अपने घर में थोड़ा निस्क्रिय जरूर रह सकता है उसका पार्टी को खामियाज उठाना पड़ सकता है तो यह भी एक चिंता है जिसको लेकर बीजेपी बार बार अपने कारकरताओं को यह बता रही है और इस पूरे चिंता को कैसे हल किया जा रहा है इसको आप देखे है तो यह बड़ी वज़ा है जिसके चलते बीजेपी इस प्रकार के स्टेडिय एक त्यार कर रही है तेकि इसमें कोई दोरा नहीं कि कई सारी सीटे हैं जैसे कि पहले मैंने आपको बता रहा है कई सारे रज्य हैं और इंदाजियों में स्पेसिक सीट की बात करने हैं जैसे अपकी गुंजाइश भी है 343 से देखे अभी तक तक मैंने पहले आपको कहा कि जब देश के प्रधान मंत्री ने अगर 370 का आखड़ा बीजेपी को दे दिया और 400 का आखड़ा गड़वन्दन के लिया से तो बीजेपी का हर कारका इसी लक्ष को मान कर चलेगा लेकिन मैं जो कट्नाई की बात कर रहा हूँ वो उन सीटों को लेकि जो पार्टी के पास अपना फिडबैक है उन राज्यों के उन सीटों के बारे में वो हम बता रहे हैं जहां ज्यादा मेहनत करने की जूरत है और ऐसे अनेक उदार रहन एसे होते हैं जब पार्टी शुरू में एक सॐस्च पर अप्कoftर को यहन कि आप इसका समधान करते हैं उपजिश्न आपनी अपनी कमियों को बहुत जलिए अडर्रेस कर ती उसके हिसाब से समधान करती है मुदफंदगर का केसी आप देख लें जैसे पार्टी को फिल हुआ कि यहाँ चत्रिय एक समस्य आऊ सकती है आपने देखा कि योगी एदेतना जो कि यूपी में चत्रियों के सबसे बड़े चेहर बीजेपी के हैं उनको वहाँ पर डिपलाई क कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार की जा रही हैं उनको दूर किया जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं कि जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था कि अभी के इसाब से आप देखें तो 370 बीजेपी के रहनितकार भी मान के चल रहा है कि वह थोड़े ज् कि बड़ाने की नमबर्स बढ़ाने के चल लिए है कि बेंगॉल में उसकी सीटे बढ़ेंगी उडिसा में उसकी सीटे बढ़ेंगी तमील नाडू में कुछ सीटे आएंगी केरला में अगर आप देखें तो पार्टी का जो एक्चुल फिडवेक है उसमें यह है कि अगर 60% क्रिश्टन ने वोट कर दिया तो त्रिशूर वाली जो सीट है जहां मुलिधरन लड़ रहा है वो एक अच्छी स्थिती में हैं लेकिन वो भी क्लियर कट जीत वाली स्थिती नहीं है तो केरल में बीजेपी को बहुत जादा होप नहीं है तिलंगाना में बीजेपी यह मान कर चल लिए से और बागी सीटों पर आपको और मेहनत करनी है तो ओवराल जहां पर आप मैक्सिमम थे वहां पर तो मैक्सिमम है उसे रिटर्ण करना है करनाटक में बड़ी समझ सब्सक्राव यह जरूर है कि पार्टी को बहुत साथ मेहनत करना पड़ा है पार्टी का अपना जो feedback है, उसके हिसाब से महिला है, जो state के तरफ से guarantee दिया गया है, उनमें उनका जुकाओ थोड़ा Congress के तरफ जादा था, वो BJP के लिए concerned था, लेकिन पूरुश वोटर, लगवग पार्टी का एक internet survey हुआ था, उसमें 62 फिस दी, पिये मोधी को फिर से पथ हुआ है, टिकेट जिस तरीके से बाटे गए, उमीदवार मैदान में उतारे गए, इसका कितना महत्वपूर्ण रोल आप मान रहे हैं जमीन पर, जिससे वोटर का मन shift भी होता है, देखे, कुछ राजियों में जरूर होगा इसका असर कि आपने किसको candidate दी है, और फिर, जो राजबर की पार्टी को दिया था, वहां पे बहुत बरी चैलेंजर जी आए, कि वहां पर जो बीजेपी के काइडर है, वो उसको एक सेप्ट नहीं कर रहा है, साइड इसलिए आपने एक वाइडल वीडियो देखा हुआ कि कैसे बिल्कुल वह तो वह एक बहुत बड़ा कं सं था, उसी तरह बिहार में भी देखे तो पहले लग रहा था कि बीजेपी खुछ जादे सीटों पर लड़ेगी तो बिहार में और अशा परफॉर्म कर सकती है, लेकिन उन्हों ने जो 2019 में जो फॉर्मूला था, उसी फॉर्मूला कंदर का सत्र सीटों पर चुनाव लग खासका साउथ में, साउथ में बीजेपी जिन जिन सीटों पर अच्छे कैंडिडेट दे रही है, बीजेपी का वहां पहले सीरी थोड़ा बहुत जनाधार है, तो बीजेपी के लिए वहां पर संभावना ही बढ़ जाते हैं, इस तदेवेंद बात करेते हैं, चिंगल सीट हम लोग प्रिडिक्ट करें के बीजेपी जीते हैं, बीजेपी ने एक्च्छली में वहां पर कैंडिडेट अच्छा दिया है, जैसे हम लोग आज कल बात करें ते कि रामनात्पूरब में जो एंडिय की कैंडिडेट है OPS, तीन बास सीएम लिए चुके हैं वहां पर तो ब का एक momentum उसमें वीजेपे के लिए candidate selection बहुत ज्यादा मतलब नहीं लगता लेकिन फिर भी वहां पर यदि बहुत ज्यादा नाराजगी है तो फिर important road लेकर अब जरा सारी पार्टियों की position आपको बता देनी चाहिए viewers जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बताया एक comparison के साथ बता रहा हूँ बीजेपी 2019 में 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस opinion पूल के मताबिक Congress party 2019 में 52 सीटों पर खड़ी थी ये 12 सीटों के नुकसान के साथ 40 पर आ सकती है और 40 के नीचे भी जा सकती है इसके लावा अगर आगे बा त्रिलमूल Congress 22 थे पिछली बार इस बार 19 सीटों का नुकसान ममताब इनरजी को हो सकता है समाजबादी पार्टी की पिछली बार 5 सांसत जीते थे इस बार 4 जीत सकते है एक सांसत का नुकसान बसपा के 10 जीते थे पिछली बार इस बार 0 तो माया वती शून ने पर आ रही है ऐसा हमारा सरवे इशारा कर रहा है जेडियू 16 सीटें जीती थीं 2019 में और अब हमारा अपिनियम बूल कहरा है 2024 में 16 से घटकर 12 पर यानि 4 का नुकसान जेडियू को हो सकता है डियमके को 7 सीटों का नुकसान हो सकता है 24 से घटकर 17 पर आ सकते हैं टीडिपी को बंपर या होंगे बहुत सारी, 107 सीटें थी उनकी, वो घट करके 88 रह जाएंगी, ऐसा सर्वे बता रहा है, 19 सीटें यहां से कम होती हुई दिखाई दे रही है। देखा जा रहा है, जिसके वज़े से बीजेपी के लिए अच्छी समाव जाया, बीजेपी ने कैंडिडेट भी बहुत अच्छा दिया, वो बहुत इस बिल्कुल सही, वो संगठन के आदमी है, और पूरे छित्व में उनका अच्छा खासा, और अफजाल अंसारी पिछली ब संगठन के आदमी हैं और चुनाब को बहुत नजदीके से देखते हैं और जीत सकते हैं, अब पूरे जो सर्वे का डेटा है, इसके लिए आपकी मोटी-मोटी हेडलाइन्स, अलग-अलग राज्यों से या कुछ पूरा नैशनल थीम कुछ दिखाई देता हो, ने दिखें, तो वहां के लोगों के लिहाज से गाजीपूर में संके वो स्वयम सिवक हैं, प्रचारक हैं, लेकिन उमीद नहीं की जा रही थी कि पारसनात राय को टिकट मिलेगा, बहुत अच्छा चैन नहीं माना जाता है, वो सीट भी भूमिहार सीट बलिया हो गई है, जो कि मुहमद तो कौन-कौन सी सीटें जीतेंगे, यह अब कोई बहुत चर्चा नहीं रह गई है, बेसिक क्या है, नरेंद्र मोदी इतनी बड़ी आइडेंटिटी बन चुके हैं, इतना बड़ा चेहरा बन चुके हैं, कि सब कुछ उनमें समाहित होता हुआ दिखता है, इसलिए जौन प भारत जहां लगता था, कि जैसे पहले कहा जाता था, भारती जनता पार्टी इन इनराजियों में तो अचूत है, उसको तो कोई सुनेगा नहीं, उसके साथ कोई हाथ नहीं मिलाएगा, अपनी ताकत से भारती जनता पार्टी वहां बड़ी होती हुई दिख रही है, अगर केरल, आंदरप्रदेश, तमिल नाडु, यहां पर भारती जनता पार्टी इस तरह से सीटे जीत रही है, तो यह बहुत बड़ी बात है, महाराष्ट में अंडिस्प्यूटेड, जिसको कहते हैं कि एक मात्र राष्ट्री पार्टी बचने वाली है, कॉंग्रेस पार्टी श हिंदुत्तो और विकास, यह जो ब्रांड एडिन्टी है, वो बहुत ठीक से काम करते हुए दिख रहे हैं, अज़ 16 अपरेल के दिन, एंडिये 393, इंडिया गटबंदन 99 पे दिखाई दे रहा है, पिछले चार सर्वे में आपको बताता हूँ, शुरुआत करी थी और नीचे गया 315, इंडिया गटबंदन में डाउन हुआ थोड़ा, 172 पर आया, यानि बाकी पार्टी में सीटे बटी, मार्च 2024 में छलांग लगाई एंडिये ने तगडी, और यह हो गया 378 पर और इंडिया आगया 98 पर, मार्च एक अपरेल 2024 को एंडिये जो था वो 399 सी जीता हुआ दिखाई दे रहा था, अब इसमें 6 सीटों का नुकसान जो है, पिछले सर्वे और इस सर्वे में हुआ है एंडिये को, 393 पर वो आ गया है, और 99 पर इंडिया गटबंदन खड़ा हुआ दिखाई दे रहा, लेकिन जो भी सारी रिया लाइलमेंट्स होनी थी, म इस रियालाइनमेंट के बाद 100 के नीचे ही रह, 100 को वो पार नहीं कर पाई, बस में इसमें एक हैडलाइन से आप पूछ रहते हैं तो मैं जोरू कि आपनी पूरे सर्वे में देखा कि कॉंग्रेस कहीं भी डबल डिजिट में नहीं पहुंच रही, सबसे जादा जो उनकी म पूरा जोर मिलकर गर डबल डिजिट नहीं क्रॉस कर पा रहा है तो इससे चमुच बहुत चिंता की बात, यह मैं कॉंग्रेस की सीट होगा प्रेक निकालना चाहिए, इंट्रेस्टिंग बात हो जाएगी, आपने बताया के रहल में कितनी सीटे हैं कॉंग्रेस की? कॉंगेस की छे सीटे थे सीटे केरल के अंधर हैं तमिलाट में आ बताए हें कॉंग कॉख सीटे क existe कान आपका में छार्मज में थीनार में अन्थे सीटे आट रहा हैं उप नहीं हूंगीत और चाहिए पढशाद में पंजार आप अंधाम हैं ते आपको पान सीटे महराष्टा में 1 सीट में महराष्ट को तो महराष्ट में कांग्रिस को 2019 से कंग्रिस के वज़े से रिडिए के सिवाजी महराष्ट के फैमिले से आते हैं वेश्पंग्वल में एक रिसीट ने पहली बार संभव लग रहा है कि अधिरंजन 14 को चुना फाई मतलब कोई ऐसा आपने ठीक का डबल डिजिट छूने की सरमेज में जो कसक परकरार ही रहे जागी कॉंग्रेस मैंने का पूरी पूरी संभावना है कि कॉंग्रेस दस सीटे किसी भी स्टेट में ना जीत पाए लग रहा था पहले संभावना कि वहाँ पे केला में फिर से यदी चुनाव यदी बड़ी एक कैंपेइन बनता कि राहूल गादि पुन्धानमंती बन रहे तो उसमें संभावन ना बन सकती थी कि वहाँ पे 10 सीटे से ज्यादा मिल जाए जो 2019 में बनी थी लेकिन इस बार इस तरह की संभावना किसी भी स्टेट में नहीं लग रहा कि राहूल गांधी के लिए या कॉंग्रेस के लिए कोई मोमेंटम नहीं बनना और वो इसको पोड़ने का एक और तरीक प्रदेश इसमें अब कुछ नहीं है 27 सीटे पूरे दक्षिंड भारत में 27 सीटे को उसके लावा पूरे भारत में नौर्थीस्ट इस सेंट्रल भारत वेस्ट नौर्थ सब में मिलाकर के कॉंग्रेस पार्टी को 13 सीट साउथ छोड़ दें तो पूरे भारत में मात्र 13 सीट कॉंग्रेस पार्टी जीतनी देश कंदर जितने राज्य और केंदर शाषित प्रदेश उससे जाना सीटे कॉंग्रेस के नहीं आ लिए 28 राज्य और 8 केंदर शाथित पार्दे मिलाकर 36 होता है कॉंग्रेस की करनाटा की सरकार तेलंगाना की सरकार अगरी आखरी ओपिनियन पॉल था आप एक तारीक यानि एक जून को एक्जिक पॉल में आपसे बाचीत होगी लेकिन फिलाल ये जो ओपिनियन पॉल है इसमें बड़ी बात यहा है कि कॉंग्रेस 40 सीटे जीती वी नज 243 और अंडिये का खाता जो है वो 393 तक पहुचता हुआ नजर आ रहा है इंडिया गटबंदन सिर्फ 99 सीटे जीता हुआ नजर आ रहा है बहुत शुक्रिया आप सभी का अमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए एक एक सीट का सथीक विशलेशन करने के लिए फिल जनता पार्टी बीट कर रही है इंडिये 76 पर जाते हो पहुचती वही दिखाई दे रही है हमें और इंडिया गटबंदन चार सीटों पर चारों की चारों सीटे सपाक किया मैं बता दूँ आपको फिरोजाबाद मैनपुर घोसी और आजमगाड इंडिया उस पर आता हूं गाजी अबाद पर जाता है लेकिन फिलाल बातपा को जीते हों दिखाया गया इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके ऐलाइस वह जीत हासिल कर रहे है अगर एक बर आपको आपको जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटे आई ताकि बीजेपी का इससे पहले 14 में 71 सीटे भाजपा की अपनी जो आई थी हुथी आप बढ़ा करके उसको बहत्तर कर लिया जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटें ती गई है तो बीजेपी 72 आप समझे यूपी के सीटों में से जीत सकती है और चार सीट उसकी सायोग्यों को जाती हुई वो दिखाई देही है अभावे एक एक आगा समीर जी कॉमेंट मुझे लगा है कि स्वे दो सीटे और बारतियनता पाटी के पक्षमे जुड़ियाएं कि मुझे लगता है कि सिफ दो सीटे समाजाधी पाटी को मिलेगी एक मेनपूरी और एक आजबगर बाकी बाकी कॉमें द сюжette मुझे लग्रार एक अव्याजिपे मुझे मुझे लगगगा है गाजी पूर में यह मंपोर में अजखे हैं आजमगार में आपटा आए और भी कोई कंडिड़न नहीं जी आ ब्रेकिन और बड़ा है महां पर समा का पाटी मुझे तब भ右ब कुंगरूग पार्टी जीतेगी और आप देखना समाजवादी पार्टी को दो सीटे मिलेगी और कॉंगरेस खाता नहीं कुलेगा बार्टी चुरतर सीटे अपने आपके सामने रख दिया है और इस वक्त इस ओपीनियन पोल से बड़ी खबर यह है कि 400 के आकड़े से कुछ कम में NDA रुक जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में बीजेपी की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यह आकड़ा 343 का होगा 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे बीजेपी रुक रही ने आपके सामने भी आप गर्जे अत्रर अकुनमा जोडा इतने सारे दलोंको लाएक चोल गए इस डों कमी रह गएं इसमें NCP भी है, इसमें शरत पवार भी है, इसमें DMK भी है, अब सुचें को कितना मिली होगी? मैं सब देखे, इस पैनल में जब से हम लोग बिसक्रसन कर रहे हैं, हम सभी इस बात के पर राजी थे, कि कॉंग्रेस पार्टी पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा, और हम लोग कई बोल रहे थे, कि 40 सीटों से ज़्यादा कॉंग्रेस पार्टी नहीं जीत रही थे, कल भी वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है, यानि कि जो सबसे बड़ी दूर्दसा है, दूर्दसा जो है, वो राहूल गांदी की पार्टी को होने जा रहा है, इस पुरे चुनाव का टेकर रही है, और अब उससे भी नीचे 40, जो आप बार बार कहते है मैं तो 38-38 बोलते रहा हूँ, पता नहीं है, आपने एतिहासिक नियूनतम पर पहुंचेगी, बिल्कुल, बिल्कुल, तो वो तो होता हुआ इस वक्त दिखाई देर, आप ये क्यों है, ये राहूल गांदी को सूचना है, सुनिया गांदी को सूचना है, कि आखिर ऐसी जिको समझने में असफल रहे हैं, उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरके से कटे हुए हैं, उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है, भारत का मन वो नहीं है, जो 1970 और 80 के दसक की राजनीती है, आज के दिन में राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार् भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी परकार की राजनीती को भारत में स्थापित करने की पुनर स्थापित करने की कोशिस कर रहे हैं, कम से कम 4 दसक जो हैं, वो हम आगे निकल गये हैं, पांस दसक और ऐसी इस्तिती में कॉंग्रेस पार्टी की जो दुर्दसा देख मेरा 20 साल का एजन्डा ये है, 5 साल का एजन्डा लो ये है, और वो कह रहे हैं कि यह जो हम बचन दे रहे हैं, उस बचन के हम गारंटी दे रहे हैं, कि हम ऐसा हम करने जा रहे हैं, तो यह दोनों में फरक है, और यही कारन है कि परिणाम जो है हो, अब देखे ना, नरेंदर लिए 400 के ऊपर जा सकता है,400 के उपर जा सकता है, इसमें कोई अचरज नहीं होना चाहिए. अश्दा जानला लिजे बादा लेते हैं कि 21 सीटों पर भारतिय जंता पर्टी तमिल नाडू में लड़ रही है. आपके सर्वे में तीन सीटे भारतिय जनता पार्टी को तमिल नाडू में दिया गया है ज़िए मान लेते हैं कि कंजरवेटिव जो हम लोग बात कर रहे थे कि डबल डिजिट में यह दी कौंग भारतिय जनता पार्टी वहां पहुंच जाती है जबकि यहां सभी लोगों का कहना था कि एक स्थितिय ऐसी आ सकती है इसे इनकार नहीं किया जा सकता है जिस प्रकार से भारतिय जनता पार्टी कोशिस कर रहे हैं चालीस मंत्रियों को डिप्यूट किया गया चारसो बार केंद्रिय मंत्री वहां पर गए हैं प्रधान मंत्री पिछले दो महिनों में इतनी बार जा चुके हैं बुझानी बात आप किया रहें 400 पार हो सकता है मैं कर रहूँ है इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है अभी वो दूर का रास्ता दिखता है उत्तर भारत में उसको बढ़ा है और देखेंगे कि यदि आप बिधान सबाद चुनाओ को आप देखेंगे उसको यदि आप पैमाना ले ले तब भी मैं कह सकता हूं कि यह बहुत अच्छा उपिनियन पॉल हमको दिखा रहा है खास करके उत्तर भारत में ऐसे यदि मानते है मुझे मैं ऐसा मानता हूं कि जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी अमिट्सा और योगी जी का बिहार का दोरा हो रहा है आप यह मानिए कि कोई सामान नित्या ऐसा होता था कि एक डिविजन में प्रधान मंत्री की एक सभाय हुआ करती थी यदि वो मगद कमिशनरी में उन्हों अपना दल दो सपाचार यानि यहां जो स्कोर कार्ड रह सकता है वो रह सकता है एंडिया चीहत्तर और इंडिया गटबंधन चार मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताप तक उसको भरती जंता पाटी बीट कर रही है एंडिया चीहत्तर पर जाते हो पहुशती भी दिखाई दे लेकिन फिलाल भाजपा को जीते होए दिखाया गया इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके एलाइज वो जीत हासिल कर रहा है अगर एक बर हमको आपको जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटे आइए ताकि बीजेपी का एक्जाट नंबर हमें पता च अब बढ़ा करके उसको बहतर कर लिया जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिं की गई कापी सीटें दी गई है तो बीजेपी 72 आप समझे है यूपी के सीटों में से जीट सकती है और चार सीट उसकी सहयोग्यों को जाती हुई वो दिखाई दे रही है अब आवे एक एका समीर कॉमें करूब्स दॉढ़ां हो जीटे के सथी आगोगा मिलें उसे हो कि अचार दोशीटे दौनापर्टि को हर आपूर्ण को भाकी रहां है अजवाभ उन ता विर्य भाज़ी जाहिए तो लिग खुणरे को आजमगर में आजमगर में आपने का गुड़ु जमाली बस्पावाली यहां आगे तो इसे में मायवति ने कोई कंडिडेट नहीं नहीं दिया होगा लेकिन अपना बड़ा होड़ा है वहाँ पर बहुजन समाज पाटी कोई कंडिडेट देवी देगी तब भी मुझे लगता पाटी चौरता सीटे अपर लेकर आईगी और दो सीटे सवयोगी तो आप करें एंडिया जाएगा बिल्कुल एंडिया जाएगा सिर्थ दो सीटे समाजादी पार्टी को मिलने जारी उत्तर पदेश के अंदर देखें ओवराल सीट एक बार बता दिनी चाहिए सौरब तो यहाँकडा 343 का होगा, 370 का टार्गेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टार्गेट से काफी पीछे बीजेपी रुक रही है, 347 सीटे बीजेपी अपने दम पर जीत सकती है जबकि आप overall NDA की बात करेंगे तो 393 सीटे यहाँ NDA जीट सकता है 543 सीटों का यह पूरा opinion पोल हमने आपके सामने रफ दिया है यह सेकडा नहीं छूपाया हुआ इंडिया गट बंदन का इसमें इसमें संवाजवादी पाटी इसमें लेफ्ट के लोग भी है इसमें इसमें चरथ पवार भी इसमें टीयम के भी है कॉंग्रेस पार्टी पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से ज्यादा कॉंग्रेस पार्टी नहीं जीत रही थी कि कॉंग्रेस पार्टी 40-45 सीटों से ज्यादा नहीं जीत रही थी एक और बड़े प्रतिस्थान ने कॉंग्रेस के लिए सर्वे कराया था वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है यानि कि जो सबसे बड़ी दूरदसा है दूरदसा जो है वो राहूल पर पहुंचे की बिल्कुल बिल्कुल वो तो होता हुब इस वक्त दिखाई देरा आप यह क्यों है यह राहूल गांधी को सूचना है कि आखर ऐसा कि ऐसी दुरदर्शा क्यों कॉंग्रेस पार्टी की हो गई है भाई सारे नेता मौझूद हैं पार्टी के पास पार्टी का कटे हुए हैं उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है भारत का मन वो नहीं है जो 1970 और 80 के दसक की राजनीती है आज के दिन में राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी प्रकार की राजनीती को भारत में स्वाइब करने की पुनर स्वाइब करने की कोष्टिस कर रहे हैं कम से कम चार दसक जो है वो हम आगे निकल गए हैं पांस दसक और ऐसी इस्तिति में कॉंग्रेस-पार्टी की जो दुर दसा देख रहे हैं वो भारत की नब्ज नहीं पकड़ने काही कारण है एक तरफ नरेंद्र मोदी जो है उनको दोजार से तालिस में विक्सित भारत का स्वप ने दिखा रहे हैं और स्वप नहीं नहीं दिखा रहे हैं कहा है मैंने इतना कर दिया है आने वाले दिनों में मेरा 20 साल का एजेंडा यह है पात साल का एजेंडा लोई यह और वो का रहे है कि यह जो हम वचन दे रहे हैं उस वचन के हम गारंटी दे रहे हैं यह हम करने जा रहे हैं तो यह दोनों में फरक है और यही कारण है की परिणाम जो है आपके सर्वे में तीन सीटे भारतिय जनता पार्टी को तमिल नाडू में लड़ रही है। प्रधान मंत्री कोशिस कर रहे हैं, 40 मंत्रियों को डिप्यूट किया गया, 400 बार केंद्रिय मंत्री वहां पर गये हैं, प्रधान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके हैं। सितनी प्रधान में वहां से अपने चटनी ही किया है, बिहार के अंदर आपने चटनी किया, चट्टी किया मतलब जो आजे बता रहे हैं कर्नाटक में तो को सब्सटीर किया गया है इसको अइसा नहीं की सिक पर रही रहा है बारती जनता पाटी नहीं वहां भी सीटे घट रहे हैं राव जी सहमत है सर्वे से मैं मानता हूं कि बीजेपी अपने दम पर जो है वो 310 तक मैक्समुम जो है वो जाएगा हम सर्वे तेरा 343 आप कैने 310 तक मैक्समुम जाएगा मतलब इंडिया कटपंदन 100 के पार और कॉंग्रेस आपकी रहा से 50 के उपर कि कहा थे अरव बहुत है तक मैंने आपको पहले विभा था कि अगा सीटों पर कउंग्रेस कंग्रेस तो नहीं जाएंडेस तो सबसें कम सीटों पर चुनाव लड़ने जाएं उसको अपने उपर भरोसा कर सादर के फारोशा हो तो सायद जो है पार्टि में ऐसा लगता कि जो तो तो जोगा एलेक्शन के बाद हुआ अब देखें अब 2024 की कोई बात नहीं अब दबागोल हो गया जोगा जोगी है तो चालेस आप दे रहे हैं 40 से उपर मानें चालेस से थोड़ा उपर हो सकते देवेंद्र भी हमारे साथ बने हुएं देवेंद्र फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है 393 NDA और 343 भारती जनता पार्टी जीत सकती है 370 का टार्गेट मोदी ने सेट किया था लेकिन 343 पीजेपी अपने दम पर जीत सकती है यहीं आंकलन लेकर चला जा रहा है इस वक्ट पार्टी के तरफ से भी? और टार्गेट लेकर चला जा रहा है आंकलन ना कहें तो जादा बेतर है क्योंकि पार्टी के जो रहनितिकार है वो अलग है जैसे प्रोवांचल को इदारम पर आप देखें तो आजमगड के अलावा लालगन घोसी इन सीटों को बीजेपी डिफकर्ट मान रही है और अब जाउनपूर की सिती भी क्योंकि ट्रेंग्लर फाइट किया है वहां भी बीजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाली इस्तिती है तो पार्टी करण इतिकार यह मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है उन्हीं पर आपको काम करना है इसमें कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई अनिजवल चीज है इस लिहास से कि अगर यह इतना सर्टेन होता तो फिर तो बीजेपी के कारकरताओं साथ समस्य यह होती है कि जैसे अपोजिशन से उन्हें चैलेंज मिलता है वो और दुगुने साथ से लग जाते हैं और फिर अपने ग्रिवांसेज वो किनारे कर देते हैं अन्यथा अगर सिटिंग केंडिडेट को लेकर उनके अंदर ग्रिवा पिये मोदी हर जगह जाकर ये बता रहे हैं कि आपको मुझे देखना है देश के प्रधार मंद्र को वोट करना है 2047 के लिए वोट करना है हमारे रिपोर्ट कार्ट पर वोट करना है हमारे आगे के विजन पर वोट करना है और कमल का फूल देखना है या फिर हमारे सही होग महाराश में लगबाग 15-16 के आसपास ऐसी सीटे हैं जहां पार्टी को बहुत जादा मेनत पर चिनता है और कई सीटे उसको लग रही है कि वह फस रगती है कहीं पर टफ कंप्टिशन देखने को मिल रहा है तो जो आकड़ा हमने दिखाया है वह आकड़ा नीचे मानकर चला ज चले मैं जो कटनाई की बाद कर रहा हूं उन तो लेकर पास अपना फेड़ बैक है उन राजियों के वारे में वह हम बता रहे हैं जहां जाया मेनत करने के दुर्ड है और एस Ayse अजे पर्खरने के सुल ए हुद consell पर फील सीगेखके में येefा पार्ट विक्री में कि एक प कि बीजेपी अपनी कम्यों को बहुत अल्ली अड्रेस करती है उसके हिसाफ से समधान करती है मुझदफन अगर का केसी आप देख लें जैसे पार्टी को यह असा फिल हुआ कि हाँ चत्रिय एक समस्या हो सकती है अपने देखा कि योगी एदेतनाज योगी उपी में चत्रियों के सबसे बड़े चेहर बीजेपी के हैं उनको वहाँ पर डिपलाई कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार कीज़ा रही है उनको दूर किया जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं कि जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था कि अभी के हिसाब से आप देखें तो 370 बीजेपी के रहनितकार भी मानके चल रहा है कि वो थोड़े ज्यादा दूर की कोडिया उसके बहुत में आपके नहीं होगा कि बीजेपी जिन राजियो में चुनौती वाली सीटे जिन सीटों को मान रहे है उसके बारे में गिव अप कर दिया है वो गिव अप ही हो जागा जैसे यूपी के जिन सीटों का उदारन देके बात कर रहे हैं बियार की जिन सीटों का उदारन देके बात कर रहे हैं महराष्ट की सीटों का उदारन दे के बात कर रहे हैं करनाटेफ सीटों का दारन दे के बात कर रहे हैं पार्टी यह मान कर चल लिए कि अभी तना समय है कि हम उस डैमेज को कंट्रोल कर लेंगे और जो समस्या है उसे दूर कर लेंगे नंबर्स बढ़ाने के लिया से अगर बा 60% नहीं, 60,000 Christian vote आने चाहिए BJP के पक्ष में, जो कि असान काम नहीं होगा, इतना बड़ा mobilization आमतौर पर सौथ में नहीं होता है, इसके अलाबा आटेंगल वाली सीट जो है, जहां मुलिधरन लड़ रहा हैं, वो एक अच्छी स्थिती में हैं, लेकिन वो भी clear cut जीत वाली स् स्थिती में हैं और ऐसा हो कारनामा वो कर पाएगी, बिहार में पार्टी की ये कोशिश है, कि पिछली बार का जो आकरा है, उससे बहुत दूर ना राजा है, उत्तर प्रदेश में पार्टी की अभी जो इस्तिती है, उसमें पार्टी एमान के चल लिए कि एनिवर बिट्रीन 68-70 रह सकता है, इंडिये गडबंदन के लिया से, और बागी सीटों पर आपको और मेहनत करनी है, तो ओवराल जहां पर आप मैक्सिमम थे, वहाँ पर तो मैक्सिमम है, उससे रिटर्ण करना है, करनाटक में बड़ी समझ सब्सक्राइब ये जरूर है, क उसमें 62 फिस दी, पिये मोधी को फिर से पथान मंतरी देखना चाहते हैं, वो चीज़ बीजेपी के लिए वहाँ पर ट्रम काड़ हो सकता है, तो इस तरह से रजजवार बीजेपी ने आक्नन कर रखा है, उसके लगतार काम किया जा रहा है, स्वार। साथ था, वो बहुत मत्कुर हो जाता है, खासकर यूपी में यदि आप जाए तो घोसी सीट जैसे पहले यदि हम लोग सर्वे जब जन्वरी महिना, फरवरी महिना में जब हमने किया था, वो दिख रहा था कि बीजेपी वो सीट यदि खुद से लेगी तो जीत सकती है, ज उसी तरह बिहार में भी देखे तो पहले लग रहा था कि बीजेपी खुद जाद है सीटो पर लड़ेगी तो बिहार में और अशा परफॉर्म कर सकती है, लेकिन उन्होंने जो 2019 में जो फॉर्मूला था, उसी फॉर्मूला कंदर का सत्र सीटों पर चुनाव लग रही है, साउथ में, साउथ में बीजेपी जिन जिन सीटों पर अच्छे कैंडिडेट दे रही है, बीजेपी का वहां पहले सीरी थोड़ा बहुत जनाधार है, तो बीजेपी के लिए वहां पर संभावना ही बढ़ जाते, इस तदेवेंद बात करेते, तिंगल सीट की बात करेते, या थिसू सीट की बात करेते, इन सब सीटों के लिए बीजेपी के पास अच्छे कैंडिडेट का होना, बीजेपी के लिए संभावना ही बढ़ाते है, कि बीजेपी यहां पर जीत सकते है, उसी तरह तमिलाडू में जो सीटे हम लोग प्रिडिक्ट करें कि बीजेपी जीत सकती थी, इसी तरह देखेंगे, अलग अलग राजव में जहां जहां आप जाएंगे, बीजेपी ने जहां पर अच्छा कैंडिडेट दे दिया है, यदि वहां पर उसका आधार नहीं है, तो बीजेपी वहां अच्छा परफॉर्म कर रही है, लेकिन नौत में आप जैसे आएंगे, नौत में जिस तरह का एक मॉमेंटम उसमें, बीजेपी के लिए कैंडिडेट सेलेक्शन बहुत जादा मतलब नहीं लगता, लेकिन फिर भी वहां पर यदि बहुत जादा नाराजगी है, तो फिर इंपोर्टेंट रोल प्ले करेंगे, अब जरा सारी पार्टिय इस पे 52 सीटों पर खड़ी थी, ये 12 सीटों के नुकसान के साथ 40 पर आ सकती है, और 40 के नीचे भी जा सकती है, इसके लावा अगर आगे बात करें, आम आदनी पार्टी, आम आदनी पार्टी के पास एक सांसत था, हमारा सर्वे कह रहा है, उसको 8 सीटों पर जीत हासिल कर स सकते हैं, एक संसत का नुकसान, बसपा के 10 जीते थे पिछली बार, इस बार 0, तो मायवती शून ने पर आ रही है, ऐसा हमारा सर्वे इशारा कर रहा है, जेडियू, 16 सीटें जीती थी थी 2019 में, और अब हमारा उपीनियम बूल कह रहा है, 2024 में 16 से घटकर 12 पर, यानी 4 का न गट बंदन 4, मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताफ तक उसको भरती जंता पाटी बीट कर रही है, इंडिये 76 पर जाते हो, पहुचती भी दिखाई दे रही है हमें, और इंडिया गट बंदन 4 सीटें पर, चारों की चारों सीटें सपाक किया है, मैं बता दूँ आपको फिरो जीत हासिल कर रहा है, अगर एक बार हमको आप इभी बता दें, अगर आपको जानकारी हो, एलाइस को कितनी सीटें आइए, ताकि BJP का एग्जाट नमबर हमें पता चल जा यूपी में, पुरे और अवरॉल, उवरॉल, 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 उवरॉ आप समझे है, यूपी कैसी सीटों में जीत सकती है, और चार सीट उसकी सायोग्यों को जाती हुई वो दिखाई दे है, अभावे, एक आगा, समीर जी कॉमेंट, मुझे लगता है कि सिफ दो सीटें और बारतियनता पार्टी के पक्षमें जुड़ी आए, मुझे लगता है सिफ दो सुटें समाजड़ी पार्टी को मिलेगी एक महिनपूरी और एक आजमगार। नियुके लगता है, कि यूगता है। बाकी दो सीटे मुझे लग रहा है कि असा नहीं है कि गाजीपूर में आजमगर में आजमगर में आपने का गुद्धु जमाली बस्पामाले यहां आगे तो उसे मायवति ने भी कोई कंडिड़ेट नहीं नहीं दिया है लेकिन अपना बड़ा होड़ा है वह पर बहुजन सम देखना समझवाधी पर्टी और गाड़ नेए ठीटे मिलेगी और क्यूंकि सारे के सारे आकड़े खुल गए हैं 543 सीट का ओपीनियन पोल हमने आपके सामने रख दिया है और इस वक्त इस ओपीनियन पोल से बड़ी खबर यह है कि 400 के आकड़े से कुछ कम में NDA रुख जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में BJP की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यह आकड़ा 343 का होगा 370 का टारगेट BJP ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे BJP रुक रही है 343 सीटे BJP अपने दम पर जीत सकती है जबकि आप ओवराल NDA की बात करेंगे तो 393 सीटे यहाँ NDA जीत सकता है 543 सीटों का यह पूरा ओपीनियन पोल हमने आपके सामने रफ दिया है बताईए सेकड़ा नहीं छूपाया इंडिया गटबंदन इतना बड़ा कुनमा जोड़ा इतने सारे दलों को लाए कुछ छोड़ गए कुछ रह गए सेंचुरी क्रॉस नहीं हो पारी है कि इतने साथ बड़ा इतने सेंचुरी नहीं बना पाई कि इन्ड webcam और सटीका हुआ कि इन्ड्या गटबंदन इगार नाइंटीनएन इसमें सवाजवादी पाईभी है इसमें लेफ्ट के लोग भी ए इसमें RJD भी है, इसमें NCP भी है, इसमें शरत पवार भी है, इसमें DMK भी है, अब सुचें को कितना मिली होगी है, इस पैनल में जब से हम लोग बिसक्रसन कर रहे हैं, हम सभी इस बात के पर राजी थे, कॉंग्रेस पार्टी पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा, और हम लो इस पार का जिक्र चल रहा था, कि कॉंग्रेस पार्टी 40-45 सीटों से ज़्यादा नहीं जीत रही थी, एक और बड़े प्रतिस्थान ने कॉंग्रेस के लिए सर्वे कराया था, वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है, यानि कि जो सबसे बड़ी दुर्दर्शा जो है, वो राहूल गांदी की पार्टी को होने जा रहा है, इस पुरे चुनाओ का टेकर रही है, यानि कि जो से भी नीचे 40, जो आप बार बार कहते हैं कि अपने अपने एतिहासिक नियूनतम पर पहुंचेगी, बिल्कुल, बिल्कुल, तो वो तो होता इस बड़ दिखाई देर, आप ये क्यों है, ये राहूल गांदी को सूचना है, सुनिया गांदी को सूचना है, कि आखिर ऐसी दुर्दर्शा क्यों कॉंग्रेस पार्टी की हो गई है भाई, सारे नेता मौझूद हैं पार्टी के पास, पार्टी का तंतर तो नहीं खुतम हुए हैं, उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है, भारत का मन वो नहीं है, जो 1970 और 80 के दसक की राजनीती है, आज के दिन में राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी प्रकार की राजनीती को भारत में स्टापित करने की कोशिज कर रहे हैं कम से कम चार दसक जो है वो हम आगे निकल गए हैं पांस दसक और ऐसी स्थिती में कॉंग्रेस पार्टी की जो दुरदसा देख रहे हैं वो भारत की नफ्ज नहीं पकड़ने का ही कारण है एक तरफ नरेंद्र मोदी जो है उनको दोहजा करनें जा रहे हैं तो यह दोनों में फर्क है और यही टीली दे कहा कर Cisco और सरवे बता रहा है की अ चार सथ का मतलब salad लिए 400 के उपर जा सकता है, 400 के उपर जा सकता है, इसमें कोई अचरज नहीं होना चाहिए, आपके सर्वे में तीन सीटे भारतिय जनता पार्टी को तमिल नाडू में दिया गया है, यदि मान लेते हैं कि कंजरवेटिव जो हम लोग बात कर रहेते हैं कि डबल डिजिट में में दिकॉंग भारतिय जनता पार्टी वहां पहुंच जाती है, जबकि यहां सभी लोगों का कहना था कि एक स्थिति ऐसी आ सकती है, इसे इनकार नहीं किया जा सकता है, प्रदान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके हैं, आप क्या रहे हैं, 400 पार हो सकता ह अभी वो दूर का रास्ता दिखता है जब 393 पहुंच सकता है तो 400 क्यों नहीं पहुंच सकता सवाल तो यह है कॉंग्रेस अगर 40 सीटे पर पहुंचती है बार्टियंदा पाटी को इतना पचेंड भूमत मिल रहा है तो पधान मंत्री मोझे ले है अभी कहते हैं इस से भी कम होंगी नहीं चालिज सीटे तो मुझे लगता है आज आएंगी कॉंग्रेस किसी भी तरह से रोक है 35 के विचिमें कोंग्रेस कही ना करेंगी कर दिया पहुंच से 40 अबिलकुल मुझे लगता है लेकिन एक बड़ी चालिस से 45 भी तो कह सकते थे सब्सक्राइब कर देखे इस पूरे आंक्रे में यह भी बात है कि जिसको कहते है या बाकी लोग कहते है भारतिये पंजन्टा पार्टी में जिसको पीक experience कहते हैं हम electoral politics में ओपीक experiences तक पाँच चुके तैसे यह जा आपने चटनी किया मतलम जो आचे बता रहे हैं तरह जो पाले था वो उस फिक पर रही रहा है बारतिया जंता पाटी नहीं वहां भी सीटे घट रही है त्रीक राव जी सहमत है सर्वे से मैं मानता हूँ कि BJP अपने दम पर 310 तक मैक्समुम जाएगा सर्वे तेरा 343, आप कैने 310 तक मैक्समुम जाएगा मतलब इंडिया कटपंदन 100 के पार Congress आपकी राज़े Congress का तो देखे, बहाल भी बुरा है मैंने आपको पहले भी बाराथा, 51 के बाद अगर सबसे कम सीटों पर Congress कभी लड़ रही है चुनाव पर इन चुनाव पर इन चुनाव होने जाएगा 300 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है उसको अपने उपर भरोसा नहीं है Congress क्या होता है कि Party को अपने उपर भरोसा हो, काडर के उपर भरोसा हो तो शायद पार्टी में ऐसा लगता कि जो है वो कुछ कमाल गता है कोई सलाह आपको आपकी Congress Party को तो चुनाव परप्दे देना चाहिए तो अगर वैसा होता है तो क्या पता Congress रिवाइब तो जो का election के बाद हुआ अब देखे अब 2024 की कोई बात नहीं तो चालेस आप दे रहे हैं चालेस से उपर मानेंगे चालेस से का या चालेस से थोड़ा उपर हो सकते देवेंद्र भी हमारे साथ बने हुए देवेंद्र फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है 393 NDA और 343 भारती जनता पार्टी जीत सकती है तीन सो सतर का टार्गेट मोदी ने सेट किया था लेकिन 343 भी अपने दम पर जीत सकती है यही आंकलन लेकर चला जा रहा है इस वक्त पार्टी के तरफ से भी पार्टी के और आकलन रहें तो जाद भी तर रहा है कि पार्टी के बगानम और आप देखें तो आजमगड के अलावा तो आजमगड के अलावा गही है और आप जानपूर की सिती तो पार्टी करने इतकार यह मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है उन्हीं पर आपको काम करना आए इसमें कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई अनिज़रल चीज है इस लिहास से कि अगर यह इतना सर्टेन होता तो फिर पदानमंति को अपने पक्ष में लेका आते हैं बीज़ेपी ए एक दूसी चिंटा ये है क्योंकि एपोजेशन से चैलेंग मिलता नजर नहीं आ रहा है बीज़ेपी कारकरता हो पसा समस्ण ये होती है कि जैसे ऐपोजेशन से उन्ने चैलेंज मिलता है और दूगने उतसा से लग जाते है पिर अपने ग्रिवांसेज वो किनारे कर देते हैं अन्यता अगर सिटिंग कैंडिडेट को लेकर उनके अंदर ग्रिवांसेज हैं तो उनके हावी होने का खात्रा इस रूप में रहता है कि वो कारकरता पार्टी के खिलाब तो जाएगा नहीं लेकिन अपने घर में थोड़ा करना है हमारे रिपोर्ट कार्ट पर वोट करना है हमारे आगे के विजन पर वोट करना है और कमल का फूल देखना है या फिर हमारे सही होगी को देखना है तो यह एक बड़ी वज़ा है जिसके चलते बीजेपी इस प्रकार्ट के स्टेडिय को देखना है तो यह एक बड़ रही हैं कि वो फस रखती हैं कहीं पर tough competition देखने को मिल रहा है तो जो आकड़ा हमने दिखाया है वो आकड़ा नीचे मान कर चला जा रहा है या इससे आपकी गुंजाइश भी है 343 से देखें अभी तक मैंने पहले आपको कहा कि जब देश के प्रधानमंत्री ने अगर 370 का बीजेपी को दे दिया और 400 का आकड़ा गडवननं के लिया से तो बीजेपी का हर कारकरता इसी लक्ष को मान कर चलेगा लेकिन मैं जो कटनाई की बात कर रहा हूं वो उन सीटों को लेकर जो पार्टी के पास अपना feedback है उन राज्यों के उन सीटों के बारे में वो हम बता पहचान करें और जैसे बीमारी की पहचान होती है वहां पर आप तुरह तो उसका समधान करते हैं उपचार करते हैं और पोजिशन और बीजेपी के रणिती में इलेक्शन रणिती में ये बड़ा फर्क नजर आता है कि बीजेपी अपनी कमियों को बहुत जली अड्रेस कर जा रही हैं उनको दूर क्या जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं कि जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि अभी के हिसाप से आप देखें तो 370 बीजेपी के रणितिकार भी मान के चल रहे हैं कि वह थोड़े ज्यादा दूर की को पॉजिटिव साइट पर बीज कि एक पी जिन राज्यो में चुनाति वाली सीटे जिन सीटों को मान रहे हैं उसके बारे में गिवाफ कर दिया है तो जो इसे दूर कर लेंगे बढ़ाने के लिया है तो इस बढ़ाने वोट कर दिया तो त्रिशूर वाली जो सीट है सुएस गोपी जहां से चुनाव लड़ रहे हैं वो सीट जीती आ सकते हैं लेकिन सिक्षी परसंट नहीं साथ हजार क्रिश्चन वोट आने चाहिए बीजेपी के पक्ष में जो कि आसान काम नहीं होगा इतना बड़ा मोबिलाइजेशन आम तर्पे साथ में नहीं होता इसके अलाबा अर्टेंगल वाली सीट जो है जहां मुली धरन लड़ रहा हैं वो एक अच्छी स्थिती में हैं लेकिन वो भी क्लियर कर जीत वाली स्थिती नहीं है तो केरल में बीजेपी को बहुत जादा होप नहीं है तेल प्रदेश में पाटी की अभी जो इस्तिती है उसमें पार्टी एमान के चल लिए कि एनिवर बिट्मी टू सेवेंटी रह सकता है इंडिया गडवन्दन के लिहां से और बागी सीटों पर आपको और मेहनत करनी है तो ओवर जहां पर आप मैक्सिमम थे वहां पर तो मैक्सि लेकिन पूरुष वोटर लगवग पाटी के इंटर्नेट सालवे हुआ था उसमें 62 फिस दी पीए मोधी को फिर से पथान मनती देखना चाहते हैं वो चीज़ बीजेपी के लिए वहां पर ट्रम कार्ट हो सकता है तो इस तरह से रजवार बीजेपी ने आक्नन कर रखा है उसके लगदार काम किया जा रहा है जैसा आप असेस्मेंट की बात देविंद्र कर रहे थे टिकेट का जो वित्रण हुआ या टिकेट जिस तरीके से बाटे गए उमीदवार मैदान में उतारे गए इसका कितना मैत्वपूर्ण रोल आप मान रहे हैं जमीन पर जिससे बढ़ी महिना पर बढ़ी महिना में जब हमने किया था वो दिख रहा था कि बीजेपी वो सीट यादी खुद से लएगी तो जीट सकती है जब से इन्होंने राजबर की पार्टी को दिया था वहां पे बहुत बड़ी चैलेंज यह आए कि वहां पे जो बीजेपी के सीटों पे चुनाव लग रही है खासका साउथ में साउथ में बीजेपी जिन जिन सीटों पे अच्छे कैंडिडेट दे रही है बीजेपी का वहां पहले सीरी थोरा बहुत जनाधार है तो बीजेपी के लिए वहां पे संभावना ही बढ़ जाते इस तदेवेंद बात करे करें इन सब सीटों के लिए बीजेपी पास अच्छे कैंडिडेट का होना बीजेपी के लिए सम्भावना ही बढ़ा इसे तेमिलाढू में में जो सीट हम पर हम गया है की स्पे ने अच्ट? लेकिन नौत में आप जैसे आएंगे नौत में जिस तरह का एक मोमेंटम उसमें वीजेपे के लिए कैंडिडेट सेलेक्शन बहुत जादा मतलब नहीं लगता लेकिन फिर भी वहां पर यह ज्यादा नाराजगी है तो फिर इंपोर्टेंट रोड प्ले करेंगे जरा जरा सारी पार्टियों की पोडिशन आपको बता देनी चाहिए वीवर्स जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बता है मैं एक कंपैरिजन के साथ बता रहा हूँ बीजेपी 2019 पे 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस उपि कह रहा है उसको 8 सीटों पर जीत हासिल कर सकती है मतलब 7 सांसद उसके जादा जीत करके आ सकते हैं त्रिलमूल कॉंगरेस 22 थे पिछली बार इस बार 19 सीटों का नुकसान ममतब एनरजी को हो सकता है समाजबादी पार्टी की पिछली बार 5 सांसद जीते थे इस बार 4 जीत सक एक संसद का नुकसान बसपा के 10 जीते थे पिछली बार इस बार 0 तो मायवती शून ने पर आ रही है ऐसा हमारा सर्वे इशारा कर रहा है जेडियू 16 सीटें जीती थी 2019 में और अब हमारा उपीनियम बूल कह रहा है 2024 में 16 से घटकर 12 पर यानि 4 का नुकसान जेडियू को हो सकता है 24 से घटकर 17 पर आ सकता है अपना दल दो सपाचार यानि यहां जो स्कोर कार्ड रह सकता है वो रह सकता है एंडिया चीहतर और इंडिया गटबंदन 4 मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताप तक उसको भरती जंता पाटी बीट कर रही है एंडिया चीहतर पर जाते हो बह गाजेफूर के सीट बाटप बानी जारे थे लेकिन फिलाल बातपा को जीते वह दिखाया गया सर्वे में इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेप या उसके एलाइस वो जीट हासल कर रहा है अगर एक बार हमको आप यह जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटे इससे पहले 14 में 71 सीटे भाजपा की अपनी जो आई थी हुथी आप बढ़ा करके उसको बहस्तर कर लिया जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटें ती गई है तो बीजेपी 72 आप समझे यूपी के सीटों में से जीट सकती है और चार सीट उसकी सायोग्यो को जाती हुई वो दिखाई दे दे हैं अबावे एक एका समीर जी कॉमेंट मुझे लगता है कि दो सीटे और बारतियनता पार्टी के पक्ष में जुड़ियाएगी मुझे लगता है कि सिफ दो सीटे समाज़ादी पार्टी को मिलेगी एक मेनपूरी और एक अजबगर बाक जीते हैं मुझे लग रहे हैं अजमगर आपने गुड़ू जमाली बस्माले यहां वार्टी नहीं दिया होगा लेकिन अपना बड़ा होल्ड रहा है वह पर बहुझन समाज पर्टी को केंड़ेट दे भी तब ही लगता है कि आजमगर खर्ण आज़ादी पार्टी कर पर देखना समझवादी पार्टी को दो सीटे मिलेगी और कॉंगरे तक खाता निकुलेगा बार्टे पार्टी चारतर सीटे अपने आपके सामने रख दिया है और इस वक्त पोल से बड़ी अबर यह है कि 400 के आकड़े से कुछ कम में NDA रुक जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में बीजेपी की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यह आकड़ा 343 का होगा 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे बीजे बीजें ट्श varit करेंड इसमें में इंडिया पर 2.99 इसने समाजवादी पार्डी इसमें लिटे। के लोग है इसमें इसमें एंसीपी भी है इसमें इसमें डीमके भी है इसमें इसमें को कितना मिली होगी इस पैनल में जब से हम लोग बिसक्रसन कर रहे हैं हम सभी इस बात के पर राजी थे कॉंग्रेस पार्टी 50 से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से ज्यादा का जिद रहे हैं कल भी एक दूसरे सर्वे में इस बात का जिक्र चल रहा था कि कॉंग्रेस पार्टी 40-45 सीटों से ज्यादा नहीं जीत रही थी एक और बड़े प्रत जो आप बार बार कहते हैं कि अपने अथिहासिक नियुनतम पर पहुंची की बिल्कुल बिल्कुल वो तो होता हुआ इस वक दिखाई देरा आप यह राहुल गांदी को सुचना है सुनिया गांधी को सूचना है कि आखेर ऐसी दुर्दरशा क्यों कॉंग्रेस पार्टी की हो आप यह राहुल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी भारत की नवज को समझने में असफल रहे हैं उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरके से कटे हुए हैं उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है भारत का मन वो नहीं है जो 1970 और 1980 के दसक की राजनिती हैं आज के दिन में राहुल गांधी और कॉंग्रेस पाटी भारत में 1970 और 80 कि मंडल राज़नीती और उसी प्रकार की राज़नीती को भारत में इस्ताफित करने की कोशिस कर रहे हैं कम से कम चार दसक जो है वो हम आगे निकल गए हैं पांस दसक और ऐसी स्थिति में कॉंग्रेस पार्टी की जो दुर्दसा देख रहे हैं वह भारत की नभ्ज नहीं पकड़ने का ही कारण है एक तरफ नरेंद्र मोदी जो है उनको दोजार से तालीस में विक जैंकर हम गारंटी दे रहे हैं कि हम ऐसा प्रीयो हम करने जा रहे हैं तो ये गर्श पहूंच सकता है 393 चार सो में केवल शांत का मतलब ये वह ल ihr उपड़िए! 400 के उपर जा सकता है, इसमें कोई अच्रज नहीं होना चाहिए प्रकार से भारती जन्ता पार्टी कोसिस कर रहे हैं, चालिस मंत्रियों को डिप्यूट किया गया, 400 बार केंद्रिय मंत्रियों वहां पर गये हैं, प्रधान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके हैं, आप कहारा है, 400 बार हो सकता है, मैं करूं इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है, अभी वह दूर का रास्ता दिखता है, जब 393 पे पहुंच सकता है, तो 400 क्यों नहीं पहुंच सकता है, सवाल तो यह है, देखें अगर, कॉंग्रेस अगर 40 सीटे पर पहुशती है, भारती अंता पार्टी को इतना परचेंट भूमत मिल रहा 40 से 45 पहुशती है, जब 40 के पहुशती है, देखें इस पूरे आंक्रे में यह भी बात है, कि भारती अंता पार्टी मैक्सम जिसको पीक एक्स्पिरियंस कहते है, हम एलेक्टोरल पॉलिटिक्स में, पीक एक्स्पिरियंस तक पहुँच चुके है, वहां से आपने छटनी ही इन सबों को कंसीडर किया गया है, इसको ऐसा नहीं है कि इसको कंप्लिक्टि वोला है कि जो पहले था वो उस पिक पर रही रहा है, भारती जन्ता पाटी में, वहां भी सीटे घट रही है, ठीके, राव जी सहमत है सर्वे से, लेगे मैं मानतराओं के बीजेपी अपने दम जो है, वो 310 तक मैक्सिमम जो है, हम सर्वे दे रहा है, 343, आप त्याने 310 तक मैक्सिमम जाएगा, मतलब इंडिया कटपंदन 100 के पार, और कॉंग्रेस आपती पार, कॉंग्रेस का तो देखे, बहाल भी बढ़ा है, मैंने आपको पहले भी बढ़ा था, 51 के बाद, अगर स सबसे कम सीटों पर कॉंग्रेस कभी लड़ रही है, चुनाव पहीं चुनाव पहीं चुनाव होने लगा है, 300 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है, उसको अपने उपर भरोसा नहीं है, क्या होता है कि पार्टी को अपने उपर भरोसा हो, काडर की उपर भरोसा हो, तो सब्सक्राइब मुझे लगता कि 40 या 40 से थोड़ा उपर हो सकते हैं देवेंदर भी हमारे साथ बने हुए देवेंदर फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है 393 एंडिये और 343 भारती जनता पार्टी जीत सकती है 370 का टार्गेट मोधी ने सेट किया था लेकिन 343 पीजेपी अपने दम पर जीत सकती है यहीं आंकलन लेकर चला जा रहा है इस वक पार्टी के तरफ से भी अर्ट के चला जा रहा है आकलन न नहहीं तो ज्यादर है क् defend itि कर रहा है कि कई जगह पर बहुत जाद है challenges हैं और फोटीके राव डाव्ट मोझे तो आजमगड के अलावा लाल गंठ घोसी इन सीटों को बीजेपी डिफकट मान रही है और जाउनपूर की सिति भी क्लीवी टिंगरा फाइट किया है तो भी बीजेपी के लिए बहुत हुई है उनीपे आपको काम करना है इसमें कोई ऐसा भी नहीं है कि जब टाइड सीट पे आप केंपेज होट तो फिर माहौल बनाते हैं और फिर बोटर अपने पक्ष में लेका रहां विज़ेपी एक दूसरी चींता यह किनारे कर देते हैं अगर सिटिंग केंडिडेट को लेकर उनके अंदर हैं तो उनके हावी होने का खात्रा इस रूप में रहता है कि वह कारकरता पार्टी के खिलाब तो जाएगा नहीं लेकिन अपने घर में थोड़ा निस्क्रिय जरूर रह सकता है उसका पार्टी को खामिय लिए वोट करना है हमारे रिपोर्ट कार्ट पर वोट करना है हमारे आगे के विजन पर वोट करना है और कमल का फूल देखना है या फिर हमारे सही होगी को देखना है तो यह एक बड़ी वज़ा है जिसके चलते बीजेपी इस प्रकार्ट के स्टेडिय एक त्यार कर रिये लेकिνे कोई दोरा नहीं कि कई सारी शीटे हैं, जैसे कि पहले मने आपको बता रहा है कि इस सारे रज्जे हैं और उन्डाजियों में specific seat की बात करने जैसे करनायच में साथार सीटे है पार्टी ने से चिनित कर रखा है जहां पर उनके बहुत ज़्यादा मेनत करने की जूर्थ है मद्यी परद्स में लगबग महरास्ट में लगबग 15-16 के आसपास ऐसी सीटे है जहां पार्टी को बहुत ज़्यादा बूध को देवेदर खुछ चिंता है करता इसी लक्ष को मान कर चलेगा लेकिन मैं जो कठनाई की बात कर रहा हूं वो उन सीटों को लेकर जो पार्टी के पास अपना फिडबेक है उन राज्यों के उन सीटों के बारे में वो हम बता रहे हैं जहां जादा मेहनत करने की जुरत है और ऐसे अनेक उदार अनेसे होते है जब पार्टी शुरू में एक डे मीने पहले जिन सीटों को डिपकल मालती है फाइनली आप देखेंगे तो उसे विक्ट्री हो जाती है क्या कि पार्टी के पास दो तरीका रहता है एक तो यह कि आप बीमारी की पहचान करें और जैसे बीमारी की पहचान होती है वहां पर चत्री है एक समस्या हो सकती है आपने देखा कि योगी एदेतना जोगी यूपी में चत्री हो के सबसे बड़े बीजेपी के हैं उनको वहां पर डिपलाई कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार कीज़ारी हैं उनको दूर क्या जा रहा है लेकि इसमें कोई दोर राजियों से और कैसी अप्रत्याशित नतीजों की उम्मीद है उसमें दो चीज़ा सौरब एक तो ही है कि पहले अगर हम यह नहीं मान सकते हैं कि बीजेपी जिन राजियों में चुनौती वाली सीटे जिन सीटों को मान रहे हैं उसके बारे में गिवफ कर दिया है वह कर लेंगे नमबर के लिया से बात कर लें तो उस बढ़ाने के लिया से पार्टी मान के चले कि बेंगॉल में उसकी सीटे मँष्म उसकी सीटे बढ़ेंगी तमीलनाडू में कुछ सीटे आएंगी केरह अगर आप देखें तो पार्टी का जो ї coalition 임ृ उसमें यह है क इतना बड़ा मोबलाइजेशन आम तोर पे साउथ में नहीं होता है। इंडिया गडबंदन के लिहां से और बागी सीटों पर आपको और मेहनत करनी है। तो इस तरह से रजवार बीजेपी ने आक्नन कर रखा है उसके लगतार काम किया जा रहा है। चीक है भाविश जैसा आप एसेस्मेंट की बात देविंद्र कर रहे थे। टिकेट का जो वित्रण हुआ आया टिकेट जिस तरीके से बाटे गए उमीदवार मैदान में उतारे गए। इसका कितना महत्वपूर्ण रोल आप मान रहे हैं जमीन पर जैसे वोटर्स का मन शिफ्ट भी होता है। साइडिसील आपने वाइडल वीडियो देखा हुआ कि कैसे बिलकुल वह तो वह एक बहुत बड़ा कंसर्न था। उसी तरह बिहार में भी देखे तो पहले लग रहा था कि बीजेपी खुछ ज्यादे सीटों पर लड़ेगी तो बिहार में और अशा परफॉर्म कर सकती है। लेकिन उन्होंने जो 2019 में जो फॉर्मूला था उसी फॉर्मूला के अंतर सीटों पर चुनाव लग रही है। खासका साउथ में साउथ में बीजेपी जिन जिन सीटों पर अच्छे कैंडिडेट दे रही है। तो वहां पर संभावना ईबड़ जाते के इन इसीटों के लिए इन सब हैक्टिक के शूथ को घूदा के इन सब लिए अच्छे केंडिडेट कऊना इबड़ाते हैं कि वहां पर जीत इसी तरह तरह तमिल कु में जो जो सीटे हम लोग प्रिडिक्ट करें कि बीजेपी जीते हैं बीजेपी ने एक्चुली में वहाँ पे चैंडिडेट अच्छा दिया है जैसे हम लोग आज कल बात करें थे कि रामनाथ पूरा में जो एंडिये की कैंडिडेट है ओपीए सो दो तीन बास सीम रह चुके है जाएंगे गेजाँ जाएंगे और जाएंगे यहां जाएंगे फिर भी कइलिएट सेलेक्शन बहुत जादा मतलब नहीं लगता अब जरा सारी पार्टियों की पोडिशन आपको बता देनी चाहिए वीवर्स जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बता है मैं एक कंपैरिजन के साथ बता रहा हूँ बीजेपी 2019 में 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस उपिनियन पूल के मताबए कांग्रिस पार्टी 2019 में 52 सीटों पर खड़ी थी ये 12 सीटों के नुकसान के साथ 40 पर आ सकती है और 40 के नीचे भी जा सकती है इसके लावा अगर आगे बात करें आम आदनी पार्टी आम आदनी पार्टी के पास एक सांसत था हमारा सर्वे कह रहा है उसको आठ सीटों पर जीत हासिल कर सकती है मतलब साथ सांसत उसके जादा जीत करके आ सकते है त्रिलमूल कांग्रिस 22 थे पिछली बार इस बार 19-3 सीटों का नुकसान ममतब एनरजी को हो सकता है समाजबादी पार्टी के पिछली बार पांच सांसत जीते थे इस बार चार जीत सकते है एक सांसत का नुकसान बसपा के दस जीते थे पिछली बार इस बार जीरो तो मायवती शूने पर आ रही है ऐसा हमारा सरवे इशारा कर रहा है जेडियू 16 सीटें जीती थी 2019 में और अब हमारा उपीनियम बोल कह रहा है 2024 में 16 से घटकर 12 पर यानि 4 का नुकसान जेडियू को हो सकता है DMK को 7 सीटों का नुकसान हो सकता है 24 से घटकर वो 17 पर आ सकता है अपना दल दो सपा 4 यानि यहां जो स्कोर कार्ड रह सकता है रह सकता है NDA 76 और इंडिया गटबंधन 4 मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताप तक उसको भरती जंता पार्टी बीट कर रही है NDA 76 पर जाते हो पहुशती दिखाई दे रही है और इंडिया गटबंधन 4 सीटों पर 4 की 4 सीटे सपा किया पर बता दूँ आपको फिरोजाबाद, मेनपुर, खोसी और आजमगाड या उसका आता हूँ सरस्का आता हूँ गाजिपूर के सीट पानी जा रही थे लेकिन फिलाल बातपा को जीते वे दिखाया गया इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके ऐलाइज वो जीत हासिल कर रहा है अगर एक बार हमको आप यह भी बता दें अगर आपको जानकारी हो ऐलाइज को कितनी सीटे आईए ताकि बीजेपी का एक्जाट नमबर उमें पता चल जा जा यूपी में पुरे पुरे ओवरल के मिजेपी कितना है How अपको 75 साथ advertise चाब यूपी इंडे सेवें 73 वेर दियु है उसका 65 तीन चाब यूपी एक नहीं रिकॉड में इससे पहले 14 में 71 सीटे भाजपा की अ रही ती हूथी आप बढ़ा करने उसको 72 कर लियाatin आपके एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई, कापी सीटें ती गई है, तो BJP 72 आप समझे है, यूपी कैसी सीटों में से जीट सकती है, और चार सीट उसकी सायोग्यों को जाती हुई, वो दिखाई दे दे हैं, बावे, एक एका, समीर जी कोमेंट, मुझ है जग्या है कि ली कोई से उस सीटें तो सीटें को भार्थ-Antना पढटी कि मुझेग थाज रूड़ा हिаз कि मुझेग ज़गाल आज ज़ग्यों सबोगों पार्यों सिटें की समाजाधिञ साथ्पार के आजबाग इपार्झ तो सीटें शाया दोर्जाहिए है, जरून बहुजन समाज पार्टी को यहां पर गड़ रहा है तो वह सीट निकालेगा तो मेनपूर और आजमगाड दो सीट अशी के जो समाज़ादी पार्टी जी सकती है इसके आनम चोब दो सीटे змणभाद और घोशी यह दोनों भारजादाश पार्टी जीतेगी और आप देखना समाज़ादी पार्टी को दो सीटे मिलेगी और कंग्रेसा खाता नहीं खुलेगा और भारजादा पार्टी चारता दम पर लेकर आएगी और 2 सीटे स से बड़ी खबर यह है कि 400 के आकड़े से कुछ कम में NDA रुक जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में बीजेपी की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यह आकड़ा 343 का होगा 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पी कि अपने और आपके सामने घंडी अगा जोडा इतने हो रह गए संस्टूरी क्रॉस नहीं ओपा रही है सेंच्यूरी नहीं बना पाए इन्द शाय इंडीयागा पंदन अगर 99 इसमें समाजबादी पर्टी भी ए इसमें लेट के लोग भी ए इसमें आट इसमें शरत पवार भी है इसमें डीम के भी है अब सुचे को कितना मिली होगी इस पाइनल में जब से हम लोग बिसक्रसन कर रहे हैं हम सभी इस बात के पर राजी थे कोंग्रेस पार्टी 50 से नीचे का आकड़ा रहेगा Göran Agir और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से जद्धा कर नहीं जित रहे है कल भी दूसरे सर्वे का जिक्र का दिक्र चल रही है कि कंगरेस पार्टी 40-45 सीटों से जाजा नहीं जीत रही थी एक और बड़े प्रतिस्थान ने कॉंग्रेस के लिए सर्वे कराया था वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है यानि कि जो सबसे बड़ी दूर्दसा है दूर्दसा जो है वो राहूल गांधी की पार है था 44 और अब उससे भी नीचे 40 जो आप बार बार कहते हैं कि अपने एतिहासिक नियूर्टम पर पहुंचेगी बिल्कुल बिल्कुल तो वो तो होता हुआ इस वक्त दिखाई देर आब यह क्यों है यह राहूल गांधी को सूचना है सुनिया गांधी को सूचना है कि भारत की नब्ज को समझने में असफल रहें उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरक्या के से कटे हुए हैं उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है भारत का मन वो नहीं है जो 1970 और 80 के दसक्त की राजनीती है आज के दिन में राहुल गांधी और जंडल राजनीती और उसी प्रकार की राजनीती को भारत में स्थापित करने की कोशिद कर रहे हैं कम से कम चार दसक जो है वो हम आगे निकल गए हैं पांच दसक और ऐसी इस्तिती में कॉंग्रेस पार्टी की जो दुर्दसा देख रहे हैं वो भारत की नब्ज नहीं अगे यह 5 साल का एंजाडल होई हैं और ऒो कह रही है कि यह जो हम वचन दे रहे हैं उस वचन की हम गारंटी दे रहे हैं कि हमएसा हम करने जा रहे हैं तो यह दोनों में फरक है और यही कारण है कि परिणाम जो है अब दिए नरेंदर मोधी की टैली देखे कहा जाकर रुक रही है, नरेंदर मोधी ने कहा था, लक्ष दिया था, NDA के लिए 400 और सर्वे बता रहा है कि NDA पहुंच सकता है 393, 400 में किवल साथ का मतलब, ये वेरी वेल ये 400 के उपर जा सकता है, 400 के उपर जा सकता है, इसमें कोई अचरज althri होना चाहिएnica लेयरा दोब कहातते है कि 21 सीटों पर भारतिये जन्ता पार्टी तमिललाडू में लड़ रही है, सर्वे में तीन सीटे भारतिये जन्ता पार्टी को तमिललणाडू में दिया गया है जब कि यहां सभी लोगों का कहना था कि एक स्थितिय ऐसी आ सकती है इसे इंकार नहीं किया जा सकता है यही जिस प्रकार से भारतिय जनता पाटी कोशिज कर रहे हैं चालीस मंत्रियों को डिप्यूट किया गया चार सो बार केंद्रिय मंत्री वहां पर गए है प्रधान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके है आप किया रहे हैं 400 पार हो सकता है मैं करूँ इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है अभी वह दूर का रास्ता दिखता है अन्य जब 393 पहुंच सकता है तो 400 क्यों नहीं पहुंच सकता सवाल तो यह है देखेंगे सागर कॉंग्रेस अगर 40 सीटे पर पहुंचती है भारतियंता पार्टी को इतना परचेंड भूमत मिल रहा है तो पदान मंत्री मुझे चारिस तो दे रहे हैं ना चारिस सीटे बिल रहे हैं इस से भी कम होंगी चारिस सीटे मुझे लगता है आज आगी कॉंग्रेस किसी भी तरह से रोके कोंग्रेस करता है या बाकी लोग कहते है भारतिये पर पार्टी मैक्सम जिसको पीक एक्सपिरियंस करते हैं हम एलक्टोरल पॉलिटिक में पीक एक्सपिरियंस तक पहुच चुके हैं वहां से आपने चटनी किया है बिहार के अंदर आपने चटनी किया चटनी किया मतलब जो आंके बता रहे हैं करनाटक में सीटे कम हो रही है बिहार में सीटे कम हो रही है मह मैं मानतरों के बीजेपी अपने दम पर जो है वो 310 तक मैक्समुम जो है वो जाएगा हम सरवे तेरा 343 आप कहने 310 तक मैक्समुम जाएगा मतलब इंडिया कटपंदन 100 के पार और कॉंग्रेस आपिंग रासे पचास के उपर पार्टी को अपने उपर भरोसा हो तो शायद जो है पार्टी में ऐसा लगता कि जो है वो कुछ कमाल गता कि आपकी कॉंग्रेस पार्टी को तो अगर वैसा होता है तो क्या पता कॉंग्रेस के बाद हुआ अभी अब देखे अब चालेस आप दे रहे हैं चालेस से उपर मानेंगे चालेस से थोड़ा उपर हो सकता है देवेंद्र भी हमारे साथ बने हुए देवेंद्र फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है 393 एंडिये और 343 भारती जंता पार्टी जीत सकती है 370 का टार्गेट मोदी ने सेट किया था लेकिन 343 पीजेपी अपने दम पर जीत सकती है यही आंकलन लेकर चला जा रहा है इस वक पार्टी के दरफ से भी टार्गेट लेकर चला जा रहा है rivak लन ना कहें तो जाद server बेतर है क्योंकि पार्टी के जो दरफर रहें वो मान रहें कि कई जगए बहुत जादर चैलेंजिजेज हैं ऑन चैलेंजिज बहुत मुसीबत वाली स्थिति है तो पार्टी करण इतिकार यह मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है उन्हीं पर आपको काम करना है इसमें कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई अनिज्वल चीज है इस लिहाज से कि अगर यह इतना कि किया पड़ती हिए वह वज़य है कि जैसे उन्हें चैलेंज मिलता है और दुगने उत्वांसे वह किनारे कर देते हैं अन्यता अगर sitting candidate को लेकर उनके अंदर विवांसेज हैं तो उनके हावी होने का खत्रा इस रूप में रहता है कि वो कारकरता party के खिलाब तो जाएगा नहीं लेकिन अपने घर में थोड़ा निस्क्रिय ज़रूर रह सकता है उसका party को खामियाज उठाना पड़ सकता है तो ये भी एक चिंता है जिसको लेकर BJP बार बार अपने कारकरताओं को ये बता रही है और इस पूरे चिंता को कैसे हल किया जा रहा है इसको आप देखें तो केंडर बिंदु में PMODI हर जगर जाकर ये बता रहे हैं कि आपको मुझे देखना है देश के पधार मंदर को वोट करना है 2047 के लिए वोट करना है हमारे रिपोर्ट कार्ट पर वोट करना है हमारे आगे के विजन पर वोट करना है और कमल का फूल देखना है या फिर हमारे सही होगी को देखना है तो ये एक बड़ी वज़ा है जिसके चलते बीजेपी इस प्रकार के स्टेटिय एक फ्यार कर दिये हैं लेकि इसमें कोई दोरा नहीं कि कई सारी सीटे हैं जैसे कि पहले मैंने आपको बता रहा है कि कई सारे रज्ये हैं और उन्दाजियों में स्पेसिफिक सीट की बात करने पर्टी ने चिनित कर रखा है जहाँ पर उनके बहुत जादा मेंद करने की जोरत है माहराश में लगबग 15-16 के आसपास ऐसी सीटे हैं जहाँ पार्टी को बहुत जादा मेनद करने की जोरत है वो आकड़ा नीचे मान कर चला जा रहा है या इससे आपकी गुंजाईश भी है 343 से देखे अभी तक मैंने पहले आपको कहा कि जब देश के प्रधान मंत्री ने अगर 370 का आकड़ा बीजेपी को दे दिया के पास दो टरीका रहता है एक तो यह कि आप बीमारी की पहुचान कर रहें और जैसे लिए बिजेपी को है बानिति की बटे ने एक लगातार कीज़ा रही हैं, उनको दूर किया जा रहा है, लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं, यह जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था, कि अभी कही साथ से आप देखें, तो 370 BJP के रणितकार भी इमान के चल रहे हैं, वो थोड़े ज्यादा दूर की कोड़ी है, उसके बहु गिवफ ही हो जागा, जैसे हुए, यूपी के जिन सीटों का अधारन देके बात कर रहे हैं, बियार की जिन सीटों का अधारन देके बात कर रहे हैं, महराष्ट की सीटों का अधारन देके बात कर रहे हैं, करनाटक सीटों का अधारन देके बात कर रहे हैं, पार्टी यह मा 60% Christian ने वोट कर दिया तो त्रिशूर वाली जो सीट है सुएस गोपी जहां से चुनाव लड़ा है वो सीट जीती आ सकते हैं लेकिन 60% नहीं 60,000 Christian वोट आने चाहिए बीजेपी के पक्ष में जो कि असान काम नहीं होगा इतना बड़ा मॉबलाइजेशन आम तौर पर साउथ में नहीं होता है इसके अलाबा अर्टिंगल वाली सीट जो है जहां मुली धरन लड़ा है वो एक अच्छी स्थिती में हैं लेकिन वो भी क्लियर कट जीत वाली स्थि अच्छी स्थिती में है और ऐसा कारनामा वो कर पाएगी बिहार में पार्टि की ये कोशिश है कि पिछली वाल का जो आक्रा उससे बहुत दूर ना राजा उत्तर प्रदेश में पार्टि की अभी जो इस्तिती है उसमें पार्टि एमान के चल लिए कि एनिवर बिवेर बि बिलाएं जो स्टेट के तरफ से गारेंटी दिया गया है उनने उनका जुकाओ थोड़ा कॉंगेस के तरफ जादा था वो बीजेपी के लिए कंसर्ण था लेकिन पूरुश वोटर लगवग पार्टी का इंटरनेट सालवे हुआ था उसमें 62 फ्रीज दी पीए मोधी को फि अमीदवार मैदान में उतारे गए इसका कितना महत्वपूर्ण रोल आप मान रहे हैं जमीन पर जिससे वोटर्स का मन शिफ्ट भी होता है कुछ राजियों में जरूर होगा इसका असर कि आपने किसको कैंडिडेट दी है और फिर जो सीट से इनिंग आपका एलाइन्स के स बरी चैलेंज है कि वहां पर जो बीजेपी के काईडर है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है साइड इसले आपने एक वाइडल वीडियो देखा हुआ कि कैसे बिल्कुल वह तो वह एक बहुत बड़ा कंसर्न था उसी तरह बिहार में भी देखे तो पहले लग रहा था क बीजेपी खुछ जादे सीटों पर लड़ेगी तो बिहार में और अशा परफॉर्म कर सकती है लेकिन उन्होंने जो 2019 में जो फॉर्मूला था उसी फॉर्मूला कंदर सट्र सीटों पर चुनाव लग रही है खासका साउथ में साउथ में बीजेपी जिन जिन सीटों पर अ तो अच्छे कैंडिडेट का होना बीजेपी के लिए संभाबना ये बड़ाते बीजेपी यहां पर जीट सकते है उसी तरह तमिल्लाडू में जो जो सीटे हम लोग पर प्रेडिक्ट करें कि बीजेपी जीते बीजेपी ने actually में वहाँ पे candidate अच्छा दिया है जैसे हम लोग आज कल बात करें थे कि रामनाथ पूरह में जो एंडिये की candidate है OPS वो तीन बास CM रह चुके है वहाँ पर तो बहुत अच्छी candidate है रामनाथ पूरह में वैसे भी बीजेपी अपना candidate है वह भी बीजेपी जीत सक कर रही है लेकिन नौत में आप जैसे आएंगे नौत में जिस तरह का एक मोमेंटम उसमें वीजेपी के लिए candidate सेलेक्शन बहुत ज्यादा मतलब नहीं लगता लेकिन फिर भी वहाँ पर यह बहुत ज्यादा नाराजगी है तो फिर इंपोर्टेंट रोल प्ले करें अब ज 2019 पे 52 सीटों पर खड़ी थी ये 12 सीटों के नुकसान के साथ 40 पर आ सकती है और 40 के नीचे भी जा सकती है इसके लावा अगर आगे बात करें आम आदनी पार्टी आम आदनी पार्टी के पास एक सांसत था हमारा सर्वे कह रहा है उसको 8 सीटों पर जीत हासिल कर सकती है चार जीत सकते हैं एक सांसत का नुकसान बसपा के दस जीते तेक पिछली बार इस बार जीरो तो मायवती शून ने पर आ रही है ऐसा हमारा सर्वे इशारा कर रहा है जेडियू सोला सीटें जीती थीं 2019 में और अब हमारा उपीनियम बूल कह रहा है दोजार चौबीस में सोला से घटकर बारा पर यानि चार का नुकसान जेडियू को हो सकता है डीमके को साथ सीटों का नुकसान हो सकता है चौबीस से घटकर वो सतरा पर आ सकता है अपना दल दो सपा चार यानि यहां जो scorecard रह सकता है वो रह सकता है NDA 76 और इंडिया गटबंधन 4 मतलब 2014 का जो 73 का record ताप तक उसको भरती जंतापाटी भीट कर रही है NDA 76 पर जाते हो पहुचती भी दिखाई दे रही है और इंडिया गटबंधन 4 सीटे पर सपाक किया आपको फिरोजाबाद, मैनपुर, खोसी और आजमगाट इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके ऐलाइज वो जीत हासिल कर रहा है अगर एक बर हमको आप इभी बता दें अगर आपको जानकारी हो एलाइज को कितनी सीटे आई है ताकि बीजेपी का एक्जाक नमबर हमें पता चल जा यूपी में पूरे पूरे ओवर्ल यूपी में बीजेपी कितना है ओवर्ल सेवेंटी टू बीजेपी है चार एलाइज पार्टी का है इससे पहले चौदा में एक नहा रिकॉर्ड है यूपी में इससे पहले चौदा में 71 सीटे भाजपा की अपनी जो आई थी उती आप बढ़ा करके उसको बहत्तर कर लिया जबकि एलाइज के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटें ती गई है तो बीजेपी 72 आप समझे यूपी में यूपी कैसी सीटों में से चीट सकती है और चार सीट उसकी सायोग्यों को जाती हुई वो दिखाई दे रही है बावे एक एका समीर जी ज़ह इसा दुड़ाएज टिजिगा है कि मुझे लगजा अगज़ाएग उसकी सीटे में सीटें और जाज़ादी पार्टी को मिलेगी मेंपूरी और एक from एक अश्वगर बाकि दो सीटें दोने सीटें बहुत लगताई बार्तियनता party बागी दो बहुत लग रहा है थिए देंग कोई दोरहे नहीं दोरहे नहीं के लिगे देगा सम्माजादी पार्टी बहुत मजबूत लगरी वहां पर तो बहुत उसीति मुझे लगता है कि समाजादी दो सेता पर जाएगा, बिल्कूल, एक बार बता दी पर नहीं और भारवण। अवरोल सीट एक बार बता दिनी चाहिए, सहरब, क्यूंकि सारे के साज़े आंक्रे खुल गये हैं, 543 सीट का ओपीनियन पोल हमने आपके सामने रख दिया है और इस वक्त इस ओपीनियन पोल से बड़ी खबर यह है कि 400 के आकड़े से कुछ कम में NDA रुख जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में BJP की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यह आकड़ा 343 का होगा 370 का टारगेट BJP ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे BJP रुक रही है 343 सीटे BJP अपने दम पर जीत सकती है जबकि आप ओवराल NDA की बात करेंगे तो 393 सीटे यहाँ NDA जीत सकता है 543 सीटों का यह पूरा ओपीनियन पोल हमने आपके सामने रख दिया है बताईए सेकड़ा नहीं छूपाया वह इंडिया गटबंदन इसमें समाजवादी पाटी भी है इसमें लेफ्ट के लोग भी है इसमें आर जेडी भी है इसमें एंसीपी भी है इसमें डियेम के भी है सबसे मत बुड़ बात अब सुचें को कितना मिली होगी सब देखे इस पाइनल में जब से हम लोग बिसकासन कर रहे हैं हम सभी इस बात के पर राजी थे कॉंग्रेस पार्टी पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से ज्यादा कॉंग्रेस पार्टी नहीं जीत रहे हैं वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है यानि कि जो सबसे बड़ी दूर्दसा है दूर्दसा जो है वो राहूल गांदी की पार्टी को होने जा रहा है इस पुरे चुनाओं का टेकर रही है और अब उससे भी नीचे 40 जो आप बार-बार कहते हैं कि अपने एतिहासिक नियुनतम पर पहुंचे की बिल्कुल बिल्कुल तो वो तो होता हुआ इस वक्त दिखाई देर आब यह क्यों है यह राहूल गांदी को सूचना है सुनिया गांदी को सूचना है कि आखिर ऐसी दुर्दर्शा क्यों कॉंग्रेस पार्टी की हो गई है भाई सारे नेता मौझूद है पार्टी के पास पार्टी का तंत्र तो नहीं खुतम हो गया इसलिए है क्योंकि राहुल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी भारत की नफ्ज को समझने में असफल रहे हैं। राजनीती को भारत में स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं। यह जो हम वचन दे रहे हैं उस वचन के हम गारंटी दे रहे हैं। पर भारतिय जनता पार्टी तमिल नाडू में लड़ रही है। आपके सर्वे में 3 सीटे भारतिय जनता पार्टी को तमिल नाडू में दिया गया है। यदि मान लेते हैं कि जो हम लोग बात कर रहे हैं कि डबल डिजिट में भारतिय जनता पार्टी वहां पहुंच जाती है। जबकि यहां सभी लोगों का कहना था कि एक स्थितिय ऐसी आ सकती है। इसे इंकार नहीं किया जा सकता है। सर्वे बेसक तीन सीटे को जाने बात करता हूं। यही जिस प्रकार से भारतिय जनता पार्टी कोशिस कर रहे हैं। 40 मंत्रियों को डिप्यूट किया गया, 400 बार केंद्रिय मंत्री वहां पर गये हैं। प्रधान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके है। बुझादी बात आप कह रहे हैं, 400 बार हो सकता है। मैं करहा हूँ, इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। अभी वह दूर का रास्ता दिखता है। जब 393 पहुंच सकता है, 400 क्यों नहीं पहुंच सकता है। सवाल तो यह है। कॉंग्रेस अगर 40 सीटे पर पहुशती है। कि बिलकुल मुझे लगता है। लेकिन एक बड़ी जाते है। 40 से 45 भी तो कह सकते थे। नहीं, 40 के पर कॉंच कि आरत में नहीं जाने वादी है। सवारा जी देखें, इस पूरे आक्रे में यह भी बात है। कि जिसों खहता से नहीं बिपक्ष कहता है। कि भारतीय जान्टापार्टी में मैक्सिमम, जिसको पीक एक्सपिरियंस कहते हैं, हम एलेक्टोरल पॉलिटिक्स में, पीक एक्सपिरियंस तक पहुँच चुके है। वहां से आपने छटनी ही किया है। भीहार के अंदर आपने चटनी किया। चटनी किया है मतलब जो आचे बता रहे हैं। करनाटक में सीटे कम हुई, बिहार में सीटे कम हो रही है। इन सबों को कंसीडर किया गया है। इसको ऐसा नहीं है कि इसको पहले था वो उस पिक पर रही रहा है। बारती जनता पाटी नहीं वहां भी सीटे घट रहे है। राव जी सहमत है सर्वे से। मैं मानता हूं कि बीजेपी अपने दम पर जो है वो 310 तक maximum जो है वो जाएगा। सर्वे तेरा है 343, आप कहने 310 तक maximum जाएगा। मतलब इंडिया कटपन्दन 100 के पार। कॉंग्रेस अपने पर जाएगा। क्या होता है कि पार्टी को अपने उपर भरोसा हो। तो शायद पार्टी में असा लगता कि जो है कमाल गता है। कोई सलाह आपकी कॉंग्रेस पार्टी को चुनाव खड़ा है सामने। काफी सारे लोग कारें कि राहूल गांधी को तो अलग घटना चाहिए। गांधी परिवार को थोड़ा आलग घटना चाहिए। कॉंग्रेस को परप्दे देना चाहिए तो अगर वैसा होता है, क्या पता कॉंग्रेस यगा है। अब देखें, अब 2024 की कोई बाद नहीं है, अब डबा गूल होगे है, जो बाद भूल होगे है, जो 29 की बाद बूल होगे है, तो 40 आप दे रहे हैं, 40 से उपर माने के 40 से का, बुझे लगता कि 40 या 40 से थोड़ा उपर हो सकता, देवेंदर भी हमारे साथ बने हुए, देवें चला जा रहा है इस वक्त पार्टी के तरफ से भी? वहां भी BJP के लिए बहुत मुसीबत वाली स्थिति है, तो पार्टी करण इतिकार ये मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे हैं, जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है, उन्हीं पर आपको काम करना वाद इसमें कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई अनिजवल चीज है इस से चैलेंज मिलता नजर नहीं आ रहा है, अभी तक मिल नहीं रहा है, तो BJP कारकरताओं साथ समस्य ये होती है कि जैसे अपोजिशन से उन्हें चैलेंज मिलता है, वो और दुगुने उस साथ से लग जाते हैं, फिर अपने ग्रिवांसेज वो किनारे कर देते हैं, अन्य थ अगर सिटिंग कैंडिडेट को लेकर उनके अंदर विवांसेज हैं, तो उनके हावी होने का खत्रा इस रूप में रहता है, कि वो कारकरता पार्टी के खिलाब तो जाएगा नहीं, लेकिन अपने घर में थोड़ा निस्क्रिय जरूर रह सकता है, उसका पार्टी को खामिय कि विजन पर वोट करना है, और कमल का फूल देखना है, या फिर हमारे सहियोगे को देखना है, तो यह एक बड़ी वज़ा है, जिसके चलते हैं, बीजेपी इस प्रकार के स्टेडिय हैं, लेकि इसमें कोई दोरा नहीं, कि कई सारी सीटे हैं, जैसे कि पहले मैंने आपको बीजेपी को देवेदर खुछ चिंता है, और कैसी सीटे उसको लग रही है, कि वो फस रखती है, कहीं पर टफ कॉम्प्टिशन देखने को मिल रहा है, तो जो आकड़ा हमने दिखाया है, वो आकड़ा नीचे मानकर चला जा रहा है, या इससे आपकी गुंजाइश भी है, बीजेपी को देदिया और चारसाओ का आकड़ा गडवन्दन के लिया आसे है, तो बीजेपी का हर कारकता इसी लक्ष को मानकर चलेगा, लेकिन मैं जो कटनाई की बात कर रहा हूं, वो उन सीटों को लेके जो पार्टी के पास अपना फिडबैक है, उन राजियों के, उन स पास दो तरीका रहता है, एक तो ये कि आप बीमारी की पहचान करें और जैसे बीमारी की पहचान होती है, वहां पर राप्तूलत उसका समधान करते हैं, उस चार करते हैं, और बीजेपी के ररणिती में, इलेक्शन ररणिति में ये बड़ा फरक नज़र आता है, कि बीज लगातार कीज़ा रही हैं, उनको दूर किया जा रहा है, लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं, यह जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था, कि अभी के इसाब से आप देखें, तो 370 बीजेपी के रहनितकार भी मान के चल रहे हैं, वो थोड़े ज्यादा दूर की कोड़ी है, उसक जिन सीटो को मान रहे हैं, उसके बारे में गिव अप कर दिया है, वो गिव अप ही हो जागा, जैसे हुए, यूपी के जिन सीटो का हम लोग उदारान देके बात कर रहे हैं, बियार की जिन सीटो का उदारान देके बात कर रहे हैं, महराष्ट की सीटो का उदारान देके ब पड़ेंगी तमीलाडू में कुछ सीटे आएंगी केरला में अगर आप देखें तो पार्टी का जो एक्चुल फीडवेक है उसमें यह है कि अगर 60% किष्टन ने वोट कर दिया तो त्रिशूर वाली जो सीट है सुएस गोपी जहां से चुनाव लड़ा है वो सीट जीती आ स और को बहुत ज्याद़ होप में तो केरल में वीजेबीको बहुत ज्यादा ? बहुत अ कर पाएंगी वाहां सो इसंडीवार कि अब यहां बहूद दुर ना राज जाए उत्त्र पर पाग्यांविथ कि अभी जो इस्तिती है उसमें पार्टी अमान के चल लिए कि एंडिया गडवंदन के लिया से और बागी सीटों पर आपको और मेहनत करनी है तो अवर जहां पर आप मैक्सिममम थे वहां पर तो मैक्सिममम है उसे रिटर्ण करना है करनाटक में बड़ी समझ सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब करनाटक में बड़ी सब्सक्राइब करनाटक में इसका कितना महत्वपूर्ण रोल आप मान रहे हैं जमीन पर जिससे वोटर्स का मन शिफ्ट भी होता है कुछ राजियों में जरूर होगा इसका असर कि आपने किसको कैंडिडेट दी है और फिर जो सीट सेडिंग आपका एलाइंस के साथ है वो बहुत मत्कुर हो जाता है खासकर यूपी में यदि आप जाए तो घोसी सीट जैसे पहले यदि हम लोग सर्वे जब जन्वरी महिन बिल्कुछ वह तो वह एक बहुत बड़ा कंसर्न था उसी तरह बिहार में भी देखे तो पहले लग रहा था कि बीजेपी खुछ जादे सीटों पर लड़ेगी तो बिहार में और अशा परफॉर्म कर सकती है लेकिन उन्होंने जो 2019 में जो फॉर्मूला था उसी फॉर्मू सब्सक्राइब बात करें इन सब सीटों के लिए बीजेपी के पास अच्छे कैंडिडेट का होना बीजेपी के लिए संभावना यहां पर जीत सकते है उसी तरह तमिलाडू में देखे जो जो सीटे हम लोग प्रिडिक्ट करें कि बीजेपी जीते बीजेपी ने एक्चली म आपना चैनले तो बीजेपी जीत सकती थी इसी तरह देखेंगे अलग अलग राजो में जहां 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 आप जाएंगे बीजेपी ने जहां पर अच्छा कैंडिडेट देदे दिया है यदि वहाँ पर उसका आधार नहीं है तो बीजेपी वहां अच्छा परफॉर्म कर अब जरा जरा सारी पार्टियों की पॉजिशन आपको बता देनी चाहिए विवर्स जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बता है मैं एक कंपैरिजन के साथ बता रहा हूँ बीजेपी 2019 पे 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस सांसत था हमारा सर्वे कह रहा है उसको आठ सीटों पर जीत हासिल कर सकती है मतलब साथ सांसत उसके जादा जीत करके आ सकते हैं त्रिलमूल कॉंग्रेस 22 थे पिछली बार इस बार 19 तीन सीटों का नुकसान ममतब इनर्जी को हो सकता है समाजबादी पार्टी की पिछली बा है दोज़ार 24 में 16 से घटकर 12 यानि 4 का नुकसान जेडि хот सकता है, DMK को 7 सीटों का नुकसान हो सकता है, 24 से घटकर वो 17 परा सकता हो अपना दल दो सपाचार यानि यहां जो स्कोर कार्ड रह सकता है वो रह सकता है NDA 76 और इंडिया गटबंदन चार मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताप तक उसको भरती जंता पाटी बीट कर रही है इंडिये 76 पर जाते हो पहुंचती दिखाई दे रही है हमें और इंडिया गट बंदन चार सीटें पर चारों की चारों सीटें सपाक किया है मैं बता दूँ आपको फिरोजाबाद मैंपुर खोसी और आजमगाड इंडिया वस्पर आता हूं जरुस्पर आता हूं गाजिया गाज़िपूर के सीट पानी जा रहे थे लेकिन फिलाल बातपा को जीते हुए दिखाया गया इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके ऐलाइज वो जीट हासिल कर रहे है अगर एक बर आपको आपको जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटें आइए ता पहले 14 में 71 सीटे भाजपा की अपनी जो आई थी हुथी अब बढ़ा करके उसको बहतर कर लिया जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटें ती गई है तो बीजेपी 72 आप समझे यूपी के सीटों में से जीट सकती है और चार सीट उसकी सायोग्यों को जात वहाला प्रूंग कैसी स्की बाखि अख सेक रडष है तो दोनओ सीटे बाहतն हो तो लगहाई बाकि भात टा बबागी दो सीटे में सीटें मुझे लगा रहा है झासकी जांगों कर लिवालास विगगए springs a upraak गाट की गउन कर्वान है नो ऑकि दो स्क्राइब भाधि क Origas मेंपूर और आजमगाड़ सीटे जी कर दोटार सीटे जी सकती है इसका नावा चो दोटें फिरोजाबाद और गुषी यह दोनों भार्याजनता पार्टी जीतेंगी और आप देखिना समाज़वाधिवाधियों विलेगी साघ्वाधियों को जीतेंगी जीतेंगी देखे ओवरॉल सीट एक बार बता दिनी चाहिए सौरब क्योंकि सारे के सारे आकड़े खुल गए है 543 सीट का ओपीनिन पोल हमने आपके सामने रख दिया है और इस वक्त इस ओपीनिन पोल से बड़ी खबर यह है कि 400 के आकड़े से कुछ कम में NDA रुक जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में बीजेपी की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यहां करा 343 का होगा 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे बीजेपी रुक रही है 343 सीटे बीजेपी अपने दम पर जीट सकती है जबकि आप ओवराल NDA की बात करेंगे तो 393 सीटे यहां NDA जीट सकता है 543 सीटों का यह पूरा ओपिनिन पोल हमने आपके सामने रख गिया है इतने सारे दलों को लय कुछ ओड़ गए कुछ रह गए शैंचूरी क्रॉस नहीं हो पा रही है शैंचूरी नहीं बना पाहे तहले है टो 19 पर इंडिया गटबंदन का भी इस में इसमें सावाजवाधी पाटी भी है इसमें लेट के लोग भी है, इसमें आरज़डी भी है, इसमें एनसीपी भी है, इसमें शरत पवार भी है, इसमें टीम के भी है, सबसे मद् बॉड़ आप सोचें कांग्रेस को कितना मिली होगी, इस पैनल में जब से हम लोग बिसक्रसन कर रहे हैं, हम सभी इस बात के परराजी थे कहांग्रेस पार्टी 50 से नीचे का आक्ड़ा रहेगा और हम लोग कै बोल रहे हैं थे कि 40 सीटों से ज्यादा कांग्रेस पार्टी नहीं जीत रही थी कल भी एक दूसरे सर्वे को 40-45 सिठ के बीची रख रही है यानि कि जो सबसे बड़ी दूर्दसा है दूर्दसा जो है वो राहूल गांदी की पार्टी को होने जा रहा है इस पूरे चुनाव का तेकर रही है और अब उससे भी नीचे 40 जो आप बार-बार कहते हैं कि अपने एतिहासिक नियुनतम पर गांदी को सूचना है कि आखिर ऐसी दुरदर्शा क्यों कंग्रेस पार्टी की हो गई है और उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरक्याशी से कटे हुए हैं उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है। भारत का मन वो नहीं है जो 1970 और 180 के दसक की राजनीती है। आज के दिन में राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी प्रकार की राजनीती को भारत में स्थापित करने की पुनर स्थापित करने की कोशिस कर रहे हैं। आने वाले दिनों में मेरा 20 साल का एजैंडा ये है, 5 साल का एजैंडा लो ये है, और वो कहा रहे हैं कि यह जो हम बचन दे रहे हैं, उस बचन के हम गारंटी दे रहे हैं, कि हम ऐसा करने जा रहे हैं। तो ये दोनों में फरक है और यही कारण है कि परिणाम जो है अब देखे ना नरेंदर मोदी की टेली देखे कहा जाकर के रुक रही है नरेंदर मोदी ने कहा था लक्ष दिया था एंडिये के लिए 400 और सर्वे बता रहा है कि एंडिये पहुंच सकता है 393-400 में केवल 7 का मतल यह वेरिवेल यह 400 के उपर जा सकता है 400 के उपर जा सकता है इसकी इसमें कोई अचरज नहीं होना चाहिए यही जिस प्रकार से भारतिय जनता पार्टी कोसिस कर रही है, जा चार सो बार केंद्रिय मंत्री वहां पर गए है, प्रधान मंत्री पिछले दो महिनों में इतनी बार जा चुके हैं, बुझादी बात आप कहर रहे हैं, चार सो पार हो सकता है, मैं कर रहूं, इस संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है, अब ही वो दूर का रास्ता दिखता है जब 393 पहुंच सकता है तो 400 क्यों नहीं पहुंच सकता सवाल तो यह है बारतियां पहुंच सकता है तो 40 सीति अद्यार के आख़ा भारतियांटा पार्टी को इतना पर्चेंट भूमत मिल आतों पदाल मंतरी मुझे जालिस तो दे रहे ना 40 सीति मिल रहे हैं तो इससे भी कम होँगी नहीं, 40 सिर्टे तो मुझे लगता है आज आएंगी कॉंग्रेस किसी भी तरह से रोक है, 45 के पूरे पर कॉंग्रेस कहते हैं, या बाकी लोग कहते हैं, भारतिया पंजन्टा पार्टी में जिसको पीक एक्सपिरियंस कहते हैं, हम एलेक्टोरल पॉलिटिक्स में, पीक कंशे खटनी किया, शेटनी किया मतलब जो आँके बता रहे हैं, करनाटक में सीटे कम हो रही है, स्मारास्थ में सीटे कम हो रहे हैý है कम हरा इन शबों के कंसीडर किया गया है, इसको पीक बढaur को पार्टी कोम्लीटिक्रियं पदैनंदां नहीं जो पाहली था उस दुबह आप कहने 310 माक्सिमम जाएगा मतलब इंडिया कटपन्दन 100 के पार और कॉंग्रेस आपकी रासे कॉंग्रेस का तो देखिए बहाल भी बरा है मैंने आपको पहले भी बारा था 51 के बाद अगर सबसे कम सीटों पर कॉंग्रेस कभी लड़ रही हैं चुनाव निदा करें 300 सीटों पर शायं sih 330 तो सब से कम सीटों पर चुनाव लडने जा रही है उसको अपने उडर भी ल्ड़सा नहीं है कॉंग्रेस को क्या होता है कि पार्टी को अपने उपर बहरोसा हो तो शायद जो है पार्टी में ऐसा लगता कि जो है वो कुछ कमाल गता कि लेकिन आपको आपकी कॉंग्रेस पार्टी को परप्दे देना चाहिए तो अगर वैसा होता है तो क्या पता कॉंग्रेस रिवाइब तो जो का इलेक्शन के बाद हुआ अब देखे अब 2024 की कोई बात चालेस आप दे रहे हैं चालेस से उपर मानेंगे चालेस से थोड़ा उपर हो सकती है देवेंद्र फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है 393 एंडिये और 343 भारती जिनता पार्टी जीत सकती है 370 का टार्गेट मोधी ने सेट किया था लेकिन 343 पीजेपी अपने दम पर आप देखेंगे जारावा लाल गन घोसी इनि सीटों को बीजेपी डिफकर्ट मान रही है और अब जाउनपूर की स्थिती भी क्योंकि ट्रेंग्लर फाइट किया है तो वहां भी बीजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाली स्थिती है तो पार्टी करें नितिकार ये मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है उन्हीं पर कैंपेन करते हैं तो फिर माहौल बनाते हैं और फिर वोटर अपने पक्ष में लेका आते हैं बीजेपी के एक दूसरी चिंता यह है क्योंकि अपोजिशन से चैलेंग्ज मिलता नजर नहीं आ रहा है अभी तक मिल नहीं रहा है तो बीजेपी कारकरताओं के साथ समस्य यह ह नहीं लेकिन अपने घर में थोड़ा निस्की जरूर रह सकता है उसका पार्टी को खामियाज उठाना पड़ सकता है तो यह भी एक चिंता है जिसको लेकर बीजेपी बार बार अपने कारकरताओं को यह बता रही है और इस पूरे चिंता को कैसे हल किया जा रहा है इसको आ तियार कर दिये लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं कि कई सारी सीटे हैं जैसे कि पहले मने आपको बता रहा है कि सारे रज्य हैं बाद गिजेपी को खुच चिंता है और कई सीटे उसको लग रही है कि वह फस रखती हैं कहीं पर टफ कॉमप्टीशन देखने को मिल रहा है तो वो आकड़ा नीचे मान कर चला जा रहा है या इससे आपकी गुंजाईश भी है 343 से देखे अभी तक तक मैंने पहले आपको कहा कि जब देश के प्रधान मंत्री ने अगर 370 का आकड़ा बीजेपी को दे दिया और 400 का आकड़ा गडवन्न के लिया से तो बीजेपी का हर कार करता है इसी लक्ष को मान कर चलेगा लेकिन मैं जो कच्चनाई की बात कर रहा हूं वह उन सीटों को लेके जो पार्टी के पास अपना फिडबैक है उन राज्यों के उन सीटों के बारे में वह हम बता रहे हैं जहाँ जादा मेहनत करने की जुरत है और ऐसे अनेक उदार अ ये एक बड़ा फर्क नज़र आता है कि बीजेपी अपनी कमियों को बहुत अल्ली अड्रेस करती है और उसके हिसाफ से समधान करती है मुदफन अगर का कैसी आप देख लें जैसे पार्टी को यह सफ़ासा फिल हुआ कि हाँ समस्य सकती है आपने देखा कि योगी एदेतना जोगी उपी में चत्रियों के सबसे बड़े चेहर बीजेपी के हैं उनको वहाँ पर डिपलाई कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार कीज़ा रही हैं उनको दूर क्या जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं यह जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था कि अभी कही साथ से आप देखें तो 370 बीजेपी के रहनितकार भी इमान के चल रहे हैं वह थोड़े ज्यादा दूर की कोड़ी है उसके बहुत में अपकर नहीं होगा उसके बारे में गिव अप कर दिया वह और दोर नेंगे आपको रहे तो इस बढ़ाने के लिए कि बढ़ाम के चलिकि बढ़ेंगे उडिसा में उसकी सीटे बढ़ेंगी, तमील नाडू में कुछ सीटे आएंगी, केरला में अगर आप देखें तो पार्टी का जो एक्चुल फीडबैक है, उसमें यह है कि अगर 60% कृष्टन ने वोट कर दिया, तो त्रिशूर वाली सीट है, सुएस गोपी जहां से करन लड़ रहे हैं, वो एक अच्छी स्थिती में हैं, लेकिन वो भी क्लियर कट जीत वाली स्थिती नहीं है, तो केरल में बीजेपी को बहुत जादा होप नहीं है, तो तेलंगाना में बीजेपी इमान का चलिए, कि वहां सो अपनी कुछ सीटों में इजदाफा कर लगी, बाकी राजियों के अगर बात करने तो जारखन में पार्टी इस बार मान के चल लगी कि इस बार वो सारी की सारी सीटे जटकनी की स्थिती में है, और ऐसा कारनामा वो कर पाएगी, बिहार में पार्टी की ये कोशिश है, कि पिछली बार का जो आकरा है उससे बहुत दूर उत्तरप्रदेश में पार्टी के अभी इसस्तिती है, उसमें पार्टी इमान के चल लिए कि एनिवर बिट्रीन 68 टु सेवनटी रह सकता है, इंडिये गडवंधन के लिहां से, और बाकी सीटों पे आपको और मेहनत करनी है, तो जहां पर आप मैक्सिमम थे, वहां पर तो म लेकिन पूरुष वोटर लगवाग पाटी के इंटर्नेट साल वे हुआ था उसमें 62 फिस्दी पीए मोधी को फिर से पथान मंतरी देखना चाहते हैं वो चीज बीजेपी के वहाँ पे ट्रम कार्ट हो सकता है तो इस तरह से रजवार बीजेपी ने आक्नन कर रखा है उसके लगदार काम किया जा रहा है जैसा आप असेस्मेंट की बात देविंद्र कर रहे थे टिकेट का जो वित्रण हुआ या टिकेट जिस तरीके से बाटे गए उमीदबार मैदान में उतारे गए इसका कितना मैत्वपूर्ण रोल आप मान रहे हैं जमीन पर जिससे वोटर्स क मैना में जब हमने किया था वो दिख रहा था कि बीजेपी वो सीट यादी खुद से लएगी तो जीट सकती है जब से उन्होंने राजबर की पार्टी को दिया तो वहां पे बहुत बड़ी चैलेंज है कि वहां पे जो बीजेपी के काईडर है वो उसको एक से नहीं कर रहा खासका साॉथ में, साॉथ में जिबह जिन जिन सीटों पर अच्छे कांड़ीडेट दे रहिए बीजेपी का वहां पहले सी थोड़ा बहुत जनाधार है तो बीजेपी के लिए वहां पर संभावना अंवाएट जाते इसत अदे बंड़ बात करे थे एक त्रिवनदम सीट क बात करें इन सब सीटों के लिए बीजेपी के पास अच्छे कैंडिडेट का होना बीजेपी के लिए संभावना यहां पर जीत सकते हैं उसी तरह तमिलाड़ु में देखें जो जो सीटें हम लोग प्रिडिक्ट करें आएंगे वीजेपी ने जहां पर अच्छा कैंडिडेट दे दिया है यदि वहां पर उसका आधार नहीं है तो बीजेपी वहां अच्छा परफॉर्म कर रही है लेकिन नौत में आप जैसे आएंगे नौत में जिस तरह का एक मोमेंटम उसमें वीजेपी के लिए के साथ बता रहा हूं बीजेपी 2019 पे 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस उपिनियन पोल के मताबिक कांग्रिस पार्टी 2019 पे 52 सीटों पर खड़ी थी ये 12 सीटों के नुकसान के साथ 40 पर आ सकती है और 40 के नीचे भी जा सकती है इसके ल इड़मूल कॉंग्रेस 22 थे पिछली बार इस बार 19 सीटों का नुकसान ममतब एनरजी को हो सकता है समाजबादी पार्टी की पिछली बार 5 सांसत जीते थे इस बार 4 जीत सकते है एक सांसत का नुकसान बसपा के 10 जीते थे पिछली बार इस बार 0 तो मायवती शून ने पर बार रही है ऐसा हमारा सर्वे इशारा कर रहा है जेडियू 16 सीटें जीती थी 2019 में और अब हमारा उपीनियम बोल कह रहा है 2024 में 16 से घटकर 12 पर यानि 4 का नुकसान जेडियू को हो सकता है 24 से घटकर 17 पर आ सकता है अपना दल दो सपा चार यानि यहां जो स्कोर कार्ट रह पहुंचती हुई दिखाई दे रही है हमें और इंडिया गटपंदन चार सीटें पर चारों की चारों सीटें सपाक किया है मैं अब बता दूँ आपको फिरोजाबाद मैनपुर घोसी और आजमगाड इंडिया उस पर आता हूं ज़र उस पर आता हूं पर कि गाजिया इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके ऐलाइज वो जीट हासल कर रहा है अगर एक बार हमको आप इवी बता दें अगर आपको जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटें आइए ताकि बीजेट नंबर में पता चल जा जा यूपी में पूरे पूरे इससे पहले 14 में 71 सीटे भाजपा की अपनी जो आइंती हुथी आप बढ़ा करके उसको बहत्तर कर लिया जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटें ती गई है तो बीजेपी 72 आप समझे यूपी के सीटों में से चीट सकती है और चार सीट उसकी सायोग्यो को जाती हुई वो दिखाई दे दे हैं अबावे एक एका समीर जी कॉमेंट मुझे लगता है कि दो सीटे और बारतियनता पार्टी के पक्ष में जुड़ियाएगी मुझे लगता है कि सिफ दो सीटे समाज़ादी पार्टी को मिलेगी एक मैंपूरी और एक अजबगर बाक जिते कर दो सीटे मुझे लग रहा है कि अजबगर में आजमगर में आजमगर में आपने खुछ माली बास्पा माली यहां पर आगे तो से मजबू तो तो सीट निकालेगे तो मैंपूर और आजमगर दो सीट अज़े निए के समाज़ादी पार्टी जी सकती है इसका और आप देखना समझवाधी पार्टी को दो सिटे मिलेगी और कॉंगरेसा खाता नहीं कुलेगा बार्चरण ता पार्टी चॉरता सिटे अपनी दम पर लेकर आईगी और दो सिटे सवयोगी जलोगी बीजेपी की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यहां करा 343 का होगा, 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है, लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे बीजेपी रुक रही है, 343 सीटे बीजेपी अपने दम पर जीत सकती है, जबकि आप overall NDA की बात करेंगे तो 393 सीट यहां NDA जीत सकता है 543 सीटों का यह पूरा opinion पोल हमने आपके सामने रख दिया है, इंडिया गटबंदन गावी बताईए, सैकड़ा नहीं छूपाया, इंडिया गटबंदन अगर 99 है, इसमें समाजवादी पार्टी भी है, इसमें लेफ्ट के लोग भी है, इसमें RJD भी ह इसमें शरत पवार भी है, इसमें DM के भी है, अब सूचे को कितना मिली होगी इस पैनल में जब से हम लोग discussion कर रहे हैं, हम सभी इस बात के पर राजी थे, कि कॉंग्रेस पार्टी पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से ज़्यादा कांग्रेस पार्टी नहीं जीत रहे हैं, कल भी एक दूसरे सर्वे में इस बात का जिक्र चल रहा था, कि कॉंग्रेस पार्टी 40-45 सीटों से ज़्यादा नहीं जीत रही थी, एक और बड़े प्रतिस्थान ने कॉंग जो आप बार बार कहते हैं कि अपने एतिहासिक नियूरतम पर पहुंचेगी बिलकुल, बिलकुल, तो वो तो होता हुआ इस बक दिखाई देरा, अब ये क्यों है, ये राहूल गांधी को सूचना है, सुनिया गांधी को सूचना है कि आखिर ऐसी दुरदशा क्यों कॉंग राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी भारत की नवज को समझने में असफल रहे हैं, उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरके से कटे हुए हैं, उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है, भारत का मन वो नहीं है, जो 1970 और 80 के दसक की राजनीती है, आज के दिन में राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी प्रकार की राजनीती को भारत में पुनर स्थापित करने की कोशिद कर रहे हैं, कम से कम 4 दसक जो हैं, वो हम आगे निकल गए हैं 5 दसक, और ऐसी इस्तिति में कॉंग् और में इतना कर दिया आने वाले दिनों में 20 साल का एजन्डा यह है, पात साल का एजन्डा लो यह है, और वो कह रहे हैं वे परेंडिने को धर्चत met की ने ने कहा था लक्ष दिया था एंडिया ठीनों, और सर्वे बता रहा ihrem कि एंडिये पहुँच सकता है 393, 400 में केवल साथ का मतलब ये वेरिवेल ये 400 के उपर जा सकता है 400 के उपर जा सकता है इसमें कोई अचरज नहीं होना चाहिए आप लगा लिजे बान लेते हैं कि 21 सीटों पर भारतिय जनता पार्टी तमिल नाडू में लड़ रही है एक स्थिती ऐसी आ सकती है इसे इंकार नहीं किया जा सकता है तो ये 400 पार हो जाएगा यही जिस प्रकार से भारतिय जनता पार्टी कोशिस कर रहे हैं चालीस मंत्रियों को डिप्यूट किया गया 400 बार केंद्रिये मंत्रियों वहां पर गए हैं प्रधान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके हैं पुझा दी बात आप कह रहा है 400 पार हो सकता है मैं कर रहा हूँ इस संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है अभी वो दूर का रास्ता दिखता है जब 393 पहुंसकता है तो 400 कुझ नहीं पहुंसकता है सवाल तो यह है विद्धा का चालिस सिटे पहुश्ति है बारत्य अंता पाटी को इतना पचेंट भूमत मिल रहा है जालिस तो दे रहे हैं ना जालिस सिटे इस से भी कम होंगी 40-45 कि भी कह सकते थे देखे इस पूरे आंक्रे में ये भी बात है कि जिस्को खहता संड़ है बिपक्ष कहता है या बाकी लोग कहते है भारतिये पांगे मैक्सम जिसको फिक एक्सपिरियंस कहते है हम थे पुछ चुके एप्ष पोच चुके रहां मिलें आपने किया भी बिहार के अंदर आपने च्छटनी किया कि इसको आइसा नहीं कि इसको पहले था वह उस पिक पर रही रहा है भारती जन्दा पाटी में वहाँ सीचे घट रहे है राव जी सहमत है सर्वे से लेगे मैं मानता हूं कि बीजेपी अपने दम पर जो है वो 310 तक मैक्समुम जो है हम सर्वे तेरा 343 आप कहने 310 तक मैक्समुम जाएगा मतलब इंडिया कटपंदन 100 के पार और कॉंग्रेस आपकी रासे पचास के उपर को आपकी कॉंग्रेस बीका तो अब अलग हटना चाहिए गांधी परिवार को ठोड़ा चाहिए तो अगर वैसा होता है तो क्या आपका हूँ आपका को पता कॉंग्रेस रिवायगा अब देखे अब 2024 की कोई बात नहीं अब डबा गोल होगा है चालिस आप दे रहे हैं 40 से उपर मानें या 40 से का या 40 से थोड़ा उपर हो सकते देवेंदर भी हमारे साथ बने हुए देवेंदर फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है पार्टी के तरफ से भी चला जा रहा है आकलन ना कहें तो ज्यादा बेतर है क्योंकि पार्टी के जो रहन इतिकार है वो मान रहा है कि कई जगह पे बहुत ज़्यादा चैलेंजेज हैं और चैलेंजेज के पीछे फैक्टर्स अलग-अलग हैं जैसे महाराष्ट को लेकर मान रही है और अब जाउनपूर की स्थी भी क्योंकि ट्रेंग्लर फाइट किया है वहां भी बीजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाली स्थी है तो पार्टी करने इतिकार यह मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है उन्हीं बीजेपी के एक दूसरी चिंता यह है क्योंकि अपोजिशन से चैलेंग्लर नजर नहीं आ रहा है अभी तक मिल नहीं रहा है तो बीजेपी कारकरता हों पार्टी के खिलाप तो जाएगा नहीं लेकिन अपने घर में थोड़ा निस्क्रियर ज़रूर रह सकता है उसका पार बार अपने कारकरताओं को यह बता रही है और इस पूरे चिंता को कैसे हल किया जा रहा है इसको आप देखें तो केंद्रबिंदु में पीए मोधी हर जगर जाकर यह बता रहे हैं कि आपको मुझे देखना है देश के प्रधान मंद्र को वोट करना है हमारे रिपोर्ट का आपको बता है कि सारे रज्य हैं और इंदाज्यों में स्पेसिफिक सीट की बात करने जैसे करनाटक में सातार सीटे हैं पार्टी ने से चिनित कर रखा है जहां पर उनके बहुत जादा मेनत करने की जूरत है मध्यपरदेस में लगबग महाराश में लगबग 1560 के आसपास जहां पार्टी को बहुत जा जा रहा है या इससे आपकी गुंजाईश भी है 343 से अभी तक मैंने पहले आपको कहा कि जब देश के प्रधानमंत्री ने अगर 370 का आकड़ा बीजेपी को दे दिया और 400 का आकड़ा गडवन्दन के लिए आसे तो बीजेपी का हर कारकरता इसी लक्ष को मान कर चलेगा लेकिन मैं जो कठनाई की बात कर रहा हूं वो उन सीटों को लेकर जो पार्टी के पास अपना फिडबेक है उन राज्यों के उन सीटों के बारे में वो हम बता रहे हैं जहां जादा मेहनत करने के जुरत है और ऐसे अनेक उदार अनेसे होते है जब पार्टी शुरू में एक डे मीने पहले जिन सीटों को डिपकल्ट मालती है फाइनली आप देखेंगे तो उसे विक्ट्री हो जाती है कि पार्टी के पास दो तरीका रहता है एक तो यह कि आप बीमारी की पहचान करें और जैसे बीमारी की पहचान होती है वहां पर आप के हैं उनको वहां पर डिपलाई कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार की जा रही हैं उनको दूर क्या जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं कि जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि अभी के इस आप साथ आप देखें तो 370 बीजेपी के रहनितकार भी करने के लिए पॉजिटिव साइट पर बीजेपी को किन किन राज्यों से और कैसी अप्रत्याशिक नतीजों की उम्मीद है उसमें दो चीज़ा सौरब एक तो यह कि पहले अगर हम यह नहीं मान सकते हैं कि बीजेपी जिन राज्यों में चुनौती वाली सीटे जिन सीटों को मान रहे हैं उसके बारे में गिव अप कर दिया है वह गिव अफ ही हो जागा है जैसे वह यूपी की जिन सीटों का हम भी दरा रहन देके gelsा нос की बात करिया हैं तो उस बढ़ाने कि लिए बेंगोल में उसकी सीटे बढ़ेंगी औडिसा में उसकी सीटे बढ़ेंगी तमील फीडबेक है उसमें यह है कि अगर 60% किष्टन ने वोट कर दिया तो त्रिशूर वाली जो सीट है सुएस गोपी जहां से चुनाव लड़ रहे हैं वो सीट जीती आ सकते हैं लेकिन 60% नहीं 60,000 किष्टन वोट आने चाहिए बीजेपी के पक्ष में जो कि आसान काम नहीं कि आ है वहां से अपने कुछ सीटों में इज्दाफा कर लगी बाकी राजियों के अगर बाद करने तो जहार खंड में पॉर्ट जटिती में सारी सटी है ज्ड़कनी की स्थिती में और ऐसा कर आबार में लेगी आग Byeassi कि क् यह कोशिश है कि पारी जो आकरा है उससे बहु कि पार्टी को बहुत साथ मेहनत करना पड़ा है और पार्टी का अपना जो फिडवैक है उसके इसाब से महिला है जो स्टेट के तरफ से गारेंटी दिया गया है उनने उनका जुकाओ थोड़ा कॉंगेस के तरफ जादा था वो बीजेपी के लिए कंसर्ण था लेकिन ठीक है भाविश जैसा अभी असेस्मेंट की बात देविंद्र कर रहे थे टिकेट का जो वित्रण हुआ या टिकेट जिस तरीके से बाटे गए उमीदवार मैदान में उतारे गए इसका कितना महत्वपूर्ण रोल आप मान रहे हैं जमीन पर जिससे वोटर्स का मन शिफ् जिफ सकती है जब से उन्होंने राजबर की पार्टी को दिया था वहां पे बहुत बरी चैलेंज है कि वहां पर जो बीजेपी के काईडर है वो उसको एकसेप्ट निकर रहा है साइद इसलिए आपने एक वाइडल वीडियो देखा हुआ कि कैसे बिलकुल वह तो वह एक ब सीटों पर अच्छे कैंडिडेट दे रही है बीजेपी का वहां पहले सीरी थोड़ा बहुत जनाधार है तो बीजेपी के वहां पर संभावना ही बढ़ जाते इस तदेवेंद बात करेते एक तिवेंदल सीट की बात करेते या पतानम ठिट्टा की बात करेते इन सब सीटो बात करेते कि रामनात्पूरा में रामनात्पूरा में जो अच्छा कैंडिडेट दिया है यदि वहां पर उसका आधार नहीं हुए तो बीजेपी वहां अच्छा परफॉर्म कर रहे है लेकिन नौत में आप जैसे आएंगे नौत में जिस तरह का एक मोमेंटम उसमें फिर भी वहां पर यदि बहुत ज्यादा नाराजगी है तो फिर इंपोर्टेंट रोल प्ले करेंगे अब जरह सारी पार्टियों की पोडिशन आपको बता देनी चाहिए वीवर्स जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बताया है मैं एक कमपैरिजन के साथ ब अगर आगे बात करें आमादनी पार्टी के पास एक सांसत था हमारा सर्वे कह रहा है उसको आठ स्टीटों पर जीत हासिल कर सकती है मतलब साथ सांसत उसके जादा जीत करके आ सकते हैं त्रिलमूल कॉंग्रेस बाइस थे पिछली बार इस बार उन्नेस तीन सीटों का नुक सोला सीटें जीती थी तीन दोजार उन्निस पे अब हमारा उपिन्यमू बूल कह रहा है दोजार चौबीस में सौला से घट कर बारा पर यानि चार का नुकसान झेडियू को हो सकता है डीम्के को साथ सीटों का नुकसानwo सकता है 20 से घट कर वो 17 पर आ सकता है अपना दल 2 सब्सक्राइब दिखाई दे रही है और इंडिया गटबंदन चार मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताप तक उसको भरती जंता पार्टी बीट कर रही है एंडिये सब्सक्राइब दिखाई दे रही है हमें और इंडिया गटबंदन चार सीटों पर चारों की चारों सीटे सपाक किया अब बता दूँ आपको फिरोजाबाद मैंनपुर खोसी और आजमगाड या उस पर आता हूं गाजिपूर के सीट पानी जा रही है लेकिन फिलाल बातपा को जीते में दिखाया गया इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेप या उसके ऐलाइस वो जीत हासिल कर रहा है अगर एक बर आपको आपको जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटे आइए ताकि बीजेपी का एक्जाट नमबर में पता चल जा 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 यूपी में प पड़ा करके उसको बहत्तर कर लिया जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटें ती गई है तो बीजेपी 72 आप समझे यूपी के सीटों में से जीत सकती है और चार सीट उसकी सायोग्यों को जाती हुई वो दिखाई दे रही है बावे एक एका समीर जी कॉम मुझे नगजए लगए मैंपूरी तो गड़े ने कोई दो रहा है और मुझे लगए लगने गड़में गुढदक ने के लिगक मायवति ने कोई कंड़धी नहीं तो दी जाएगे लगए कि लिगए पर ही दोग भी दे मुझे लगज़ रहे है तो सब्भोजन समाज़ पार्टी को एक इंडिड देवी देगी तबी मुझे लगता है कि आजमगाड को समाज़ाधी पार्टी का गड़ रहा है तो मेनपूर और आजमगाड दो सीट सिके जो समाज़ाधी पार्टी जी सकती है इसके आनाव चो दो सीटे फिरुजाबाद और घुसी यह दोनों भारजानता पार्टी जीतेगी और आप देखना समझवाधी पार्टी को दो सीटे मिलेगी और कॉंग्रेसा खाता नहीं कुलेगा बारजानता पार्टी चोरतर सीटे अपसी दंपर लेकर आएगी और दो ओपीनिन पोल से बड़ी खबर यह है कि 400 के आकड़े से कुछ कम में NDA रुक जाएगा 393 सीटे NDA हासिल कर सकता है और अपने आप में BJP की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यह आकड़ा 343 का होगा 370 का टारगेट BJP ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पी अगर आप यह जोड़ा इतने सारे दलों को लाए कुछ और गए कुछ रहे गए सेंचुरी क्रोस नहीं हो पारिये सेंचुरी नहीं बना पाई ते 990 के इंडिया गटपन्दन अगर 99 है इसमें समाजवाधी पटी भी है इसमें लेफ्ट के लोग भी है इसमें न्सी पीव इसमें शरत पवार भी है इसमें डियेम के भी है सबसे मत अब सुचे कॉंग्रेस को कितना मिली होगी सब देखे इस पैनल में जब से हम लोग बिसक्रसन कर रहे हैं हम सभी इस बात के पर राजी थे कॉंग्रेस पार्टी पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई वोल रह थे कि 40 सीटों से ज्यादा कॉंग्रेस पार्टी नहीं जीच रही ती एक और बड़े क्रतिस्थान ने को कंग्रेस के लिए सर्वे कर आया था वो भी कंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है यानि कि जो सबसे बड़ी दूर्दसा है दूर्दसा जो है वो राहूल गांदी की पार्टी को होने जा रहा है इस पूरे चुनाओं का टेकर रही है और अब उससे भी नीचे पार्टी जो आप बार बार कहते हैं मैं तो 38-38 बोलते रहा हूँ आपने एतिहासिक नियूनतम पर पहुँचेगी बिल्कुल तो वो तो होता हुआ इस वक्त दिखाई देरा अब ये क्यों है ये राहूल गांदी को सूचना है सुनिया गांदी को सूचना है कि आखिर आपने विश्वास को दिया जनता का राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी भारत की नवज को समझने में असफल रहे है उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरके से कटे हुए है उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है भारत का मन वो नहीं है जो 1970 और 80 के दसक की राजनीती है आज के दिन में राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी परकार की राजनीती को भारत में स्थापित करने की पुनर स्थापित करने की कोशिस कर रहे है कम से कम 4 दसक जो है वो हम आगे निकल गए हैं 5 दसक और ऐसी इस्तिती में कॉंग्रेस पार्टी की जो दुर्दसा देख रहे हैं वो भारत की नब्ज नहीं पकड़ने का ही कारण है एक तरफ नरेंद्र मोदी जो है उनको 2046 में विक्सित भारत का स्वपने दिखा रहे हैं औ आने वाले दिनों में मेरा 20 साल का एजेंडा ये है 5 साल का एजेंडा लो ये है और वो कह रहे हैं कि यह जो हम बचन दे रहे हैं उस बचन के हम गारंटी दे रहे हैं कि हम ऐसा हम करने जा रहे हैं तो यह दोनों में फरक है और यही कारण है कि परिणाम जो है आप देखे न नरेंदर मोधी की टैली ते कि कहा जा कर गर रुक रही है, नरेंदर मोधी ने कहा था लक्ष दिया था, NDA के लिए 400 और सर्वे बता रहा है कि NDA पहुँच सकता है 393 400 में केवल 7 का मतलब ये वेरिवेल ये 400 के उपर जा सकता है, 400 के उपर जा सकता है, इसमें कोई अच्रज नहीं होना चाहिए आपके सर्वे में तीन सीटें भारतिये जनता पार्टी को तमिल नाडू में दिया गया है जब कि यहां सभी लोगों का कहना था कि एक स्थिती ऐसी आ सकती है, इसे इंकार नहीं किया जा सकता है यही जिस प्रकार से भारतिये जनता पार्टी कोसिस कर रहे हैं, चालीस मंत्रियों को डिप्यूट किया गया, 400 बार केंद्रिये मंत्री वहां पर गये है प्रधान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके है, आप किया रहे है, 400 बार हो सकता है मैं करूँ इस संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है, अभी वह दूर का रास्ता रिखता है जब 393 पहुंच सकता है, 400 क्यों नहीं पहुंच सकता, सवाल तो यह है जब 40 के पहुंच सकता है, 40 के बार जाता है, इस पूरे आंक्रे में यह भी बात है, जो खहता है या बाकी लोग कहते है, भारतीय प्रण्टार पारटी में, मैक्समिम में जिसको पीकश्पीश करते हैं अलएक्स्पीरियți में, पीक उसको पोलेग जूरियेनस तर पूँच चुके है, वहां से आपने छट्नी किया है, बिहार के झालि किया चटनी की है मतलब जो आंके बता रहे हैं करनाटक में सीटे कम हो रही है वहां भी सीटे कम हो रही है springs इन सबों को सबसे कम सीटों पर चुनाव लडने जा रही है, उसको अपने उपर भरोसा नहीं है, क्या होता है कि पार्टी को अपने उपर भरोसा हो, काडर की उपर भरोसा हो, तो शायद जो है, पार्टी में ऐसा लगता कि जो है, वो कुछ कमाल गता, कोई सला आपकी कॉंग्रेस पार्टी को परप्दे देना चाहिए, तो अगर वैसा होता है, तो क्या पता कॉंग्रेस रिवाइब को अब देखें, अब देखें, अब 2024 की कोई बात नहीं है, अब आप दे रहे हैं, चालिस से उपर मानेंगे, चालिस सिकार, या चालिस से थोड़ा उपर हो सकते, देवेंदर भी हमारे साथ बने हुए, देवेंदर फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है, 393 NDA और 343, भारती जंता पार्टी जीत सकती है, 370 का टार्गेट मोदी ने सेट किया था, लेकिन 343 पीजेपी अपने दम पर जीत सकती है, यही आंकलन लेकर चला जा रहा है, इस वक्त पार्टी के तरफ से भी? इन सीटों को बीजेपी डिफिकर्ट मान रही है, और अब जाउनपूर की सीटी भी क्योंकि ट्रेंगलर फाइट किया है, वहां भी बीजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाली सीटी है, तो पार्टी के रहा हैं कि कई स्टेट्स ऐसे हैं, जहां पर बहुत साइज सीटे फस पिर माहौल बनाते हैं और फिर वोटर अपने पक्ष में लेकर आते हैं, बीजेपी एक दूसरी चिंता यह है, क्योंकि अपोजिशन से चैलेंग मिलता नजर नहीं आ रहा है, अभी तक मिल नहीं रहा है, तो बीजेपी ए कारकर्टाओं के साथ समस्या यह होती है, कि जैसे पोजिशन से उन्हें चैलेंज मिलता है, वो और दुगुने उत्सास से लग जाते हैं, फिर अपने ग्रिवांसेज वो किनारे कर देते हैं, अन्यथा अगर सिटिंग कैंडिडेट को लेकर उनके अंदर ग्रिवांसेज हैं, तो उनके हावी होने का खत्रा इस रूप में र हर जगर जाकर ये बता रहे हैं, कि आपको मुझे देखना है, देश के पधार मंदर को वोट करना है, 2047 के लिए वोट करना है, हमारे रिपोर्ट कार्ट पर वोट करना है, हमारे आगे के विजन पर वोट करना है, और कमल का फूल देखना है, या फिर हमारे सही होगी को दे है मंद्र प्रदेश में लगबाग महाराश में लगबाग 15-16 के आसपास ऐसी सीटे हैं जहां पार्टी को बहुत जादा मेनुत पर चिनता है और कई सीटे उसको लग रही है कि वह फस रखती है कहीं पर टफ कॉंप्टीशन देखने को मिल रहा है तो जो आकड़ा हमने दिख की बात कर रहा हूं वो उन सीटों को लेकि जो पाटी पास अपना अपना फिट बेक है उन राजियों के उन सीटों के के बारे में बता रही हैं जहां जाधा मेनत करने की जोडरत है और ऐसे और अब तो देखेंगे तो कि बीजेपी अपनी कमियों को बहुत अल्ली अड्रेस करती है उसके हिसाफ से समधान करती है मुदफन गर का केसी आप देख लें जैसे पार्टी को फ़ाँ सा फिल हुआ कि यहाँ चत्रिय एक समझ से आऊ सकती है आपने देखा कि योगी एदेतनाज योगी उपी में चत्रियों के सबसे बड़े चेहर बीजेपी के हैं उनको वहाँ पर डिपलाई कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार कीज़ा रही है उनको दूर किया जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं कि जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था कि अभी के ही साथ से आप देखें तो 370 बीजेपी के रहनितकार भी मान के चल रहा है कि वो थोड़े ज्यादा दूर की कोड़ी है उसके बहुत में अपकर नहीं होगा कि बी जेपी जिन राज्यो में चुनौ ऑली शीटे जिन सीटें इसके बारे में गिव अप कर दिया वो गिव भॉप ही हो जागा जैसे भी के उजिशे बारे की जिन सीटों को दारेंदेंदेंके बात कर रहे हैं वियारे की सायओ आफे के बात कर रहेblock करʰहें उडिसा में उसकी सीटे बढ़ेंगी, तमील नाडू में कुछ सीटे आएंगी, केरला में अगर आप देखें तो पार्टी का जो एक्चुल फीडवेक है, उसमें यह है कि अगर 60% कृष्टन ने वोट कर दिया, तो त्रिशूर वाली सीट है, सुएस गोपी जहां से परण लड़ रहे हैं, वो एक अच्छी स्थिती में हैं, लेकिन वो भी क्लियर कट जीत वाली स्थिती में हैं, तो केरल में बीजेपी को बहुत जादा होप में है, तेलंगाना में बीजेपी एमान का चलिए, कि वहां सो अपनी कुछ सीटों में इजदाफा कर लगी, बाक में बाकि सीटों पर आपको और मेहनद करनी है, तो अवजा भाल पर मैक्सिमम्न थे, वहारें उसे रिटर्ट करना है करना है, करनाथक में बड़ी समझा सवावं यह रवी मिहनद करना पड़ आ है, पंपना फिट्वैक हैं उसके घेघा से महिला जो स्टेट के तरफ से गा कर रखा है उसके लगतार काम किया जा रहा है स्वारों चीक है भाविश जैसा आप असेस्मेंट की बात देविंद्र कर रहे थे टिकेट का जो वित्रण हुआ या टिकेट जिस तरीके से बाटे गए उमीदवार मैदान में उतारे गए इसका कितना महत्वपूर्ण रोल आप जैसे पहले यदि हम लोग सर्वे जब जन्वरी महिना परवरी महिना में जब हमने किया था वो दिख रहा था कि बीजेपी वो सीट यदी खुद से लह रहेगी तो जीत सकती है जब से उन्होंने राजबर की पार्टी को दिया था वहां पे बहुत बरी चैलेंज जी आए क कि वहां पर जो बीजेपी के काईडर है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है साइड इसले आपने एक वाइडल वीडियो देखा हुआ कि कैसे बिल्कुल वह तो वह एक बहुत बड़ा कंसर्न था उसी तरह बिहार में भी देखे तो पहले लग रहा था कि बीजेपी खु को आपके बढ़ गुणा परिखे बाद करें तरह में जूझा करें अच्छे कंडिडेट का हो जीत सकते उसी तरह तमिलारू में जो जो सीट्फें हम लोग प्रिडिक्ट करें कि बीजेपी दिया है जैसे हम लोग आज बात करें आज कि रामनाथ पूरा नाथ प्यार नु जो अपना चैनल जीट सकती ती इसी तरह देखेंगे अलग लग राजों में जहां जहां जाएंगे वीजेपी ने जहां पर अच्छा कैंडिडेट दिया है यदि वहां पर उसका आधार नहीं हुई है तो बीजेपी वहां अच्छा परफॉर्म कर रही है लेकिन नौत में आ ज्यादा नाराजगी है तो फिर इंपोर्टेंट रोड बले करेंगे अब जरह सारी पार्टियों की पोजिशन आपको बता देनी चाहिए वीवर्स जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बताया है मैं एक कंपारिजन के साथ बता रहा हूँ बीजेपी 2019 पे त 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस उपिनियन पोल के मताबिक कांग्रेस पार्टी 2019 पे 52 सीटों पर खड़ी थी ये 12 सीटों के नुकसान के साथ 40 पर आ सकती है और 40 के नीचे भी जा सकती है इसके लावा अगर आगे बात करें आम आदनी पार्टी आम आदनी पार्टी के पास एक सांसत था हमारा सर्वे कह रहा है उसको आठ सीटों पर जीत हासिल कर सकती है मतलब साथ सांसत उसके जादा जीत करके आ सकते हैं त्रिड़मूल कॉंग्रेस 22 थे पिछली बार इस बार 19 तीन सीटों का नुकसान ममताब इनर्जी को ह सकता है समाजबाधी पार्टी के पिछली बार पांच सांसत जीते थे इस बार चार जीत सकते हैं एक सांसत का नुकसान बसपा के दस जीते थे पिछली बार इस बार जीरो तो मायावती शून ने पर आ रही है ऐसा हमारा सर्वे इशारा कर रहा है जेडियू 16 सीटें जीती 2019 में और अब हमारा उपीनियम बूल कह रहा है दोजार 24 में 16 से घटकर 12 पर यानि 4 का नुकसान जीडियू को हो सकता है डीमके को 7 सीटों का नुकसान हो सकता है 24 से घटकर 17 पर आ सकते हो अपना दल दो सपा चार यानि यहाँ जो स्कोर कार्ड रह सकता है वो रह सकता है इंडिया गटपंदन चार सीटों पर चारों की चारों सीटे सपाक किया है अब बता दूँ आपको फिरोजाबाद मैनपुर खोसी और आजमगड अगर पूचा जाया है लेकिन फिलाल बातपा को जीटे वह दिखाया गया इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीज कितना है ओवरल सेवेंटी टू बीजेपी है चार एलाइस पाटी का है इससे पहले 14 में 71 सीटे भाजपा की अपनी जो आई थी मुथी आप बढ़ा करके उसने उसको बहत्तर कर लिया जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटे दी गई है तो बीजेपी सेव लगा कि अचीठ एस जिघा बार्तियन अफरी आदापाटी के पख में जुड़िया जुड़ियाए सिफ दो सीटे आपाटी जो दो सीटे समाधवादी पार्टी को बिलेगी एक मेंचपुरी ओर एक आजमगर्ण बाकी दो फिरोजवाद आजिए बाकी बाकी दो सीटे बा आजमगर में आजमगर में आपने का गुद्धू जमाली बस्पामाली यहां आगे तो इसे मजबूत अपने कोई कंडिड़ेट नहीं दिया है लेकिन अपना बड़ा होल्ड रहा है वहां पर तो समा बहुजन समाजपाटी को कंड़एवी देगी तब भी लगता है कि समाजपाटी को दो सीटे मिलेगी और कॉंगर सा खाता नहीं कुलेगा बाते अंता पार्टी 14 सीटे अपने आपके सामने रख दिया है और इस वक्त इस ओपीनियन पोल से बड़ी खबर यह है कि 400 के आखड़े से कुछ कम में एंडिये रुख जाएगा 393 सीटे अंडिये हासिल कर सकता है और अपने आप में बीजेपी की सीटों की अगर आप बात करेंगे तो यहां करा 343 का होगा 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे बीजेपी रुक रही है पर है जब से खुछी नहीं बना पाई यहिए इस पर स्कोर टिका हूँ इंडिया गठबंदन अगर 99 इसमाजवादी पारदी भी इसमें लेट के लोक भी है इसमें इसमें एन्सीप भी है इसमें शरत पवार भी है इसमें डीयम के भी है अब सुचे को कितना मिली होगी सब देखे इस पाइनल में जब से हम लोग बिसक्रसन कर रहे हैं हम सभी इस बात के पर राजी थे कॉंग्रेस पार्टी 50 से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से ज़्यादा का जिक्र चल रहा था कि कॉंग्रेस पार्टी 40-45 सीटों से जाजा नहीं जीत रही थी एक और बड़े प्रतिस्थान ने कॉंग्रेस के लिए सर्वे कराया था वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है यानि कि जो सबसे बड़ी दूर्दसा है दूर्दसा जो है वो राहूल गांदी की पार्टी को होने जा रहा है 2014 में लोएस तब आया था 44 और अब उससे भी नीचे 40 जो आप बार बार कहते हैं कि अपने अपने एतिहासिक नियूर्टम पर पहुंचेगी बिल्कुल बिल्कुल तो वो तो होता हुब इसलिए है कि भारत की नफ्य को समझने में असफल रहे है उनको जमीनी सचाई से वो पूरी तरके से कटे हुए है उनको पता नहीं है कि भारत का मन आज के दिन में बदल गया है भारत का मन वो नहीं है जो 1970 और 80 के दसक की राजनीती है आज के दिन में राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी भारत में 1970 और 80 के मंडल राजनीती और उसी प्रकार की राजनीती को भारत में स्थापित करने क पुनर स्थापित करने की कोशिस कर रहे हैं कम से कम चार दसक जो है वो हम आगे निकल गए हैं पांच दसक और ऐसी स्थिति में कॉंग्रेस पार्टी की जो दुर्दसा देख रहे हैं वो भारत की नफ्ज नहीं पकड़ने का ही कारण है एक तरफ नरेंद्र मोदी जो है उनको दो हजार से तालिस में विक्सित भारत का स्वप ने दिखा रहे हैं और स्वप नहीं नहीं दिखा रहे हैं कर रहे हैं मैंने इतना कर दिया है आने वाले दिनों में मेरा 20 साल का एजेंडा ये है 5 साल का एजेंडा लो ये और वो कह रहे हैं कि यह जो हम बचन दे रहे हैं उ यह पहुँच सकता है 393, 400 में केवल 7 का मतलब ये very well ये 400 के उपर जा सकता है, 400 के उपर जा सकता है, इसमें कोई अचरज नहीं होना चाहिए, आपके सर्वे में तीन सीटें भारतिय जनता पार्टी को तमिल नाडू में दिया गया है, यदि मान लेते हैं कि यही जिस प्रकार से भारतिय जनता पार्टी कोसिस कर रहे हैं, चालीस मंत्रियों को डिप्यूट किया गया, 400 बार केंद्रिय मंत्री वहां पर गये हैं, प्रधान मंत्री पिछले दो महीनों में इतनी बार जा चुके हैं, आप कह रहे हैं, 400 पार हो सकता है, मैं कर रहा हूँ, इस संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है, अभी वो दूर का रास्ता दिखता है, जब 393 पे पहुंच सकता है, 400 क्यों नहीं पहुंच सकता है, सवाल तो यह है, बार जांटा पार्टी पार्टी को इतना परचंट भूमत मिल रहा है तो पदान मंत्री मुझे जाविस तो दे रहे हैं, चालिस सीटी मिल रहे है, तो इससे भी कम होँगी, मुझे लगता है, आज आएंगी कॉंग्रेस किसी भी तरह से रोक है, 35-40 के विजमें कहीं नहीं कर दिया कि किस चालिस आप बिल्कुल मुझे लगता है, लेकिन एक बड़ी साथ है 40-45 भी तो कह सकते थे 40 के पर कॉंग्रेस किसी आरत में निचाने वादी है इस पूरे आकड़े में यह भी बात है कि जिसों घरता साना विपक्ष करता है यह बाकी लोग कहते है भारतीय पंजन्टा पार्टी में जिसको पीक एक्सपरियंस कहते हैं हम एलेक्टोरल पॉलिटिस में, पीक एक्सपरियंस तक पहुँच चुकी है वहां से आपने चटनी ही किया है बिहार के अंदर आपने चटनी किया है इसको इसको पाहले था वो उस पिक पर रही रहा है भारतीय जन्ता पाटी नहीं वहां भी सीटे घट रही है राव जी सहमत है सर्वे से मैं मानता हूं कि बीजेपी अपने दम पर जो है वो 310 तक मैक्समुम जो है वो जाएगा सर्वे देरा है 343 आप कहने 310 तक मैक्समुम जाएगा मतलब इंडिया कटपंदन 100 के पार और कॉंग्रेस आपकी रासे कॉंग्रेस का देखे बहाल भी बड़ा है मैंने आपको पहले भी बढ़ा था 51 के बाद अगर सबसे कम सीटों पर कॉंग्रेस कभी लड रही है चुनाव तो इन चुनाव और 300 सीटों पर शायदा है 330 330 तो सबसे कम सीटों पर चुनाव लडने जा रही है उसको अपने वपर भरॉसा नहीं है क्या होता है कि पार्टी को अपने वपर भरॉसा हो काडर के उपर भरॉसा हो तो शायद पार्टी में ऐसा लगता है कि जो है वो कुछ कमाव गप कि काफी सारे लोग के गार Records Hub तो अगर वैसा होता है तो क्या पता कॉंग्रेस रिवाइब वो तो जो का एलेक्शिन के बाद हुआ अब देखें अब 2024 की कोई बात नहीं अब दबागूल होगे जो बात होगी है वो गजा 29 की बात हो दो चालेस आप दे रहे हैं 40 से उपर मानें या 40 से थोड़ा उपर हो सक देवेंदर भी हमारे साथ बने हुए देवेंदर फाइनल आकड़ा हमने दिखा दिया है 393 NDA और 343 भारती जनता पार्टी जीत सकती है 370 का टार्गेट मोदी ने सेट किया था लेकिन 343 पीजेपी अपने दम पर जीत सकती है यही आंकलन लेकर चला जा रहा है इस वक्ट पार्टी के तरफ से भी और टार्गेट लेकर चला जा रहा है आकलन ना कहें तो ज्यादा बेतर है क्योंकि पार्टी के जो रहनितिकार है वो मान रहा है कि कई जगह पे बहुत जादा चैलेंजेज हैं उन चैलेंजेज के पीछे फैक्टर्स अलग-अलग हैं जैसे तो पार्टी के रहनितिकार ये मान कर चल रहा है कि कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर बहुत साइज सीटे फसी हुई है उन्हीं पर आपको काम करना वाज इसमें कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई अनिज्वल चीज है इस लिहास से कि अगर यह इतना सर्टेन होता तो फिर पदा क्योंकि अपोजिशन से चैलेंग मिलता नजर नहीं आ रहा है अभी तक मिल नहीं रहा है तो बीजेपी एक कारकरताओं साथ समस्य यह होती है कि जैसे अपोजिशन से उन्हें चैलेंज मिलता है वो और दुगुने उतसा से लग जाते हैं फिर अपने ग्रिवांसेज वो कि पूरे चिंता को कैसे हल किया जा रहा है इसको आप देखें तो केंद्रबिंदु में पिए मोधी हर जगह जाकर यह बता रहे हैं कि आपको मुझे देखना है पड़ान मंतर को वोट करना है 2000 से लिए वोट करना है हमारे रिपोर्ट कार्ट पर वोट करना है और कमल का फूल देखना है या फिर हमारे सही होगी को देखना है तो यह एक बड़ी वज़ा है जिसके चलते हैं बीजेपी इस प्रकार के स्टेडिया थियार कर रही है लेकि इसमें कोई दोरा नहीं कि कई सारी सीटे हैं जैसे कि पहले मैंने आपको बता रहा है कि सारे रज्य हैं और इंदा नीचे मान कर चला जा रहा है या इससे आपकी गुंजाइश भी है 343 से देखे अभी तक मैंने पहले आपको कहा कि जब देश के प्रधान मंत्री ने अगर 370 का आकड़ा बीजेपी को दे दिया और 400 का आकड़ा गड़वनन के लिए आसे तो बीजेपी का हर कारकरता इसी खरकी लक्ष को मान कर चलेगा लेकिन मैं जो कषणाई की बात कर रहा हूं वो उन सीटों को लेके जो पार्टी पास अपना फिड-बैक है उन राजियों के वहारे में बता है जहां जादा मेहनद क dob करने की जब पार्टी शुरुु में एक डिक मीने पहले जिन सीटों को त पार्टी के पास दो तरीका रता है एक तो यह कि आप बीमारी की पहचान कहरें दियसे पार्टी को यह फिल हुआ कि यहाँ समझे से आऊ सकती है आपने देखा कि योगी एदेतना जो यूपी में चत्रियों के सबसे बड़े चेर बीजेपी के हैं उनको वहाँ पे डिपलाई कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार की जा रही है उनको दूर क्या जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि अभी के हिसाब से आप देखें तो 370 बीजेपी के रहनितकार भी इमान के चल रहा है तो थोड़े ज़्यादा दूर की कोड़ी है तेवे दिश्य बताये ये 370 अचीब करने के लिए पॉजिटिव साइट पर बीजेपी को किन-किन राज्यों से और कैसी और प्रत्याशित नतीजों की उम्मीद है उसमें दो चीज़ है स्वारब एक तो यह है कि पहले अगर हम यह नहीं मान सकते है कि बीजेपी जिन राज्यों में चुनौती वाली सीटे जिन सीटों को मान रहे है उसके बारे में गिवफ कर दिया है वो गिवफ ही हो जागा जैसे उपी के जिन सीटों का हम लोग उधारान दे के बात कर रहे है बियार की जिन सीटों का उधारान दे के बात कर रहे है महराष्ट के सीटों का उधारान दे के बात कर रहे है party आ चल लिए कि अभी तरह समय है कि हम उस damage को control कर लेंगे गे और जो समस्या है उसे दूर कर लेंगे नंबर्स बढ़ाने के लिए अगर बात कर लें तो उस बढ़ाने के लिए से party मान के चल लिए कि बैंगॉल में उसकी seat बढ़ेंगी उडिसा में उसकी सीटे बढ़ेंगी तमील नाडू में कुछ सीटे आएंगी केरला में अगर आप देखें तो पार्टी का जो एक्चुल फीड़वैक है उसमें यह है कि अगर 60% कृष्टन ने वोट कर दिया तो त्रिशूर वाली जो सीट है जहां मुलिधरन लड़ रहा है वो एक अच्छी स्थिती में हैं लेकिन वो भी क्लियर कट जीत वाली स्थिती में है तो केरल में वीजेपी को बहुत जादा होप नहीं है तेलंगाना में वीजेपी यह मान कर चल लिए से और बाAGगी सीटों पर आपको और महनत करनी है तो जहां पर आप मैक्सिममम थे वहां पर उसे रेटर्ड करना करना तक में बडी समझ्थी अगी को बहुत मेहनत करना पड़ाया ऑपार्टी का अपना फिडवैक आ उसके इसाब से महिलाएं जो स्टेट के तरफ से गारेंटी दिया गया है उनने उनका जुकावा थोड़ा कॉंगेस के तरफ जादा था वो बीजेपी के लिए कंसरंड था लेकिन पूरुश वोटर लगवग पाटी है कि इंटरनेट सर्वे हुआ था उसमें 62 फिस दी पीए मोधी को फिर से अब वो चीज़ बीजेपी के लिए वहाँ पे ट्रम काड़ हो सकता है तो इस तरह से रजवार बीजेपी ने आक्नन कर रखा है उसके लगतार काम किया जा रहा है ठीक है भाविश जैसा आप असेस्मेंट की बात देविंद्र कर रहे थे टिकेट का जो वितरन हुआ या ट सब्सक्राइब बीजेपी में यदी आप जाए तो गोसी सीट जैसे पहले यदी हम लोग सर्वेजब जन्वरी महिना फरवरी महिना में जब हमने किया था वो दिख रहा था कि बीजेपी वो सीट यदी खुद से लएगी तो जीत सकती है जब से उन्होंने राजबर की पार जाता है वहां पर एक बहुत बरी चैलेंज है कि वहां पर जो बीजेपी के काईडर है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है साइध इसलिए आपने एक वाइडल वीडियो देखा हुआ कि कैसे बिल्कुल वह तो वह एक बहुत बड़ा कंसर्ण था उसी तरह बिहार में भ ztatatatatatate बीजेपी के लिए चेपि के पास अच्छे औरिट का होना बीजेपी के लिए संभावना ही बड़ाते है कि यहां पर उसी तरह त्मिल्शावत सब्सक्राइब करें जो जो सीटे हम लोग एनवापे च्छा दिया है जैसे हम लोग आज-कल बात करें कि नहीं हम रामनाथपूरम नगराजों जहां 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 जाएंगे वीजएपी ने जहां पर अच्छा कैंडिडेट दिया है यदि वहां पर उसका आधार नहीं हुए तो बीजएपी वहां अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं लेकिन नौत में आप जैसे आएंगे जिस तरह का एक मोमेंटम उसमें वीजएपी के लिए कैंडिडेट सेलेक्शन बहुत जादा मतलब नहीं लगता लेकिन फिर भी वहां पर यदि बहुत जादा नाराजगी है तो फिर इंपोर्टेंट रोड प्ले करें अब जरा सारी पार्टियों की पोजिशन आपको बता देनी चाहिए वीवर्स जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बता है मैं एक कंपैरिजन के साथ बता रहा हूँ बीजेपी 2019 में 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस उपिनियन पोल के मताबए कांग्रिस पार्टी 2019 में 52 सीटों पर खड़ साथ सांसद उसके जादा जीत करके आ सकते हैं त्रिलमूल कांग्रिस 22 थे पिछली बार इस बार 19 सीटों का नुकसान ममतब एनरजी को हो सकता है समाजबादी पार्टी की पिछली बार 5 सांसद जीते थे इस बार 4 जीत सकते हैं एक सांसद का नुकसान बसपा के 10 जीते थे पिछली बार इस बार जीरो तो मायवती शून ने पर आ रही है ऐसा हमारा सर्वे इशारा कर रहा है जेडियू 16 सीटें जीती थी 2019 में और अब हमारा उपीनियम बोल कह रहा है 2024 में 16 से घटकर 12 पर यानि 4 का नुकसान जेडियू को हो सकता है डियम के को 7 सीटों का नुकसान हो सकता है 2024 से घटकर वो 17 पर आ सकता हो अपना दल दो सपा चार यानि यहां जो स्कोर कार्ड रह सकता है वो रह सकता है एंडिये 76 और इंडिया गटबंदन 4 मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताप तक उसको भरती जंता पाटी बीट कर रही है इंडिये 76 पर जाते हो बहुचती भी दिखाई दे रही है और इंडिया गटबंदन 4 सीटों पर चारों की 4 सीटे सपाक किया है बता दूँ आपको फिरोजाबाद, मेनपुर, खोसी और आजमगाड अगर पूचा जाएगा अगर गाजीपूर की सीट बाटप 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 को जीटे वह दिखाया गया है इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके ऐलाइज वो जीट हासल कर रहा है अगर एक बर हमको आप इभी मता दें अगर आपको जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटे आईए ताकि बीजेपी का एक जैक नंबर हमें पता चल जाए उपी वह पूरे ओवर्र अवर्ल्ल यूपी में बीजेपी कितना है ओवरल 72 BJP है, चार एलाइस पार्टी का है, 72 BJP, बातर, तो बातर भी एक नया रिकॉर्ड है UP में, इससे पहले 14 में 71 सीटे भाजपा की अपनी जो आई थी हुथी, आप बढ़ा करके उसको बातर कर लिया, जबकि एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई, कापी सीटें दी गई मुझे लगता है कि सिफ दो सीटे समाज़ादी पार्टी को मिलेगी, एक मेंनपुरी और एक अजबगार बाकी दो सीटे जो फिरोजाबादे शाहिए यह दोनों सीटे बार्ते अज़ए बार्टेन ता पार्टी एक यह दो लगए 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 कि मुझे लगए कि आजमदी लगए रची आजमदी आज़ एक कॉई कझा अपने आप में बीजेपी की सीटों के अगर आप बात करेंगे तो यह आकड़ा तीन सो तेटालिस का होगा 370 का टारगेट बीजेपी ने सेट किया है लेकिन 370 के टारगेट से काफी पीछे बीजेपी रुक रही है 343 सीटे बीजेपी अपने दम पर जीत सकती है जबकि आप ओवराल एंडिये की बात करेंगे तो 393 सीटे यहां एंडिये जीत सकता है 343 सीटों का यह पूरा ओपीनियन पोल हमने आपके सामने रख दिया है इंडिया गटबंदन गावी बताईए शैकड़ा नहीं छूपाया इंडिया गटबंदन गावी इसमें इंडिया गटबंदन अगर 99 है इसमें समाजवादी पाटी भी है इसमें को कितना मिली होगी सब देखिए इस पैनलमे जब से हम लोग बिसक रसन कर रहे हैं हम सभी इस बात के पर राजी थे इस पांगरेस पार्टी कर दिया है पचास से नीचे का आकड़ा रहेगा और हम लोग कई बोल रहे थे कि 40 सीटों से ज़्यादा कॉंग्रेस पार्टी नहीं जीत रही थी एक और बड़े प्रतिस्थान ने कॉंग्रेस के लिए सर्वे कराया था वो भी कॉंग्रेस पार्टी को 40-45 सीट के बीची रख रही है और अब उससे भी नीचे 40 जो आप बार बार कहते हैं कि अपने एतिहासिक नियूर्टम पर पहुंचेगी बिल्कुल बिल्कुल तो वो तो होता हुआ इस वक दिखाई देर आब ये क्यों है ये राहूल गांदी को सूचना है सुनिया गांदी को सूचना है कि आखिर ऐसा क कि ऐसी दुर्दशा क्यों कॉंग्रेस पार्टी की हो गई है भाई सारे नेता मौझूद हैं पार्टी के पास पार्टी का तंत्र तो नहीं खुतम हो गया इसका मला आप आपने विश्पास को दिया जनता का राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी भारत की नब्ज को सम की राजनीति आज के दिन में राहुल गांधी ओर कॉंग्रेस पारटी भारत में 170 और i single reunited और उसी परकार की राजनीती को वह भारत में स्थापित करने की कम से कम चार दसक जो है वह और आगे निकल गहें पांस दसक और हैसी स्तिती में कॉंग्रेस-पार्टी की जो दुर्दसा देख रहे हैं वो भारत की नफज नहीं पकड़ने का ही कारण है एक तरफ नरेंद्र मोदी जो है उनको दोहजार से तालीस में विक्सित भारत का स्वाप ने दिखा हैं और स्वफनी नहीं दिखा रहे हैं आने वाले दिनों में नरैंद्र मोदी की टैली तेके कहा चाकर के रुकर रही है नरियंद्र मोधी ने कहा था लक्ष दिया था एंडिये के लिए 400 और सर्वे बता रहा है कि एंडिये पहुँच सकता है 393 चार सो में केवल साथ का मतलब ये वेरी वेल ये 400 के उपर जा सकता है 400 के उपर जा सकता है इसमें कोई अच्रज नहीं होना चाहिए यही जिस प्रकार से भारतिय जनता पार्टी कोसिस कर रहे हैं खासकर प्रदानमंत्री कोसिस कर रहे हैं 20 मंत्रियों को डिप्योट किया गया 400 भार केंद्रिय मंत्री वहां पर गये हैं प्रदानमंत्री पिछले पिछले दो महिनों में इतनी बार जा तुकंए है 400 पार हो सकता है मैं करूंज संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है अभी ओदूर का जब 393 पहुंच सकता है तो 400 क्यों नहीं पहुंच सकता है सवाल तो यह है कॉंग्रेस अगर 40 सीटे पहुंचती है बारतियंता पाटी को इतना परचेंट भूमत मिल रहा है 40 तो दे रहे है 40 सीटी मिल रहे है इससे भी कम होंगी 40 सीटे मुझे लगता है कोंग्रेस किसी तरह से रहे है पहुंच से बढ़े है 40 सीटे मुझे लगता है 40 से 45 तो पहुंचती थी 40 के वाड़े है यह अखने भी कि भारतियों भारतिये पैक्स्टिया पार्टी को पीक एक्स्पीरियंस करते है इलेक्टरल पॉलिटिकिस में चपिक एक्स्पिरियेंश extreme हैं वहां से आपने छठनी किया है विहार के अंदर आपने छठनी किया।। को यह बता तरह हो यह हमोसे सच और घ्राक ब घ्राट को माहरास्ट मे थैक ़ो चनिवे तक आप से अल्ल जरकिते आपकला ही यह। तो उस पिक पर रही रहा है बारती जंतर पाटी नहीं वहां भी सीटे घट रहे हैं राओ जी सहमत है सर्वे से लेगे मैं मानता हूं कि बीजेपी अपने दम पर जो है वो तीन सो मतलब दस तक मैक्समुम जो है वो जाएगा हम सर्वे तेरा 343 आप कहने 310 मैक्समुम जाएग मतलब इंडिया कटपंदन सो के पार और कॉंग्रेस आपकी रहा से पचास का तो देखिए बहाल विबरा है मैंने आपको पहले भी बारा था 51 के बाद अगर सबसे कम सीटों पर कॉंग्रेस का भी लड़ रही है चुनाव तो इन चुनाव होने तो सबसे कम सीटों पर चुन सबसे कम स्था उसरे कन उसरा और गशां धुमा आपकी बने वीबुयर यहां चाहिरे माने साथ बने हूं उपर ही घ्रिया फोनाओ थान्नकुरा उया है कंसा प्रवांचल में हमारे सर्वे जो बता रहा है प्रवांचल को आप देखें तो आजमगड के अलावा लालगन घोसी इन सीटों को बीजेपी डिफकर्ट मान रही है और अब जाउनपूर की सिती भी क्योंकि ट्रेंगडर फाइट की है वहां भी बीजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाली सिती है तो प्रवांचल मान कर चल बीजेपी नेताओं को इतने केंपेंड करने की जरुद क्या पड़ती है वह वजह यह रहता है कि जब टाइट सीट पे आप केंपेंड करते हैं तो फिर माहौल बनाते हैं और फिर वोटर अपने पक्ष में लेकर आते हैं बीजेपी के एक दूसरी चिंता यह है क्योंकि आ हावी होने का खात्रा इस रूप में रहता है कि वह कारकरता पार्टी के खिलाब तो जाएगा नहीं लेकिन अपने घर में थोड़ा निस्क्रिय जरूर रह सकता है उसका पार्टी को खामियाज उठाना पड़ सकता है तो यह भी एक चिंता है जिसको लेकर बीजेपी बार करना है हमारे आए के विजन पर वोट करना है और कमल का कीज करना है तो यह एक बड़ी वजा है जिसके चलते कर contractors कर रुत है मध्यपरदेश में लगबाग महाराश में लगबाग 15-16 के आसपास ऐसी सीटे हैं जहाँ पार्टी को बहुत जादा में जब बीजेपी को देवेंदर खुद चिंता है और कैसी सीटे उसको लग रही है कि वो फस रगती है कहीं पर टफ कॉम्पेटिशन देखने को मिल रहा ह है तो जो आकड़ा हमने दिखाया है वो आकड़ा नीचे मान कर चला जा रहा है या इससे आपकी गुंजाईश भी है 343 से देखे अभी तक तक मैंने पहले आपको कहा कि जब देश के प्रधान मंत्री ने अगर 370 का आकड़ा बीजेपी को दे दिया और 400 का आकड़ा कर चलेगा लेकिन मैं जो कटनाई की बात कर रहा हूं वो उन सीटों को लेकर जो पार्टी के पास अपना फिटबेक है उन राड़्यों कि बीजेपी अपनी कम्यों को बहुत अल्ली अड्रेस करती है उसके हिसाब से समधान करती है मुझाफनगर का केसी आप देख लें जैसे पार्टी को फिल हुआ कि यहाँ चत्रिय एक समस्या हो सकती है आपने देखा कि योगी एदेतना जो कि यूपी में चत्रियों के सबसे पर चेहर बीजेपी के हैं उनको वहाँ पर डिपलाई कर दिया गया तो इस तरह की कोशिशें लगातार कीज़ा रही हैं उनको दूर किया जा रहा है लेकिन इसमें कोई दोरा नहीं कि जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि अभी कही साथ साथ आप देखें तो 370 प्राशित नतीजों की उम्मीद है उसमें दो चीजा है सौरब एक तो यह है कि पहले अगर हम यह नहीं मान सकते हैं कि बीजेपी जिन राजियों में चुनौती वाली सीटे जिन सीटों को मान रहे हैं उसके बारे में गिवफ कर दिया है वो गिवफ ही हो जागा है जैसे बात कर लें तो उस बढ़ाने के लिया से पार्टी मान के चल लिए कि बेंगौल में उसकी सीटे बढ़ेंगी उडिसा में उसकी सीटे बढ़ेंगी तमीलाडू में कुछ सीटे आएंगी केरला में अगर आप देखें तो पार्टी का जो एक्चुल फिडवेक है उसमें यह है कि अगर 60% किष्टन ने वोट कर दिया तो त्रिशूर वाली जो सीट है सुएस गोपी जहां से चुनाव लड़ रहे हैं वो सीट जीती आ सकते हैं लेकिन 60 करने तो जारखन में पाटी इस बार मान के चल लेकि इस बार वो सारी कि सारी सीटे जहतकनी की सिती में और ऐसा हुआ कर पाएगी बिहार में पार्टी की कोशिश है कि पिछली वार का जो आकरा है उससे बहुत दूर नार आ जा उत्तर प्रदेश में पार्टी कि अभी जो सकता है इंड्ये गढबन्न के लिहाथ से और बागी सीटों पे यह सीटों पर आपको और महनत करनी तो ओवर आल जहां पर आप से रजवार वीजेपी ने आक्नन कर रखा है उसके लगतार काम किया जा रहा है जैसा आप असेस्मेंट की बात देवेंद्र कर रहे थे टिकेट का जो वित्रण हुआ या टिकेट जिस तरीके से बाटे गए उमीदवार मैदान में उतारे गए इसका कितना महत्वपूर्ण र जाए तो घोसी सीट जैसे पहले यादी हम लोग सर्वे जब जन्वरी महिना फरवरी महिना में जब हमने किया था वो दिख रहा था कि बीजेपी वो सीट यादी खुद से लेगी तो जीट सकती है जब से इन्होंने राजबर की पार्टी को दिया तो वहां पे बहुत बरी चैलेंजर जी आए कि वहां पे जो बीजेपी के काईडर है वो उसको एक्सेप्ट निकर रहा है साइद इसलिए आपने एक वाइडल वीडियो देखा हुआ कि कैसे बिल्कुल वह तो वह एक बहुत बड़ा कंसर्न था उसी तरह बिहार में भी देखे तो पहले लग रहा थ जेपी के लिएा पहले सीडि थोड़ा बहुत जनाधार है तो बीजेपी के लिए उपर पे संभावनाबना यी बड़ जाते हैंस तदेवेनद बात करें त्र चिंगल शीट की बात करेंगे थिवपार चिशुषी के Лिया पधानम ठिट्टा की बात करें इन सब सीटों के बीजेपी के पास अच्छे कैंडिडेट का होना वीजेपी के लिए संभाबना ही बढ़ाते है कि बीजेपी यहां पर जीत सकते हैं। तो उसी तरह तरह तमिलाडू में देखे जो जो सीटे हम लोग प्रिडिक्ट करें के बीजेपी जीते हैं, बीजेपी ने एक्चली में वहाँ पे गैंडिडेट अच्छा दिया है, जैसे हम लोग आज कल बात करें थे कि रामनात्पूरह में जो अपना कैंडिडेट जीत सकत लेकिन नौत में आप जैसे आएंगे नौत में जिस तरह का एक मॉमेंटम उसमें वीजेपे के लिए के लिए कैंडिडेट सेलेक्शन बहुत जादा मतलब नहीं लगता लेकिन फिर भी वहां पर यदि बहुत जादा नाराजगी है तो फिर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करें अब जरा सारी पार्टियों की पॉजिशन आपको बता देनी चाहिए वीवर्ज जानना चाहते होंगे बीजेपी का तो हमने आपको बताया है मैं एक कंपैरिजन के साथ बता रहा हूं बीजेपी 2019 पे 303 थी बढ़कर हो गई 343 जानी 40 सीटें अब बीजेपी जा सकती है इस सांसत था हमारा सर्वे कह रहा है उसको 8 सीटों पर जीत हासिल कर सकती है मतलब 7 सांसत उसके जादा जीत करके आ सकते हैं त्रिलमूल कॉंग्रेस 22 थे पिछली बार इस बार 19 3 सीटों का नुकसान ममतब इनरजी को हो सकता है समाजबादी पार्टी की पिछली बार 5 सांसत जी से घटकर 12 पर यानि 4 का नुकसान जेडीउ को सकता है डी एम के को साथ सीटों का नुकसान हो सकता है चौबीस से घटकर वो सतरह पर आसके तो अपना दल दो सपाचार यानि यहां जो स्कोर कार्ड रह सकता है वो रह सकता है एंडिये 76 और इंडिया गटबंधन 4 मतलब 2014 का जो 73 का रिकॉर्ड ताप तक उसको भरती जंता पार्टी बीट कर रही है एंडिये 76 पर जाते हो पहुचती भी दिखाई दे रही है हमें और इंडिया कट बंदन चार सीटों पर चारों की चारों सीटे सपाक किया है मैं बता दूँ आपको फिरोजाबाद मैंपूर खोसी और पर आजमगाड जाता हूं गाजिपूर के सीट पानी जारे थे लेकिन फिलाल बातपा को जीते वह दिखाया गया है इन चार को छोड़के बाकी सभी सीटों पर बीजेपी या उसके ऐलाइस वह जीत हासल कर रहे है अगर एक बर आपको आपको जानकारी हो एलाइस को कितनी सीटे आए ताकि बीजेपी का एक नवर में पता चल जा जा यू पूरे वरल अ जाय बाटिए शने इस पार बात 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 आजिक्या बढ़ा कर लिया जब कि या उसको भाटिके एलाइस के साथ सीट शेरिंग की गई कापी सीटे थी गई तो बीजेपी